नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ खुश होंगे मज़े में होंगे तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ नएने आडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक से नॉबल से और स्टोरीज से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसं शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको एक नया नॉबल सुनाने वाला हूँ नॉबल का नाम है संकी कातिल और जिसे लिखा है महान राइटर जैम्स हेडले चेज में ये एक रोमांच और रहसे से भरपूर उपरन्यास होगा इसलिए अपनी कुलसी की फेटी बां खिल हुआ उसे देखकर ग्लोरी को लगा कि कुछ गरबड़ी है उसने ठंडे वा सपार्टस्वर में उससे कहा हैलो बेबी और उसकी और देखे बिना अपना टॉप कोट और हैट उतारा और उन्हें दिवार पर फैक कर आग के पास चला गया और बैठ गया उसका चेहरा सक तथा पीला पड़ गया था और आखों के उद्दिगन भाव से वो किसी अजनवी की तरह लग रहा था पिछले छे मैनों से साथ रहने के दौरान उसने कभी उसे इस रूप में नहीं देखा था और इस समय वो यही सोचने लगी थी कि वो उससे छुटकारा पाने को तैयार हो गया है कहीं हफतों से वो यह सोच रही थी कि यह सब आखिर कितने दिनों तक चलने वाला है यह बात नहीं थी कि वो उससे उकता जाने के भाव दिखाने लगा था लेकिन उसकी जिंदेगी का वो नौवा वेक्ती था और उसे यकीन था कि देर सबेर एक दिन वो भी उसे चोड़ कर चलता बनेगा मर्द के साथ अपना संबन बनाये रखने के लिए अब उसे बहुत कुछ सैना पड़ता था अब वो 32 साल की हो चुकी थी और उम्र के इस दौर में वो अपने सौंदरे का बहुत कुछ आकरशन खो चुकी थी एक समय और वो समय अब उसे अतीत में कहीं बहुत दूर छूट गया लगने लगा था जब उसने 1947 की मिस अमेरिका प्रतियुगीता में दूसरा इनाम जीता था और जैसा कि इस समय वो बखु भी समझ रही थी अगर पहला इनाम पाने वाली लड़की गीतर है उसने भी उन दो जज़ों के सामने सही पत्ते फैके होते तो वो पहला इराम जीतने की हददार होती उसका आवशक स्क्रीन टेस्ट लिया गया था और सोली लाविंस्टेन के निद्रेशन में उसने दूसरे दरजे की एकाद फिल्मों में काम भी किया था शायद वो सोली के सामने हच से जादा सहस था आजाद बन गई थी उसे यकीन था कि अगर उसने सोली की सुविधाओ का अच्छी तरह ख्याल रखता होता तो वो से फिल्मी दुनिया में तरक्की करने के लिए भरपूर सा हैता देता लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो सका था कुछ महीनों बाद ही उसके प्रतिसोली की दिल्चस्पी खत्म होने लगी थी और एक दिन उसने उसे जैसे संकेत दे दिया कि सीसी ये उसके काम से संतुष्ट नहीं है हॉलिवूड के बाद वो कुछ दिन मॉडलिंग करती रही फिर एक नाइट कलब में होस्टेस बन गई ये वही एल्डरवाडो कलब था जा बेंड डिलानी के साथ उसकी मुलाकात हो गई थी बाद के चौदे महीने उसकी जिन्दही के सबसे खुशाल मौके थे बेंड डिलानी के साथ उसने तमाम यूरोप की सेर की थी वो उसके साथ नियू यूर्क की सभी बड़ी-बड़ी पार्टियों में सामिल हुई थी मियामी के नीले सागर में उसने तेराकी की थी स्विजर लेंड की सीथ काली नियात्रा का आनंद उठाया था काफी लंबे समय तक उनका साथ चलता देख उसे यखीन होने लगा था ये स्थाई होने वाला है लेकिन अंततह उसे निराश होना पड़ा और डेलानी से उसका साथ कप छूट गया उसे पता भी नहीं चल सका उसके बाद दो सालों से उसने डेलानी को नहीं देखा था लेकिन अकबारों में उससे संबने समाचार पढ़कर या फिर से उसका स्थान प्राप्त करने की उम्मीद करते हुए वो अक्सर उसके वारे में सोचा करती थी बैन के बाद उसकी जिंदेगी में और भी कहीं लोग आए पर वे सबी इतने सादारन वेक्तित्व के लोग थे कि उसकी याददास में कोई असर नहीं छोड़ सके थे फिर जब बैन से मिले जेवरात तता फरादी के उपारों में से जदातर बिक चुके या गिर्वी चले गए और जब वो अपने सबसे खस्ता हाल दोर से गुजर रही थी उसी जमें हैरी ग्रीन उसकी जिंदेगी में धड़ड़ाता हुआ दाखिन हुआ कैलिफॉर्नियन एर ट्रांस्पूर्ट कॉर्परेशन का ट्रिव कैप्टन हैरी ग्रीन जो कैलिफॉर्निया सेंट फ्रांसेस को हवाई पत पर रात की उड़ाने भरता था उम्र में उससे चार साल छोटा था उसकी चाल कुछ ऐसी लापरवा तता आकरशक थी कि रहा चलते लोग मुड़ मुड़कर उसकी और देखने के लिए विवश हो जाते थे पहली नजर में ग्लोरी उसके आकरशक व्यक्तित्व के प्रती मोहित हो गई थी वो उचेकत का हट्टा कट्टा जवान था जैसे कोई हैविवेट चेंपियन हो उसके पीने का और बेहिसाब खर्च करने का धंग उसकी मस्त निगाहें और जल्दी क्रोधित हो जानी की प्रवर्ती ये सब ग्लोरी के विचार में मर्ग के आवश्यक गुंड थे जिनसे वो प्रवावित हो जाती थी वो कोई नौकरी मिल जाने की उम्मीद में एक नाइट क्लब में गई थी क्लब के मैनेजर से दो टूक जवाब मिलने के बाद वापस लोडते वक्त वहीं लॉबी में उन दोनों की मुलाकात हो गई थी बाद में उसने अंदाजा लगाया कि शायद उस वक्त नाइट क्लब की रोशनी उसके लिए बड़ी सहायक सिद्ध होई होगी क्यूंकि उसे यकीन था कि उस समय वो ठीक वैसी दिख रही होगी जैसी वो खुद को महसूस कर रही थी विफलता से निराश, हकीहारी और समाप्त हो जाने को तैयार हैरी उसके सामने खड़ा हो गया था उसके खुबसुरत चहरे पर मुस्कान खिल रही थी और उसके सिकारियों जैसे दृष्टी में कुछ ऐसे भाव थे जिने उसने किसी दूसरे मर्द की आँखों में नहीं देखा था मेरा साथ दोगी उसने कहा था तुम ही वो लड़की हो जिसकी मुझे कॉलेज छोड़ने के बाद से तलाश थी फिर उसने उसे डिनर का आमंतरन दिया था और वो किसी तरह खुद को प्रसंचित तता हस्मुक बनाये रख पा रही थी बाद में उसने उसे अपार्टमेंट तक छोड़ दिया था और वे कुछ देर तक गेट के पास रुखे थे वो उसे भीतर बुलाना चाहती थी इसलिए उसने चट से कहा था एक ड्रिंक लेना पसंद नहीं करोगे उसने सिर हिला कर मुस्कराते हुए कहा था मुझे खुशी होती लेकिन इस समय में ड्यूटी पर हूँ इसे परसो साम के लिए रख दो उस दिन मैं शेहर में होंगा मैं तुम्हें यहीं से पिक अप कर लूँगा वो बड़ी नमरता से विदाई लेकर चला गया था गलोरी को उमीद नहीं थी कि वो दोबारा दिखाए देगा मगर तीसरी रात थीक आट बजे वो आप पहुचा था फिर वे डिनर के लिए बाहर चले गए थे उसी रात उन दोनों का शारीरिक संबन स्थापित हो गया था उसके बाद से फिर तो वो हर दूसरी रात उसके अपाटमेंट में आ जाता और वे बाहर चले जाते या आप के पास बैट कर बाते करते और जी भर कर प्यार करते छे महीने तक इसी तरह चलता रहा था मगर आज जिस बेवक्फ वो चला आया था उसे देखकर गलोरी को लगा कि कोई गड़बडी जरूर है हैरी के टॉप कोट को खूटी से टांकते हुए उसने सोचा आखिर वो मनोस गड़ी आही गई अब तक उनके आपसी संबन काफी मदूर रहे थे और ऐसा आदिक दिन नहीं चल सकता था खैर उसने इतनी महरबानी तो दिखाई कि बताने के लिए वापिस तो चला आया हुई थी और चेहरे पर पसीने की बूंदे चमक रही थी हाँ ग्लोरी के और देखे वगेर उसने कहा ग्लोरी ने कुछ देर रुक कर पूछा क्या कोई गडबड़ी है किस ने कहा कि कोई गडबड़ी है हैरी ने कहा मुझे ड्रिंग दो मैं आज नशे में चूर हो जाना चाहता हूँ ग्लोरी कबड़ के पास पहुँची जा उसने विस्की की एक बोतल रखी थी बोतल तीन चौथा ही खाली हो चुकी थी दो बड़े जाम तेयार करने के बाद उसने देखा कि बोतल में अब थोड़ी जी विस्की बची थी फिर उसने वो भी अपने गलास में उडेल दी उसने विचार किया कि जब हैरी असलियत बताना शुरू करेगा तो उस वक्त उस सदमे को जिलने के लिए उसे हैरी से भी ज़्यादा नशे में होना जरूरी होगा वो आख के पास उसके पीछे जाकर खड़ी हो गई और उसे गलास थमा दिया बस इतनी थी मेरे पास सराब नहीं है बैटते हुए उसने कहा I'm sorry हम बाहर चलते हैं किसी बार में पिएंगे हैरी ने एक ही सांस में गलास खाली कर दिया और नीचे रख दिया लेकिन तुमें मुझको थोड़ा उधार देना पड़ेगा गलोरी मेरे पास फूटी कौडी भी नहीं है आखिरी पैसे भी यहां तक कौँचने के लिए टैक्सी में खर्च हो गए है कुछ डॉलर है तुमारे पास गलोरी ने अपना बैग उठाया और उसे खोल कर बटवा निकाला उसके हाथ इसकदर काप रहे थे कि बटवे को खोलने में उसे कटना ही हो रही थी उसने बटवे में से दो डॉलर और कुछ सेंट्स निकाले और उन्हें हैरी की और बढ़ा दिया मेरे पास इतनी है हैरी उसे घूरने लगा तुम एक चेक कैश नहीं करवा सकती कई महिनों से मेरा बैंक एकाउंट खाली है जब रन मुस्कराने की कोशिश करते हुए ग्लोरी ने जवाब दिया सिर्फ तुम ही कड़की की हालत में नहीं हो हैरी हैरी ने मूँ बिचकाया फिर जेब से सिगरेट का पैकेट निकाल कर एक सिगरेट सुलगाने लगा खैर इतना घबरानी की क्या बात है अजानक मुस्कुराते हुए उसने कहा यानि हम दोनों ही कड़के हैं तो क्या ग्लोरी ने जट से उसकी और देखा अगर ये छुटकारा पाने की शुरुआत थी तो ये तरीका उसके लिए नया आनुबव था क्या बात है है हैरी तुम्हारे पास पैसे क्यों नहीं है किसी मुसीवत में पढ़ गए हो आओ चले मैं अपनी घड़ी गिरवी रख दूंगी उसने फीगी मुस्कान के साथ कहा चाय कुछ भी हो आज की रात मुझे नशे में चूर होनाई है प्लीज मुझे बताओ मैं जानना चाहती हूँ कि बात क्या है हैरी हिचकिचाया फिर कंदे उचकाने लगा मेरी नौकरी चली गई है मुझे निकाल दिया गया है यही बात है ठीक है मैंने इसी के काबिल हरकत की थी लेकिन मुझीबत यह है कि कल तन्फ़ा का दिन है और मैं तन्फ़ा नहीं ले सकता तुम्हें नौकरी से निकाल दिया गया जुर जुरी सी महसूस करते क्लोरी ने बूचा लेकिन हैरी हाँ हाँ मुझे मालूम है हैरी उंग्लिओ से अपने बाल सहलाने लगा मैं जानता हूँ बताने की ज़रुवत नहीं मुझे क्या मालूम था कि बुढ़ा उसी होआई जाज पर बैठा होगा मैं उसे कभी नहीं मिला था उसे पैचानता भी नहीं था किसी को मालूम ही नहीं था सोचो वो चुकचाफ हमारी चेकिंग के लिए वहाँ बैठा था इस से जाहिर होता है कि वो किस कदर मकार आदमी है कौन बुढधा हमारा बॉस कैलिफोनिय एर ट्रांसपोर्ट कॉर्परेशन का प्रेसिडेंट उसने अधीरता से कहा मुझे क्या पता था कि वो उसी वक्त बैंक में आधम केगा जब मैं उसने बाद जान बुझ कर रोप दी और गहरी नजरों से ग्लोरी की और भूरने लगा वैल मैं चाहता हूँ कि तुम इस बेहुता हादसे के बारे में जान लो पिछले महीनों हमारे तालुकात काफी गहरे रहे हैं अगर मैं तुम्हारे सामने सच नहीं बता सकता तो किसी और के सामने नहीं बोल सकूंगा मैं आशा करती हूँ कि तुम्हारे दिल में सच मुझ यही भावना होगी ग्लोरी ने कहा वो लगबग रो पड़ी थी हैरी ने आगे की और जुपकर अपना हाथ उसके दोनों हाथों पर रख दिया बेशक मैं दिल से कह रहा हूँ मैं नहीं जानता ये सब सुनकर तुम्हें कैसा लगेगा मगर तुम काफी समझदार हो हमने आपस में काफी मौज मस्ती भरे दिन गुजा रहे हैं और मेरे साथ तुम काफी अच्छे से पेश आई हो उस बेवदा हरकत के लिए मुझे काफी अफसोस हो रहा है मैं कुछ जादा पी गया था अगर किसी के सर पर हचसे जादा बोज पड़ जाए तो वो इसके सिवाए और करे भी क्या इसलिए मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ ऐसा तुम पर भी गुजर चुका है तुम बखो भी समझ सकती हो हाँ उस पर गुजर चुकी है ग्लोरी ने कड़वाट के साथ सोचा और वो समझ सकती है कि कोई ऐसा महसूस करता है जब उसके दिमाग पर बोज पड़ता है खैर हैरी हाँ हैरी ने उसका हाथ थप थपाया और भोएं सी कोड़ते हुए पीछे की और जुक गया वेल वो एर होश्टस वो पिछली तीन उड़ानों के दोरान मेरे जजबातों को भड़काने की कोशिश कर रही थी वो बड़ी आकरशक गुड़िया थी हीरे जैसी चमकदार अचानक मुझे लगने लगा था कि ये खैर तुम्हें सब जाने के लिए मुझे होभू दोराने की ज़रूरत नहीं है मैंने अपने साथ बोर्ड पर एक पिंट सराब ले जाकर और उसे बेता हासा पीकर बड़ा पागलपन किया था मैंने टॉम को प्लेन समालने के लिए कहा और बैक स्टेशन पर चला गया ठीक उसी खास मौके पर वो खुसत हैमलेट के भूत की तरह अचानक प्रकट हो गया मैंने सोचा था वो मुझ पर चिंगाड उठेगा हवाई जाज के जमीन छूते ही उसने मेरी चुट्टी कर दी एर होस्टेस, आकरशक गुडिया हीरे जैसी चमकदार ग्लोरी के कानों में बस यही सब्द कूँझ रहे थे उसने किसी दरे खुट को संभाला और जबरान एक हमदर्दी भरी मुस्कान खीजने लगी, वो एक बतकिस्मती का शंड था, I am sorry वो आगे कुछ कहना नहीं चाती थी लेकिन जिग्यासा उसे रोक न सकी और वो लड़की, तुम और वो हैरी न सिर हिलाया, भगवान की सोगंध है, वो सिर्फ एक लड़की थी मेरे लिए कोई माईने नहीं रखती थी मैं नहीं जानता मैं क्या सोच रहा था ये एक नहायत मामूली बात थी आँखों के आमंतरंबून भाव और शराब का नसा, तुम जानती हो इससे क्या हो सकता है, वो बालों में उंगलिया फेरने लगा, मेरा जी चारा है उसका गला घून दूँ, अगर उसने मेरे साथ ये बरतावना किया होता, तो मुझे नौकरी से नहीं निकाल दिया जाता ग्लोरी ने एक लंबी सांस छोड़ी, उसे अचानक सिरहलका मैसो सोने लगा वेल, तुम्हे कोई दूसरी नौकरी मिल जाएगी हैरी दुनिया अभी खत्म तो नहीं होगी है ना हैरी अचानक उटकर खड़ा हो गया और कमरे में चहल कदमी करने लगा मेरी दुनिया तो खत्म हो गई समझो उसने कहा, मेरी दुनिया है एक हवाई अड़ा यही एक चीज है जिसकी मुझे परवा है और जिसके बार में मेरी गहरी जानकारी है वो बुढ़्धा मुझे कहीं भी हवाई जाच चलाने की नौकरी करने नहीं देगा उसने मुझसे ऐसा कहा था इस विवसाय में उसका प्रभाव काफी गहरा है और वो सभी जगे ये बात फैला देगा कि मैं कोई दूसरा काम ढूंड़ूंगा कोई बात नहीं, हम इसका सामना कर लेंगे लेकिन एक केरियर मैं के रूप में मैं हार चुका हूँ हमेशा के लिए ओ, नहीं हैरी तुमें जरूर कोई अच्छा काम बिल जाएगा बहराल अगर क्र्यू कैप्टन बन सकते तो बहुत अच्छा होता फिलाल तो उसकी कोई गुंजाइस नहीं तुम जानते हो और उम्र ढ़ल जाने के बाद तो वे तुमें कते ही नहीं चाहेंगे उम्र ढ़लने के बाद कहते हुए ग्लोरी कड़वाहट से भर गई जैसा कि तुम जानते हो ये अच्छे के लिए भी हो सकता है अभी तुम जवान हो तुम शुरुआत हैरी को अपनी और घूरता देखकर उसकी बाद बीच में ही गुम हो गई छोड़ो इस बात को ग्लोरी तुम क्या जानो इस मामले में उसने संक्षेप में कहा ग्लोरी को तुरंत एहसास हुआ कि उससे गलती हो गई थी वो उसकी उस दुनिया में दखल अंदाजी कर रही थी जो नहायद उसकी अपनी थी तुम ठीक कह रहे हो उसने कहा मैं खुद अपनी जिंदेगी की देखबाल नहीं कर पा रही हूँ और तुम्हें समझाने लगी मुझे अफस्तोस है हैरी ने सिगरेट का टुकड़ा फैंक दिया और तुरन दूसरी सुलगा ली भूल जाओ वो उसके पास दिवान पर आकर बैट गया मैंने खुद ही इस संकट को बुलावा दिया था उस बुढ़े को मैं दोश नहीं दे सकता ऐसा करने के अलावा उसके पास कोई चारा भी तो नहीं था उस चलना में ब्लॉंड से में नहा कुलज गया था और ये तुम पर कठोर साबित हो रहा है ग्लोरी अब के बाद कुछ दिनों के लिए डिनर और फिल्मों का कारिक्रम बंद हो जाएगा मैं सोचता हूँ अब तुम मुझे दर्वाजा दिखा दो तो बहतर होगा अब मैं तुम्हारे लिए किसी काम का नहीं रहा ग्लोरी के दिल में एक चुबन सी महसूस हुई आखिरकार ये छुटकारा पाने का नया तरीका था शायद नौकरी छुटने की कहानी जूटी थी अफकोर्स ये मेरे लिए बिल्कुल कठिन सावित नहीं हो रहा है उसने कहा मैं तुम्हें चाहती हूँ डिनर और फिल्मों को नहीं हैरी हसने लगा लेकिन ग्लोरी देख रही थी कि वो खुश हो गया था जब तुम्हें ऐसी दिखती हो तो मैं बरबस तुम पर यकीन करने को मजबूर हो जाता हूँ तुम्हें जरूर मुझ पर यकीन होना चाहिए ग्लोरी खड़ी हो गई और घबरा कर सिगरेट सुलगाने लगी उसे डर था कि कहीं उसकी भावनाय दगाना दे जाए और हैरी चला जाए उसके दिमाग में एक विचार आया और उसने बिना सोचे पूछ लिया लोग कहते हैं एक से भले दो क्या तुम यहां चले आना पसंद करोगे हैरी फिर धड़कते दिल से अपेक्षा करने लगी कि वो इंकार कर देगा यहां चले आना सच कह रही हो उसकी और देखते हुए हैरी ने पूछा मैं इसी उधेर बुन में था कि मुझे कोई सस्ता सा एपार्टमेंट भाव मिल सकता है इस समय मैं एक समूचा एपार्टमेंट रख सकने की स्थिती में नहीं हूँ वैसे किराय हफते के अंतक चुका दिया है उसके बाद मुझे वो जगे छोड़ देनी पड़ेगी क्या सचमुष तुमारा यही अभी प्राय है कि मैं यहां चलाओं जरूर क्यों नहीं लोरी तुरन दूसरी तरफ मुड़ गई ताकि हैरी उसकी डबडबाई आंखों को ना देख पाए चाहे पैसा ना हो केरियर ना हो फिर भी वो हैरी को दुनिया की किसी भी चीज़ से ज़्यादा चाती थी खेर मैं नहीं जानता है हैरी ने अपना जबड़ा खुचलाते हुए कहा हो सकता है लोग समझे मैं तुम्हारे भरोसे जी रहाओं वैसे हमें एक दूसरे के उपर निर्भर रहना है तुम निश्चित रूप से कह रही हो मजाक तो नहीं कर रही हो ना नहीं उसकी भर्राई आवा सुनकर हैरी उसकी पीटकी और ताकने लगा फिर उसके करीब जाकर उसने उसे अपनी तरफ मोड लिया ये क्या ग्लोरी तुम रो रही हो इसमें रोने की क्या बात है काश मुझे मालुम होता ग्लोरी ने कहा और उससे अलग हटकर रुमाल से आंसों पोशने लगी तुम्हारे साथ कोई गडबडी हो इसे मैं नहीं सह सकती हैरी फिर उसके चहरे की और देखते हुए बोली तुम आ रहे हो ना हाँ तुम कितनी अच्छी हो ग्लोरी मैं जरूर कोई काम तलाश कर लूँगा कैसा भी काम हो जिससे हमारा गुजारा हो सके देखो मैं इसी वक्त अपने अपार्टमेंट में लोटकर अपना सामान बान लेना चाता हूँ आज रात को ही चलाओं तो ठीक रहेगा ना जरूर लोरी ने उसके गले में बाहें डाल दी मैं बहुत खुश हूँ हैरी मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ सामान पैक करने में बिल्कुल माहिर हूँ फिर हम कोई चीज गिर्वी रख देंगे और जश्न मनाएंगे क्यों बिल्कुल मुस्कुराते वे हैरी ने कहा तुम्हारे साथ रहने की बात सोचकर ही मुझे बड़ी खुशी हो रही है बहुत आनंद आएगा बेबी एक हफते बाद आठ बजने के खुश देर बाद लोरी बातरूम से निकल कर बैडरूम में आ गई जहां हैरी विस्तर पर सो रहा था वो दबे पाउं चल रही थी ताकि हैरी डिश्टरब न हो फिर ड्रैसिंग टेबल के आईने के सामने बैट कर बालों में कंगी करने लगी आईने में हैरी के प्रतिबिम की और देखते हुए उसने सोचा किसी की साथ रहने पर कोई साथ रहने वाले को भली भाती जान सकता है ये प्रयोग उसकी उम्मीद से भी बढ़कर सफल से धुआ था लेकिन उसे हैरी के विश्य में चिंता होने लगी थी उसने कहा था कि उजारे के लिए वो कैसा भी काम तलाश कर लेगा लेकिन अभी तक नहीं किया था गनिमत थी कि उसे स्टार होटल में मैनिक्योरिस्ट की नौकरी मिल गई थी जो उसके अपार्टमेंट से कुछ ब्लॉक की दूरी पर था वो हफते में 15-20 डॉलर से जादा नहीं कमा सकती थी लेकिन ये रकम कुछ भी ना होने से तो बहतर थी वो चादी थी कि हैरे नौकरी की तलाश को चादी कंभी इवता से करे वो मुश्किल से 11 बज़े तक उठता था और दोपेर का वक अकबारों में खालिस्तान वाले कॉलम में निगाए फेरने में बिता देता था उन मेंसे दो या तीन जगें को नोट करके दोपेर के बाद ये देखने के लिए निकल जाता था कि उन जगें में किस किसम के काम की पेशकस की जा रही है शाम को छे बजने के बाद ही वो निरास्त था उद्दिक नभाव से ये कहते हुए लोट आता था कि 30 डॉलर प्रती हफते की नौकरी वो नहीं कर सकता था ऐसी नौकरी स्विकार करने का मतलब होता है गलोरी उसने कहा था कि मैं खुद को डुबो रहा हूँ मैं 30 डॉलर की मानसिक्ता में फस जाऊंगा कुछ भैतर काम के लिए मुझे लगे रहना है लेकिन वो जानती थी कि ये उन नौकरी को अस्विकार करने का बहाना मातर है उसे अब मालुम हो चुका था कि हैरी की दुनिया तो हवाई जहाजों में थी इसलिए वो किसी ऐसे काम में नहीं फसना चाता था जिससे भविश्य में उसके फिर से हवाई दुनिया में पहुचने के मौकों पर दुकावटे खड़ी हो जाए जिस बासे कलोरी को ज़्यादा गवराट होने लगी थी वो थी दुकांदार से उधार लेने का हैरी का तरीका इस बास से उसे ऐसा महसूस होता जैसे वो बेमानी से काम ले रहा है और ये सोचकर वो बेचैन हो उटती हाला कि हैरी एक सेंट भी नहीं कमा रहा था लेकिन हर शुकरवार को जब भी वो होटल से लोट आती उसे रसरी घर में डेर सारी ग्रोसरी और हफते भर के लिए मास रखा मिलता और विस्की की दो बोतले भी लेकिन हैरी तुम इस तरीके से उधार का बिल बढ़ा नहीं सकते उसने कई दफा उनका विरोत किया था किसी ना किसी दिन तो हमें पैसे चुकाने पड़ेंगे वो ठा के मार कर हस दिया भूल जाओ इसे मैं नौकरी तलाश करने में नाकामयाब साबित हो सकता हूँ लेकिन मेरे पास उधार हासिल करने की भेर सारी खूबिया है अगर वे बेवकुफ दुकानदार मुझे सबी सामान आसानी से दे देते हैं तो मैं क्या करूँ उनका विस्वास है कि मेरे अपने एक अमीर चाचा है उनके मरने का मैं इंतजार कर रहा हूँ मैंने उन्हें बताया है कि वो 40,000 डॉलर का मालिक है जो इसके मरने के बाद मुझे मिलेंगे अगर वे इतने बेवकूफ हैं कि इस कहानी पर इतनी सहस्ता से यकीन कर लेते हैं तो मैं क्या परिशान हूँ और फिर मैं तुम पर बोज भी तो नहीं बनना चाहता तो मैं अपार्टमेंट का किराय चुकाती हो मैं भोजन का इंतजाम करता हूँ इतना तो करी सकता हूँ कई बार ऐसा होता जब हैरी उदास मूड में हो जाता तो ग्लोरी बहुत चिंती थोड़ती थी और उसे समझने में देर न लगती कि उसकी उदासी ठीक उसी वक्त होती जिस वक्त अभी वो ड्योटी पर हुआ करता था और सैन फ्रैंसिस्को की उडान भरने के लिए एरक्राफ्ट को रनवे से टेक उफ कर रहा होता था यद्द्यप्य उसने इस बारे में ग्लोरी से कभी जिक्र नहीं किया था लेकिन वो अच्छी तरह समझ सकती थी कि वो एरक्राफ्ट तथा अपने सहयोगयों से बिछुड़कर मनीमन कित्ता तड़प रहा था ग्लोरी ने कई बार उसे एरफेल्ड पर जाकर अपने पुराने क्रियों से मिलने का आगरे किया था बिल्कुल नहीं उसने तुरंत कहा था वे लोग मेरी बड़ी इज़्यत करते हैं मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि वे अब मुझे चार अंकों की आये वाला वेक्ती समझ रहे होंगे नहीं मुझसे मिलकर उन्हें बड़ी निराशा होगी ग्लोरी ने हैर ब्रश नीचे रख दिया और उठकर कपड़े बदलने लगी जो ही उसने कपड़े बदलना शुरू किया उसे हैसास हुआ कि हैरी जाग गया है और उसे घूर रहा है उसकी तरफ देखकर ग्लोरी मुस्कुराई क्या मैं कॉफी तेयार कर दूँ मेरे पास अभी थोड़ा समय है नहीं शुक्रिया बाद मैं खुदी ले लूँगा हैरी ने सिग्रेट का पैकेट उठाया और बिस्तर पर बैठ गया जानती हो ग्लोरी जब तुम बाल सवार रही थी मैं तुमें देख रहा था लगता है मेरे साथ रहना तुमें रास आ रहा है वो मुस्कराया तुम पहले से ज़ादा जवान तथा खुश नेजर आ रही हो तुमें देखकर मुझे बड़ी खुशी होती है ग्लोरी को मालूम था कि वो सच कह रहा है उसके साथ रहते हुए वो खुद भी स्वायम को जवान तदा खुश महसूस करने लगी थी लेकिन उसे इससे भी ज़ादा खुशी होती अगर हैरी मानसिक रूप से प्रसंद रहता उसे लगा कि हैरी को अपनी स्थितिकी जान करी देने का ये अच्छा मौका था काश में तुमारे बारे में भी ऐसा ही कह सकती हैरी तुम तो खुश दिखाई नहीं देते मुझे बड़ी चिंता होती है तुमारे लिए हैरी ने नजरे दूसरी और हटा ली फिक्र करने की कोई जरुवत नहीं है मैं जल्दी ही कोई इंतिजाम कर लूँगा ये कोई असा मानने बात तो नहीं है ग्लोरी बिस्तर पर उसकी बगल में आकर बैट गई मुझे लगता है अगर तुम जल्दी ही कोई काम नहीं ढूंड निकालोगे तो तुमें मेरे चेहरे से नफरत होने लगेगी उसने कहा बेव कुछ ऐसी बाते मत करो तुम वो आकरी वस्तु होगी जिसे मैं नफरत करूँ हैरी ने उसकी औरी संदाज से देखा जैसे उसके दिल में कोई बात को बुला रही हो फिर कहने लगा मेरे साथ पैरिस, लंडन और रोम की सेर करने में तुमें कैसा लगेगा हैरी मुझे बहुत खुशी होगी चकराते हुए ग्लोरी ने पूछा कितना रोमांचे कनभव होगा लेकिन भगवान के वास्ते ऐसी बातों का क्या प्रेयो जन है कैसा लगेगा अगर तुमारे पास दस लाग डॉलर हो तो उसकी कलाई पकड़ते हुए हैरी ने पूछा ये भी बहुत अच्छी बात होगी अगर तुम अमेरिका के राष्टरपती बन जाओ तो तुमें कैसा लगेगा ग्लोरी ने कहा और ठाके लगा कर हसने लगी हैरी की आँखों में ऐसी चमक पैदा हुई जिसे देखकर ग्लोरी सक पका गई मैं गंभीता से कहरा हूँ ग्लोरी हैरी ने कहा मैं ऐसा मज़ा कभी नहीं करता मुझे मालूम है तीस लाग डॉलर के लिए कहा हाट डालना है अगर मुझे कोई ऐसा वेक्ती मिल जाए तो इस धंदे को संभाल सके तो मैं कम से कम दस लाग पर हाथ साफ कर सकता हूँ हो सकता है उससे भी ज्याता लेकिन डार्ली मैं जानता हूँ ओके इसे सहस्ता सिलो इत्ती बदावास मत नजर आओ सुनो ग्लोरी मैं नौकरी तलाश करते करते तंग आ चुका हूँ मुझे हाली में थोड़ी गहराई से सोचने विचारने का मौका मिल गया था तुमने ठीकी कहा था अब क्रियो केप्टन बन पाने की संभावना नहीं है ये दुनिया उन चतुर लोगों के लिए बनी है जो अमीर बन जाते हैं और बेफकुफ लोग हमेशा गरीब रह जाते हैं मैं भी काफी दिनों तक बेफकुफ बना रहा लेकिन अब चतुराई से काम लेने जा रहा हूँ तीस लाग डॉलर के लिए हाट डालने की जगे मुझे मालुम है और मैं उन्हें हत्याने वाला हूँ ग्लोरी को लगा जैसे उसके चेरे से खोन निचुड़ गया हो हत्याने वाले हो? क्या मतलब है तुमारा? हैरी ने तक ये से टेक लगाते हुए उसकी और देखा उसकी आँखों में लापरवाई के भाव देखकर ग्लोरी का जिसम ठंडा पढ़ने लगा सीधे तरीके से बता देता हूँ क्लोरी तुम मेरे साथ हमेशा अच्छाई से पेशाई हो मुझ पर तुमारे बहुत से एहसान है तुम पर मुझे पूरी तरह विस्वास है और मैं भरोसा कर सकता हूँ अगर इस काम को मैंने कामयाभी के साथ अंजाम दिया तो मैं चाहता हूँ कि फायदेगी रकम में तुम मेरी हिस्सेदार बनो जब तक मैं इस बात पर पूरी तरह विस्वास नहीं हो जाता कि कोई गलती नहीं रह गई है तब तक मैं इस पर कतई हाथ नहीं डालूँगा मैं तुम्हें किसी मुझीवत में नहीं डालना चाता जितना कुछ तुमने मेरे लिए किया है कम से कम उसके बात तो नहीं मैंने योजना कमोबेस तयार कर ली है दो बातों पर मुझे खास तोर पर ध्यान देना है अगर मुझे कोई ऐसा आदमी मिल जाए जो इने संभाल सके तो हमारी बाकी जिन्देगी खुशाल हो जाएगी हैरी डार्लिंग सांस रोक कर धड़कते दिल से ग्लोरी ने कहा मैं कुछ नहीं समझ पा रही हूँ कि तुम क्या कह रहे हो अफकोर्स तुम समझोगी भी नहीं हैरी ने कहा और उसका हाथ थप थपाने लगा मैं तुम्हें बता देता हूँ लेकिन इससे पहले तुम्हें वादा करना होगा कि इससे तुम अपने दाखी सिमित रखोगी किसी के साथ इसका जिक्र तक नहीं करोगी अचानक लोरी को लगा कि वो कमजोर होती जा रही है क्या तुम कोई ऐसा काम करने पर तुले हो जिसमें पुलीस का खत्रा है नाराजगी के भाव में हैरी की भुएं सिकुड गई वो क्रोधित तथा उद्नेगन निगाएं जिने ग्लोरी पहले भी कहीं बार देख चुकी थी ठीक है भूल जाओ इसे हैरी ने बेचनी से कहा वैसे भी ये समय इस इसे पर बाते करने का नहीं है तुम जल्दी से अपनी तयारी खत्म कर लो और चली जाओ वरना तुमें देर हो जाएगी वो ग्लोरी का हाथ हटाते हुए बिस्तर से उठकर खड़ा हो गया मैं थोड़ी सी कॉफी पीना चाता हूँ फिर वो रसुई घर की तरफ चला गया ग्लोरी काफी दिर तक बिस्तर पर बैठी रही फिर वो उठकर आई नहीं के सामने आई जल्दी जल्दी बालों में कंगी गी कपड़े को ठीक किया और रसुई घर में चली आई जहां हैरी कॉफी कर्म कर रहा था महरबानी करके मुझे बताओ हैरी तुम क्या करने वाले हो आवास को स्थिर बनाने की कोशिश करते हुए उसने पूछा मैं किसी को नहीं बताऊंगी हो सकता है इसे मैं अपने तक ही सिमित रखो तो बहतर हो हैरी ने कहा लेकिन ग्लोरी देख रही थी कि वो बताने का इच्चुक था देखो अब मैं कोई गिड़ःट नहीं सुनना चाहता कि मुझे ये काम नहीं करना चाहिए मैंने ये काम करने का फैसला कर लिया है और मुझे ऐसा करने से कोई नहीं रोख सकता तुम भी नहीं जब मुझे पैसे मिल जाएंगे तो मैं लंडन चला जाऊंगा फिर पैरिस और फिर उसके बाद रोम पहले मैं जी भर के सैर करूंगा फिर उसके बाद अपना एक छोटा सा एर टेक्सी का धंदा शुरू कर दूँगा मैं एक पार्टनर ढूड लूँगा जिसकी मदद से धंदे में मैं तरक्की कर सकूँ और जब जी चाहे हवाई जहाद चला सकूँ इसी काम में मेरी दिल्चस्पी है और यही में करने जा राहूं अच्छा लोरी ने कहा पैसे मिलने के बाद हैरी कहता गया ये तुम्हारी मर्जी होगी कि तुम मेरे साथ चलती हो या नहीं अगर तुम चलना नहीं चाहती तो बता दो अगर चाहती हो तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होगी क्योंकि तुम्हारे सिवाए मैं किसी और को यूरोप की सेर पर अपने साथ ले जाने की बास सोच भी नहीं सकता उसने कपने कौफी भर ली और रसोई की मेच पर बैठ गया तुम्हारे पास सोचने के लिए वक्त है अगर मैं तुम्हें चिंता में डाल रहा हूँ तो मुझे अफसोस है मेरा ऐसा इरादा तो नहीं है लेकिन मैं इसी आइडिया के साथ आगे बढ़ना चाहता हूँ अपने मन पसंद काम में लोट सकने का मेरे सामने यही एक मातर अफसर है मैं खुद अपना बॉस बन सकूंगा और इसका मतलब है मेरे पास बेशुमार दौलत होगी अगर तुम चाहो तो तुमारे लिए मेरे पास हमेशा जगे है वरना मैं आकेले सफर पर निकल पड़ूँगा ग्लोरी ने स्वैम को सांथ रखने की कोशिश की मगर घबराट उस पर हावियोती जा रही थी और वो काप रही थी तुम क्या करने की योजना बना रहे हो हैरी एक स्टोल पर बैठते हुए उसने पूछा इसी महीने की 25 तारिक को हैरी ने कहा कैलिफोनिया ने ट्रांस्पोर्ट कॉर्परेशन के एक हवाई जहास द्वारा 30 लाग डॉलर मुले के हीरे सैन फ्रांसेस को बेजे जा रहे है जिने वहाँ से समुधरी जहास द्वारा टोकियो बेज दिया जाएगा मुझे ये बात इसलिए मालुम है क्योंकि उस हवाई जहाज को मैं चलाने वाला था मेरी योजना उन हीरो को हत्याने की है ग्लोरी को जैसे काट मार गया उसने सोचा हैरी जरूर पागल हो गया हीरे 30 लाग डॉलर के वो जरूर पकला जाएगा और उसे 20 साल की कैद या इससे भी जादा हो सकती है 20 सालों के बाद जब वो जिल से बाहर निकलेगा तो उस समय वो 50 साल का बुड़ा हो चुका होगा और ग्लोरी ये सोचकर उसे जरजरी महसूस हुई कि 20 साल बाद उसकी क्या हालत होगी इस तरह मत घुरो हैरी तीखी आवाज में बोला मैं जानता हूं तुम क्या सोच रही हो तुम सोच रही हो मैं पकड़ा जाऊंगा है ना हैर जब तक मुझे इस बात की पूरी तरह यचीन नहीं हो जाता कि मेरे पकड़े जाने का सौ में से एक भी मौका नहीं रह गया है तब तक मैं इसमें हाथ नहीं डालूंगा मुझे यकीन है कि मैं पकड़ा नहीं जाओंगा लेकिन अगले हफते तक पूरी तसली हो जाएगी लेकिन हैरी क्या इसमें खत्रा नहीं है ग्लोरी ने सांती पुर्वक कहने की चेश्टा की इत्ती बड़ी डखेती के बाद कोई किती दिर तक बचा रह सकता है क्या ये बहतर नहीं होगा तुम्हें मेरी योजना के सेटप की जानकरी नहीं है ये सब कुछ इज़्धम से होगा कि सभी आश्टे चकेत रह जाएंगे ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है उत्ते जना से हैरी का चेहरा चमकने लगा ग्लोरी नहीं उसे कभी इस रूप में नहीं देखा था मैं उस हवाई जहाज का अपरंट करने वाला हूँ ग्लोरी आंखे फार कर उसे घूरने लगी क्या मतलब? जो मैंने कहा हैरी बोला यही मेरी योजना का सेट अप है हीरो का साधर अन्यात्री विमान में रखा जाएगा पाइलट और उस बुड़े के अलावा किसी को इस बात का पता नहीं मुझे उसी विमान में एक सीट बुक करानी होगी और आम मसाफिर की तरह सफर करना होगा मेरे साथ दो और आदमी भी सफर कर रहे होंगे हवाई जहाज के जमीन छोड़ते ही हम हरकत में आ जाएंगे मेरे दो साथ ही प्रियोज और मसाफिरों को संभालेंगे मैं हवाई जहाज को संभालूंगा और उसे रेगिस्तान की तरफ मोड़ दूँगा रेगिस्तान में जहाज को ऐसी जगे उतारूंगा जहां एक कार इंतजार कर रही होगी फिर हीरे लेकर हवाई जहाज को छोड़ दूंगा बहां से करीब ही एक हवाई अड़ा है मुझे एक टिकट बुक करके रखना होगा और ये सब ठीक ऐसे समय पर करना होगा ताकि उस हवाई अड़े से तुरंट मेक्सिको के लिए उड़ान पकड़ी जा सके सब कुछ गदी के उपर निर्भर है संकेट की सूचना प्रसारित होने तक मैं मेक्सिको की आधी दूरी तै कर चुका हूँगा जब तक हीरो को ठीकाने ना लगा दूँ तब तक मैं मेक्सिको से बाहर नहीं निकलूँगा इसमें कते लापरवाई नहीं बरतनी है फिर मुझे किसी ऐसे आदमी की तलाश करनी होगी जो हीरो को हैंडल कर सके इस पतरनाक तता हस्यास पद योजना को सुनकर ग्लोरी को ये विश्वास करने में कठिनाई हो रही थी कि उसे इस योजना की सफलता पर इतना भरोसा होगा जाहर है कि सबसे पहले तुमें ये काम करना होगा जब तक तुमें इस बात का पूरा भरोसा नहीं हो जाता कि कौन उन्हें हैंडल करेगा और बदले में तुमें कितनी रकम मिलेगी तुम 30 लाग डॉलर के हीरो की चोरी नहीं कर सकते क्या तुम सोचते हो कि कोई इतनी आसानी से इसके लिए तयार हो जाएगा ये रकम इतनी बड़ी है कि पुलिस की कड़ी नजर के सामने इतना बड़ा खत्रा उठाने को कौन तयार होगा अगर कीमत सही हो तो कोई न कोई जरूर तयार हो जाएगा हैरी ने चड़ कर कहा लेकिन तुमने कहा था कि तुम 10 लाग डॉलर चाहते हो हैरी ने भोएं सी कोड़ कर उसकी और घूरा क्या तुम मुझे इस काम से रोकने की कोशिश कर रही हो लेकिन तुम मुश्किलों को नजर अंदास कर रहे हो नहीं मैंने इस बारे में भी सोच लिया है हैरी ने जला कर कहा अफकोर्स इसमें कई मुश्किले है इस किसम का काम इतना सरल और सहज नहीं हो सकता लेकिन मैं उन मुस्किलों से निवटने का इंतजाम भी कर लूँगा ये मेरा दावा है कि मेक्सिको में हीरो को ठीकाने लगाने के लिए मुझे कोई न कोई आदमी मिली जाएगा लोरी ने एक अप एक शक्रुस संतोस की सांस छोड़ी ऐसी योजना गड़ना निहायत बेवकुफाना हरकत थी और इसे यकीन था कि उसने सही तरीके से समझाया तो वो हैरी को इस विचार को त्याग देने के लिए मना सकती है लेकिन क्या ऐसा हो सकेगा उसने पूछा तुमहर किसी से ये पूछते फिर नहीं सकते कि वो तीस लाग के हीरो को संभाल सकता है या नहीं हाँ हाँ मुझे मालूम है हैरी उची आवाज में बोला इस बारे में मुझे कोई उपाय ढूणना है और उन दो आदमियों का क्या हो जो तुमारी मदद के लिए होंगे कौन होंगे वो अभी मैं कह नहीं सकता मुझे उनको भी ढूंड निकालना है मैं आज ही शहर चड़ा जाऊंगा और उन्हें तलाश करने की कोशिश करूंगा लेकिन हैरी हीरो की चोरी में मदद करने वाले आदमी तुम्हें किसी दुकान में रखे हुए तो नहीं मिलेंगे जिनने तुम जब चाहो प्राप्त कर लो अगर तुमने किसी गलत आदमी को पकड़ लिया तो वो पुलिस को खबर कर सकता है ओ हैरी डार्लिंग ये योजना नहीं चलने वाली समझने की कोशिश करो जब तक तुम्हारे पीछे कोई और्गनाईजेशन ना हो तुम इत्ते बड़े काम में हाथ नहीं डाल सकते हैरी ने उसकी और देखा फिर उसके चेहरे पर एक फीकी सी मुस्कान फैल गई वेल इस बारे में इत्ती जानकार मत बनो ग्लोरी उसने कहा बात है तो सही और्गनाईजेशन होती तो अच्छा होता लेकिन उस सूरत में मुझे रकम का बटवारा करना पड़ेगा है ना और फिर मैं और्गनाईजेशन को कहां से डून निकालू वो ग्लोरी को अपनी दरफ खीचने लगा तो ग्लोरी ने विदुशना भरी नजरों से उसकी और देखा तुम्हें उन दो आत्मियों को तो हिस्सा देना ही पड़ेगा और फिर वो कारवाला भी तो है हाँ ये सही बात है ठीक है मैं इस पर नए सीरे से ध्यान पुर्वक विचार कर लूँगा उसने रसेई घर की घड़ी की और देखा अरे तुम्हारे काम पर निकलने का वक्त नहीं हुआ इसे एक मातर काम को खो देना उचित नहीं ही कहना हाँ मैं जाती हूँ खड़ी होकर ग्लोरी ने कहा सुनो हैरी हम रात को इस विशार पर विचार विमर्ज करेंगे वादा करो कि मेरे वापस आने तक तुम कोई उल्टी सीथी हरकत नहीं करोगे किसी से जिक्र मत करना हम रात को इस योजना की खामियों को ढोड़ने की कोशिश करेंगे ओके बेबी मैं तुम्हारे आने का इंतजार करूँगा हैरी ने आगे की और जुपकर उसे चूम लिया लेकिन कटिनायों को देखते हुए क्या ये आइडिया कारगर साबित हो सकेगा ग्लोरी ने अपने उंगलियों से उसका चेहरा चुआ अच्छे आइडियों की कमी नहीं है ये तो इस बात पर निर्भर करता है कि कोई आइडिया कारगर होता भी है या नहीं हाँ तुम सच कह रही हो बहराल तुमने मुझे नए सीरे से सोचने का रास्ता सुझा दिया है अब तुम चली जाओ वरना देर हो जाएगी उसने ग्लोरी को दर्वाजे की और मूर दिया फिर उसकी पीट थप थपाते हुए उससे दर्वाजे तक पहुँचा दिया रात को मिलेंगे ग्लोरी के चले जाने के बाद उसने कौफी खत्म की फिर कप को दुबारा भर कर उसे साथ लिए बैडरूम में चला आया बिस्तर के कौने पर बैट कर वो बालों में हाथ फेरते हुए सोचने लगा ग्लोरी के बारे में सोचकर उसके चैरे पर उफास पूंट तता धुर्थ मुस्कान पैल गई उसकी योजना ठीक उसके ढंक से चल रही थी ग्लोरी पहले जटके को जेल गई थी रात को योजना के संबन में बाचित करने तता उसमें खामिया ढूनने के लिए वो तैयार हो गई थी क्योंकि वो ग्लोरी पर ये प्रभाव जबाने में सफल हो गया था कि योजना आधी तैयार हो गई थी और उसने खास-खास रुकावटों पर गौर कर लिया था अतेयों से अब इस बात पर पुरा है यकीन था कि वो ग्लोरी से ये काम करवा सकता है जिसकी उसे इच्छा थी कौफी खतम करने के बाद वो ड्रॉयर चेस्ट के करीब आया उसने सबसे निचला ड्रॉयर फीचा और उसमें से पत्रों तथा तस्वेरों का एक बंडल निकाला दो-तिन रोज पहले एक बार उसे तॉलिये की जरूरत पड़ी थी और क्योंकि उसे मालूम नहीं था कि ये कहां रखा हुआ था अते उसे बाकाइदा सबी ड्रॉयरों की तलाशी लेनी पड़ी थी उसी दोरान उसने कपड़ों की तह के नीचे इस बंडल को देख लिया था उसे कोई जरूरी काम नहीं था और अकेले बेठे बोर हो रहा था लिहाजा वो उन पत्रों को निकाल कर पढ़ने बैठ गया था वो सभी बैन नामक किसी बैक्ती द्वारा तीन साल पहले लिखे गए पुराने प्रेम पत्र थे जियों जो चिठ्थियों की तारीके क्रमानों सार बढ़ती जाती उसमें दर्शाय जाने वाले प्रेमी की गर्मी तियों तियों कम होती जाती रही थी आकरी चिठ्थी पढ़कर हैरी को मालूम हो गया था कि उन दोनों का आपसी मेल जूल तूटने की स्थिती में पहुँच चुका था ग्लोरी के प्रती हमदर्दी जताते हुए उसने सिर जटकाया था जब उसने फोटोग्राफ्स की और देखा तो अचानक उसकी दिल्चस्पी दोगुनी बढ़ गई थी बेंड डेलानी की तस्वीरे अकबारों में अक्सर इस तादात में छपती रहती थी कि उसे पहचानने में हैरी को तनिक भी देर न लगी थी उसने बंडल में से एक फोटोग्राफ निकाला और खिड़की के पास खड़ा आओकर उसे देखने लगा डेलानी एक नाटा सा स्वच प्रकूती का वेक्ती दिखाई देता था उसकी ठंडी आंगे स्थिर थी, मूचे सलीके से रखी हुई थी और उसका वेक्तित्व अवननिय था फोटोग्राफ के नीचे उसकी असपश्ट लिखावट दिखाई दे रही थी फोटोग्राफ के और घूरते हुए हैरी उसे उंगली के नाखुन से ठक ठक ठकाने लगा किसे मालुम था कि गलोरी उस आदमी की गल्फरेंड रह चुकी थी जो कैलिफोनिया के सबसे सक्ती साली तता खतरनाक सड़ी अंतरकारियों में से एक था अविशवश निया लेकिन क्या तकदीर थी हैरी ने मुस्कराते हुए उस फोटोग्राफ को अपने बटवे के अंदर डाला उसने बंडलों को वापस उसी जगे पर रख दिया फिर हलके हलके सीटी बजाते हुए सनान करने के लिए बादरूम के अंदर घुज गया स्टार होटल में पहला गंटा सामान्य भी था फिर जब ग्लोरी किसी ग्रहक के इंतिजार में अपनी कोटरी पर पैटी तो वो हैरी के अनुखे प्लान के बारे में सोचने लगी हैरी की बताई सभी बातों को उसने अपने दिमाग में बिठा कर सोचने का प्रयास किया अगर हैरी ने उसे अपनी योजना के बारे में बताया ना भी होता फिर भी ग्लोरी को ये समझने में कोई दिक्कत ना होती कि उसके दिमाग में कोई चीज है और उसी के कारण वो जान बुशकर कोई नौकरिया नहीं करना चाता उसे यकीन नहीं था कि उसके अंदर ऐसी अप्राथ प्रवृति होगी वो जानती थी कि हैरी एक लापरवा किसम का आदमी था अत्याधिक सराप पीने की उसकी आदत थी लेकिन ये कोई ऐसी बात तो नहीं थी जिससे उसे उसकी इस प्रवृति का गुमान हो सकता ये उसकी तकदीर की ही बात थी उसने कड़वाट के साथ सोचा कि जिस मर्द के साथ भी उसका संबन जुड़ता वो अपराद प्रवृति का ही हो जाता पहली बार उसे ये जानकर काफी गहरा सत्मा लगा था कि बेन डेलानी एक अपरादी किरों का मुख्या था इस असलियत का पता उसे तब लगा था जब वे दोनों बेन के अपार्टमेंट में बैठे थे और दो सक्चेहरे वाले पुलिस मेन उसे पकड़ कर ले गए थे उसके बाद से तो गलोरी हमेशा पुलिस के अचानक आगमन के आशंका से घिरी रहती थी लेकिन जियों जो समय बीटता गया था बैन की स्थीति तियों तियों मजबूत होती गई थी और वो पुलिस को खईदने में शक्षम हो गया था लिहाजा पुलिस का आगमन भी कम होता गया था लेकिन पुलिस ने उसके साथ जो वेवार किया था जिस तरीके से उसका अपमान किया था और जैसे जोरदा सवालात किये थे उसे वो कभी भूर नहीं पाई थी अभी भी जब कभी पुलिस का कोई पेट्रोलमेन उसके सामने पढ़ जाता तो वो भीतर से काम उठती अगर हैरी अपनी योजना को क्रियामिद करने के लिए पागलपन की हद तक कटी बत था तो वो बैंड एलानी की तरह पुलिस से रुक्षा नहीं खरीच सकता किसी न किसी दिन वो अवस्य पकड़ा जाएगा और उसे जेल में डाल दिया जाएगा उसे खो देने की बात सोचकर वो सिहर उठी हैरी जाए जो कुछ भी करने का निश्चे करे या कुछ भी हो जाए वो हैरी के साथ ही रहना चाहती थी उसके बिना अब जिन्देगी कुछ माइने नहीं रखती थी वो उसे भरसक समझाने का प्रेतने करेगी कि वो इस खतरनाक तथा अतकचरे प्लान को छोड़ दे और अगर वो इसमें असफल हो गए तो उसे इस बात का पूरा ख्याल रखना होगा कि हैरी बिना सोचे समझे इस योजना में कूदना पड़े उसने खुद को अवल दर्जे की बेवकुप समझा बैंड एलानी के एक गैंग्स्टर होने की बात को समझते ही उसे उसका साथ छोड़ देना चाहिए था मगर वो ऐसा नहीं कर सकी थी और इस समय वो समझ रही थी कि हीरो की डखेतिकी योजना के बारे में सुनते ही उसे हैरी का भी साथ छोड़ देना चाहिए लेकिन इस बार भी वो ऐसा नहीं कर सकती थी वो दिन लोरी को बहुत लंबा लगा और आखिर का जब वो होटल से निकली तो वो इतनी तनाव ग्रस्त और घबराई हुई थी कि अपाटमेंट की और लगबग दोड़ते हुए लोटने लगी थी वो इस बार से बेखबर थी कि रहा चलते लोग उसके घबराई हुए और सफेद पढ़ गए चहरे की और हैरत भरी निगाओं से भूर रहे थे हैरी एक कुर्सी पर पसरा दुनिया से बेखबर रिडियो पर संगील सुन रहा था हेलो जैसे एक लोरी हाफ की हुई कमरे के अंदर दाखिल हुई हैरी ने कहा बड़ी जल्दबाजी में हो कहीं आग लगी है क्या आग नहीं लगी है स्वैम को स्थेर बनाते हुए गलोरी ने कहा उसने हैरी का चुम बन लिया फिर दूसरी तरफ मुड़कर अपना कोट और हैट उतारने लगी गलोरी आग के पास बैट गई तो हैरी बैडरूम के अंदर चला गया वापस आकर उसने दो तगडे हाई बॉस जाम तयार किये और एक गलोरी को थमा दिया भोजन अभी करना चाती हो या बाद में उसने पूछा मुझे भूक नहीं गलोरी ने थोड़ी सी विस्की पी फिर एक सिगरेट निकाली और उसकी और देखने लगी हैरी मुस्कराया घबरा डो रही है बेबी हाँ उसने जबरन मुस्कराने का प्रयास किया मेरे पास गबरानी के एक भोस वज़े भी तो है नहीं तुमारी योजना एक जबरदस जटके से कम नहीं मैं चाता हूँ गलोरी कि तुम इसे अच्छी तरह से समझ लो हैरी ने कहा मैं तुमसे कोई बात नहीं चुपाना चाता तुम ये समझ रहे हो हैरी कि अगर तुमने ऐसा कर डाला तो इसका क्या मतलब हो सकता है गलोरी ने कहा इस समय तुम किसी भी पुलिसमेन के सामने से उसे अंदेखा करते हुए बेधड़क गुजर सकते हो लेकिन हीरे हत्या लेने के बाद हर पुलिसमेन तुमारे लिए एक खौफ बन कर रह जाएगा और उस हालत में जीवन दुभर हो जाएगा लगता है तुम दिल की गहराई से बोल रही हो मुस्कराते हुए हैरी ने बोला मुझे ये मत बताओ कि तुमारे सियाध धुमले अतीत में पुलिस तुमारे पीछे पड़ी थी क्योंकि मैं उस पर यकीन नहीं करूंगा मैं मजाक नहीं कर रही हूँ ग्लोरी ने तीखी आवाज में कहा प्लीज मेरी बातों को ध्यान से सुनो हैरी तुमने अगर हीरे प्राप भी कर लिए तो तुम उन्हें ठिकाने नहीं लगा सकते तुम्हें इस धंदे का कोई ग्यान नहीं है कोई संपर्क सुत्र नहीं है तुम्हें कोई वेक्टी मिल भी गया तो तुम उस पर भरोसा नहीं कर सकते मेरी समझ में नहीं आता कि आखिर तुम ये सब कैसे कर लोगे तुम्हारा आइडिया नहीं चल सकता है हैरी हैरी ने मूबिच काया हो सकता है तुम ठीक कह रही हो उसने कहा वैसे ही ये आइडिया उस सक्स के लिए बहुत कीमती है जिसके पास और्गनाईजेशन और विस्वसनी आदमी है मैं ना कामयाब तो नहीं हो सकता मगर और्गनाईजेशन के बिना ये खतरनाक है संबवत तब बहुत ही खतरनाक गलोरी ने संतोस की एक गहरी सांस छोड़ी तो दोस्तों ये था संकी कातिल नोवल का पहला पार्ट ये पार्ट आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे जरूर बताए और हाँ अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं इसे कंटेन लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुड़ बाई सेफ रहिए, खुश रहिए, मज़े करिए नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ खुश होंगे, मज़े में होंगे तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ नएने ओडियो बुक्स जो हुते हैं कॉमिक से, नॉबल से और स्टोरीज से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों, इसी नोट पर आज की वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूँ सन की कातिल नोवल का पार्ट टू इसका पहला पार्ट आप अल्रडी सुन चुके हैं और अगर आपने नहीं सुना तो इसकी लिंक आपको उपर आइबेटन से मिल जाएगी तो चलिए दोस्तों जादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं सन की कातिल नोवल का दूसरा पार्ट यही बात है यह बहुत ही खतरनाक काम है मैं कितनी खुश और संतुष्ट हो डार्लिंग कि यह बात तुम्हारी समझ में आ गई है तुम इसे छोड़ रहो ना? नहीं, मैं इसे कते नहीं छोड़ रहा हूँ अब मेरा विचार किसी बड़े और्गनाईजिशन को तलाश करने का है जो इस योजना को संभाल सके और हीरो को बेच सके पचास हजार डॉलर के बदले में यह काम मैं करने को तैयार हो सकता हूँ जो अपना विवसाय सुरू करने के लिए मेरे लिए परियाप्त होंगे उसकी बातों से गलोरी का देरे खोने लगा था मगर उसने स्वैम पर ने अंतरन पा लिया डार्लिंग, यह कोई उप्यूक्त आइडिया नहीं है तुम किस प्रकार किसी को यह स्कीम बेश सकते हो जब तक उन्हें अपनी योजना के बारे में नहीं बताओगे वो तुमें पैसे नहीं देंगे और एक बार उन्हें इसकी जानकरी मिल गई तो वो तुमें पैसे देने की जरूरत भी नहीं समझेंगे तुम अपरादियों से सौधा करने जा रहे हो उनसे धन प्राप्त होने की आशा मत करो हैरी गुर्रा ने लगा जाहर है कि तुम मेरी बुद्धी के संबन में कुछ नहीं जानती उसने कहा मैं इतना एहम वेक्ती नहीं मेरी योजना की सफलता सिर्फ दो बातों पर निर्भर करती है पहली बाद उस हवाई जाज को पैचान पाना जिसमें हीरे लादे जाएंगे और दूसरी हवाई जाज को सुरकसित तरीके से उतारने के लिए रेगिस्तान में सही जगे को चुनना दोनों बातों की जानकारी सिर्फ मुझे है इन दो बातों को जाने बिना योजना काम्याब होई नहीं सकती और जब तक मुझे पैसे नहीं मिल जाते मैं उन्हें इन बातों की जानकारी नहीं दूंगा ग्लोरी के दिल की धड़कन सामन्नी होने लगी समझ गई उसने खुद को साइयत करते हुए कहा लेकिन हैरी तुम्हारे पास कोई संपर्ग सुत्र नहीं है इस योजना को संभालने योग ये इतने बड़े और्गनाइजिशन को तुम कहां से घूड निकालोगे वे समझेंगे ये पुलीस की कोई साजिस है वे तुम्हारी बातों पर यकिन नहीं करेंगे हैरी ने एक लंबी गहरी सांस ली आखिरकार गलोरी को वो उस नाजुक बिंदू पर ले आया था गलोरी ने जो मसले पेस किये थे उन पर पहले ही विचार कर चुपा था अब भरोसा इस बात पर था कि वो गलोरी पर था अपने प्रति उसकी भावनाओं पर कितना दवाव डाल सकता है वो बात बिल्कुल सही है गलोरी गलोरी की और ताकते हुए उसने कहा मैं जानता हूँ वे मुझ पर हर्गिस यकीन नहीं करेंगे लेकिन तुम पर जरूर करेंगे गलोरी आश्चरे से आँखे फाड़ कर उसकी और ताकने लगी उसे विस्वास नहीं हो रहा था कि उसने हैरी को ऐसा ही कहते हुए सुना था मुझ पर वो बॉकला कर बोली बेंडलानी तुम्हारी बातों को मान लेगा गलोरी जबकि मेरी बातों को नहीं इस पर गलोरी की प्रतिक्रिया देखकर उसे आश्चरे हुआ वो चलकर खड़ी हो गई उसकी आँखे गुस्से से जल रही थी और चहरा सफेद पड़ गया था बेंडलानी के बारे में तुम कैसे जानते हो उसने पूछा शांती से बैठो मुझ पर चड़ दौरने की जरुवत नहीं है तुम और डेलानी एक समय में आपस में काफी अच्छे दोस्त थे नहीं तुमें कैसे मालू हैरी का चहरा सक्ट पड़ने लगा मुझ पर चीखो मत गलोरी तुम खुदी इस बात को गुप नहीं रखना चाहती थी या नहीं मैंने एक पुरानी पत्रिका उठाई तो उसमें से ये निकलाया उसने अपने बटवे से डेलानी का फोटो निकाला और उसे टेबल पर फैंक दिया गलोरी ने फोटो की तरफ देखा उसकी आँके चमक रही थी तुम जूट बोल रहे हो उसने कहा तुम्हें ये पत्रिका के अंदर नहीं मिला था तुमने मेरी चिठियां भी पट डाली हैरी का धहर्या खोने लगा तो क्या हुआ अगर तुम नहीं चाहती थी कि मैं उन चिठियों को पढ़ू तो तुमने ऐसी जगे पर उसे क्यूं रखा जहांसे मुझे आसानी से मिल सकती थी वो बोला आँके फाड़ कर घूरो मत अगर तुम इसके लिए मुझसे जगड़ा करना चाहती हो तो बोलो अजानक लोरी भैभित हो गई ये बात उसके लिए खतरनाक थी इससे हैरी गुसे पर काबू ना पा सकता था और उसे छोड़ कर चला जा सकता था आल राइट हैरी उसने कहा और हैरी से परे दूर कहीं ताकते हुए बैठ गई नाराज मत हो तुमने मेरी चिठिया नहीं पढ़नी चाहिए थी लेकिन मैं इसके लिए तुमसे जगड़ा मोल लेना नहीं चाहती मुझे अफसोस है हैरी उसे दिलासा देने के अंदाज में बोला सैयोक से ही वो मेरे हाथ लग गई थी इन सब बातों को भूल जाओ सच्चा ये है कि डेलानी इस काम को संभाल सकता है उसके पास और्गनाजेशन है और आदमी भी है तुम उसे अच्छी तरह से जानती हो मैं चाहता हूँ कि तुम उसके साथ मेरा संपर्क करवा दो ग्लोरी अपनी गर्दन सहलाने लगी ओ नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती मैं नहीं करना चाहती अब सुनो मुझे अफसोस है हैरी हैरी को उम्मीद थी कि ऐसी कुछ परेशानी जरूर खड़ी होगी इसलिए उसने पहले से ही निश्चे कर रखा था कि इससे किस प्रकार निपटना है उसने काफी देर तक ग्लोरी की और देखा फिर कंदे उचका दिये ओके तुम करना नहीं चाहती तो ना सही वो मुड़ गया और बैडरूम की और बढ़ने लगा किधर जा रहे हो ग्लोरी ने पूछा भै की लहर उसके सरीर के अंदर यो गुजर गई जैसे तेज चाको का फल घुस गया हो बाहर जा रहा हूँ बैडरूम के दर्वाजे पर रुक कर हैरी ने कहा मैं तुम्हें बदा चुका हूँ कि इस काम को करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता मैं जानता हूँ कि तुमारी सहायता के विना मैं डेलानी से नहीं मिल सकता इसलिए इस काम को मैं खुद ही करूँगा मदद के लिए मुझे कहीं से दू आदमियों को ढून निकालना होगा और वो मैं किसी प्रकार कर लूँगा अगर हीरे मेरे हाथ लग गए तो मैं डेलानी से मिलूँगा और हीरे उसे दूँगा हीरे मेरे पास हूँ तो वो जरूर मुझे मिलना चाहेगा मैं खुद इस काम को कर सकता हूँ मुझे मालूम है ये एक बहुत जोखिंबरा और खतरनाक काम है लिहाज़ा तुमारी वेर्ट की गिर्गढ़ाट से मैं अपना होसला पस्त करना नहीं चाहता लेकिन डार्लिंग तुम यहाँ से नहीं जा सकते लोरी ने सर्द आवाज में कहा कहा जाओगे और कहा रहोगे हैरी ठाके लगा कर हसने लगा खुदा के वास्ते मैं कुछ हफते के लिए 30 डॉलर वाली नौकरी कर लूँगा तुम मुझे क्या समझती हो कमजोर या कुछ और नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं सोचती ग्लोरी हिचकिचाई फिर बोली इसका मतलब अब तुम मुझसे प्यार नहीं करते ये तुमने कैसे सोच लिया बेशक मैं तुमसे प्यार करता हूँ और जब मुझे पैसे मिल जाएंगे तो ये रोप के सफर में मैं तुमी को साथ लेके चलूँगा ये वादा रहा सच कह रहे हो वैल मैं इसे साबित तो नहीं कर सकता लेकिन तुम्हें यकिन दिला सकता हूँ ग्लोरी के करीब आते हुए हैरी ने कहा उसने उसे माहों से पकड़ कर खड़ा किया फिर उसने अपना चेहरा ग्लोरी के चेहरे के पास लाकर उसे ती जोर से भीज दिया कि Glory को सांस लेने में कठिनाई होने लगी Glory ने इसकी परवा नहीं की उसकी उंगलिया हैरी के गले में फिर बालों में फिसलन लगी जब हैरी उससे अलग हुआ तो उसने कहा मैं तुम पर दिवानगी की हद तक फिदा हूं बेवी मैं जानता हूं इस समय मैं तुम्हें कश्क दे रहा हूं लेकिन बाद में सब कुछ ठीक हो जाएगा मेरे पास पैसे का होना नहायद जरूरी है और तुरंट पैसे कमाने का यही एक रास्ता है उसके कंदों पर Glory की पकड़ मजबूत होने लगी क्या तुम सच मुझे ये काम कर डालने का फैसला कर चुके हो एरी Glory ने पूछा तुम्हें रोखने के लिए क्या मैं कुछ कहा है या कर नहीं सकती मुझे कोई नहीं रोख सकता मैंने पका फैसला कर लिया है ये मेरे लिए एक मात्र मौका है और मैं इससे चूकना नहीं चाता मैं तुम्हें बताता हूँ Glory कि ये कोई आकस्मिक विचार नहीं है तीन महीने पहले जब मैंने उन हीरों के बारे में सुना था उसी वक्त मैंने उन्हें हत्याने का विचार कर लिया था तीन महीने से मैं राद दिन इसी बारे में विचार करता रहा हूँ और हर दिन मेरा निर्णय दुड़तर होता जा रहा है Glory उससे अलग हटकर कुर्सी के पास आई और उस पर बैट गई अल्राइट हैरी अगर तुम्हारा फैसला अटल है तो इसे हम दोनों मिलकर दरेंगे उसने हैरी की और देखे बगेर कहा मैं इस किसम के धंदे से संबंदित कई बाते चानती हूँ जिनने तुम नहीं चानते मैंने बेन के साथ 14 माईने यूही नहीं गुजारे थे क्या तुम मुझे इस बारे में सोचने के लिए कल सुबह तक का वक्त दोगे मैं समय नश्ट करने का इरादा नहीं रखती इस पर बड़ी गहराई से सोचने की ज़रुरत है वह इच की चाई फिर आगे कहने लगी जानते हो मैं क्यों तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ मैं जानती हूँ इस किसम के काम में शामिल होना मेरी बेवकुफी है लेकिन मैं तुम से प्यार करती हूँ तुम मेरे लिए दुनिया की किसी भी चीज से ज़्यादा आयमियत रखते हो मेरा ख्याल है कि अगर तुम मेरी बातों को सुनोगे और वही करोगे जो मैं कहती हूँ तो तुम्हें इस काम की कामयाभी के साथ अंजाब देने का मौका मिल सकता है अगर किस्मत ने साथ दिया तुम्हें समझती हूँ तुम्हें पकड़े जाने से मैं बचा सकूँगी मैं बेंडे लानी के साथ तुम्हारा परिशे करवा दूँगी ये काम आसान नहीं है मैं पिछले दो सालों से उससे नहीं मिली हूँ लेकिन मैं कोशिश करूँगी इसलिए क्या तुम मुझे कल सुबह तक का वक्त दोगे ताकि मैं योजना को सही तरीके से दिमाग में बिठा सकूँ क्यों नहीं बिल्कुल अचानक रहासी मैसुस करते हूए हैरी ने कहा ग्लोरी की आँखों में गहरी उदासी देखकर उसके सोचे समझे विजियो लास में कड़वाट भरने लगी क्या तुम फिल्म देखने या कहीं और चले जाओगे ग्लोरी ने बूचा मैं एकान चाहती हूँ जरूर हैरी ने अपना टॉप कोट उठाया मैं चला जाता हूँ आदी रात के करीब मिलेंगे वो दर्वाजे की तरफ बढ़ने लगा तो उसे याद आया कि उसके पास पैसे नहीं है वो ग्लोरी से मांगना नहीं चाहता था लिहाजा कंदे होचका कर उसने दर्वाजा खोला और पैसेज में निकल गया सुनो हैरी हैरी ने पीछे मुड कर देखा ग्लोरी दर्वाजे पर खड़ी थी तुम पैसे ले जाना भूल गए उसके हाथ में पांच डॉलर का नोट था बाहर तुमें जरूर कुछ खा लेना चाहिए हैरी दीरे दीरे वापस आया और उसने वो नोट ले लिया शरम महसूस करना उसके लिए नया अनुभव था जो से पसंद नहीं आया शुक्रिया उसने कहा ये मुझ पर उधार रहा फिर वो पैसेच पर चलता हुआ पीछे मुड़े बिना सीड़ियां उतरने लगा अगले दिन रविवार था हर रविवार को वे दो पैर तक बिस्तर पर पड़े रहते फिर लंच लेने के बाद अगर मौसन सुहाव ना हुआ तो टहलने निकल जाते थे लेकिन आस दोनों नो बजने के तुरंद बाद बिस्तर से उठ गए थे और आग के पास बैठे हुए थे अब ज़्यादा वक्त बरबाद करना उचित नहीं काफी उडेलते हुए ग्लोरी ने कहा मैंने तमाम बातों पर अच्छी तरह से विचार कर लिया है और मैं समझ रही हूँ कि मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ मैं तुम्हें ये काम करने से रोकना नहीं चाती अगर तुम्हारा निर्णय पक्का है तो ये मेरा फर्स है कि योजना को सफलता पुर्वक संपन करने में मैं हर संबब प्रयातने करूँ मैं इसे जरूर कर लूँगा भोहें से गोड़कर हैरी ने कहा अगर मैं तुम्हें दिक्कत में डाल रहा हूं तो मुझे अफसोस है ग्लोरी मगर फीक है ग्लोरी ने तपाक से कहा आओ सभी बातों को दिमाग में बिठा लें अगर साब बच निकलने का कोई सुरक्षेत रास्ता ना हो तो हीरो पर हाट डालने का कोई तुक नहीं है है ना मेरा मतलब तुम्हारी योजना का सबसे मैत पूर्ण हिस्सा इस बात से निश्चित होना कि पुलिस तुम्हें पकड़ना सके हैरी अधीर्था से कसमसाने लगा इस मसले पर माता पच्ची करने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं इसे में संभाल लूँगा सबसे मैत पूर्ण हिस्सा है डेलानी से संपक स्थापित करना तुम गलत सोच रहे हो लोरी ने दुर्णता के साथ कहा अगर तुमने हीरे हत्या लिये और बेहन ने रकम भी दे दी तो उस रकम को खर्च करने यूरोप की सैथ करने और अपने धंदे की पार्टनर्शिप खईदने के लिए तुम्हें आ जादी की निहाएश जरूरत होगी होगा या नहीं जरूर होगी इसलिए मैं तो पूर्ण हिस्सा है पुलीस तुम्हें पकड़ना सके इसका इंतिजाम करना हैरी ने कंधे उचका है वेल ओके अगर तुम्हें एसास होसकी हो तो ठीक है क्या एरक्राफ्ट के अंदर कोई ऐसा आदमी होगा जो तुम्हें पहचानता हो हैरी के माते पर बल पड़ गए हो सकता है अगर एरक्राफ्ट पर मुझे किसी ने नहीं पहचाना तो मुझे यकीन है कि एरफिल्ड पर स्टाफ के कुछ आदमी तो मुझे जरूर पहचान लेंगे इसलिए मैं पुलीस की सरगर्मी सुरू होने से पहले मैक्सिको चला जाना चाहता हूँ लेकिन तुम मैक्सिको में भी तुपकड़े जा सकते हो अगर उन्होंने मुझे पा लिया तो मैक्सिको पहुंसते मैं तुरंट भेज बदल लूँगा ये सब तो खेर बात की बात है जो बात जरूरी है नहीं ग्लोरी ने तीखी आवाज में कहा इस बात से जरूरी और कोई बात नहीं तुम समझते क्यों नहीं कि तुम खुद को कितने बड़े खत्रे में जोखने जा रहे हो तुम पहचाने जाओगे पुलिस को आसानी से मालुम हो जाएगा क्योंने किसके पीछे पढ़ना है इस प्रकार उनका काम आसान हो जाएगा पुलिस द्वारा तुम्हें पहचान लिये जाने के बाद कितने दिनों तक आजाद रह जकोगे वेयर ट्रांस्पोर्ट कॉर्परेशन के रिकॉर्ड से तुमारा कोई फोटोग्राफ प्राप्त कर लेंगे और उसे देश भर के समाचार पत्रों में छफवा देंगे देश सवेर कोई न कोई तुम्हें पहचान लेगा और पुलिस को खबर कर देगा बीमा कमपनिया तुमारी गिरफतारी के लिए इनाम की घोशनाएं कर देगी एक बार उन्हें मालुम हो गया कि तुम कौन हो तो तुम खुद को डूप गया समझो हैरी भगवान के वास्ते हैरी गुश्से में भर कर बोला ये खत्रा तो मुझे मूल लेना ही होगा अगर हम इसी मुद्दे पर चक्राते रहे तो हम ये काम नहीं कर सकेंगे अगर उन्हें मालुम हो गया कि तुम कौन हो तो वे जिन्देगी भर के लिए तुम्हारे पीछे पढ़ जाएंगे तुम्हें एक पल भी चैन से नहीं रह सकोगे तो क्या अगर मैंने हवाईजाज को अपने कबजे में ले लिया तो खुद को पैचान लिये जाने से मैं कैसे रोक सकता हूँ सीधी सी बात है ओ नहीं काम में हाठ डालने से पहले तुम्हें अपना हुलिया बदलना होगा आज के बाद हैरी ग्रिफिन गायब हो जाएगा उसकी जगे हैरी ग्रीन प्रकट होगा और वही हीरो की डखेती डालेगा फिर उसके बाद हैरी ग्रीन गायब हो जाएगा और हैरी ग्रिफिन दोबारा प्रकट होगा पुलीस हैरी ग्रीन को तलास्ती फिरेगी तुम्हें नहीं हैरी आंके फाड़ कर उसे तांकने लगा इतनी जल्दबाजी से नन्या मत लो इस पर गहराई से सोच विचार करना होगा हैरी कुछ ना बोला एकदम सीधी बात है सबसे पहले तुमने अपना हुलिया तता भेस इस प्रकार बदलना होगा जिससे कोई तुमें पहचान न सके तुमें एक अजनभी होगे जिसकी कोई प्रिष्ट भूमी नहीं होगी कोई दोस्त नहीं होगा जो पहचानता हो काम खतम होने के बाद तुम अपना बहुरूफ उतार कर फैक दोगे और किसी को पता तक नहीं चलेगा कि ये तुम थे हैरी बालों में उंगलिया फेरने लगा ये आइडिया है तो ला जवाब ग्लोरी हैरी ने सोच पुंधं से कहा लेकिन ये नहीं चल सकता आइडिया की सफलता इस बात पर है कि कोई मुझे पहचान न पाए ये नहीं हो सकता एरफेर्श टाफ के अधिक तर लोग मुझे अच्छी तरह से जानते हैं ये निश्चित है कि वे मुझे पहचान ले मैं ऐसा बहरूप नहीं धर सकता कि वो मुझे पहचान न पाए ये एक खुबसुरत सपने के अलावा और कुछ नहीं है ग्लोरी नहीं ऐसा नहीं है ग्लोरी ने कहा मैं तुम्हारा मेकप करूंगी हॉलिवुड में मैं एक ऐसे वेक्टी से परिचित थी जो वहां का सर्वस्रेश्ट मेकप आर्टिस्ट था मैंने उससे बहुत कुछ गुर सीख लिये थे मैं तुमारे आकुरती इस प्रकार बदल सकती हूँ जिसे कोई नहीं पैचान सकता सच हैरी आगे की और जुगा उसकी आँखों में उत्ते जना की लहर दैर रही थी मजाक तो नहीं कर रही हो मैं ऐसा मजाक कभी नहीं करती लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ रंगत तथा हुलिया बदल दिया जाए तुमारे कपड़े, बोलने का ढंक तुमारी आवाज, यहां तक कि तुमारा व्यक्तित्व सब कुछ बदलना होगा बहुत कुछ तुम पर निर्भर करता है हमारे पास अभी कितना समय है 20 दिन, ग्लोरी ने सिर्ह लाया इतना समय काफी है, बहुत कुछ करना होगा कल तुम एरफिल्ड चले जाओ और अपने परिचितों से मिलो तुम उन्हें बताओगे कि काम की तलाश में तुम नियॉयॉर्क जा रहे हो हैरी बिदक उठा ऐसी की तैसी तुम्हारे आइडिय गी मैं उन लोगों से दोबारा नहीं मिलना चाता मैं उन्हें क्या बताओं कि मैं नियॉयॉर्क क्यों जा रहा हूँ तुम्हें ऐसा करना ही होगा ग्लोरी ने दुर्टा से कहा हीरो की डखेती होने के साथ-साथी पुलिस जांच पड़दाल सुरू कर देगी उन्हें मालूम हो जाएगा कि ये का मंदुरूनी आदमी का है देर सबेर उनके सामने तुम्हारा नाम भी आएगा वो पता कर लेंगे कि तुम उसी एरक्राफ्ट को चलाने वाले थे और हीरो के विशे में तुम्हें जानकारी थी तुम संद्यास पस वेक्तियों में से एक बन जाओगे तुम्हारा बोस तुम्हारे बारे में अच्छी रायर नहीं रखता लिहाजा उससे कोई मदद नहीं मिलेगी इसलिए ये जरूरी है कि डखेती होने से काफी पहले तुम्हें सहर से अन्यत्र कहीं चले जाना है तुम नियॉर्क जाओगे और वहां किसी एक होटल में अपना नाम रेजिस्टर करोगे तुम्हें ये साबित करना होगा कि तुम नियॉर्क में थे अलाकि तुम बाद में वहां से खिसक चुके होगे तुम्हें ट्रेवलिंग की कोई नौकरे भी ढूडनी होगी इस संबन्ध में हम बाद में विस्तार पुर्वक बात करेंगे मैं चाहती हूँ तस्वीर का खाका तुम्हारी समझ में आए कि तुम्हें क्या क्या करना है बहुत खूब ग्लोरी हैरी बोला मैं समझ रहा हूँ कि ये काफी दमदार आइडिया है लेकिन नियोर्क पहुचने के लिए काफी धन के आवशकता होगी ये नहीं हो सकता धन के बारे में अभी भी चिंतित मत हो ग्लोरी ने कहा सिर्फ मेरी बातों को ध्यान से सुनो तुम्हें होटल के कर्मचारियों पर ऐसा प्रवाव डालना होगा जिस से बाद में पुलिस की पूस्ताज के दोरान उन्हें तुम्हारी बखूबी याद रहे फिर तुम्हें कोई नौकरी ढूंडनी होगी कमिशन के आधार पर तुम्हें कोई नौकरी मिलने में कठिनाई नहीं होगी और ये हर हालत में हासिल करनी होगी तब तक मैं भी नियॉयर्क पहुँच जाओंगी तुम मुझसे आकर मिलोगे और इस बात का पूरा खयाल रखोगे कि मेरे पास आते हुए तुम्हें कोई देख न ले फिर मैं तुम्हारा हुलिया बदल दूँगी और तुम हैरी ग्रीन बन जाओगे नियॉयर्क छोड़ने से पहले तुम्हें अपने दोस्तों को तीन-चार पत्र लिखने होंगे हैरी हमें कंसास सीटी, पिट्सबर्ग, डेट्रॉइट और मिनियोपॉलिस सहरों के विबिन होटलों से पते हासिल करने होंगे तुम अपने दोस्तों को लिखोगे कि तुमने एक ट्रैवलिंग की नौकरी कर ली है और चारों और सहर का मज़ा ले रहे हो चारों पत्रों में तुम अलग-अलग होटलों के पते लिखोगे मैं उन पत्रों को हर उस सहर ले जाकर पोश्ट कर दूँगी हमारे पास इस बात का पका सबूत होना चाहिए कि तुम सहर पर थे और डाग घर की मोरे इस बात के लिए सबसे बहतर सबूत होंगी लेकिन एक मिनट ठेरो हैरी नटोका पहले मुझे अपनी बात पूरी करने दो ग्लोरी ने कहा ये होगी हमारी सहाधत फिर तुम यहाँ से चले जाओगे और बैंड से मिलोगे किसी सस्ते होटल में एक कमरा लेकर खुद को जाहिर करते फिरोगे जितने जादा तुम अपने आपको जाहिर करोगे और लोगों पर अपना प्रभाव डालोगे उतना ही अच्छा होगा जब भी मौका मिले इस बात की डिंग हाखना सुरू कर दो कि तुम एक भूत परू पाइलेट हो और फिर से पाइलेट की नौकरी करना चाते हो रुखाई से बरताव करो ये लोगों की याददास में रहने का अच्छा तरीका है किसी फोटो स्टूडियो में जाकर अपना एक फोटो खिच वालो पैसे देने के मामले में फोटोग्राफर से जगड़ा मोल लेना ताकि उसके दिमाग में तुमारा प्रभाव जम जाए और जब अकबार में वो तुमारा विवरन पढ़े तो उसे तुम अच्छी तरह से याद आ सको वो पुलिस को तुमारे फोटोग्राफ की एक प्रती दे देगा समझ रहे हो ना मेरा मतलब क्या है जब पब्लिक तथा पुलिस हैरी ग्रीन के पीछे पढ़ जाएगी तो वो तुमारे पीछे नहीं पढ़ेगी हैरी मूबाय उसकी और ताक्ता रहे गया क्या ला जवाब आइडिया निकाला है तुमने मैं तो इस बारे में सोच भी नहीं सकता था मुझे यकीन है इस आइडिया के मताबिक मैं साब बच निकल सकता हूँ प्लीज ऐसा मत कहो तनिक सी गलती हो जाना कोई बड़ी बात नहीं है बेशक ये आइडिया कारगर साबित होगा मैं पूरी तरह आस्वस्त हूँ ये आइडिया बेमिसाल है लेकिन इसमें एक ऐसा बिंदू है जिस पर मैं सहमत नहीं हूँ मैं नियू यॉक जाने से पहले ही बेंड डेलानी से मिलना चाता हूँ अगर वो इस बात से सहमत नहीं हुआ तो मुझे दूसरे सिरे से विचार करना पड़ेगा और नियू यॉक जाने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा तुम्हें अबस यह हैरी ग्रीन की रूप में उससे मिलना होगा ग्लोरी ने अपनी आवाज पर जोड़ देते हुए कहा उसे हरगिस यह जानने नहीं देना है कि तुम कौन हो मैं बेंड को अची तरह जानती हूँ वो तुम्हें डबल क्रोस कर सकता है अगर पुलीस को किसी तरह पता चल गया कि हीरे उसके पास है और उस पर डबाव डाला गया तो वो तुम्हारे बारे में बता सकता है तुम उसे नहीं जानते है हैरी मैं जानती हूँ उसे पैसे मिलते ही तुम हैरी ग्रीन के रूप में गायब हो जाओगे ताकि ना तो बैन और ना ही पुलीस तुमारे पीछे पड़ सके ये बहुत जरूरी है तुम वही करोगे जो मैं कह रही हूँ हैरी ने कंदे हुचका दिये ओके ये बास ज़स्ती है ठीक है मैं नियॉयोक से लोटने के बाद ही डेलानी से मिलूँगा लेकिन मैं नियॉयोक जाओंगा कैसे पैदल हैरी के चहरे पर कुटिल मुसकान उभरी इस बात को समझो बेबी इस के लिए कम से कम एक हजार डॉलर चाहिए हम दोनों के लिए किराया तुमारे लिए दूसरे सहर में जाने के लिए किराया जब तक मुझे नौकरे नहीं मिलती होटल के बिल ये सब एक हजार से कम में नहीं हो सकता कहां से आएंगे इतने पैसे गलोरी उटकर बैडरूम के अंदर चली गई फिर कुछ मिनट बाद हाथ में एक जेवरो की पिटारी लेकर वापस आई और उसने उसे टेबल पर रख दिया उसने पिटारी खोल कर उसमें से एक छोटा सा हीरो जड़ा क्लिप और सुने का एक कंगर निकाला और उन्हें हैरी की गोद में रख दिया हमें इनके बदले कुछ हजार डॉलर मिल जाएंगे उसने कहा मैंने ये ऐसे ही किसी कटनाई के दिन काम आने के लिए रख छोड़े थे हैरी ने उन जेवरों का निरक्षन किया फिर ग्लोरी की और देखा ये तो बहुत खुबसूरत है क्या तुम इन्हें अपने पास नहीं रखना चाती इन्हें बेज देना बुरा लगता है नहीं मुझे इनकी जरुवत नहीं है ग्लोरी ने रुखी आवाज में कहा ऐसी चीज़े पास रखने से क्या फाइदा इन्हें पहनने का मौका ही कब मिलता है मुझे हैरी कुर्सी से उठकर उसके करीब आया इन्हें खो देने में तुम्हें तकलीफ होगी नहीं उसने कहा और ग्लोरी को बहुं में भर लिया हैरी इस समय तो हम तंगी में हैं लेकिन समय आने पर मैं तुम्हें इनसे भी बहतर चीज़ दूँगा मैं वादा करता हूँ ये मत सोचो कि तुम मेरे लिए जो कुछ कर रही हो उसे मैं समझ नहीं रहा हूँ इसलिए मैं तुम्हें दिलो जान से चाता हूँ ग्लोरी शुक्रिया खुद को रो पढ़ने से रोकने के प्रयास में ग्लोरी ने अपना सिर हैरी के सीने से ठिका दिया सोचो कि हम लंडन, पैरिस और रोम में होंगे उसके बालों से खेलते हुए हैरी ने कहा सोचो हमारे पास वो सारा धन होगा जब हम सफर से उकता जाएंगे तो वापस इसी सहर में लोटेंगे और मैं एर टेक्सी का धंदा शुरू करूंगा फिर हम खुशाल जंदेगी की सुरुआत करेंगे हाँ, उससे चिपकते हुए ग्लोरी ने कहा, हम शादी भी कर लेंगे ना चाते हुए भी ये शब्द उसके मुह से निकल गए, वो खुद पर छल्ला उठी क्यों नहीं, हैरी ने कहा उस समय वो ग्लोरी का एहसान मन्द था शादी की बात उसे अच्छी लगी ये तुमें पसंद है ना ग्लोरी, क्या तुम उससे शादी करोगी, ग्लोरी पीछे हट गई ताकि उसके चैरी की और देख सके जरूर, मैं तुमसे शादी करके प्रसंद होंगी, उसने कहा वो सोच रही थी, कि ऐसा पहली बार हो रहा था, जब किसी मर्द ने उससे शादी के बारे में पूछा हो, ओके फिर तो हम शादी कर लेंगे, मुस्कुराते हुए हैरी ने कहा, लेकिन अभी नहीं पहले हम इस काम से निपट ले, फिर आराम से शादी करेंगे, क्या ख्याल है कली क्यों नहीं हैरी, स्वर को सामान्या मनाते हुए, ग्लोरी ने पूछा कम से कम लाइसेंस के लिए आवेदन तो दे सकते हैं, जल्द बाजी करने की क्या जरूरत है, हैरी ने कहा, और उसे चूमने लगा, शादी के बाद में कोई उल्जन नहीं चाता, मेरी इच्छा होगी, कि ये लंबा सा हनीमून हो, काम पूरा हो जाने तक हमें इंतजार करना होगा, ग्लोरी ने खिन्न मन से सिरह लाया, चीख है, उसने कहा, हम इंतजार करेंगे, ग्लोरी के साथ के जमाने से, अब तक बेंडेलानी ने काफी तरक्की कर ली थी, तब वो सिर्फ एक ऐसा उच्साई गैंग्स्टर था, जिसका दिमाग हर वक जल्दी पैसा कमाने की किसी धुन में व्यस्त रहता था, वो किसी फायदे मन चकर में कोट पड़ता, और उसमें से भरपूर फायदा वसूल करने के बाद, फिर किसी दूसरे चकर की खोज में रहता था, अपने रास्ते की रुकावटों को दूर करने के लिए, किसी को गोली मार देने में उसे तनिक भी जिज़क नहीं होती थी, और वो इसी प्रकार बदले लेता था, लेगिन अब ऐसी कोई बात नहीं थी, अब वो अपने आपको एक काम्याब बिजनसमेन समझता था, जिसके कहीं किस्प के धंदे चलते हैं, इन मेंसे कहीं धंदे बिल्कुल कानूनी थे, मसलन उसके दो नाइट ट्लग, टेक्सी हायर सर्विस, बुक मेसर्स के लिए तार मुहिया करने का धंदा, और लॉंग बीच पर उसका विशाल होटल, इन सबी लाबदायक वेवसाओं के लिए, पुंजी का प्रमद उसके दूसरे धंदों से हुआ था, जो गैर कानूनी थे, मादक पदार्थों का धंदा, ब्लैक मेलिंग, योजनाबद अपराद, लूट मार, आदीन में शामिल थे, इन सब धंदों के अलावा, वो चोरी के हीरे जेवरातों के खरीद भिकरी का धंदावी करता था, और खुद को समुचे तटिये इल्या के भर में, सबसे अच्छी कीमत अदा करने वाले के रूप में स्थापित कर लिया था, संसेट बोले वर्ट में, वो दो एकड़ के बगीचे से घिरी एक आलिशान कोटी में रहता था, बीस बेडरूम वाली उस इमारत का दाईना हिस्सा, उसके दफ्तर के रूप में सुसजित था, और ये वो जगे थी, जहांसे वो अपने छोटे से सामराज्ये पर साशन करता था, अब उसे अपने साथकन रखने की आवशक्ता नहीं पड़ती थी, उसके पास इतनी दौलत थी, कि वो अप अपरादी तत्यों की एक छोटी सी सैना रखे हुए था, जो उसकी दिलचस्पियों का ख्याल रखती, किसी प्रतियोगी को हदुत साइथ कर दे थी, या उस बेवकुफ को ठिकाने लगा देती, जो उसके सामराज्ये में दखल अंदाजी करने की जुर्रत करता, वो पुलीस को सालाना भेट स्वरूर, एक उलेकनिया मोटी रकम देता था, और इस प्रकार वो किसी भी परिशानी से छुटकारा पा लेता था, वो शांदाज जिन्देगी जीता था, मनुरंजन में अपरिमित धन भर्च करता, और अगर प्रैस की गतिविद्या सतर्क ना होती, तो वो बरसो पहले लॉस एंजलेस की हुची सोसाइटी का सदस्या बन चुका होता, कई समाचार पत्र, उसके गुंडागर्दी के दिनों को इसलिए नहीं भूलना चाते थे, क्योंकि तीन बार उसके चतुर वकीलों ने सबूतों की धजियां उड़ा दी थी, और वो साब बच निकला था, वो ये भी नहीं भूल सके थे, कि एक साल पहले वो एक कॉलगल स्कैंडल में फसा था, लेकिन उसके विरुद कोई सबूत पेश नहीं हो सका था, अब भी जब तब, जब खबरे ठंडी पढ़ने को होती, तो कई संपादक उगर लिडरों को उकसाने के लिए, डेलानी की अतीत की गतिविदियों पर लिखने, और इस बात का हलका आभास देने का प्रयास करते, कि उसकी वर्तमान गतिविदियों की जाँच की जाए, वे इस बात का संकेत भी देते थे, कि उसे पुलिस उरक्षा प्राप्त है, और प्रशाशन को जिन जोड़ देना आवश्यक है, ये सब ऐसी बाते थी, जिन पर डेलानी कुछ नहीं कर सकता था, उसने कहीं बार भड़के हुए संपादकों को, प्रलोभन देकर शान्त करने के बारे में विचार किया था, लेकिन जैक लिंगले का प्रसंग याद कर, उसने निर्णय किया कि ये सोदा काफी महँगा पड़ेगा, प्रेस की वज़े से ही उसे लॉस एंजलेस की सोसाइटी में अलग रहना पड़ा था, उन्हें मालुम था कि जिन लोगों से उसका मेल जोल था, और जो लोग उसकी पार्डियों में उमर पड़ते थे, वे सभी दूसरे दर्जे के उस पर आश्रित लोग थे, जो मुफ्त की सराप के बदले में कुछ भी कर डालने को तयार रहते थे, इस सुमवार की सुबह, बेंड डिलानी एक शांदार ढंग से सजे कमरे में, जिसकी खिड़किया गुलाब के बगीचे और सुमिंग पूल की और खुलती थी, अपनी विशाल डैस्क के पीछे बैठा हुआ था, वो मासिक बैलन्स रीट का निरिक्षन कर रहा था, जिसे उसके एक योग्य अकाउंटेंट ने तयार किया था, बैलन्स रीट की जाच करके वो अप्रसन हो गया था, आमदनी कम हो गई थी और खर्चे बढ़ गये थे, हिसाब को देखकर उसे पता चल गया था, कि उसके स्टाफ के आदमी बेतहासा खर्च करते जा रहे थे, मौजुदा खर्चों को उठाने के लिए जितनी रकम की उसे आवशक्ता पड़ती थी, उसे देखकर उसका सक्त तता मांसल चेहरा उदासा दिखने लगा, उसके आशा के विपरित रकम बहुत कम पड़ रही थी, और वक्त होता तो उसे कोई परवा नहीं होती, लेकिन इस साल वो अपनी जिन्देगी की सबसे बड़ी तमन्ना पूरी करना चाता था, उसके विचार में अपने पास एक याठ होना कामयाब वेक्तियों का चिन्न था, कोई खिलोना नुमा नहीं बलकि 5000 टन का याठ जिसमें 20 आदमियों के रहने लाइक सभी सुविधायें हो, बातरूम हो और संभवत एक सुविंग बात भी, इस किस्म के याठ को हासिल करना बैन के विचार में कामयाब केरियर की चोटी पर पहुँचने का प्रतीक था, इस संबन्द में उसने प्रमुक याठ, बिल्डर्स के साथ हुई बातचीत को याद किया, ऐसे एक याठ के निर्मान के लिए, वे लुटे रे जितनी कीमत चाते थे, उसे सुनकर वो चकित रह गया था, दूसरे खर्चों को काट कर जो रकम बस्ती थी, उसे देखकर डेलानी को पता चल गया, कि अगर वो इसी साल ओर्डर देना चाहे, तो उसे दसलाग डॉलर की अत्रिक रकम की ज़रुवत पड़ेगी, इत्ती बड़ी रकम अचानक कहां से आईगी, वो इसी मसले पर गौर कर रहा था, कि उसके डेस्क पर रखा बजर घरगरा उठा, कोई मिश डेन आपके बारे में पूछाई है मिश्टर डेलानी, उसकी सेक्रेडरी की आवाज सुनाई दी, मिश ग्लोरी डेन, बैन ने अपने हिसाब किताब से निगा तक नहीं उठाई, मैं उसे नहीं जानता, और जानना भी नहीं चाता, उसे कहे दो मैं वेस्ट हूँ, येस सर, बजर बंध हो गया, लेकिन जी होई बैन ने बैलेंस सीट को एक तरफ हटाया, उसने वो नाम अपने मन में दोराया, ग्लोरी, वो अचानक आवेक से भर गया, और उसने जल्दी से बजर का स्विच आन कर दिया, तुमने क्या बताया था, लूरी डैन, जी हाँ मिश्टर डिलानी, वो कहती है विशेव एक्ति के तोर जरूरी है, बैन ने मूँ बिचकाया, सुनकर उसे लगा कि कोई खास बात है, वो हिचकिचाया, फिर उसके साथ गुजारे वक्त को याद कर, उससे मिलने को तैयार हो गया, उन्होंने एक साथ काफी अच्छे वक्त गुजारे थे, उसके बाद तो उसे दुनिया के बारे में, फिक्र करने की फुरसत ही नहीं रह गई थी, ओके, उसे अंदर भेज़ दो, मैं उसे दस मिनट का वक्त दे सकता हूँ, मुलाकात खत्म होने के बाद, जब मैं रिंग करूँ तो तुम अंदर चली आना, बैन ने अपनी डेक्स पर पड़े काखजादों को एक और हटा दिया, एक सिगास उलगाया, और फिर उटकर खिड़की के पास चलाया, वो नीचे खुबसूरती के साथ सजाई गई, क्यारियों और गुलाब के फूलों की और देखने लगा, फिर उसने निगाँ फेर कर स्विंग पूल की और देखा, जिसके पानी के जाड़े के दिनों में, 75 डिगरी के ताप क्रम में गर्म रखने की वैवस्ता थी, उसने देखा फेर डाइविंग बोर्ड पर खड़ी, अपना बाथिंग के अब ठीक कर रही थी, बैन ने उसके खुबसुरा जिस्म को, दूप में तपी, सुड़ो और टांगों को निहारा, और संतुष्टी के साथ सिरह लाने लगा, हो सकता है कि वो एक मन बुद्धी की लड़की थी, उसने सोचा, मगर उसके पास वो सब चीजे थी, जो होनी चाहिए, उसके लिए बैन को काफी खर्च करना पड़ता था, लेकिन बिस्तर पर वो नकेवल उत्साई होती, बलकि पूर्ण रुप से शक्षम साबित होती थी, दूसरी और लोग उसके लिए बैन के प्रती इर्शिया करते थे, और ऐसा होते देख बैन को बड़ी खुशी होती थी, दर्वाजा खुलने की आवाज सुनकर वो मुड़ गया, उसकी साम्वली तता सुन्दर सी सेक्रेटरी ने एक और खड़ी होकर, अत्यंत विनम्रस्वर में कहा, मिश डैन और गलोरी कमरे के अंदर दाखिल हो गई, उससे मिलने की उत्सुकता को तुरंद भूलकर बैन उसे घुरने लगा, ये धकी हारी सी, पीले जहरे वाली हर्गिस गलोरी नहीं हो सकती, क्या ये इतनी बुड़ी हो चुकी है कि फे की मा के बराबर दिखाई दे रही है, और उसके कपड़े, जरूर उसकी हालत भस्ता हो चुकी है, और वो किसी साहिता के लिए उसके पास आई है, अकबार में बराबर बैन के फोटोग्राप्स देखकर, गलोरी उसमें हुए परिवर्तन से परिचित थी, लेकिन फिर भी उससे साक्षातकार होते समय, उससमें उसका धूप से तपाचेरा, हमेशा चौकना तता सजीव रहता था, जो अब बासी मांस की तरह ठिंडा और रहसेपूंट दिख रहा था, उसकी आँकों को देख पर उसे गवराट होने लगी, वे पत्थर जैसी सक्त और गित के जैसी अस्तिर थी, क्या बात है, बैन ने इस मुलाकात को जल्द खतम करने के उद्देशे से तुरंद पूछा, मेरे पास बहुत सारा काम पड़ा है, मैं तुमसे बगएर दो शब्द कहे, तुम्हें वापस नहीं लोटाना चाता था, वरना मुलाकात का वक्त मेरे पास नहीं है, ग्लोरी को लगा, जैसे वो लाल पड़ती जा रही है, फिर सफेद, बैन उसे कम से कम बैठने को तो कह सकता था, पूछ सकता था कि वो कैसी है, इतनी हमदर्दी तो दिखा सकता था, ग्लोरी ने भी उसके साथ वैसा ही वेवार करने का नर्णाय किया, जैसा कि उसे महसूस होने लगा था, कि उसे कमरे से जल्दी ही चलता कर दिया जाने वाला था, उसने सोचा कि उससे पहले ही बैन की दिल्चस्पी जगा देनी होगी, तीस लाग डॉलर के हीरो के संबन में तुम्हारी क्या दिल्चस्पी है, उसने पूछा, बैन की चहरे पर कोई प्रतिक्रिया वैक नहीं हुई, लेकिन जिस अंदास से उसने अपना सिर जटकाया था, उसे देखकर ग्लोरी को मालुम हो गया, कि उसकी दिल्चस्पी जाग उठी थी, क्या मतलब कैसे हीरे, क्या मैं बैठ जाओ, या आजकल तुम्हारे सामने लोग बैठ नहीं सकते बैन, अचानक बैन ने चेहरे पर कुटिल मुस्कान भी खेरी, इस किसम का वैवार उसे पसंद आता था, खुशामत करने वाले लोगों के लिए, उसके पास कभी समय नहीं होता था, हाँ, बैठ जाओ, उसने कहा, और अपनी कुर्सी पर आकर बैठ गया, देखो ग्लोरी, साफ साफ बताओ, मुझे बहुत सारे काम करने हैं, हीरो के बारे में क्या बताना है, लेकिन अब ग्लोरी को कोई जल्बाजी नहीं थी, वो बैठ गई, और उसने डैस्क के उपर बड़ा सिगरेट का पैकेट उठाया, एक सिगरेट निकाल कर उसने बैन की और देखा, बैन ने अधीरता के साथ, डैस्क लाइटर उसकी तरफ बढ़ा दिया, इत्मिनान के साथ सिगरेट सुलगाने के बाद, ग्लोरी ने कहा, मैं एक ऐसे आदमी को जानती हूँ, जो तुमसे मिलना चाता है, उसका विचार है कि तुम उसके साथ एक सौधा कर सकते हो, इस सौधा में मैं कते ही सामिन नहीं हूँ, लेकिन एक बार उसने मुझ पर बड़ा एहसान किया था, और उसका ख्याल है कि परिचे के बिना तुम उससे मिलना नहीं चाओगे, इसलिए उसने हाथ फैला दिये, और वाक्य को यहीं खतम कर दिया, उसके हाथ 30 लाग डॉलर के हीरे लगने वाले हैं, जिने वो ठीकाने लगाना चाहता है, उसका विचार है कि तुम उने सम्भाल सकते हो, हीरे कहां से लगने वाले हैं उसके हाथ, यह मैं नहीं जानती, जानना भी नहीं चाती, मुझ पर उसका एक एहसान है, इसलिए मैंने उससे कह दिया था, कि मैं तुम्हारे पास जाऊंगी कौन है वो उसका नाम हैरी ग्रीन है और वो पिट्सबर्ग में रहता है लड़ाई के जमाने में वो पाइलेट था और उसी दोरान उसके एक पाउं में चोट लगी थी इसलिए वो थोड़ा लंगराते हुए चलता है वो कमिशन में तेल बेजने का धंदा करता है लेकिन ये कोई खास फाइदेमन वैवसाई नहीं है बेन की भुहें सिकुड़ गई हीरो से उसका क्या तालूग मुझे नहीं मालूँ लगता है उसका दिमाग फिर गया है देखो बेवी तुम मेरा वक्त बरबाद कर रही हो तीस लाग डॉलर के हीरे अच्छा मजाक है ग्लोरी ने उसकी तरफ देखा मैंने उससे कहा था कि तुम इस पर यकीन नहीं करोगे लेकिन वो पूरी तरह निस्चित था उसने मुझे तुमारे पास आने के लिए बहुत जोर देकर आगरे किया था ठीक है बेन मैं तुमारा वक्त जाया नहीं करना चाहती वो खड़ी हो गई बेन ने घंटी बजाने के लिए हाथ बढ़ाया तो डैस पर रखी बैलन्स सीट पर उसकी निगाह पड़ी तीस लाग डॉलर के हीरे अगर ये सच मुझ किसी सिर्फरे का सफना नहीं हुआ अगर किसी चमतकार से वास्तब में हीरो का आस्तित्व है तो इसका मतलब वो इसी साल याट के निर्मान का आउडल दे सकता है इत्ती जल्बाजी मत दिखाओ कुर्सी की पुछ से पीट तिकाते हुए उसने कहा क्या ये आदमी अपनी बात पर इतना दुरुड है अपकोर्स मुझे इस बात पर येकिन नहीं होता तो मैं हरगी से यहां नहीं चली आती तुम सच मुझ सोचती हो कि हीरे उसके हाथ लगेंगे मेरा ख्याल है हाँ मैं नहीं जानती मैं तो बस इतना ही जानती हूँ कि वो वक्त जाय करने वाला आदमी नहीं है वो अपनी बात पर दुरुड है लेकिन अगर तुम इत्ते व्यस्त हो और उससे मिल नहीं सकते तो मैं किसी और के साथ बात करती हूँ जो ये सौदा संभाल सके बैन हिच की चाया फिर कंदे उचकाने लगा चीक है मुझे उससे मिलने में कोई आदराज नहीं है तुमने उसका नाम क्या बताया था हैरी ग्रीन उससे कह दो वो कल आकर मुझे से मिले उसे ये भी बता देना कि वो मेरी सेक्रेटरी से फोन पर समय निश्चित कर ले वो सौले तारीक से पहले लोस एंजलेस नहीं आ सकता ग्लोरी ने कहा वो ये भी नहीं चाहता कि उसे तुम्हारे यहां आते हुए कोई देख ले क्या वो तुम्हारे साथ फोन पर किसी दूसरी जगे मिलने का दिन तैने ही कर सकता बैतर है ये तुम उसी से पूछ लो बेन की आँखों के भाव से ये तुम्हें कठिन लगता हो लेकिन तुम अब भी मुझे भरोसा कर सकते हो बैन हस दिया शूर खेर इतने दिनों बाद तुम्हें देखकर आश्यरे हो रहा है वो अपनी डैस के पीछे से निकल कर ग्लोरी के पास आया तुम ठीक ठाक तो हो ना हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ तुम कैसे हो बैन ने कंधे उचका है मैं भी बिल्कुल अच्छी तरह से हूँ ये ग्रीन क्या तुम्हारा बॉइफरेंड है ग्लोरी नहीं एक बार उसने मुझे मुसीबस से बचाया था बस इतनी सी बात है क्या अब तुम्हारा कोई बॉइफरेंड नहीं है बैन की पेनी निगाएं ग्लोरी के चेहरे और जिसम का जायजा लेने लगी जैसे वो उसका एक्सर ले रहा हो मैंने महसूस किया है कि कोई बॉइफरेंड ना हो तो जिंदिगी में उलजने कम पैदा होती है ग्लोरी खिड़की के सामने उसके पास चली आई दोनोंने नीचे स्विमिंग पूल की और देखा जहां फे एक एर मैट्रेस पर लेटी हुई थी उसके लाल सुनेरे बार कंधों पर फैले हुए थे और उसका बदन एक तॉलिय से ढखा हुआ था भूबसूरत है ना बैन ने कंकियों से उसकी और देखा उसकी आवाज में घमंड तथा तिरसकार का पुट था सुन्दर तथा जवान क्यों? मुझे यही पसंद है ग्लोरी जवान और उत्साही जैसे तुम हुआ करती थी ग्लोरी को अपना चहरा सफेद पढ़ता सा महसूस हुआ यह वेंग्योक्ती उसके दिल में चुप गई थी हाँ उसने कहा बहुत खुबसूरत है लेकिन एक दिन वो भी बुड़ी हो जाएगी हम सभी हाला कि तुम भी वैसे सुन्दर नहीं रहे बैन जैसे तुम हुआ करते थे गुड बॉई उसने कमरे को पार किया दर्वाजा खोला और बाहर निकल गई बैन गुस्ते से भरी नजरों से दर्वाजे की और ताकता रहा बैल ये कुतिया अपनी आदत के अनुसार अंतिम हालत में पहुँच गई इस बात का बैन को पहले से अंदाजा था कौन यकीन कर सकता था कि वो इस बुरी हालत में घिसपेट जाएगी ये तो बहुत अच्छा हुआ कि उसने उसे समय रहते छोड़कर बुद्धिमानी की थी वो डैस्क के पास आया और टेलीफोन का रिसीवर उठाया बोर्ग यहां से अभी अभी एक औरत निकली है उसका कद उचा है रंगत गोरी और वो काले सफेद कपड़े पहने हुए है उसका नाम ग्लोरी डैन है टेगाट को उसके पीछे लगा दो उसे आँखों से उजल नहीं होने देना है मैं जानना चाता हूँ कि वो कहां रहती है क्या करती है और उसके मर्दोस कौन-कौन है और वे क्या करते हैं फोन के दूसरे सिरे से दमे के रोगी की तरह एक्षिन वे हाफ्ती हुई आवाज आई ओके मैं संबाल लूँगा बैन ने रिसीवर रख दिया और चिंतित मुद्रा में डैस के उपर रखे सोकते की और घूरने दगा हैरी ग्रीन कौन है ये सक्स उसे इतने हीरे कहां से मिलने वाले हैं अगर ग्लोरी ने कहा था कि हीरे 30 लाग डॉलर मुले के हैं तो उसे यकीन था कि वे उतने ही मुले के होंगे ग्लोरी की बातों पर वो बेज जग यकीन कर सकता था वो फिर खिड़की के पास चला आया और फेकी और देखने लगा उसे ग्लोरी के सब्द याद आए एक दिन वो भी बुड़ी हो जाएगी हम सभी हाला कि तुम भी वैसे सुंदर नहीं रहे बैं जैसे तुम हुआ करते थे ऐसी कि तैसी उसकी बोले वर्ट से चलते हुए ग्लोरी अपने विचारों में इतनी तनमय थी कि वो उस आदमी के और ध्यान ना दे सकी जो सडक के दूसरी और एक व्यूक कनवर्टिबल पर बैठा हुआ था उसका कत काफी लंबा था और उसने एक स्यार टोप कोट और स्लाउच हेट पहन रखा था दुबले चेहरे मुडी हुई नाप और पतले होटों से उसकी आकरूती एक बाज की तरह लगती थी वो विंड्शिल्ड से ग्लोरी को बस टॉप पर रुखते और जब बस आप पहुँची तो उसमें सवार होते हुए देख रहा था उसने भी गियर लिवर को बदला और कार बस के पीछे लगा दी जैसे ही बस आगे बड़ी ग्लोरी सोच रही थी कि हैरी की योजना का पहला और सबसे महत्वपूण कार्य संपन हो गया है बेन के साथ उसकी मुलाकात उसकी उमीद के विपरित नाखुशकवार सावित हुई थी उसका ख्याल था कि बेन उसके साथ पहले जैसा वैवार करेगा उसकी आँखों में उबरेतिरस कारपुण भावो को याद कर ग्लोरी खिन हो गई जब से दोनों अलग हुए थे वो कितना बदल चुका था ग्लोरी को अब इस बात का यकीन करना भी कठिन लग रहा था कि वे कभी आपस में एक साथ आनंद पुर्वक रहे थे वो उस खुपसुरत गुडिया से इर्शिया नहीं कर रही थी जिसे उसने स्वेंग पूल में देखा था दरसल उसे उस पर तरसा रहा था हो सकता है वो लड़की बैन से काफी कुछ हासिल कर ले मगर ज्यादा दिन टिक नहीं सकेगी लेकिन इस बात पर कोई शक नहीं था कि वो काफी खुपसुरत और आकरशक थी वो सोच रही थी कि बैन के सामने वो थोड़ा बंसवर कर क्यों नहीं गई इससे वो बैन के अपमान जनक वेवार तता तेरा सकात्पन दृष्टी से तो बस सकती थी एक ऐसी दृष्टी जिससे उसके एहम को गहरी ठेस लग गई थी उसे हैरी को चेतावनी देनी होगी कि वो अपनी शुरक्षा का पूरा बंदोबस्त करे ये बास सुनिश्चित थी कि बैन उसके पृष्ट भूमी को कुरेदने का हर संभव प्रैतने करेगा ग्लोरी ने याद किया एक बार उसने कहा था कि उसे किसी पर भरोसा नहीं अगर कोई वेक्तिक एर कानूनी हरकत करता है तो उसके पास जरूर छुपाने के लिए बहुत कुछ होता है तो मैं जानना चाहता हूँ कि वो क्या है ताकि उस सक्स पर मैं अपना सिकंजा मजवूती के साथ गड़ा सकूँ अचानक लोरी के दिमाग में एक हैल कौन गया और वो संभ रह गई इस बात की पूरी संभावना थी कि बेन ने अपना एक आदमी उसके पीछे लगा दिया हो कितनी बेवकुफ थी वो उसके अपाटमेंट के सामने वाले स्टॉप पर रुकने के लिए बस की रफतार कम होने लगी थी अगले कुछ सेकंड में ही वो बेन के आदमी को हैरी तक पहुँचाने जा रही थी वो बस पर बैठी रही और बस को आगे बढ़ जाने दिया उसने तेजी से दूसरे यात्रियों की और देखा वहां सिर्फ चार यात्री मौजुद थे तीन औरते और एक बुड़ा पादरी उसने जोचा वो खद्रा बस में मौजूद नहीं था शायद कार द्वारा उसका पीछा किया जा रहा हो उसने पीछे मुड़कर बस की पिछली खिड़की से धीरे धीरे रेंग्टी ट्रैफिक की और देखा बस के पीछे आ रही कारों में से किसी भी एक में बैम का आदमी हो सकता है उसने अतिरिक्त किराय चुकाया और तीन स्टॉप आगे जाकर उतर गई वो जगे सॉपिंग सेंटर का केंदर स्थल दी सबसे पहले उसे इस बात से निश्चित होना था कि सचमुझ उसका पीछा किया जा रहा है और अगर ऐसा था तो कोई इंतिजाम करना जरूरी था वो भीड के 20 से तेजी से चलती हुई फैरियर के बड़े से डिपार्टमेंट स्टोर के प्रवेश द्वार की और लपकी पीछे मुड़कर देखने के लिए वो रुख गई या तायाद की दोहरी कतार से डिपार्टमेंट्स को पार करती हुई एसकलेटर की और बढ़ने लगी जिससे वो दूसरी मंजिल पर पहुंच सकती थी जब वो उपर की और जा रही थी उसने नीचे स्टोर की तरफ देखा वो लंबा सा वेक थी जेबों में हाथ खोंसे और होटों में सिगरट दबाए अब लब में लंबे डग भरते हुए एसकलेटर की और बढ़ रहा था ग्लोरी को संतोस हुआ कि वो समय रहते ही सचेत हो गई थी बैन ने उसके पीछे आदमी भेज दिया था वो होजरी डिपार्टमेंट में चली गई और अपने लिए एक जोड़ी नैलोन की जुरावे खरीदने लगी डिपार्टमेंट लगबग खाली था वो लंबा आदमी इस समय दिखाई नहीं दे रहा था ग्लोरी फिर एसकलेटर से नीचे उतरी और टेलिफोन बूत की कतार के पास आई आखरी बूत खाली था उसके पास वाले बूत में एक औरत थी अपने सामान को रखकर वो जिश्डंग से खुद को सजा रही थी उससे लगता था कि वो वहाँ से जल्दी निकलने वाली नहीं है ग्लोरी आखरी बूत के अंदर घुश गई और उसने दर्वाजा बंग कर लिया डायल शरीर की ओट में रखते हुए उसने अपने अपाटमेंट का नंबर डायल किया जब तक घंटी बस्ती रही वो दर्वाजे के ग्लास पैनल से बाहर जहांगने लगी वो वेक्ती पास ही था और सीशे केस में रखा एक इलेक्टरिक रेजर उठा कर देख रहा था ग्लोरी को अंदाजा हुआ कि वो उसकी आवाज नहीं सुन सकता फिर वो अधीरता से हैरी के जवाब का इंतजार करने लगी कुछ देर बाद हैरी लाइन पर आ गया हैरी मैं गलोरी बोल रही हूँ क्या हुआ उससे मुलाकात की हाँ सब कुछ ठीठ ठाक से हुआ वो तुमसे मिलने को तैयार हो गया है अब सुनो हैरी उसका एक आदमी मेरे पीछे लगा हुआ है मेरा ख्याल है कि वो जानना चाता है कि तुम कौन हो और मेरे जरिये तुम तक पहुँचना चाता है मैं फेरियर के स्टोन से फोन कर रही हूँ और वो बाहर खड़ा है तुम जल्दी से अपना सामान बान लो और वहां से हट जाओ इस आदमी को किसी भी सूरत में तुमारे बारे में पता नहीं चलना चाहिए जब तक तुम वहां से हट का टेक्सी नहीं पकड लोगे मैं इसे तब तक उल्जाय रखूँगी फिर इससे पीछा चुडा लूँगी उसने अपनी घड़ी की और देखा एक बजने में अभी बीस मिनट बाकी थे मैं ठीक सवाए एक बजे वेस्टन एंड लिनॉक्स के नुकड पर पहुँच जाओंगी वहां एक निउस्टेंड है तुम टेक्सी को वही रुकवा देना और बाहर निकल कर एक अकबार खरीदना जब तक मैं खुद तुमसे बात न करूँ मेरी ओध देखना मत अगर मैं उसे चक्मा देने में सफल हो गई तो मैं टेक्सी में आकर तुम्हारे साथ बैठ जाओंगी अगर वो तब तक मेरा पीछा करता रहा तो तुम सीधे स्टेशन चले जाना दो बज़े ट्रेन चूटती है अगर हो सका तो मैं तुम्हें सी ओफ करने पहुँच जाओंगी वरना तुम मुझसे सुक्रवार ग्यारा बज़े एश्टर होटल नियू यॉक की लाववी में मिलोगे समझ गए ना शियर हैरी उत्तेजिस्वर में बोला कोई खत्रा मोलना ले ना बेबी मैं सवाए एक बज़े वहाँ पहुँच जाओंगा हाँ ग्लोरी को शनिक पीड़ा मैसुस हुई हैरी से अलग होने की बात और अगले तीन सुने दिनों के बारे में सोच कर उसका दिल बैठने लगा और हैरी एपार्टमेंट से निकलते समय साफधान रहना हो सकता है बैठन ने टेलिफोन भूच से ये पता कर लिया हो कि मैं किस जगे रहती हूँ वो किसी को उस मकान की निगरानी के लिए भेज सकता है इस बास से निश्चित होना कि कोई तुमारा पीछा नहीं कर रहा है ठीक है मैं ध्यान रखूंगा वो मुझसे मिलने को तैयार हो गया हाँ मैं तुमसे मिलने के बास सारी बाते बता दूंगी सवाएक बज़े हैरी और साफधान रहना तो दोस्तों ये था सनकी कातिल नौवल का पार्ट टू ये पार्ट आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे जरूर बताए और हाँ अगर आपको मेरे वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं अज़े कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुडबाई सेफ रहिए खुश रहिए मज़े करिए नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ खुश होंगे मज़े में होंगे तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ नएने आडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक्स से, नॉवल से और स्टोरीज से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद है तो प्लीज मेरे आडियो बुक्स को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब करें क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों इसी नोट पर आज की वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूँ संकी कातिल नोवल का पार्ट थ्री इसकी बागी की दू पार्टस आप अल्रड़ी सुन चुके होंगे और अगर आपने नहीं सुने तो उनके लिंग्स आपको उपर आई बुटन से मिल जाएंगे तो चड़िये दोस्तो जादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं संकी कातिल नोवल का पार्ट थ्री जैसे ही हैरी ने रिसीवर रख था उसने सुना दर्वाजे की घंटी बज रही थी उसका ध्यान ग्लोरी की बातों में लगा था उसने कमरा पार किया और बाहर वाले छोटे से हौल में कदम रखा उसका हाथ मुक्खे दर्वाजे को खोलने के लिए बढ़ी रहा था कि अचानक वो थम गया उसके चेहरे पर सहसा तनाव फैलने लगा जबसे वो ग्लोरी के साथ रह रहा था उसे याद नहीं आया कि दस बचे के बाद किसी ने दर्वाजे की घंटी बजाई हो ये कौन हो सकता है उसे ग्लोरी की चेतावनी याद आई ये मुम्किन था कि आंग तुक बेन का आदमी हो वो दबे पाउन दर्वाजे के करीब आया और उसना धीरे से दर्वाजे की सिटकनी चड़ा दी फिर वो कान पढ़े करके प्रतिक्षा करने लगा घंटी दोबारा जोर से बज उठी हैरी निश्चर पढ़ा रहा कई मिनट गुजर गए फिर ताले में फसी चावी हिलने लगी हैरी धड़कता दिल लिए देख रहा था कोई बाहर की तरफ से चावी के सिरे को एक लंबी पतली चिम्टी से पकड़ कर घुमा रहा था एक हल्की सी क्लिक की आवाज के साथ ताला खुल गया फिर दर्वाजे की मूट घुमने लगी कोई दर्वाजे को खुलने के लिए धकेल रहा था लेकिन सिटकनी लगी होने की वज़े से दर्वाजा खुल नहीं सका हैरी दर्वाजे से हट गया ओध बेपाउं बैडरूम में चला आया और बिस्तर के नीचे से अपना सूट केस निकाला दर्वाजे की ताले की चावी को देखकर अंग तुक को पता चल गया होगा कि कमरे के अंदर कोई है इसलिए हो सकता है कि वो पैसेज में बैठकर इंतजार करे मुम्किन है वो सारा दिन इंतजार में बैठा रहे हैरी मन हीमन गालियां बखने लगा उसने घड़ी पर निगाह डाली ग्लोरी से मिलने के लिए अब उसके पास सिर्फ 20 मिनट का समय बचा था वो जल्दी जल्दी सिर्फ जरूरत की चीज़े सूटकेस में ठूसने लगा सेविंग का सामान लेने के लिए वो पंजो के बल चलकर बातरूम में दाखिल हुआ बातरूम की किल्की के सामने जाकर उसने उसे खोला और बाहर जाकने लगा पिछवाड़ी की गली में उतरने के लिए एक लोहे का फायर स्केप देखकर खिजखने का रास्ता सूच गया वो बैडरूम में लॉट आया पैकिंग खत्म की फिर उसने तरास का उपरेडरॉर खीच कर उसमें से एक कोल्ड 45 आटोमेटिक और गोलियों का एक बकसा निकाला उसने कन में गोलियां भरी और उसे ही पॉकेट में खोश दिया गोलियों का बकसा उसने सूट केस के अंदर डाला और उसका ठकन बंद कर लिया फिर वाडरोब में से अपना टॉप कोट और हैट निकाल कर पहना फिर वो बातरूम के अंदर गुसा खिटकी से बहार निकल कर उसने फायर स्केप के प्लेटफरम पर कदम रखा गली के नुकड़ वाले ड्रग स्टोर में काम करने वाली एक लड़की जो गलोरी की अच्छी दोस्त थी निचले अपाटमेंट में रहती थी हैरी को मालूम था कि वो इस वक्त अपने काम पर होगी और उसका अपाटमेंट खाली होगा वो लोहे की सीडियों से उतर कर उस लड़की के बातरूम की खिड़की के पास पहुँचा जो हत कुली थी उसने उसे पूरा खोल दिया गली की और जहांका कि कोई उसे देखना रहा हो फिर खिड़की की चौकट पर चड़ गया सूटके इसको खीच कर उठाया और बातरूम के अंदर कूद गया वो सेटिंग रूम को पार कर छोटे से हॉल में निकला मुख्य दर्वाजे के सामने रुपकर उसने कोट का कॉलर चड़ाया और हेट को आगे आँखों की और खीच लिया उसने हैरी की और एक उचट्सी सी निगार डाली हैरी ने दर्वाजा बंकिया और अपना सूटकेस उठाया वो अत्यन तनाप्रस दिख रहा था और उसका मुझ सूख रहा था ये सब उसके लिए बिल्कुल नयानुभव था वो अपने सामने खड़े खतरे को भाप रहा था ए सुनो जैसे हैरी चलने को तयार हुआ तो उस वेक्ति ने पुकारा एक मिनट हैरी उसकी तरह बाधा मुड़ गया पैसेज पर मद्धी मुझाला था और उसने अपना सेर्ख कुछ इस डंग से मोड़ा ताकि वो वेक्ति उसे अच्छी तरह से देखना ले क्या है मिश डैन अंदर है मुझे क्या मालूम तुम खुदी उपर जाकर क्यों नहीं पता लगा लेते मुझे वहाँ से कोई जवाब नहीं मिला क्या वो अकेली रहती है हाँ हैरी फिर चलने लगा मुझे ट्रेन पकड़नी है बैतर है तुम जैनिटर से पूछ लो वो आदमी गुर्राने लगा और हैरी से गृता से मुक्य प्रवेज़वार पर पहुँच गया उसने दर्वाजा खोला और बहार निकल गया सड़क पर चलते हुए कौने पर पहुचकर वो रुख गया और पीछे मुढ कर देखने लगा एपार्टमेंट के सामने खड़ी एक थाली कार के अलावा सड़क पुरी तरह सुनसान थी एक टेक्सी आती दिखाई दी तो हैरी ने हाथ इला कर उसे रोब दिया वो दोड़ती हुई उसकी बगल में आकर बैट गई कहां चलना है हैरी ने पूछा स्टेशन ड्रैवर तसल्ली के लिए हैरी की और ताकने लगा फिर उसका इशारा पाक है उसने कार ट्रैफिक की और बढ़ा दी सब ठीक तो है ना गलोरी ने धीमे स्वर में पूछा हाँ टेक्सी जब भीड भर रही आतायाद के बीच से दोड़ती रही दोनों चुप रहे गलोरी उसका हाथ थामे उद्विकनता के साथ उसका मूथ आक रही थी स्टेशन पौँचने के बाद हैरी ने टेक्सी का किराया चुकाया फिर दोनों स्टेशन के रेश्टरां बुफे की और चल दिये गलोरी कॉने के एक खाली टेवल पर जाकर बैठ गई और हैरी काफी के दो कप ले आया ग्लोरी के सामने बैटकर हैरी ने जो कुछ हुआ था बता दिया मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि अब तुम अपने अपाटमेंट के अंदर कैसे जाओगी उसने बात ख़त्म करते हुए कहा दरवाजे की सिटकनी मैंने अंदर की तरफ से चड़ा रखी है मेरा ख्याल है तुम्हें डौर इसके लौट जाने तक प्रतिक्षा करनी होगी और बात रूट की खिड़की के रास्ते से घुसने की कोशिश करनी चाहिए ग्लोरी ने सेरे लाया मैं वापस जाना नहीं चाहती सुरक्षा की दृष्टी से ये ठीक नहीं है एरी ये जरूरी नहीं कि मैं हर बार खुस किसमत साबित हूँ अगर मैं वापस लोट गई तो बैन एक से जादा आदमियों को मेरे पीछे लगा देगा और मैं उन्हें चक्मा देकर पीछा नहीं चुड़ा सकती इस बार तो किसमत ने साथ दिया लेकिन हर बार तो ऐसा नहीं हो सकता मैं तुम्हारे साथ ही नियॉयॉक जा रही हूँ लेकिन हम एक साथ सफर नहीं करेंगे जैसा की तैय है हम सुक्रवार 11 बचे एस्टर होटल के लॉबी में मिलेंगे लेकिन तुम्हारे पास कोई सामान नहीं है लोरी ने कंदे जटका है मैं जरुरत के सभी सामान नियॉयॉक में खरीद लूँगी टेबल पर हाट टिका कर वो थोड़ा आगे की और जुकी तुम्हें काफी होशयार रहना है हैरी बेन पर कते यकीन मत करना ये हस्ते जादा खतरनाक और मकार है क्या हुआ था ग्लोरी ने संस्टेप में मुलाकात के बारे में बता दिया बहुत खुब मेरी फिक्र मत करो तुमने मेरी पसंदीता तरीके से शुरुआत कर दी है मैं उसका ख्याल रखूंगा उस पर यकीन मत करना ग्लोरी की आँखे बैचैन होने लेगी काम करने से पहले ही रखम हासल कर लेना उसके किसी वायदे पर हरकिस भरोसा मत करना और उसकी धंकी से घबराना नहीं हैरी मुस्कुराया वो ऐसा कुछ नहीं कर सकेगा उसने अपनी कौफी खतम की और कलाई घडी की और देखा हैर मेरा ख्याल है अब हमें टिकट ले लेना चाहिए पहले तुम जाओ शुकरवार को एश्टर में मिलेंगे हाँ ग्लोरी ने उसकी और देखा मैं तुमसे जुदा हो रही हूँ हैरी ये अधिक दिनों के लिए तो नहीं है ना ग्लोरी खड़ी हो गई और उसने हैरी के कंदे पर हाद रख दिया अपना खयाल रखना डार्लिंग बेफिकर रहो हैरी उसे जाते हुए देखता रहा उसकी आखे गलोरी के पीट और लंबी सुड़ल टांगों को देख रही थी उसने सोचा अगर वो अपनी सजावट पर थोड़ा सा भी ध्यान देती तो वो कुछ हद तक हसीन दिखाई दे जाती सहसा उसके दिल में गलोरी के प्रती प्यार उमड़ाया उसमें काफी हम्मत थी जिसा की आम तोर पर बहुत कम औरतों में होती है उसने एक सिगरेट सुलगाई और सोचने लगा कुछ भी हो शुरुआत हो चुकी थी अगर किसमत ने साथ दिया तो बीस दिनों के अंदर उसके पास पचास अजार डॉलर होंगे अगर तक्दीर ने साथ दिया तो 16 जन्वरी की शाम को सेर्बॉन बॉलवाडिस्ट पर स्थित लेमसन के होटल के सामने एक टैक्सी आकर खड़ी हो गई ड्राइवर ने हाथ बढ़ा कर पिछला दर्वाजा खोल दिया सारा दिन आसमान में तूफान इबादल घिरे हुए थे हवाई चल रही थी और इससे में बारिश की मोड़ी मोड़ी बूंदे स्ट्रीट लेम्प की पीली रोशनी में साफ दिखाई दे रही थी ड्राइवर ने नाग भूसी कोड़ कर होटल की और देखा पीली सी मद्धिम रोशनी में उसे होटल का डबल सैट दर्वाजा दिखाई दे रहा था होटल के प्रवेश द्वार तक पहुँचने के लिए छे गंदी तता किसी सीड़िया चटनी पड़ती थी वो यात्रियों को लेकर लैमसन के होटल में बहुत कम ही आता था उसे यार नहीं था कि पिछली बार सवारी लेकर कब आया था इस होटल में ठहरने वाले लोगों के पास टैक्सियों में खर्च करने के लिए पैसे नहीं होते थे वे या तो पैदल चले आते या बस द्वारा ये लॉस एंजलेस का सबसे सस्ता और घटिया होटल था जिसमें खास कर हाली में जेल से निकले अबरादी तबके के लोग ठहरते थे जिनने अगली छोटी मोटी चोरिया करने तक के लिए एक छट की तुरंता वशकता होती थी टेक्सी का यात्री बहार निकला और एक पांच डॉलर का नोट ड्राइवर के हाथ में थमाते हुए अनोखे स्वर में बोला बागी के पैसे तुम रख लो एक नई टेक्सी खईद लेना तुमें इसकी जरुरत है ड्राइवर को इत्ती हैरानी हुई कि वो खिड़की से सिर बहार निकालकर यात्री के और तागने लगा उसे टिप की उमीद नहीं थी वो तो सोच रहा था कि वो यात्री अधिक किराय चुकाने के बदले जगटने लगेगा पांच डॉलर ये आदमी जरूर पागल होगा ड्राइवर की आँखे उसके लंबे तता भारी भरकम सरीर पर टिकी हुई थी जो एक पुराना सा ट्रेंच कोट और कहरे बुरे रंग का पुराना हैट पहने हुए था उस मिशाल का अवेक्ति की उम्र 45 के आसपास रही होगी उसका मोटा चहरा कठोर दिखाई देता था और उसकी मूचे छितराई हुई थी दाई आग के पास से होटो के कोर तक जख्म का एक गहरा निशान था जिससे उसकी चमड़ी खेच गई थी दाई भोय नीचे की और जुग गई थी और इस प्रकार उसका चहरा विक्रु दिखाई दे रहा था दाए हाथ में वो फाइबर का एक पुराना सा सूट के स्थामे वोए था और बाए हाथ में रबर से मड़ी एक मोटी छड़ी थी ये मेरे लिए है नोट को घूरते हुए ड्रैवर ने पूछा मीटर तुसे फेक डॉलर और बीस सेंट्स बता रहा है अगर तुम इसे नहीं चाते यात्रे ने कहा तुवापस लोटा दो फिर तुम किराई के लिए चिलाते रह जाओगे उसकी आवाज ऐसे सुनाई दे रही थी जैसे वो मुँ में कोई चीज दबाय हुए हो बाते करते वक्त उसके सफ़ेद चमकी लेदान दिखाई पड़ते थे जो घोडे के जैसे बाहर की और निकले हुए थे इस कारण उसका उपरी होट भी आगे की तरफ निकल आया था और उसका चेहरा बेहत खुंखार दिखता था खेर यह आपका पैसा है ड्रैवर ने कहा और जल्दी जे नोट को जेब में रख लिया थैंक्स मिश्टर वो हिच की चाया फिर आगे कहने लगा क्या आप सच मुझे इस कबार खाने में ठहरना चाते हैं मैं एक अच्छे होटल के बारे में जानता हूँ जो यहां से थोड़ा आगे है और इससे ज़्यादा महेंगा भी नहीं है खटमलों की वज़े से आप यहां रात बर सो नहीं सकेंगे अगर तुम अपना थोबड़ा भी गाड़ना नहीं चाते या तरी गुर रहा है तो मेरे मामने में दखल देने की कोशिश मत करो वो मुड़ा और लंगडाता हुआ होटल की और बढ़ने लगा ड्रैवर मुँ बिचकाते हुए उसे घूरता रहा पागल उसने सोचा पांच डॉलर और लंसन होटल जैसी जगे पर ठहरने जा रहा है उसने सिर जटकाया और कार आगे बढ़ा दी ये घटना उसकी याददास में गहरे बैट गई थी होटल की लोबी उसके बाहरी हिस्से से भी खस्ता हाल में थी सजावट बिलकुल घटिया दरजे की थी इसके अलावा वातावण में दुरगर्ण फैली हुई थी दाई और मुक्के दरवाजे के सामने रिसेप्शन डेस्ट थी जिसके पीजे होटल का मालिक मोटा सा लैमसन बैठा हुआ था वो एक डरवी हेट पहने हुए था जिसे उसे सिर के पीछे की और खिसका रखा था लैमसन ने बगएर ही ले डूले उस लंगडाते वेक्ति की और देखा मुझे एक कमरा चाहिए सूटकेस को नीचे रखकर उस लंगड़े आदमी ने कहा तुम्हारा सबसे बढ़ी हा कमरा कितना किरायल होगे कुछ दिर सोचने के बाद लैमसन ने कहा नंबर 32 मिल जाएगा ये कमरा में किसी को नहीं देता और सबसे बढ़ी हा कमरा है ये किराया देट डॉलर लगएगा लंगड़े ने अपने बटवे से 10 डॉलर का नोट निकाला और डैस पर रख दिया मैं चार रात ठहरूंगा हैरानी को चुपा दोए लैमसन ने नोट उठाया और उसे जांचने लगा फिर इस बात से निश्चित होकर कि नोट असली है उसने उसे अपनी जेव में डाल लिया उसने चार डॉलर के नोट निकाल कर अफसोस के साथ काउंटर पर रख दिये इन्हें नास्ते के बदले रख लो नोटों को हटाते हुए लंगड़े ने कहा मैं अची सर्विस चाहता हूँ और इसकी कीमत भी देना जानता हूँ ठीक है मिश्टर हम आपका खयाल रखेंगे लेंसन ने कहा फिर जल्दी जल्दी नोटों को वापस अपनी जेव में रख लिया अगर आप चाहें तो मैं अभी आपके लिए भोजन लगा देता हूँ नए कल सुबे नोबजे कॉफी और टोस्ट बस ठीक है लेंसन ने एक भद्दासा रजिस्टर निकाला रुपया इस पर दस्थकत कर दीजिये मिश्टर पुलीस की खाना पूरती है लंगडे वेक्टर ने रजिस्टर के साथ बंदी पैंसल से घसीट कर अपना नाम लिख दिया लेंसन ने रजिस्टर घुमा कर गौर से देखा बड़े हरफों में लिखा हुआ था हैरी ग्रीन, पिट्सबर्ग ओके मिश्टर ग्रीन, लेंसन ने कहा क्या मैं कोई चीज उपर आपके कमरे में बिजवा दूँ हमारे पास बिये, विस्की और जिन है हैरी ग्रीन नामक उस वेक्टी ने सिरह लाकर इंकार कर दिया नहीं, लेकिन मैं फोन करना चाहता हूँ लेंसन ने मुठे के इशारे से कौने पस्थित पेबूत दिखा दिया हैरी ग्रीन पेबूत की और लबका और भीतर घुसकर उसने दर्वाजा बंद कर दिया उसने एक नमबर डायल किया और प्रतिक्षा करने लगा उस देर बाद एक औरत की आवास सुनाई दी मिस्टर डेलानी का निवास कौन बोल रहा है मैं हैरी ग्रीन बोल रहा हूँ डेलानी को मेरे फोन की प्रतिक्षा थी प्लीज उनसे मिला दीजिए होल्ड आन प्लीज काफी देर तक चुपी चाही रही फिर फोन पर हलकी सी क्लिक हुई और एक मरदानी आवास सुनाई दी मैं डेलानी बोल रहा हूँ ग्लोरी डेल ने मुझे फोन करने के लिए कहा था मिस्टर डेलानी हाँ तुम मुझे से मिलना चाहते हो न आज रात 11 बुजे यहां चले आओ मैं तुम्हें 10 मिनट का वक्त दे सकता हूँ क्या तुम चाते हो कि मैं तुम्हारी जगे पर दिखाई दू यह आइडिया मुझे जच नहीं रहा है कुछ देर सन्ना टरहा ऐसा है बेन की तीकी आवास सुनाई दी तो फिर कौन सा आइडिया तुमें चासता है जो कुछ होने जा रहा है उस हालात में मुझे तुम्हारे साथ देखा जाना ठीक नहीं हम वेश्ट पायर इलाके में कार में मिल सकते हैं जहां में कोई नहीं देख सकता फिर कुछ देर चुपी चायरे देखो ग्रीन अगर तुम मेरा समय नश्ट कर रहे हो बैन ने ठंडी वो खतरनाक आवाज में कहा तो तुम पस्ता होगे मुझे सवे बरबात करने वाले लोग पसंद नहीं मुझे भी कतई पसंद नहीं है मेरे पास एक प्रस्ताव है इसे सुनने के बाद ये तुम्हारा पैसला होगा कि मैं समय नश्ट कर रहा हूं या नहीं वेश्ट पायर पर ठीक साड़े दस बजे मौझे मौझे रहना बैन गर्जा और उसने जोर से रिसीवर पटक दिया हैरी हाथ में रिसीवर लिये और पेबूत की दिवार से पीट टिकाए काफी देर तक दर्वाजे के ग्लास पैनल से बाहर घूरता रहा उसके दिल में बैचैनी मिसरित प्रसंता हो रही थी योजना का एक और चरण पूरा हो गया था चार रोज बाद वो एर फिल्ड में सैन फ्रांसिसको की उडान के टेक आफ का इंतिजार कर रहा होगा उसने रिसीवर रख दिया और लंगडाते हुए उस और बढ़ने लगा जहां उसका सूट केस रखता हुआ था लेंसर ने अकबार से निगा उठा कर उसकी और देखा आपका कमरा सीडियों के दहाने के पास ही है क्या मैं आपका बैग ले चलूँ नहीं हैरी सीडिया चड़ने लगा उपर पहुँचकर उसने देखा सामने एक दर्वाजा था जिस पर नंबर 32 रिखा हुआ था उसने दर्वाजा खोला और अंदर धाखिल हो गया कमरे के कौने में एक डबल बैट था कालिन जगे जगे से उधरा हुआ था और धूल से अटा था खाली फायर प्लेस के सामने दोनों और दो कुरसिया पड़ी हुई थी दर्वाजे के पास ही एक आदम का शिशा रख्था था उसने अपना सूटकेस रख दिया और दर्वाजा बंद कर आईने के सामने खड़ा हो गया उसका हुली आश्चे जनक तता आविश्वस ने ढंग से बदला हुआ था आईने पर दिखाई देने वाला वैक्ती हैरी क्रिफिन से कताई मेल नहीं खाता था बरे होए जख्मी चहरे के अलावा वो चालिस से उपर का बड़ी तूंद वाला वैक्ती दिखाई दे रहा था शीशे के सामने खड़ा होकर उसने अपना कोट और हैट उतारा ब्लॉंड तता जड़ रहे बालों का विग उसके सेर पर गम से अच्छी तरह से चिपकाया गया था चहरे पर जख्म का निशान मचली की खाल तता कॉलोडियन की मदद से बनाया गया था मुझो का एक एक बाल उसके उपरी होट पर बड़ी कुशलता के साथ चिपकाया गया था उसके चहरे का धांचा बदलने के लिए उसने मसूडों में रबर पैट डाल रखे थे बार की और दिखाए देने वाले दांद उसके असली दांदों के उपर क्लिप किये गए थे तोन तथा भारी कंदे अलिमीनियम के उपकरण की साहिता से बनाये गए थे जो उसने कपड़ों के नीचे पहन रखे थे लंगडेपन के लिए उसके एक जूते का सोल दूसरे से उंचा था ग्लोरी ने गजब का काम किया था उसने उसे बताया था कि उसे कोई नहीं पैचान सकता और हैरी को पुरा यकीन हो रहा था कि अगर उसके दोस भी सामने आ जाएं तो उसे नहीं पैचान सकते गलोरी ने सिखा दिया था कि मूचे तथा जक्म का निशान दोबारा कैसे फिक्स करना है उसे चार दिन और पाँच रात इस बहुरूप को धारन करना था इस दोरान उसे नहाना धोना और शेव करना भी था लिहाजा मूचे तथा जक्म के निशान को निकालना और फिर से लगा लेना ज़रूरी था पहले तो वो इस कश्ट साध्य बहुरूप को धरने के पक्ष में नहीं था लेकिन ग्लोरी के जोर देने पर तथा इस से होने वाले फाइदे को ध्यान में रखकर वो तैयार हो गया था अब वो कहीं भी देखे जाने का जोखिम उठा सकता था ग्लोरी ने अपने वाइदे से जादा कर दिखाया था हैरी ग्रिफिन गायब हो चुका था और उसकी जगे हैरी ग्रीन नामक एक सजीव तथा विश्रस्निय व्यक्ति प्रकट हो गया था अब सब कुछ डेलानी पर निर्भर था ग्लोरी ने उसे बार बार डेलानी पर विश्वासना करने की चेतावनी दी थी उसे इस बास सच्चिड हो रही थी कि ग्लोरी ने योजना कादिकांज नेत्रत्वर अपने हाथों में ले लिया था आखिर योजना उसकी अपनी थी ये बात ठीक थी कि बहुरूप धरने का उसका एडिया ला जवाब था लेकिन बाकी का काम वो उसके जिम्में छोड़ना क्यों नहीं चाती थी हैरे क्रीन को सफलता पुर्वक तैयार करने में ग्लोरी ने इतनी कड़ी मेहनत की थी कि उसे उसके सामने धहरे के साथ पेश आना पड़ा था लेकिन इस समय उसे प्रसंता हो रही थी कि वो काम को ग्लोरी के बिना अकेले संभाल रहा था ग्लोरी की बार-बार चेतावनी उसके उद्धिक नता और भै को याद कर वो बैचैन हो उटता था दस बच कर दस मिनट पर वो होटल से निकला और बारिश में भीगता हुआ बस टेंड पर पहुंचा वो अमरीकन एवेनियो तक के लिए एक बस पर सवार हो गया पिर वहाँ से पैदल चल कर ओशन बोलवर्ड पहुंचा वेश्ट पैर जो सहरी सीमा से बार जुआरियों की जहाजों पर जुआ खेलने के लिए जाने की जगे थी इस समय सुनसान तथा अंधेरे में डूबा हुआ था आज की रात जुएक अधंदा काफी मंदा दिख रहा था और सिर्फ दो टेक्सी बोटी वहाँ थी हैरी एक और उट में खड़ा हो गया और सिग्रेट सुलगाने लगा इस समय दस बचकर पच्चिस मिनट हो रहे थे वो धड़कता दिल्ली इंतिजार करने लगा थोड़ी दिर बाद एक बड़ी सी कत्थे रंग की जंगी जहाज जैसी टेडलॉक आती दिखाई दी और ग्लोरी के बताय हुलिये को याद कर हैरी ने उसे पहचान लिया कि इसी आत्मी ने ग्लोरी का पीछा किया था तुम हो ग्रीन उस आत्मी ने तीखे सुर में पूछा हाँ ओके पिछली सीट पर बैठ जाओ जब तक तुम बास के साथ बाते करोगे हम कार को ट्राइब करते रहेंगे उसने दर्वाजा खोल दिया और हैरी कार के भीतर आराम दिया पिछली सीट पर पसर गया बैन डेलानी सिगार पी रहा था उसने सिर घुमा कर हैरी की और देखा सड़क की रोशनी उन दोनों के आपस में एक दुसरे को परखने के लिए काफी नहीं थी लेकिन हैरी ने बैन के सलीके से रखी मूचे तता उसके सिर जटकने के अंदास से उसे पहचान लिया ग्रीन हाँ और तुम मिष्टर डेला नी हो नए तो तुम क्या सोच रहे थे कि मैं कौन हो सकता हूँ बैन गुर रहा था फिर उसने ड्राइवर से कहा गाड़ी धीरे धीरे चलाओ जब तक मैं न कहूं रोकना मत और मुख्य सड़क से हट कर चलाना उसने अपना सरेव तनिक सा हैरी की तरफ गुमाया जो अंधेरे में बैठा उसे घूर रहा था क्या प्रस्ताव है तुमारा उसने पूछा जल्दी से कहो मुझे इस बारिश में ड्राइविंग करने से ज़्यादा जरूरी काम करने है चार दिन बाद हैरी जल्दी जल्दी इस काम को करने के लिए तीन आद्मियों की जरूरत होगी और छौता कार पर होगा उन में से एक मैं होंगा और बाकी के तीन आद्मियों का इंतिजाम तुमें करना होगा इस काम के बदले मैं 50,000 डॉलर चाहता हूँ और लूट के माल में कोई हिस्सा नहीं चाहता ये मेरा प्रस्ताव है, डेलानी सर्पका गया, उसे इस किसम की साफगोई की उम्मीद नहीं थी, पचास हजार डॉलर, इस आदमी को उसके सामने इस तरह मुझ खोलते हुए डर नहीं लग रहा था, क्या तुम मुझे पागल समझ रहे हो, जो इस काम में हाट डालूँगा, उसने कहा उन हीरों को ठिकाने लगाना कते ही मुम्किन नहीं, ये मैं नहीं जानता, हैरी बोला, मेरा काम है हीरे प्राप्त करना, बाद में उनका क्या करना है, ये मेरा सिर्दद नहीं है, अगर तुम्हें दिलचस्पी नहीं तो बोलो, मैं किसी दूसरे के पास चला जाउंगा, मेर तुडेलानी ने हैरी की बातों पर ध्यान नहीं दिया, तुमने उन हीरों को देखा है, उसने पूछा, नहीं, लेकिन उनमें कोई विशेश बात नहीं है, सभी इंडिस्ट्रियल हीरे हैं, और नकद्धन के जैसा महत्वर रखते हैं, कुछ समय के लिए उन्हें दबा देन हैं, फिर धीरे धीरे निकाला जा सकता है, अगर उनका वित्रन सही धन से संभाल लिया जाए, तो कोई खत्रा पेश नहीं आएगा, डेलानी को मालूम था कि बात सही है, इंडिस्ट्रियल हीरों को खपाने के लिए उसके पास कई तरीके थे, और उसे उन हीरों को ज्यादा समय तक दबाए रखने की जरूरत नहीं थी, अगर इस आदमी के बताया अनुसार, उन हीरों का मुल्य सही है, तो वो आसानी से बीस लाग डॉलर कमा सकता था, हो सकता है पच्चीस लाग, लेकिन ये आदमी है कौन, उसे आजनभियों के साथ सौदा करना पसंद नहीं था, हाला कि गलोरी ने उसका परिचे दे दिया था, और वो गलोरी पर भरुसा कर सकता था, लेकिन उसे इस आदमी के प्रतिजिक्यासा हो रही थी, उसने अपने इच्चित याट के बारें सोचा, अगर ये काम हो गया, तो इसका मतलब था, कि वो उसका ओर्डर दे सकता था, उ उसने पूछा, एर फिर्ड में पहुँचने से पहले ही वेन का अपहरन करोगे, बिल्कुल नहीं, हीरे एक बक्तर बंग गाड़ी में लाए जाएंगे, और उसके साथ मॉटर साइकल पर ससस्तर गौार्ड होंगे, कोई उसके पास भी फटक नहीं सकता, नहीं, मैं उस हवा हवाईजाज में तीन सीटे बुक करवा रखी हैं, पंद्रे यात्री और होंगे, इसलिए अन्तिन समय तक तुम्हारे दो आदमियों और मुझ पर किसी को शक नहीं होगा, हवाईजाज अंदेरा गिरने के बाद ही उडान भरेगा, सफर दो घंटों का है, जैसे प्लेन जम इसमभाल लूँगा, फिर उसे रेगिस्तान में उतार दूँगा, मैं चाहता हूँ कि वहाँ एक तेजकार हमारा इंतजार कर रही हो, और हमें वहाँ से पिक अप कर ले, तुम जहाँ चाहोगे मैं हीरे वहीं पहुँचा दूँगा, बस काम फ़तम, बैन पीछे की तरफ उसका धूर्द दिमाग तेजी से काम कर रहा था, योजना थी तो दमदार और चतुर, काम्या भी मिल सकती है, लेकिन सब कुछ ग्रेन पर निर्बर करता है, अगर उसका होसला पस्त हो गया, या उसने कोई कलती कर डाली, तो योजना चौपट हो सकती है, क्या तुम हवाई मैं प्लेन को कुछलता पुर्वक उतार लूँगा, किस्मत ने साथ दिया, तो उस राज चांदी निकलने की संभावना है, अगर नहीं निकली, तो भी मैं उतार लूँगा, तुम बताओ, सौदा मंज़ूर है या नहीं, डेलानी ने सिगार खिड़की से बाहर फैंक दिय तुम कितना चाहते हो, जरा फिर से बताना, हीरे तुम ले लो, और मुझे पचास हजार डॉलर दे दो, ये तो बहुत जादा है, हो सकता है मुझे हीरो को दो साल तक छुपाया रखना पड़े, मैं तुमें दस देता हूं, पचास हजार नहीं, जोकिम मैं उठा रहा हूं, तुम नहीं, पुलीस के पास मेरा हुलिया होगा, तुमारे हिस्से में बगेर किसी जोकिम के बीस लाक आ रहे हैं, अगर तुम सोचते हो कि पचास हजार बहुत बड़ी रकम है, तो अपने ड्राइवर को कार रोकने के लिए कह दो, मैं उतरना चाहता हूं, तीस, बैं की मुस्कान उबरी, ठीक है, पचास हजारी सही, लेकिन हीरो की डिलीवरी होने पर, नई, लेन के टेक ओफ वाले दिन, दोपैर के बाद, मुझे पच्चिस पच्चिस हजार डॉलर के, दो प्रमानिस चेक मिल जाने चाहिए, पहले मुझे इस बास से निश्चित होना है, क पर उसने हैरी की और देखा, फिरो की डिलीवरी होने के बाद ही, तुम्हें 50,000 मिलेंगे, उससे पहले नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तुम पर क्यूं भरोसा करूँ, हैरी की मुट्थी बीच गई, इस बात की क्या गेरेंटी है, कि हीरे हासिल होने के बाद तुमारा एक आ चलो कोशिश करके देख लो हैरी के चहरे पर पसीना निकलता महसूस हुआ लेकिन उसने निडरता से पेशाने का निश्चे किया मुझसे जबरदस्ती हवाईजाज उतरवाओगे फिर नतीजा देखना क्या होता है मैं आसानी से डरने वाला नहीं मिश्टर डेलानी और मुझ ड्रैवर ने जटके से कार रोग दी और टेगार जट से पीछे घूम गया उसके हाथ में एक गन थी वो हैरी पर आक्रमन करने ही वाला था कि बैंचिंगार उठा हैरो किसने कहा कार रोग देने के लिए चला दे रहो और तुम टांग मत अड़ाओ टेगार ड्रैवर ने वालूम हो चुका था कि पत्ते हैरी के हाथ में थे इस योजना के बारे में वो जितना सोचता उसे उतना ही पसंद करता जा रहा था बीस लाग डॉलर पचास अज़र डॉलर के बदले ये सौधा सस्ता ही था तुम्हें पचास अज़र देने के बाद इस बात की क्या जमान तो ये काम तुम खुद कर सकते हो, बैन मन ही मन फैसला कर चुका था, कि वो बोर्ग को इस काम में लगा देगा, सिर्फ एक आदमी नहीं, बोर्ग के साथ तीन आदमी और होंगे, वो हैरी को कोई मौका नहीं देना चाता था, ठीक है, प्लेन किस रोज जाने वाला है, बीस त तेह रहा, बीस तार एक दो पैर के समय, मेरा एक आदमी तुम्हें 25-25,000 डॉलर के दो प्रमानिच चेक देगा, जब तक तुम प्लेन में सवार नहीं हो जाते, वो तुमारे साथ ही रहेगा, समझ गए, हाँ, प्लेन में तुमारे साथ दो खास आदमी होंगे, और तीसरा क कार में होगा, बेन ने कहा, इसके लिए तुम मेरे सहयोगी बोर्ग से, विस्तार पुरवक बातचीत कर लेना, मैं उसे कल रात तुमारे पास भेज़ दूँगा, काठ है रहो, लेमसन के हाँ, फीक है, बेन ने आगे की और जुपकर, ड्रैवर के पीट छट ठक आई, यही रोक दो, ड्रैवर ने कार सड़क के किनारे लोक दी, तुम यहीं उतर जाओ, बेन ने हैरी से कहा, अगर तुम्हें सफलता हासिल नहीं हुई, तो तुम्हें मेरे पूरे पैसे वापिस करने होंगे, समझे, बहुत सारे लोगों ने मिरे साथ धोके वाजी करने की कोशिश क थी, उनमें से एक भी जिन्दा नहीं बच सका, किसी किसी की तो जान भी बड़ी मुश्किल से निकली थी, अगर तुमने भी ऐसी कोई कोशिश की, तो जिन्दा नहीं रह सकोगे, हीरे नहीं तो पैसे भी नहीं, समझ गए, हैरी कार से बहार निकला, हीरे तुम्हें मिल जा और अंधेरे में गायब हो गई, उनिस तारीक के शाम को बेन डेलानी ने बोर्ग को बुला भेजा, पिछले दो सालों से बोर्ग उसके गयर कानूनी धंदो का संचालक था, प्रत्यक गयर कानूनी गतिविदियों के लिए बेन पूरी तरह बोर्ग पर भरोसा करता था, पि इक महत्व नहीं रखता था, वो साम जैसा फूर्तिला और गन को इस्तिमाल करने में बिजली की तरह तेज था, बेन के किरों में उस जैसा कुछलकार चालक कोई नहीं था, उसकी उम्र का अंदाजा कोई नहीं लगा सकता था, वो 30 साल का भी हो सकता था, 45 साल का भी, उसका शरीक चर्वियों का पहार था, रंगधल का हरापन लिए सफेद मेंड़क की छाती जैसी थी, उसकी काली वो सकतांके आपनों उसके लकड़ी के बटन जैसी दिखती थी, उसकी मूझे मूझे दानों और चुहे की पूच जैसी लटकी हुई थी, बेन उसे 1000 डॉलर महीना त शिकायत रहती थी, बोर्ग इस समय बेन के सामने कुर्सी पर पसरा हुआ था, उसके हाथ पेट के उपर पड़े हुए थे, और मोटे होटों में एक सिगरेट दबी हुई थी, जिसकी राग उसकी कमीज पर गिर रही थी, बेन ने उसकी और देखते हुए सुचा, उसके जै करकर सोरहाफती सी सुनाई देती थी, उसके कपडों से बासी पसीने की दुरगंदा रही थी, बेन ने सुचा, वो उसमें मौत को सूंग सकता है, ये आदमी नकली मालूम पड़ता है, बोर्ग ने कहा, उसकी कोई प्रुष्ट भूमी नहीं है, आपके हमारे जैसा उसका को कोई आस्तित्व नहीं है, हैरी ग्रीन नाम का ये वेक्ती, अचानक आस्मान से टपक पड़ा मालूम पड़ता है, कहीं उसका कोई रिकॉर्ड नहीं, फॉस्त था है एर फोर्स वाले उसे नहीं जानते, पुलीस में उसका कोई रिकॉर्ड नहीं, कोई उसे नहीं जानता, म आदमी एकाएक लोगों की जानकारी में आना शुरू हो जाता है टेक्सी ड्रैवर को पांच डॉलर टिप देता है अपना एक फोटो खिचवाता है फिर फोटोग्राफर से जगडा मूर लेता है वो लेंसन से अख़ड़पन दिखाता है वो रोज एक ही सराफ खाने में चाता है और बड़ी-बड़ी बाते करता है रुखाई से पेश आता है वो बराबर डिंगे मारता है कि वो कैसा काबिल पाइलेट है और फिर फिर से इस साम में आना चाता है उसकी हरकतों से लगता है कि वो चाहता है कि लोग उसे याद रखें ये बात मेरे गले नहीं उतरती जो आदमी 30 लाग के हीरो की टकेती की योजना बना रहा हो वो इस तरह की हरकते हर्गिस नहीं कर सकता बशरते उसका दिमाग फराब हो गया हो या ऐसा करने का उसके पास कोई ठोस कारण हो बैनने सिगार की राग जाड़ते हुए उसकी और घूरा क्या तुम सोचते हो कि हम उस पर भरोसा कर सकते हैं बोर्ग ने अपने भारी कंदे उचका दिये मेरा विचार है हम कर सकते हैं उसे हमारे साथ धोके वाजी करने का मौका नहीं मिलेगा मैं इस बात का पूरा खयाल रखूंगा मैं सोचता हूं कि वो इस काम को अंजाम दे सकता है लेकिन वो हैरे ग्रीन नहीं है या आप पर निर्बर करता है कि आपको इस बात की परवा है या नहीं कि वो कौन है अगर वो हीरे हमें सौप देता है तो हमें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि वो कौन है अगर नहीं सौपता है तो मतलब है वो काफी चाला की से काम ले रहा है मैं दावे के साथ क्या सकता हूँ कि काम खत्म हो जाने के बाद Harry Green नाम का वेक्ति गायब हो जाएगा क्योंकि उसका कोई आस्तित्व ही नहीं है Ben ने सिर हिला कर हामी भरी हाँ मेरा भी यही ख्याल है हो सकता है उसका गायब हो जाना ही अच्छा है अगर पुलीस ने पकड़ लिया तो हो सकता है वो अपना मुझ खोल दे Ben काफी देर तक शुन्ने में ताकता रहा अगर वो डिलीवरी दे देता है तो मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कौन है हीरो के बारे में कोई जानकरी मिली उनका अस्तित्व है दिफार इस्टन प्रेडिंग कॉर्परेशन का मालिक ताकामोरी नामक एक आदमी है जो जापान के बहुत बड़े उद्योग समों का प्रतिनी दी है उसने 30 लाग डॉलर मुले के इंडिस्टियल हीरे खरीदे है उसने हीरो को रिलीज करने के लिए सरकार से अनुमती प्राप्त कर ली और सैन फ्रैंसिस्को से जहाज पर उन्हें टोक्यो भिजवा राया है ग्रीन का मतलब उन्ही हीरो से है हीरो का आस्तित्व तो है लेकिन उन्हें हतिया सकना उसी पर निर्भर है उन तीन आदमियों का क्या हुआ जो उसकी मदद के लिए होंगे मैंने इंदजाम कर लिया है जोए फ्रैंक्स और मार्टी लेविन उसके साथ होंगे और सैम मिक्स कार में होगा कौन है ये अपने आदमी तो नहीं लगते बोर्ग ने सिरह लाया हम इस काम में अपने आदमी नहीं लगा सकते तीनों को क्रियों तथा यात्रियों द्वारा देख लिया जाएगा वे पैचाने जा सकते हैं हमें पुलीस के साथ कोई जंजट नहीं मोल लेना है मैंने उन्हें सैन फ्रैंसेसकों से बुलवाया है काम खतम होते ही वापस चले जाएंगे मैं नहीं चाता कि पुलीस इस मामले के साथ हमारा संबन जोड ले ये ठीक है क्या ये आदमी सही है बिल्कुल सही है तो क्या ख्याल है मामला निबट जाएगा बोर की घनी काली भुएं उपर चड़ गई ये तो ग्रीन के उपर है अगर वो नकली होने के साथ साथ जोटा भी हुआ तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि मामला निबट जाएगा बैनने सिरह लाया वो नकली हो सकता है लेकिन मेरा विश्वास है कि वो जोट नहीं बोल रहा है वो अपने काम से उतना ही उस्सुक है जितना की मैं हूँ मैं सोचता हूँ कि वो ये काम कर लेगा बोर का फूला हुआ मोटा चेरा भावी हिन रहा मगर उसने पैनी आवाज में का ये उसके हित्मे होगा कि वो ये काम कर ले तुमने उसकी योजना को ठीक से जांच परक लिया है न हाँ हर बात को उसने ठीक ढंग से सोच विजार रखा है आदमी काफी होसियार है इसने हर चीज का ध्यान रखा है अब सब कुछ इस बात पर निर्वर करता है कि वो प्लेन को सही सलामत रेगिस्तान में उतार सकता है या नहीं उसने कहा तो है कि उतार लेगा लेकिन अंधेरे में ये अत्यन जोखिमबरा काम है जगे उसने बिल्कुल सही चुन रखी है मैं वहाँ हो आया हूँ वहाँ की रेज सकत तता जगे समतल है ये जगे सकाई रेंच एरपोर्ट से 30 मिल की दूरी पर है हमारे तीन आदमी वहीं से सैन फ्रैंसिस्कों के लिए उडान पकड़ेंगे मैंने उन लोगों के लिए एर टेक्सी में जगे बुक करवा दी है ग्रीन कहता है वो अपने इंतजाम से वहाँ से चला जाएगा बेन कुछ पल सोसता रहा फिर उसने पूछा ग्लोरी का कुछ पता लगा वो गायब हो गई है बोर्ग की भुएं सिकुड गई आपसे मिलने के बाद वो अपने अपार्टमेंट में वापिस आई ही नहीं क्या मैं उसकी तलास जारी रखूँ नहीं जाने दो मेरा ख्याल है वो इस मामले में शामिल नहीं है भूल जाओ उसे बैन ने ड्रॉर से दो गुलाबी कागस निकाले और उन्हें बोर्ग की और बढ़ा दिया ये रहे ग्रीन के लिए 50,000 डॉलर इन्हें लेकर वो भाग न जाये इसका क्या इंतजाम किया है तुमने वो भाग नहीं सकता बोर्ग ने कहा मैंने लेविन और फ्रैंक्स को समझा दिया है वे उस पर कड़ी निगाह रखेंगे अगर हैरी ने कोई कड़बडी करने की जरा सी भी कोशिश की तो वे बेहित्रक उसे गोली मार देंगे जब तक वो हवाई जहाज पर सवार नहीं हो जाता मैं भी उसके साथ ही रहूंगा स्काइरेंच एरपोर्ट तक लेविन और फ्रैंक्स उसका ख्याल रखेंगे दोनों बहुत खतरनाक है वो उनकी आँकों में धूल नहीं जोंग सकता बैन ने सीर हिला कर संतोस प्रकट किया ओके लगता है माल हाथ लग जाएगा बोर्ग ने सकत निगाओं से उसे घूरा लगता तो ऐसा ही है उसने कहा प्लेन के टेक ओफ करने के निश्चे समय से 50 मिनट पहले वे एक पुरानी सी रोड मास्टर ब्यूप पर एरपोर्ट पहुंचे बोर्ग स्टेरिंग वील पर था हैरी उसकी बगल में और लेविन और फ्रैंक्स पिछली सीट पर जैसे उन्होंने एरफिल्ड के गेट से पार्किंग लॉट में प्रवेश किया हैरी ने दाई तरफ थोड़ा हट कर कार रोपने के लिए कहा वहाँ से उन्हें वो एरप्राफ दिखाई दे सकता था बोर्ग ने उसकी बताई जगे पर कार रोप दी वहाँ से सो गस की दूरी पर दो इंजन वाला एक एरप्राफ खड़ा था पांच आदमी प्लेन की जाँच कर रहे थे कॉर्परेशन की युनिफर्म पहने एक लड़की प्लेन में सामान लदवा रही थी हैरी ने उस लड़की को पहचान लिया उसका नाम हैटी कालिस था वो उसके साथ दो तिन बार उडान भर चुका था और उस लड़की को एक कुशल होस्टेस के रूप में जानता था उससे जिग्यासा हो रही थी कि क्रिव कैप्टेन कौन होगा कोई उसका परिचित आदमी हैरी को सहसा ठंडक मैसुस होने लगी उसके सीने में एंठन हो रही थी जिसके फल सुरूप उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही थी उसकी हतेली में पसीन आ रहा था और मूँ सूख रहा था उसने सोचा अगले घंटे में प्लेन उसके अधिकार में होगा और वो उसे रेगिस्तान में उतार रहा होगा अगर क्रिव ने कोई गड़बड़ी कर दी और बहादुरी दिखाने की कोशिश की तो सोच करी उसके अंतड़िया कुल बुलाने लगी पिछली सीट पर बैठे दोनों आदमी हत्यारे थे अगर किसी ने कोई गड़बड़ी शुरू की तो निसंद्याव वे उसे मार डालेंगे लेविन तीस साल का दुबला सा आदमी था उसकी आँखे बहुत चौकन नी थी और चहरा पत्थर जैसा कठोर था फ्रैंक्स पचास से उपर का लंबा तगड़ा आदमी था उसके खुंकार चहरे पर सूर के जैसी छोटी छोटी आँके अंत्यत क्रूर दीख रही थी दोनों बहुत खतरनाक थे लेकिन बोर्ग के सामने वे कुछ भी नहीं थे हैरी को बोर्ग से डर लग रहा था इससे पहले ऐसे आदमी के साथ उसकी कभी मुलाकात नहीं हुई थी उसे देखकर वो उसी तरह सहम गया था जैसे कोई सोहे हुए सेर को देखकर सहम जाता है लेविन और फ्रेंक्स हत्यारे थे क्योंकि हत्या करना उनका पेशा था लेकिन बोर्ग को देखकर ऐसा लगता था जैसे हत्या करना उसका शौक हो उसकी बगल में बैठते हुए और जल्दी जल्दी सास लेने से उत्पन होने वाली अजीब सी आवाज को सुनकर हैरी को बैचानी हो रही थी क्या वही है एरक्राफ्ट एरक्राफ्ट की और इशारा करते हुए बोर्ग ने पूछा हाँ हैरी बोला जब वे इंधन भर लेंगे और चेक कर चुके होंगे तो वे उसे उधरदाई तरफ उस शेड के पास ले जाएंगे अभी हमारे पास काफी समय है बोर्ग ने एक सिग्रेट सुलगा ली और सीट पर पेट टिका कर पसर गया प्रतिक्षा करते हुए हैरी ने पिछले चार दिनों के बारे में सोचा उसने हर काम बड़ी सावधानी पुर्वक किया था अब तक हैरी गरी ने कुख्या चरित्र बन चुका था और सहजी भुलाया नहीं जाने वाला था जब अकबार में उसका विवरन चपेगा तो उसे पहचानने वाले दरजन भर लोग निकलाएंगे उसने ग्लोरी के विशह में सोचा कि वो इस समय क्या कर रही होगी उसने उसे चट्थी द्वारा सारी बातों की जानकारी भीज़ दी थी उसने लिखा था कि वो सकाई रेंच एरपोर्ट पर हीरे बोर्क के हवाले कर देगा बोर्क के चले जाने के तुरंद बात वो अपना बहुरूप उतार कर फैंक देगा और बस द्वारा लोन पाइन पर पहुँच जाएगा उसने उससे आगरे किया था कि वो वहाँ एक मोटल में मिसिस हैरिसन के नाम से एक कमरा ले रखे अगला सारा दिन वे उसी मोटल में बुजार देंगे उसने गलोरी को ये भी लिखा था कि वो एक सेकंड हैंड कार भी खईद ले और उसका इंतजार करे इस बार से निश्चित होने के बाद कि कोई गड़बडी नहीं है वे कार द्वारा कारसन सेटी चले जाएंगे वे वहाँ एक दिन रुकेंगे फिर ये जानने की कोशिश करेंगे कि पुलीस कतीविदियों में कैसी तरक्की हो रही है अगर सुरक्षित हुआ तो वे कार बेस देंगे और नियॉक के लिए रवाना हो जाएंगे फिर वहाँ से इंग्लेंड चले जाएंगे और ये रोप की सेर की सुरुआत करेंगे हैरी ने लास एंजलेस बैंक आफ कैलिफोनिया के मैनेजरों से ये तैग कर रखा था कि 25-25,000 के चेकों की रखम जमा होते ही वे उस अकाउंट को नियॉक के नैशनल फाइनांस बैंक में ट्रांसफर कर देंगे उसने आज दोपेर के बाद चेक जमा कर दिये थे और निश्चित हो गया था कि उनके नियॉक पहुचने पर रखम तैयार मिलेगी बागी का सारा समय उसने बोर्क के साथ गुजा रहा था लेविन और फ्रेंक्स उस दोरान उनके आसपास ही मंड़ा रहे थे अचानक मोटर साइकलों के इंजन की गड़़ाट सुनकर हैरी का ध्यान तूट गया उसने तेजी से सिर घुमा कर देखा एरफिल्ड के दूसरी तरफ अंदकार में से चार पुलिसमेन मोटर साइकल पर निकलाए जो एक बकतर बन ट्रक को घेरे हुए थे वो ट्रक एरक्राफ्ट के बिलकुल करीब जाकर खड़ा हो गया और मोटर साइकल वाले पुलिसमेन उतर पड़े ये लो माला पहुँचा हैरी ने धीरे से कहा और विंट शिल से जहांकने के लिए आगे की और जुब गया ट्रक का लोही का दर्वाजा खुला बूरी युनिफॉर्म और पीक के पहने दो आदमी जिनके कुलों में रिवॉल्वर लटक रहे थे बाहर निकला है उनमें से एक आदमी एक छोटा सा बकसा थामे वोय था चारों पुलिसमेन पहरे पर तैनाथ हो गए और वे दो आदमी एरक्राफ्ट की सीडियां चड़ने लगे जिसके पीछे पीछे होस्टेज भी चड़ने लगी दूसरा गार ट्रक में वापिस लोटा उसने ट्रक का दर्वाजा बंद कर लिया और एक पुलिसमेन के साथ कुछ बाते करने के बाद ट्रक पर सवार हो गया और चला गया हैरी के दिल की धड़कन एक पल के लिए बंद हो गई लगता है वो गार्ड हीरो के साथ ही रहेगा लेविन ने कहा तो क्या हुआ फ्रेंक्स बोला वो कोई मुसीवत खड़ी नहीं कर सकता हैरी को इतना भरोसा नहीं था ये अप्रत्याशित बात थी उसने सोचा नहीं था कि हीरो के साथ एक गार्ड भी सफर करने वाला है उसे तंफ़ा ही इस बात की मिलती है कि वो मुसीवत खड़ी करे उसन तुम दोनों को मालूम है कि क्या करना है जब तक मैं इशारा ना दू कोई हरकत मत कर बैठना वो गार किस जगे बैठेगा लेविन ने बूचा वो केविन में बैठ सकता है या सामान रखने की जगे पर अगर वो केविन में बैठता है तो मैं फ्लाइट डेक पर जाने से प पुशिश की तो भूलना मत कि एरपोर्ट के बाहर दो आदमी तुम्हारा इंतजार कर रहे होंगे। हीरे नहीं तो पैसे भी नहीं याद रखना। जरूर हैरी ने कहा और कार से उतर गया। मैं स्काई रेंचे एरपोर्ट पर तुम्हारा इंतजार करूँगा। बोर्ग ने सामने पहुँचकर लेविन पीछे हट गया। तुम आगे जाओ उसने कहा। हाला कि C.A.T.C. में हैरी ने 6 साल काम किया था लेकिन वो कभी पर रिसेप्शन हॉल में नहीं आया था। इस समय उसमें दाखिल होते हुए उसे अजीब सा लग रहा था। तो दोस्तों ये था स कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमशकार गुडबाई सेफ रहिए खुश रहिए मज़े करिए नमशकार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ खुश होंगे मज़े में होंगे तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ नएने आडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक से नौवल से और स्टोरीज से अगर आपको ऐसे कंटेंट प सुनाने वाला हूँ संकी कातिल नौवल का पार्ट फोर इसके बागी के तीन पार्टस आप अल्रेड़ी सुन चुके हैं और अगर आपने नहीं सुने तो उनके लिंक्स आपको उपर आई बटन से मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तों ज्यादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं संकी कातिल नौवल का पार्ट फोर एक सावली सी सुन्दर लड़की जो सी एटी सी की यूनिफॉर्म में थी ने उसका टिकट देखा और उसे बताया कि 20 मिनट बाद उसका नाम पुकारा जाएगा बार आपकी दाएं तरफ हैसर उस लड़की ने कहा जब आपका न डबल विस्की का ओडर दिया और एक और दिवार के सारे खड़े होकर लोगों की और देखने लगा जब वो क्रियो कैप्टन था तो उसके साथ साफर करने वाले मुसाफिरों के जैसे ये सबी उसी प्रकार के मुसाफिर थे मोटे, अमीर, बिजनसमैन, मिंग कोट पहने सु जाने लगा, फ्रेंक्स दिखाई नहीं दे रहा था, विस्की से हैरी को बड़ी रहत मिली, प्लेन में हतियार बंद गार की मौझूदगी से उसे बड़ी चिंता हो रही थी, अगर उस गार ने उन्हें रोकने की कोशिश की, तो उन्हें मजबूरन उसे गोली मार देनी जब उसका नाम भुकारा गया, तो हैरी और मुसाफिरों के साथ तरवाजे की और बढ़ा, लेविन उसके पीछे आ रहा था, छे नंबर गेट पर आठ और यात्रियों के साथ फ्रेंक्स भी मौझूद था, हैट्री कॉलिंस वहां आ गई, उसके हाथ में यात्रियों के ना ओरत बुली, देखो जैक, तुम्हें पुलिस गार मिल रहा है, मोटी गर्दन और लाल चेहरे वाला एक वैक्ती जो सिगार पी रहा था, गुर रहा है, ये माल वहाग हवाई जाज है, उसने कहा, शायद कोई कीमती सामान जा रहा है, लेकिन तुमसे कीमती और क्या चीज हो नहीं देखा, मगर समझ रहा था कि वो से ध्यान से देख रहा है, जब तक वो केविन में दाखिल हुआ, तो हैटी कैलिस उसके पास आई, आप बात में क्या पीना पसंद करेंगे, ड्रिंक या कॉफी, उसने विवसाईक अंदाज में पूछा, जी कुछ नहीं, शुक्रिय आपकी सीट बाई दरफ पहली कतार में है, हैटी ने बताया, हैरी को ये देखकर तसली हुई, कि उसकी सीट फ्लाइट डेक के दरवाजे के पास ही बाहर की और थी, उसके पास वाली सीट पर एक लंबी सी दुबली पतली औरत बैठी थी, जो एक मिंकोट पहने हुए थी, रसोई कक्ष के दरवाजे के पास वाली सीट पर जा बैठा था, रसोई कक्ष के उस तरफ टॉयलेट था और उसके बाद सामान कक्ष जहां हीरे रखे गए थे, हीरे और वो हत्यार बंगाड, लेविन केबिन के बीच में हैरी के दाएं तरफ बैठा था, हैरी को शंतोस हु अपनी बैल्ट बांग नहीं पा रही थी, हैरी ने उसे तरीका बता दिया, उस और ने हैरी की और देखा, फिर सिर हिला कर बैल्ट बांग ली, आप शायद अकबार पढ़ना चाहेंगे, उसने कहा, और एक अकबार हैरी की और बढ़ा दिया, जैसे उससे पीछा चुड़ा हैरी ने चेहरा उठा कर उसकी और देखा, ताकि वो उसकी चेहरे को अच्छी तरह देख ले, ऐसा कोई संकित नहीं मिला कि हैटी ने उसे पहचान लिया ओ, फिर वो लड़की वापस गैंग वे की और लोट गई, अगले पंद्रे मिनट तक हैरी सोचता रहा, उसने पीछे मुड़कर देखा, लैविन ने हैट आगी की और सरका रखा था, और कोट का कॉलर उपर उठा लिया था, हाद जेब के अंदर थे, फ्रैंक सिगरेट पीते हुए उसी और ताक रहा था, हैरी ने अकबार के पहले प्रुष्ट पर निगाढ डाली, एक सुरकी पर नजर पढ पना शुरू किया, हवाई जा आज के इंजिन गरज उठे, हीरो के विवाद में फैसला, ताका मोरी के हक में अमेरिका कॉंसिलेट के अधिकारियों से लगादार 18 महीने तक बादचीत करने के बाद, फार इस्टन प्रेटिंग कॉर्परेशन का करोड़ पती मालिक ली ताक इसको ले जाये जा रहे हैं, जहांसे उन्हें टोकियो भेज दिया जाएगा, हमारे एक विशेश प्रतिनिदी के साथ, हुए अंतरवारता में मिश्टर ताका मोरी ने बताया कि कुछ लोगों के भारी विरोत के बावजूद, अमरेकी कॉंसिलेट को ये यकीन दिलाने में वो सफल हो गया कि इंडस्ट्रियल हीरे जापान के आर्थिक्स्तिती पुनस्थापित करने के लिए जरूरी हैं, ये सुनने में आया है कि इस सौधे में सारी पुंजी मिश्टर ताका मोरी ने खुद लगाई है, और उस लंबे विवात करने लेने में ये बात महत्वपु उसको सम्मानित करेंगे, हैरी ने अकबार मोड कर सीट के नीचे डाल दिया, उसने बोर्ग की चेतावनी याद की, हीरे नहीं तो पैसे भी नहीं, ताका मोरी को जबर्दस धक्का लगेगा, हीरे नहीं तो सम्मान भी नहीं, एरक्राफ्ट अब रनवे पर दोडने लगा थ उसने बार पार्किंग लॉट की और देखा, रोड मास्टर भी उकवा नहीं थी, स्काई रेंच एरपोर्ट पहुँचने के लिए, बोर्ग तुफानी रफ्तार से कार ड्राइब कर रहा होगा, हैरी ने घड़ी की और देखा, दस मिनट बाद, हैरी ने अपने ट्रेंच को के अंदर हाट डाला, उसकी उंगलियोंने पोल्ड 45 के ठंडे दस्ते को छुआ, वो सोच रहा था कि जब वो फ्लाइट डेक में दाखिल होगा, तो क्रिव केप्टन पर क्या प्रतिक्रिया होगी, क्रिव में केप्टन के अलावा वो पाइलट और नैविगेटर, उसे परवा थी तो उस गार्ड की, वो एक पेशेवर गार्ड था, और जहमेरे से निपटना जानता था, क्या वो सामान कक्ष में बैठा होगा, या पैसेज में, उसे संभालने का काम फ्रेंक्स को करना होगा, लेविन यात्रियों को संभालेगा, अगर उसे मालुम होता, क एरो के साथ एक गार्ड भी होगा, तो वो डेलानी से एक चौथे मददगार को मांग लेता, उसने अचानक विचार किया, कि उसे पता लगा लेना चाहिए, कि गार्ड कहां बैठा है, वो खड़ा हो गया, और गैंग वेबर चलने लगा, लेविन ने अपने कोट के अंदर ठहरने का इशारा किया, उसने पैसेज और केविन के बीच वाला दर्वाजा खोला और अंदर दाखिल हो गया, हैटी कॉलिंग रसोई कक्ष में मार्टिनी का बैच मिला रही थी, वो उसकी और देख मुस्कुराई, दाइयोर का दूसरा दर्वाजा, उसने कहा, हैरी ने सि गन के दस्ते तक पहुँच गया, उसाथ में उसने चम्डे का दस्ताना पहन रखा था, उसकी चुस्ती और दस्ताने को देखकर, हैरी को घबराड होने लगी, निसंद्य है ये पेसेवर होने की निशानी थी, गार्ड हैरी के बराबर की उम्र का नौजवान था, उसकी नी दरी बंद कर दिया जाये, तो काम बड़ी आसानी से निपट सकता था, कि इविनो रसोई कक्ष के बीच वाले दर्वाजे को बाह से बंद कर देने से, कम से कम एरक्राफ को जमीन पर उतारने तक, वो गार्ड कोई बखेडा नहीं कर सकता था, फिर तीनों मिलकर उससे निप पैदा कर सकता था, हैरी को चेहरे पर थंडा पसीना निकलता महसूस हुआ, टॉलेट बेसिन के सीशे में उसने अपना चेहरा देखा, वो बिलकुल सफेद पढ़ गया था, और आँखे भेवी दिखाई दे रही थी, उसने जबरन मुस्कुरानी की कोशिश की, मगर उसका म जैसे बर्फ की तरह जम गया था, वो गार की और देखे भिना टॉलेट से बाहर निकला, हैटी कॉलिंस हाथ में मार्टिनी की ट्रेलिए केविन की और आ रही थी, हैरी ने उसके लिए दर्वाजा खोल दिया, और उसके पीछे पीछे केविन में निकला, वो फ्रेंक्स के पास रुख गया, वो गल्यारे पर बैठा है, उसने फ्रेंक्स के कान के पास अपना मूँ ले जाकर कहा, मैं उसे वही बंद कर देना चाहता हूं, दर्वाजे का बोल्ट इस तरफ है, बाद में प्लेन उतरने के बाद हम उसे निपट लेंगे, नहीं, फ्रेंक्स ने कहा, तुम क्रियो का खयाल रखो, जैसे ही तुम क्रियो की केबिन में आओगे, मैं गाड को समभाल लूँगा, वो काफी ताकतवर और फुर्तिला दिखाई देता है, बहुत ही खतरनाक, बक्वास बंद करो, फ्रेंक्स कुर राया, क्या तुम समझते हो, कि मैं उसे समभाल नही की चुसकी ले रही थी, और सिगरेट पी रही थी, उसने हैरी की और नफरत भरी निगाहों से देखा, हैटी कॉलिंस ने हैरी की और मार्टीनी का गलास बढ़ाया, तो उसने इंकार कर दिया, फिर जब हैटी गैंगवे से चलकर रसोई कक्षकी और चली गई, तो वो हो गया, उसने लेविन की और देखकर इशारा किया, फिर फ्रेंक्स की और, लेविन अपनी सीट से उट खड़ा हो गया, और गैंगवे से होकर तेजी से हैरी के पास पहुँच गया, दो तिन यातरी हैरानी के साथ उन्हें देख रहे थे, फ्रेंक्स भी उठ गया, और गल 42 आटमेटिक अब उसके हाथ में थी, लेविन ने भी अपनी गन निकाल ली थी, हैरी आतरियों की प्रतिक्रिया देखने के लिए नहीं रुका, फ्लाइट डेक का दर्वाजा खोल कर वो अंदर गुच गया, उसकी गन हाथ में थी, उसने अंदर का जाना पैचाना दुरश के थी, उससे परे पाइलेट की दो सीटे थी, उसने सेंडी मैक प्लेयर को एकदम पैचान लिया, वो एक अच्छा पाइलेट होने के साथ साथ एक अच्छा इनसान भी था, और उसका दोस रह चुका था, दूसरे पाइलेट को वो नहीं पैचानता था, फ्लाइट इंजिन उसका चेहरा गुसे से तम-तमा रहा था। तुम बचकर नहीं निकल सकते। वो पाइलट की और मुड़ा। हैरी ने उसके करीब जाकर गन की नाल से उसके चेहरे पर इत्ती जोर से प्रहार किया कि वो सीट के नीचे जा गिरा। फिर वो उन चारों को कवर करने के लिए पीछ कर दूँगा। हैरी गुर राया, हाथ उपर उठाओ। रेडियो उपरेटर धीरे से अपनी सीट से उठा। उसने फ्लाइट इंजिनियर को उठने में मदद की। फ्लाइट इंजिनियर के चेहरे से खून की धार बैह चली थी। वो बुरी तरह घबरा गया था। वे केव आटोमेटिक पर डाल दो उसने मैक लिएर से कहा और केविन में चले जाओ। बखो मत मैक लिएर ने कहा यह हवाईजाज और मुसाफिरी मेरी जिम्मेदारी पर है मैं यहां से हट नहीं सकता तुम पागल हो गयो प्लेन को आटोमेटिक पर डालो हैरी चीखा इसे मैं संभा तुम मैं क्लेर ने आश्चरे से कहा, मैं तुम्हे ऐसा नहीं करने दूँगा, अगर तुम सीट से नहीं हटोगे तो मैं तुम्हें शूट कर दूँगा, मैं क्लेर और हिचकिचाया, फिर उसने हवाई जाज को आटोमेटिक पर डाल दिया, और अन्मने भाव से सीट से उठ कोई चाला की दिखाने की कोशिश मत करना हैरी ने कहा और उसे केविन के और जाने के लिए रास्ता छोड़ दिया वही दो और मौजूद है चोनी संदे मुझसे जादा खतरनाक है अगर तुम हीरो के पीछे पड़े हो मैक ले और ने कहा तो तुम उन्हें हर्गिस नहीं हतिय सकते हीरो के पास एक गार तैनाथ है केविन में चरे जाओ मैक ले और ने खा जाने वाले निगाव से हैरी को घूरा हैरी सोच रहा था कहीं मैक उस पर पूदना पड़े वो जानता था कि वो उसे गोली नहीं मार सकता उसने खुद को संभाला और मैक के आक्रमन से निपटन पर दे मारा मैक ले और के खुटने मुड़ गए हैरी ने उस पर दुबारा प्रहार किया और वो अचेत होकर फर्स पर फैल गया हैरी ने उसे लांकर केविन की और ज्छाका सभी मसाफिर कबरिस्तान के बूत की तरह निश्चल तथा सकते की हालत में थे लेविन हाथ में ग सोईकक्ष के दर्वाजे के पास खड़ा था और कसकर अपना कंदा दबाए नीचे की और जुक रहा था खोन से उसके कोट की आस्तिन भेग गई थी और बूंदे उंगलियों से नीचे टपक रही थी जैसे ही हैरी की नजर उस पर पड़ी वो दोरा ओकर फर्स पर लुड़ लग गया हैरी ने कहा क्या हो रहा है इधर उदर देखे बगेर लेविन बोला ये सब उस गार की वज़े से हुआ वो अंदर बैठा है लगता है वो अभी चीकता हुआ बाहर निकलाएगा उसकी आवास तीखी सुनाई दे रही थी वो अंदर ही अंदर घबरा गया था वो हो संभालना है है हैरी ने गुस्से में भर कर कहा क्रिव में से किसी एक को इस काम में लगा दो वो नीचे जुका और उसने मैक प्लियोर के सरीर को धकेल कर सीडियों से नीचे केबिन में गिरा दिया मैक प्लियोर के अच्छे सरीर को देखकर मिंग कोड़ वाली दुबली प इंड्रोल अपने हाथ में ले लिया। उसे कमकपी छोट रही थी और दिल धार-धार बज़रा था। आसमान बिलकुल साफ था और उजला चान निकलाया था। उसने हवाईजाच का रुख रहिस्तान की और मोड दिया। कुछ मिनट और गुजर गये। वो सोच रहा था कि इनके साथ मिलकर उसे गाड़ से निपटना होगा। इस विचार मात्रे से उसका मुझ घबराट से कड़वा होने लगा। बुरा हो फ्रैंक्स का। उसने उसे चेताव नी दी थी। गाड़ अब चौकन ना हो गया था। और शायद उनसे मुकाबला करने के लिए खुद को हीरे नहीं तो पैसा भी नहीं। उन्हें किसी भी हालात में गाड़ को संभालना होगा। शायद उसकी हत्या कर देनी पड़े। इस विचार से उसका जिसम थंडा पढ़ने लगा। वो दस मिनट तक हवाई जाहाच चलाता रहा। फिर उसे सीमा रेखा दिखाई देने उसने हवाई जाज की उचाई और थोड़ी कम की। फिर उसे फ्लैसलाइट की रोशनी दिखाई दी। वो एक कार और छोटी सी मानवा प्रुती को देख सकता था जो एक सक्तिचाली फ्लैसलाइट हिला रही थी। जब वो सैम मिक्स से मिला था तो उसे उससे कोई खास उम् था हैरी को लगा कि उसे हवाई जाज को नीचे उतारने में कोई कठिनाई नहीं होगी। उसने फ्लैसलाइट की रोशनी का सिगनल देखते हुए आसानी से हवाई जाज को नीचे उतार लिया। मिक्स ठीक उसी जगे पर खड़ा था जाओं से पिछले दिन ठैरने का हवाई जाज के पईयों ने जमीन को छुआ तो हलका सा जटका लगा। हैरी ने जट से इंजन बंद कर दिये। दोनों तरफ रेत का गुबार उठ रहा था। हैरी ने ब्रेक दबाया तो हवाई जाज धीरे से रुप गया। हैरी तेजी से सीट से उठ गया। उसके अपनी हैरी के दरवाजे पर खड़े होते ही सभी ने उसकी और देखा। सब लोग सुने हैरी ने कहा अगर किसी ने चाला की दिखाने की कोशिश नहीं की तो किसी को कुछ नहीं होगा। आप लोग उसे जो कहा जाए वही कीजिएगा। इस समय हम लोग रेकिस्तान में हैं। यहा जबत के लिए संदेश प्रशारेत करेगा और वे लोग पहुच जाएंगे। जब तक आप लोग हमारा आदिश मानते रहेंगे आपको डरने की आवशकता नहीं है। वो गैंगवे में निकलाया और फ्लाइट इंजिनियर से बोला। दरवाजा खोलो जल्दी। नीचे रेद पर कूत गया। क्रिव के दूसरे आदमियों ने मैक प्लेयोर को नीचे उतारा जो धीरे-धीरे होश में आ रहा था। आप सभी लोग नीचे उतर जाएए। हैरी चीखा। घबराय हुए सभी यात्री धीरे-धीरे नीचे उतरने लगे। एर होश्टेस का आ चलानी शुरू कर देगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हैटी कॉलिंस बाहर निकल आई। उसने पहले हैरी की और देखा फिर लेविन की और उसका चेहरा पीला जर्द पढ़ गया था। लेकिन हैरी देख रहा था कि वो उतनी घबराय हुई थी जितना कि वो खुद घबरा उसने उस औरतको नीचे दो पूरस यात्रियो के थमा दिया। फिर खुद नीचे उतरकर हैटी को नीचे उतारने में मदद करने लगा। मुसाफिरों को लेकर हवाई जास से दूर हट जाओ। उसने क्रियो के आदमियों से कहा। लेविन दर्वाजे पर खड़ा गंसे उन में मतद की, सैम मिक्स भागता हुआ चला आया, उसके हाथ में भी गन थी, उसके पतले से चुहे जैसे चहरे पर वो तेजना साफ जलक रही थी, बापरे, जब तुमने हवाई जाज को नीचे उता रहा, तो मैं समझ रहा था ये दुरगटना ग्रस्त हो जाएगा, उसने कहा, क्या हो रहा है, बहुत कुछ, लेविन बुर रहा है, हीरो के पास एक खुंकार गार्ड मौजूद है, उसने पहले ही टैट को खायल कर दिया है, मिक्स का मुँख खुला रहे गया, हैरी ने देखा, उसकी आँखों में दहशत फैल रही थी, उसने ठीक ही सोचा था, बखत में बिजली जैसी तेजी है, उसने कहा, मैं अपनी गंताने अंदर दाखिल हुआ था, और उस पर फायर कर दिया था, लेकिन मैं उस पर निगाये जमा भी नहीं पाया था, कि उसने फायर जोंक दिया, तुम उससे इत्ती जल्दी नहीं निपट सकते, लेविन प्रोर मैं इन्हें संभालता हूँ, हैरी उचलकर हवाई जहाज पर चड़ गया, हम यहाँ जादा दिर तक नहीं रुख सकते, उसने लेविन से कहा, रेडियो अपरेटर को जब तब बराबर संदेज भेजते रहना होता है, अगर उन्हें अगला सिगनल मिलने में देर हो गई, त तो मैं उसे खत्म कर दूँगा, लेविन गैंगवे में आगे बढ़ने लगा, हैरी उसके पीछे चल रहा था, दरवाजे के पास पहुँचकर वे दोनों तरफ की सीटों के बीच दुबग गए, अपनी गंताने लेविन ने दरवाजे का हैंडिल पकड़ा, और घुमा कर चटके से दरवाजा खोल दिया, उसने पैसेज पर एक फायर जोंग दिया, और तेजी से नीचे जुकतर अंदर झांका, फिर पीछे अट गया, वो वहाँ नहीं है, हैरी ने दिल में चुबंसी महसूस की, इसका मतलब गार सामान कक्ष में घुज गया, और उससे निपटन खीसताओं, तुम पैसेज में घुसकर सामान कक्ष का दरवाजा खोलना, लेविन ने सहमती जिताई, हैरी वापस बाहर निकलने के दरवाजे की और लोटा, फ्रेंक्स के करीब से गुजरते हुए, उसने देखा कि फ्रेंक्स एक सीट पर फैल गया था, और उसका सिर आगे दरवाजे पर पहुँचा, उसने दरवाजे की लीवर को हटाया, फिर धीरे से उस भारी पल्डे को धकेल कर खोल दिया, उसने सावधानी पुर्वक सामान कक्ष के भीतर जहाका, उसके हाथ इसकदर कांप रहे थे, कि वो मुश्किल से गन संभाल पा रहा था, सामान कक्ष हैरी के जिसम में ठंडक की एक लहद दोड़ गए, क्या गार्ड ने लेविन को ठिकाने लगा दिया, वो घूमा और उसने देखा कि मिक्स अचानक बॉकला उठा था और उसने अपनी गन तान दी, एरक्राफ्ट के दरवाजे से एक और गोली चली, और अंधिरे में एक चि चान लिया, और हड बढ़ा कर फायर कर दिया, गार्ड ने भी जवाबी गोली चला दी, जो हैरी के चहरे को हवा देती हुई गुजर गई, हैरी फॉरन जमीन पर लेट गया, और एरक्राफ्ट के नीचे से कवर करनी की कोशिश करने लगा, उसने देखा गार्ड एरक्राफ गार्ड की गन उसके हाँ से छुटकर गिर गई थी, और वो भी ओंदे मुझ जोर से रेत पर गिर पड़ा, काफी देर तक हैरी मुर्खों की तरह गार्ड के सरीर को ताकता रहा, फिर धीरे से उटकर खड़ा हो गया, एरक्राफ्ट के दर्वाजे पर फ्रैंक्स दिखाई दिया, उसने दर्वाजे की चौकट पकड़कर बाहर जहांका, उसकी तेज सांसों की आवाज हैरी को वहीं से सुनाई दे रही थी, जैसे हैरी आगे बढ़ने लगा, फ्रैंक्स ने गार्ड पर फिर से गोली चला दी, मैंने का था न, कि मैं उसे ठीकाने लगा दूँगा, वो हाफते वे बोला, कम बखत बिल्कुल मेरे करीब से गुजरा था, लेकिन मुझे देख नहीं पाया, हैरी गार्ड के सरीर के पास आया, और उसने पैर से उसे उलट दिया, उसके स्थिरवर मुर्दा चेहरे को देखकर उसे जुर जुरी महसूस हुई, हीरे को निकाल लो फ्रेंक्स ने हाफते स्वर में कहा, मैं अधिक देर तर खुद को समाले नहीं रख सकता, जल्दी करो, हैरी एरक्राफ्ट पर चड़ गया, मैं चाता हूँ कि तुम उन मसाफिरों पर नजर रखो, उसने कहा, मैं तुम्हे नीचे उतरने में मदद देता हूँ, उसने फ्रे फ्रेंक्स की हालत बिगरती जा रही थी, उसका सिर्चाती पर लटक गया, और गन हाथ से छुट गई, हैरी ने मुसाफिरों की और देखा, उन में से एक उटने की कोशिश कर रहा था, बैठे रहो, हैरी चीखा, और उसने अपनी गन निकालकर उस आदमी के सिरके उपर फा और रहादारी में दोडने लगा, लेविन को उसने पैसेज में पड़ा पाया, गोली उसके सिरके पिछले हिस्से में लगी थी, उसे समझने में देर न लगी कि वो मर चुका है, उसने दर्वाजा खोला और सामान कक्ष में कदम रखा, उसे वो छोटा सा बकसा धुन निका जालने में देर नहीं लगी, उसने उसे खोलने की कोशिश की, मगर उसमें ताला लगा था, बकसे को साथ लिये, वो वापस लोटा और रेट पर कूद गया, फिर वो मिक्स किलास के पास आया, उसने उसकी जेवे टटोल कर कार की चावी निकाली, फ्रेंक सोंधे मूर रेट के करीब ले आया, फिर वो कार से निकलकर फ्रेंक्स के पास आया, उसने उसे अपने कंधे पर डाला, और कार की पिछली सीट पर लिटा कर, फुट ड्राइविंग सीट पर बैठ गया, स्काई रेंज एरपोर्ट तक पहुँचने के लिए, 25 मिल का रास्ता तैय करना था, उ गड़क पर देख लिए जाने से पहले ही, स्काई रेंच एरपोर्ट पहुच जाना जरूरी था, वो गैस पेडल पर दबाब बढ़ाते हुए, कार को 80 मिल की रफ्तार से दोड़ाने लगा, स्टेरिंग वील को कसकर पकड़ते हुए हैरी ने सोचा, वो गार मर चुका है, ये खत्या थी, अगर वो पकड़ा गया, तो उसे सीधे फांसी की सजा होगी, अगर उसे पहले ही पता होता, कि घटना इसकदर खतरनाक तता जोकिम बरी होंगी, तो वो 50,000 डॉलर के लिए खत्रा मून लेने की मुर्गता ना करता, डकेती की योजना करते समय, उसने सोचा ही नहीं था कि ये हत्या उपर जाकर खत्म होगी, बीस लाग डॉलर का असली हकदार तो वो था, लेकिन डेलानी बगेर किसी जहमेले के उन्हें हासिल करने जा रहा था, बीस लाग, हैरी ने अपना एक हाथ बकसे के उपर रख दिया, अगर इन हीरों को ठिकाने लगाने के लिए उसके पास डेलानी जैसी सुविदाएं होती, तो वो उन्हें खुझ से अलग ना करता, लेकिन फिलाल डेलानी के मुकाबले उसके लिए हीरे बेकार थे, वो उन्हें स्वैम बेचने का साहस नहीं कर सकता था, वो किसी खरीदार को नहीं जानता था, अलबत्ता उसे हीरों के बदले खुस तो हासिल हो सकता था, बोर्ग कि धम की की हीरे नहीं तो पैसा नहीं, अब उसे बेमकलब लग रही थी, फिर उसका ध्यान अकबार में चपे उस समाचार के अंस की और गया, हीरे नहीं तो सम्मान भी नहीं, अचानक उसके हाथ से कार का कंट्रोल छू अगर तथा सम्मान करने वाला था, ऐसे सक्स के लिए पैसा महत्वरीन चीज होता है, हैरी ने सोचा, लेकिन रासी सम्मान को बहुत महत्वर देता है, वो इससे पंद्रे लाग डॉलर की मांग कर सकता है, ताका मोरी इस पेशकस को ठुकरानी की बेवकुफी नहीं दरेगा शायद उसे दोबारा इतने हीरे निर्यात करने का अफसर ही ना मिले, हैरी को ताका मोरी से बहुत आशाय बनने लगी, सौधा काफी जोखिम से बरा था, सावधानी पूर्वक काम लेने से पढ़ सकता था, इसमें काफी हिम्मत की दरकार थी, और ये बेमानी भी नहीं लग दिया, वो तो बोर की तरफ बढ़ रहा था, जबकि अब वो बोर के सामने नहीं पढ़ना चाता था, उसने कार रोग दी, कोई योजना तेयार करने के लिए उसके पास समय बिलकुल नहीं था, अगले दस मिनट में कोई हवाय जाज उनकी तलाश में निकल चुका होगा, प पुलीस को कार का सटीक विवरंड नहीं दे सकेंगे, उसे कार को अपने पास रखने का खत्रा तो उठाना ही था, क्योंकि मौजुदा हालात में कार के बिना वो डूप सकता था, फिर ये फ्रेंक्स भी तो है, उसने मुढ़कर घायर फ्रेंक्स के और देखा, जो सीट पर उठा और उसने आखें बंद कर ली, उसका सिर आगे की तरफ जूल गया, हैरी ने उचकर उसकी गन पर जपटा मारा, उसकी उम्मीद के विपरित, फ्रेंक्स गन को बड़ी मजबुती से पकड़े हुए था, गन को छीनने की कोशिश में गूली चल गई, हैरी सन रह गया, लेकिन किसी तरह वो गन को पकड़े रहा, और उसे फ्रेंक्स की पकड़ से छुडाने में सफल हो गया, फ्रेंक्स ने गालिया बकते हुए उटने की कोशिश की, उसने हैरी के चहरे पर मुक्के से वार किया, लेकिन आगात में कोई दम नहीं था, हैरी ने उसका हाथ अठा कर गन से उसकी खोपड़ी पर प्रहार किया, फ्रेंक्स की आँखे उलट गई और वो अचेध हो गया, गन को नीचे रख कर हैरी कार से बाहर निकला, उसने पिछला दरवाजा खोल कर फ्रेंक्स को बाहर घसीटा और रेत पर लिटा दिया, उसने अपना ट्रेंच कोट उता फिर पॉकेट शा को निकाल कर जूते कातरिक सोलू खाड़ा, एक एक कर उसने अपना बहुरूप उतारा, कुछ मिनट में हैरी ग्रीन गायब हो गया, और उसकी जगे तनिक घबरा ऐसा हैरी ग्रिफिन प्रकट हो गया, बहुरूप के सामान को उसने ट्रेंच कोट में लप बढ़ाने लगा, दस मील की खौफनाग ट्राइविंग के बाद हैरी एक चौरायब पर आ पहुंचा, एक फिंगर पोष्ट संकेत दे रहा था कि दाइन सड़क स्काई रेंच एरपोट की और जाती थी, और बाइन लोन पाइन की और, रफ्तार कम किये बिना उसने कार अपनी तरफ खीचना नहीं चाता था, एक ओयल टेंकर को ओवर टेक करते हुए, हैरी एक सौहम को सुरक्षित महसूस करने लगा था, अब वो यातेयात की भीड में शामिल हो गया था, और उसकी कार सड़क पर अकेली नहीं रह गई थी, जिस पर संदेय किया जाए, पांच देकर उसके दिल की धड़कन एक बार की रुख गई, कि कतार के आगे पुलीस ने नागाबंदी डाल रखी थी, पुलीस उड़न दस्ते के सिपाई, कार की हेडलाइट जड़ाये, नाके पर खड़े थे, उसने ट्रक के पीछे कार रोक दी, उसका मुँ सूख रहा था, और कंदे उचका दिये, पता नहीं, दस मिनट से यहां फसा बैठाओं, मेरा ख्याल है, आगे कोई चोर पुलीस का खेल चल रहा है, पुलीस का एक सिपाई हाथ में टौच लिए उनकी तरफ आ रहा था, क्या गड़बडी है दोस्त, ट्रक ड्राइवर ने चिला कर पूछा, क् जरुरत पड़ी, तो उसका खुले में रहना उचित था, उसने जेब के अंदर पड़ी, अपनी गन के दस्ते को छुआ, खुद को शान्त रखने की कोशिश की, मगर वो घबराट पर काबो नहीं पा रहा था, और उसका चहरा पसीने से तर हो रहा था, पुलीस मैन ने उप टॉर्च की रोशनी उसके चैरे पर फैकी, हैरी का जी चाह रहा था, कि वो वहाँ से भाग खड़ा हो जाए, लेकिन उसने किसी तरह खुद को संभाले रखा, पुलीस मैन ने टॉर्च का प्रकास उसके चैरे से हटा कर कार के अंदर डाला, फिर इस बात से संतुष्डों क कि अंदर कोई नहीं बैठा है, उसने पूछा, एक विजाल से एक सिटर में बैठे, दो आदमियों को तुमने इस तरह बाते हुए देखा, मैंने कारे तो कहीं देखी, हैरी ने कहा, लेकिन दो आदमियों की मुझे याद नहीं, पुलीस मैन गुराने लगा, लोगों को आगे बढ़ा दी, और नाकावंदी को पार किया, वहाँ खड़े दूसरे चार पुलिसमें एक जुन में खड़े बाते कर रहे थे, उन्होंने हैरी की तरफ देखा तक नहीं, बैरियर को पार करते ही, हैरी ने रफ्तार बढ़ा दी, वो दूसरी कारों से आगे निकला, और या पुलिस की गोली से मुर्दा होकर सड़क पर पड़ा होता, उसके दिल में ग्लोरी के प्रती प्यार उमड़ाया, वो जरूर उसके एहसानों का बदला चुका देगा, उसे इंगलेंड ले चलेगा, और उसके जिंदगी को एशो आराम तथा खुशियों से भर देगा, पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी, और वो अपनी इच्छा की हर चीज़ हासिल कर सकेगी, उनर जब ताकामोरी के साथ सौधा तैह होने तक का इंतजार करना पड़ेगा, फिर वे जा सकेंगे, अगर हैरी ताकामोरी से पंद्रे लाक वसूलने में सबल हो गया, तो उसे एर ट द्वारा प्लसारित हो चुकी होगी, इस समय बोर्ग रेडियो पर हाईजयक की कहानी सुन रहा होगा, जियो जो समय कुजरता जाएगा, उसे यकीन होने लगेगा, कि हैरी ने उसे धोका दे दिया है, हैरी की मुस्कान और फैलने लगी, पुलिस की तरह बोर्ग भी हैरी ग जहाद एक तर्मकान लकडी के थे, और कुछ एक दुकाने वहाँ थी, डैश्बोर्ड की घडी में 11 बच कर 10 मिनट हो रहे थे, ज्यादा तर्मकान अंधिकार में डूबे होए थे, पांच मिनट बाद वो मोट के गेट पर पहुँचा, वो कार को धीरे से गेट के अंदर ल दिखा था, ओफिस, हैरी ने 1930 मॉडल की, एक फोड की बगल में कार खड़ी की, फिर बाहर निकल कर ओफिस की और बढ़ा, दर्वाजे को खोल कर, वो एक छोटे से कमरे में दाखिल हो गया, कमरे की छट के बीच में एक नंगा बल्ब लटक रहा था, वहाँ बैठा हुआ ध दोपेर के बाद एक केविन भुक करा के रखा होगा, केविन का नंबर क्या है, हैरी सन, वो मोटा आदमी कुर्सी से उठ खड़ा हो गया, हाँ तुम ठीक कह रहे हो, मिस हैरी सन तुमारे आने की अभिशा कर रही है, केविन का नंबर 20 है, बाई और का आकरी केविन, हैरी न मैंने कुछ नहीं सुना, कल के अकबार में पढ़ सकोगे, ये खबर चारो तरफ तहलका मचा देगी, हवाई जहाज को हाई जेक किया गया, और ड़केट 30 लाग डॉलर के हीरे ले उड़े, गार को मार डाला, और दो ड़केट भी मारे गये, तुमने कभी सुनी थी ऐसी संस सनी खेज कबर, प्रेन हाई जेक, क्या सच मुच, हैरी दर्वाजे की तरफ बढ़ते हुए बोला, मेरा ख्याल है, गार में काफी हिम्मत थी, बेचारा ड़केटों के साथ लड़ते हुए मारा गया, पुलीस को चैरे पर जख्म के निशान वाले आदमी की तलाश है, उसके रिपोर्ट दी है कि उस और कोई कार नहीं गई है, अतेवे ज़रूर इसी और आ रहे होंगे, मेरा ख्याल है मुझे अपनी पत्नी के पास जाना चाहिए, वो घबरा रही होगी, वे अधिक देव तक बचे नहीं रह सकते, दूसरा टकेट बुरी तरह गायल हुआ है, हैरी ज़रॊशनी दिखाई दे रही थी, उसने दروازा खट-खटाया, कौन है, गलोरी की तीखी आवाज सुनाई दी, हैरी, हैरी ने गलोरी के भागते कद्मों की आठ सुनी, फिर ज़टके से दरोازा खुल गया, गलोरी ने भाएं फैला कर, हैरी के गले में डाल दी, और कसकर आ क्या तुम्हें चोट लगी है नहीं हैरी ने बकसा पलंग पर रख दिया काफी कठिन काम था लेकिन मैं सही सलामत निकलाया हूँ उन्होंने गाड को मार डाला हाँ ये बदकिस्मती की बात थी कि वो बेव कुफ़ा मौजुद था उसने हाँ मैंने सुन लिया है मैं बहुत घ दिखा आइम सॉरी हैरी ये एक जबर्दस जटका था मैं उम्मित लगाए दुआ करती रही थी कि ऐसा कुछ न हो जाए उस बेव कुफ़ को मैंने नहीं मारा हैरी जलाते हुए बोला अगर फ्रैंक्स ने उस पर गोली ना चला दी होती तो वो मुझे मार डालता वो मुझे चिर्सी हो उठी थी कि उसे ग्लोरी के सामने जवाब दही करनी पड़ रही थी देखो मुझे ड्रिंक की ज़रुवत है कुछ है हाँ मैंने विस्की खई रखी है मैंने सोचा था ठीक है ले आओ हैरी की आवाज के बदलाव को सुनकर ग्लोरी ने तेजी से उसकी और देखा फिक भीधरी कमरे में चली गई कुछ देर बाद वो विस्की की बोतल, दो ग्लास और पानी का जगलिये वापिस लोट आई हैरी ने ग्लास में चार अंगूल विस्की डाली, थोड़ा सा पानी मिलाया और आधा ग्लास पी गया उसने थोड़ी से विस्की और डाली और विस्तर पर बैठ गया उसने सिगरेट सुलगा कर गलोरी की और देखा जो अपने लिए विस्की डाल रही थी मैंने फ्रैंक्स को छोड़ दिया उसने कहा ये जरूरी हो गया था तो दोस्तों ये था संकी कातिल नौवल का पार्ट फोर ये पार्ट आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे जरूर बताएं और हाँ अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे कंटेंट में लाता रहता हूं तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुट बाई सेफ रहिए हुश रहिए मज़े करिए नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं खुश होंगे मज़े में होंगे तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूं नएने ओडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक से नॉबल से और स्टोरीज से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद है तो प्लीज मेरे आडियो बुक्स को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूं तो चलिए दोस्तों इसी नोट पर आज की वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूं संकी कातिल नोवल का पार्ट फाइफ इसके बाकी के चार पार्ट आप आप अल्रेडी सुन चुके होंगे और अगर आपने नहीं सुने तो उनके लिंक्स आपको उपर आई बटन से मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तों जादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं संकी कातिल नोवल का पार्ट फाइफ ग्लोरी हट बढ़ा कर उसकी और देखने लगी हैरी ने उसके चेहरे पर निगा डाली फिर दूजरी और फेर ली उसे छोड़ दिया? वो तो खायल था ना? हाँ, कहां छोड़ दिया उसे? खुदा के वास्ते मुझे इस तरह से घुरो मत हैरी क्रोधिस्वर में बोला मैंने उसे रास्ते में छोड़ दिया मुझे ऐसा करना पड़ा पुलिस ने रास्ते में नाकावंदी लगा रखी थी और ट्रैफिक रोक कर हर कार की तलाशी ले रही थी अगर उन्होंने मेरे साथ सीट पर खून से ना आये फ्रैंक्स को देख लिया होता तो मेरा क्या हश्र होता? इसने मुझे ऐसा करना पड़ा समझ गई अचानक लोरी धम से बैठ गई जैसे टांगे जवाब दे गई हो ये क्या है है हैरी? उसने बिस्तर पर रखे बक्से की और इशारा किया हैरी ने कुद को साइयत रखा उसे मालूम होने लगा था कि लोरी परिशानी खड़ी करने वाली है देखो गलोरी मुझे सोने दो मैं बुरी तरह थका हुआ हूँ क्या है ये हैरी? हीरे और क्या सोच रही थी तुम? गलोरी ने अपने चेहरे पर हाथ रख लिया उसकी आँखे फैल रही थी लेकिन तुमने इने बोर्ग के हवाले क्यों नहीं कर दिया? तुमने तो चिठी में लिखा था कि यही तैह हुआ है मैंने हीरे इसलिए उसे नहीं दिये क्योंकि अब मैं बेवकुफ नहीं रहा तुम्हारा दोस्त क्यों 20 लाग पर हाथ साफ करे जबकि सारा जोखिम मैं उठाओ और मुझे सिर्फ 50 अजार पर संतोस करना पड़े मैं जानता हूँ कि मुझे किस आदमी से 15 लाग डॉलर मिल सकते है और मैं उसके साथ सौधा करने वाला हूँ ऐसी की तैसी डिलानी की और बोर्ग की भी नहीं ग्लोरी भैविस्वर में चीक उटी और खड़ी हो गई तुम ऐसा नहीं कर सकते है री तुमें हीरे बैन को दे देने चाहिए जरूर दे देने चाहिए उसने तुमें पैसे दिये हैं तुम पर भरोसा किया है आग भरोसा किया है जैसे कोई लोमडी पर करता है जहां भी मैं जाता रहा हर वक्त उसके दो आदमी मेरे पीछे लगे रहते थे उसने बोर्क को भी मेरे पीछे लगा रखा था मुझ पर भरोसा किया था वो कमबकत तो अपनी मापर भरोसा नहीं कर सकता कि कई वो उसके खाने में जहर ना मिला दे उसने मुझे पचास अजार इसले दिये क्योंकि हीरे हासल करने के लिए उसके पास इसके सिवाए और कोई चारा नहीं था उसने काफी चतुराई दिखाई लेकिन अब मेरी बारी है मैं खुदी हीरो का सौधा करने वाला हूँ ग्लोरी खुद को साइयत करने की कोशिश करने लगी वो काप रही थी और उसका जिसम ठंडा पढ़ने लगा था देखो डार्लिंग तुम समझ नहीं रहो उसने कहा मैं अनुभव कर रही हूँ कि तुम लालच में पढ़ गए हो लेकिन तुम्हें हरगिस ऐसा नहीं करना चाहिए बैन को डबल क्रॉस करके कोई बच नहीं सकता मैं उसके साथ 14 माईने रही हूँ और उस दोरान दरजन बर आदमियों ने उसके साथ कोशिश नहीं कर रही हो कि वे हैरी ग्रीन को ही तलास्ते फिरेंगे तुमारा बहुत-बहुत शुक्रिया कि अब हैरी ग्रीन का आस्तित्यों मिट चुका है ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि डेलारी को डबल क्रॉस किया गया और इस बार वो कुछ नहीं कर सकता वो मुझे कभी ढूंड नहीं निकाल पाएगा मेरा आस्तित्यों ही नहीं है पुलीस और वो हजारों सालों तक ढूंड रहे है फिर भी मुझे पाने ही सकते इसलिए फिक्र मत करो बेबी हमें कुछ नहीं होगा नियोर्क के बैंक में 50,000 डॉलर की रकम हमारा इंतजार कर रही है और यहां बिस तर पर 30,000 के हीरे पड़े हैं फिर फिक्र करने की क्या जरूरत है यह बिल्कुल फुल्प्रूफ मामला है तुम समझी नहीं ग्लोरी ने हातों में अपना चेरा छुपा लिया और सिसकने लगी टेलिफोन की घंटी बसते ही फे को हैरान छोड़कर बेंड डेलानी जल्दी जोटकर खड़ा हो गया और कमरे के दूसरे सिरे पर जाकर उसने रिसीवर उठाया उसने रेडियो पर डखेती की खबर सुन ली थी हत्या की खबर से वो अपने स्वभाव के विपरित बौकला उठा था उद्वशक के उत्ते जिस्वर को सुनते हुए उसने सोचा था कि हीरे उसके पास लाए जा रहे है तो वो मुसीवत में पढ़ सकता है गाड मर चुका था और लेविन और मिक्स भी मारे जा चुके थे इस बास से बड़ी संसनी पैदा हो सकती थी अगर किसी तरह उसका नाम डखेती के साथ जुड़ गया तो पुलीस चीफ और हैरिसन को मजबूरन उसके खिलाब कारवाई करनी पड़े की जिसे वो हरगिस नहीं चाता था उसे दो गंटे से बोर्ग के फोन का इंतजार था और देर होने की वज़े से उसे कोस्ता रहा था कौन है वो माउथ पीस पर चीखा बोर्ग बोर्ग की भद्दी सी हाफती हुई आवाज सुनाई दी धोका हो गया है वो दिखाई नहीं दिया बेन गुसे से जलबुन गया बोलते रहो वो गुर रहा है मैं यहाँ दो गंटे से बैठा इंतजार कर रहा हूँ और उसका कोई निशान तक नहीं है बोर्ग ने कहा उसने साड़े नौ बज़े पहुँचने का वादा किया था लेकिन इस समय बारा बज़ने वाले हैं उसने हमें धुका दे दिया है शायद है सना हो डैस के कौने से टेक लगाते हुई बैन ने कहा हो सकता है वो किसी मुसीबत में पढ़ गया हो रेडियो पर बताया गया है कि वो और फ्रेंक्स कार द्वारा भाग निकले है फ्रेंक्स घायल हो गया है मुम्किन है पुलीस ने उन्हें पकड लिया हो पुलीस उसे पकड नहीं सकी है अलबता उन्होंने फ्रेंक्स को पा लिया है ग्रीन ने उसे सड़क के किनारे फैंक दिया था और अत्यादिक रत्स्राव होने की वज़े से उसकी मृत्य हो चुकी है जिस समय पुलीस ने उसे उठाया उसे मरा हुआ आदा गंटा हो चुका था नहीं हैरी ने सच मुझा में धुका दिया है वो हीरो के साथ भाग गया है बैन के दिमाग में 50,000 डॉलर गुमने लगे जो उसने हैरी को दिये थे वो हीरो के बदले मिलने वाले 20,000,000 डॉलर के बारे में सोचने लगा फिर उसे याट की याद आई अगर वो हरामजादा सोचता है कि मुझे डबल प्रॉस करके वो बच निकल सकता है तो उसे फिर दूसरे तरीके से सोचना पड़ेगा गुस्से से दान पीशते हुए बैन ने कहा उसके बीचे पढ़ जाओ सुना तुमने लेकिन उसका तो आस्तित्व ही नहीं है बुर्ग बुला वो हरी गरीन था ही नहीं अब तक वो अपने अस्ति रूप में प्रकट हो चुका होगा मैंने पहले ही कहा था कि ये सब हो सकता है बैन डैस से उठकर कुर्सी पर बैठ गया उसका चेहरा तम-तमा रहा था और आखों में गहरी चिंता व्याप थी तुम्हें कार का नंबर मालूम है LMX 9900071 लेकिन इससे क्या फाइदा सवाल मत करो रिसीवर पर बैन की पकड कस गई सुनो तुम्हें इस सक्स को किसी भी तरह ढूंड निकालना है इस बात की मुझे कोई परवा नहीं कि इसमें कितना वक्त लगता है और कितना खर्चा होता है लेकिन उसका पता लगाओ और सुनो जब तक तुम उसे ढूंड नहीं निकालते तुम्हें कोई दूसरा काम नहीं करना है समझे और अगर तुम इसमें काम्याब नहीं हुए तो तुमारे लिए मेरे पास कोई काम नहीं रहेगा मैं उसे ढूंड निकालूंगा बोर्ग ने सांस्वर में कहा इसमें थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन मैं उसे जरूर ढूंड निकालूंगा ग्लोरी डेन नाम की उस औरत को मालूम होगा कि वो कहां रहता है उसके पीछे पढ़ जाओ बैन बोला मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता कि उसे किस तरीके से ढूंड निकालना है लेकिन ढूंड निकालो जरूर उसने जोर से रिसीवर पटक दिया और काफी देर तक कुछ सोस तरह क्या बात है आनी सिरु उठाकर उसकी और देखते हुए फे ने पूछा बड़े कुध हो रहे हो चुप रहो बैन चीख पड़ा अपने से मतलब रखो उसने फिर से रिसीवर उठाया और बोला पुलिस हैटकॉटर से मिलाओ फे जख पका गई और फिर से दिवान पर लेट गई वो सोचने लगी कि बैन की नाराजगी उसके लिए बोरियत पैदा कर देती थी उसकी इच्छा हो रही थी कि बैन उसे आज रात फिल्म दिखाने ले जाए लेकिन अब ये नामुम्किन दिखाई दे रहा था बेशक कल सुबह वो अपनी नाराजगी के लिए उससे माफी चाएगा और उसे खुश करने के लिए कोई उपार दे देगा लेकिन इस वक्त उसे बोर होना ही पड़ेगा बैन ने फोन पर कहा मुझे ओ हैरी डेन से मिलाओ लाइन पर पुलिस चीफ के आने तक वो प्रतिक्षा करता रहा फिर बोला पैट मैं बैन बोल रहाँ कैसे हो हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ देखो पैट मेरे पास कुछ अंदरूनी जानकारी है जो तुमारे काम की हो सकती है मेरे एक आदमी ने मुझे संकेर दिया था कि जिस आदमी ने प्लेन डखेती डाली है उसका नाम हैरी ग्रीन है नहीं मुझे उसके बारे में कुछ नहीं मालू सिवाए इसके कि एसेक स्ट्रीट पस्थिक फोटोमेट नामक दुकान में उसने अपनी तस्वीर खिचवाई थी मेरे आदमी का विचार है कि उसका लंगडापन और चेहरे पर जक्म का निशान दोनों बनावटी है उसकी कार एक पॉंटियक है और जिसका नमबर है LMX 9990071 वो किस देर सुनता रहा उसके होटो पर भेड़ेगी जैसी धूर्तमुसकान उभरी जरूर पेट तुम जानते ही हो कि जो मैं कर सकता हूँ वो हमेशा करता हूँ हाँ उमीद है कि तुम उसे पकड लोगे ऐसी डखेती धंदे के लिए हानिकारक हो सकती है वो हसने लगा अगर तुमने उसे पकड लिया तो मुझे भी सुचित कर देना हाँ फिर मिलेंगे फिलाल के लिए विदा उसने रिसीवर लटका दिया हैरी के सोजाने के काफी देर बाद तक भी लोरी पिस्तर पर उसकी बगल में लेटी जाग रही थी और सिलिंग पर पड़ी प्रकास की रिखाओं की और ताक रही थी उसे मालम हो चुका था कि वो हैरी को बेन के साथ धुका लड़ी करने से रोकने में बिल्कुल असमर्द थी उसे अब यकीन हो गया था कि अगर वो हैरी के सामने और गिर्ड़ गिर्डाने लगी या उस पर अधिक दबाव डाला तो हैरी नाराज हो जाएगा और उसे छोड़कर चलता बनेगा लेकिन वो हैरी के मनसुबे के नतीजे के बारे में सोच कर ही आतंकी धोटी थी वो बेन को अच्छी दरे से जानती थी उसके साथ धोके बाजी करना साम से छेड़खानी करने के बराबर था उसने स्वैम से कहा कि उसे हैरी का साथ छोड़ देना चाहिए क्योंकि अगर बेन को इस बात का बता चल गया कि वो हैरी के साथ थी और हैरी के रूप बदलने का आइडिया उसी का था तो वो उस पर कोई रहम नहीं दिखाएगा यद्दे भी वो भैवित थी और इसे मालुम था कि हैरी का साथ छोड़ देना ही बुद्धिमानी का काम था लेकिन वो स्वैम को ऐसा करने के लिए तयार नहीं कर पा रही थी उसे अनुभू हो चुका था कि हैरी उसके जीवन का आखरी मर्द है अगर उसने उसे छोड़ दिया तो वो जीवन भर के लिए अकिली रह जाएगी इसलिए उस्थिती का सामना करने के बजाए उसने बेन की तरफ से आने वाली विपत्तियों का सामना करने का फैसला किया बहराल शायद वो खुद को बेकारी डरा रही थी बेन को तो हैरी ग्रीन की तलाश होगी और जैसा कि हैरी ने कहा था, उस कास्कित्व खतम हो चुका है, कोई नहीं सो सकता, बेन भी नहीं, कि उसकी बगल में लेटा वेक थी, मोटे चहरे पर जखमे के निशान वाला भारी बरकम हैरी ग्रीन है, उसे पका यकीन था, लेकिन अगर उन्हें एक साथ देख लिया, तो क अगर उसने उन्हें एक साथ देख लिया, और ये पता लगा लिया, कि हैरी C.A.T.C. में पाइलिट रह चुका है, तो उसे समझने में देर नहीं लगेगी, कि हैरी ही वो आदमी है, जिसकी उसे तलाश है, अगर वो हैरी से अलग हो गई, तो ऐसा कदापी नहीं हो सकता, ल फिर अचानक उसके दिमाग में एक दूसरा ख्याल उबरा, मान लो, हैरी को इस बात का एसास हो गया, कि बेन गलोरी के माध्यम से ही उस तक पहुँच सकती है तो, मान लो उसे मालुब हो गया, कि हैरी क्रीन और इसके बीच की कड़ी गलोरी ही है, तो वो क्या कर सकता है, उ उसे देखकर गलोरी को लगा, कि वो दिल की गहराई से उसे चाती है, उसे पकाई एकीन हो गया, कि वो उसे नहीं छोड़ सकती, चाहे इसका मतलब दोनों की मौती क्यों नहों, अचानक केविन के बाहर कुछ आठ सुनकर वो सिहर उठी, उसने सिर उठा कर कान खड़े करके सुना और उसका दिल जोरों से धड़कने लगा, बाहर कोई चैल कदमी कर रहा था, बरामदे में पढ़ती किसी के कदमों की आहाट उसे सुनाई दे रही थी, वो घबराई हुई बिस्तर से उठ गई, और जिसम में एक चादर लपेट कर खिड़की के पास आई, उसने बाह कर हैरी ने पूछा, क्या तुम किसी को सोने भी नहीं दे सकती, पुलीस, ग्लोरी फस्वसाई, बाहर कम से कम पुलीस के दस आत्मी खड़े हैं, हैरी सननाटे में आ गया, ग्लोरी ने देखा उसके चैरे से खून सूख गया था, और आँखों में खौफ के गहरे भाव रहे थे, उसने तक्ये के नीचे से अपनी गन निकाली, सेफ्टी कैज को पीछे खींसते हुए, उसने चादर एक और फैंक दी और खड़ा हो गया, नहीं हैरी, ग्लोरी फस्वसाट की आवाज में बोली, हैरी की घबराट देखकर वो सतर खोट ही थी, अब वो सुरक्षा अपना चुकी थी, और उसका दिमाग तेजी से हैरी की सुरक्षा के बारे में सोच रहा था, गन रख दो, वे मुझे जंदा नहीं पकट सकेंगे, लेकिन उन्हें तो मालूमी नहीं कि तुम हो कौन, वे तुमें नहीं पेचान सकते, हैरी क्या सोच रहे हो, गन नीचे रख देना चाहिए था, लेकिन उन्हें कैसे पता चल गया कि यहां खड़ी है, ग्लोरी ने उसका हाथ पकड़ा, कार को भीतर ले आते हुए किसी ने तुमें देखा था, मेरा ख्याल है नहीं, मैंने भी किसी को नहीं देखा था, क्या तुमने मैनेजर को यह बताया कि तुमारे पास एक कार भी है, नहीं, तो फिर सुनो, वो कार तुमारी नहीं है, अगर उन्होंने पूछा, तो बता देना कि तुम बस से आये थे, अंदिम बस लगबग उसी वक्त आ पहुंसती है, जिस वक्त तुम यहां पहुंचे थे, हमारी कार तो कतार के सेरे पर है, वो मर करी, छे पुलिसमेन, फ्लेश लाइट और गन जमाले केबिन के और बढ़ रहे थे, बक्सा कहा है, ग्लोरी ने फुस फुस आते हुए पूछा, हैरी बक्से के बारे में भूल गया था, और ये भी कि उसने अब तक गन को हाथ में थाम रखा था, वो भूल गया था, कि उसने फ् रक्सित जगे तलाश करने लगा, तभी बाहरी दर्वाजे पर एक भारी दस्तक पड़ी, ग्लोरी ने उसके हाथ से बक्सा छीन लिया, इसे मैं छुपा दूँगी, तुम उनसे निप्टो, हैरी एक पल हिच की जाया, फिर एक गहरी सांस छोड़कर, बैठक कमरे की और हो का, मेरा नाम टैड हैरी सन है, हैरी बोला, क्या बात है, क्या है डार्लिंग, ग्लोरी ने पीछे से आकर पूछा, पुलिसमेन को देखकर, वो कले से चीक दबाने का बहाना करने लगी, ग्लोरी को देखकर दोनों, पुलिसमेनों के चहरों पर संतोस के भाव जलकने लगे गपराने की कोई बात नहीं है एक पुलिसमेन ने का क्या बार खड़ी वो पॉंट्याक कार आपकी है नहीं तो लोरी ने का हमारी तो वो मर करी है हम अंदर आना चाहते हैं पुलिसमेन बोला हमें एक आदमी की तलाश है हो सकता है वो इधर ही कहीं छुपा हुआ हो हैरी एक तरफ हट गया अंदर चले आईए लेकिन यहां तो मेरे और मेरी पत्नी के सिवा और कोई नहीं है एक पुलिसमेन अंदर चला गया और सीधे बैडरूम में दाखिल हो गया फिर लगबग तुरंधी वापिस लोट आया नहीं उसने अपने साथी से का मेरा ख्याल है वो अब तक मीलो दूर निकल चुका होगा उसने कार छोड़ दी फिर उसने गलोरी की और देखा आपने हीरे की डखेती के बारे में खबर सुनी हाँ रेडियो पर सुनी थी ये वही कार है जिसमें डखेत भाग निकले थे आपने इस कार को अंदर आते हुए देखा था मैंने आवाज सुनी थी समय मुझे ठीक से मालूम नहीं शायद एक घंटा पहले इससे भी ज़्यादा वक्त हो सकता है कार का इंजन थंडा पड़ चुका है कार शायद साड़े बारा के करीब यहां पहुँची होगी मैंने समय नहीं देखा था क्या आप सोसते हैं कि वो यहीं चुपा होगा पुलिसमेन ने सिरहलाया वो यहां नहीं ठैर सकता मेरा ख्याल है उसके पास दूसरी कार होगी जो उसने कहीं चुपा रखी होगी आपने दूसरी कार की आवाज नहीं सुनी शाय सुनी थी लेकिन मैं आधी नीन में थी वेल ठीक है बिस्तर से उठा देने के लिए हमें अफसोस है सिर हिलाते हुए दोनों पुलिसमें अगले केविन की और चले गए ग्लोरी ने दर्वाजा बंद कर लिया और उसी पर पीट टिका कर धीली पड़ गई तुमने बड़ी सफाई से संभाला हैरी ने लंबी गहरी सांस छोड़ते हुए का तुम में काफी दमखम है बेबी मैं तो दिवार फानने के लिए तयार था ग्लोरी उसके पीछे पीछे चलकर बैडरूम में आई और विस्तर पर बैठ गई वो काप रही थी और थंडी पड़ रही थी उसने सोचा ये शुरुआत थी ठीक वैसी ही जब बैन एक मामुली सा गैंग्स्टर हुआ करता था रात के वक्त दर्वाजे पर अचानक दस तक हाथ में गन लिये सक्ट चैरे वाले पुलिसमेन और उनके सवालात बैन को बचाने के लिए उसकी जूटी बातें उसे उम्मीद थी कि इन सब जहमेलों से अब छुटकारा मिल गया है लेकिन नहीं ये तो दुबारा शुरू हो रहा था और नजाने कब तक चलता रहेगा उसे अब इस बात से पक्का यकीन होने लगा था और सोच सोचकर वो कमजोर पढ़ने लगी थी हैरी खिड़की के पास खड़ा अंधेरों में छाक रहा था साधे कबड़ों में तीन जासो साप पहुँचे थे और कार की तस्वीरे खीचने और उंगलियों के निशान ढूंडने में व्यस्त थे उन्हें देखकर भैकी सद लहर से हैरी का बदन अकड़ने लगा उंगलियों के निशानों के बारों में तो उसने ध्यानी नहीं दिया था जिस सुरक्षा को ध्यान में रखकर वो आस्वस्त हो रहा था अब वो उसे छिन्मिन होती दिखने लगी उसे पकड़ने का पुलीस के पास यही तो एक रास्ता था कार में उसी उंगलियों के दर्जनों निशान पड़े होंगे अगर उन्होंने यहां ठहरे सभी लोगों की उंगलियों के निशान लेने का निश्चे किया तो वे उसे आसानी से दबोच लेंगे वो बैचैनी से कमरे में चक्कर लगाने लगा ग्लोरी वे कार में मेरी उंगलियों के निशान ढूंड निकालेंगे वे निशान मुझे ले डूबेंगे मैंने इस बारे में सोचा ही नहीं था ग्लोरी उसे घूरने लगी उसे भी इसका खयाल नहीं आया था मैं शायद पिछले रास्ते से भाग जाने में सफल हो जाऊं हैरी बोलता रहा गबराट से उसका चेहरा कटोर पड़ गया था वो सोर दोड़ा जहां उसने अपने कपड़े रखे थे मेरे सामने यही मौका है नहीं, गलोरी उचल कर खड़ी हो गई और उसके पास पहुंची बेवकूफ मत बनो अगर उन्हें पता चल गया कि तुम भाग खड़े हो गए हो तो उन्हें समझने में कटना ही नहीं होगी कि तुम ही वो सक्स हो तुम्हें हिम्मत से काम लेना होगा ये भी हो सकता है कि उन्हें उंगलियों के निशान लेने का विचारी ना सुझे और अगर उन्हें ऐसा नहीं किया तो तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन अगर उन्हें ऐसा ही किया तो हैरी हीच की चाते हुए बोला भलाई इसी में है कि तुम चुक्चा बैठे रहो तुम्हें ये खत्रा उठाना ही पड़ेगा एक बार भाग निकले तो अपने आपको खत्म समझो इस बात को नजर अंदाज मत करो पसीने से तर चहरा लिए हैरी फिर खिड़की के पास आया और बाहर ज्हांकने लगा अगर मुझे पता हो था कि इस कांजाम ऐसा भी हो सकता है तो मैं हर्गीज ये काम न करता वो बड़बडाने लगा मैं भी कैसा परले दरजे का हैमक था कि निशानों का ख्याल ही नहीं रखा अगर मैं फिलहाल बच गया तो भी किसी भी समय पकड़ा जा सकता हूँ दस साल बात भी अगर मुझे कोई कार दूर गटना गरस्थ हो गई और पुलीस ने उंगलियों के निशान लिये तो मैं डूप सकता हूँ कैसा मुर्ख हूं मैं लोरी धड़कता दिल लिये स्थिर खड़ी रही हौसला रखो हैरी उसने कहा कुछ नहीं होगा चुप रहो हैरी गुर बात करना आता है फासी का पंदा तुम्हारे कले में तो नहीं पढ़ने वाला है ना मुझे हैरी गृन बनाने की तुम्हारी कल्पना तो लाजवाब थी तुम इतनी चतुर दिमाग वाली थी तो उंगलियों के निशानों के बारे में क्यों नहीं सोचा हैरी ग्रीन का अस्तित्व नहीं वो तो यहीं ठीक यहीं पर है ताकि कोई पुलीसी आसानी से उसे पकड़ सके उस ने अपने दोनों हाथ फैला दिये अगर तुमने मुझे हैरी ग्रीन का बहुरूप धारन करने का एडिया नहीं सुझाया होता तो मैं इस काम में हाथ नहीं डालता ग्लोरी ने अपनी आखे मीच ली तुम ये कैसे कह सकते हो हैरी तुम जानते हो मैंने तुमें रोकने की बार-बार कोशिश की थी पकवास बन करो तुम्हें इसके सिवा आता ही क्या है मैं अब इस मुसीबत से कैसे चुटका रहा पाऊं कार के इंजन की आवाज सुनकर हैरी वापस खिड़की की और मुड़ा एक ब्रेकडाउन ट्रक आ पहुँचा था पुलिस ने पॉंटिया को क्रेन के साथ जोड़ दिया फिर ट्रक पॉंटिया को खिसते हुए वहाँ से चला गया तीनों जासुस एक जुन में घड़े आपस में बाते कर रहे थे उनकी और देखते हुए हैरी के बीचे हुए दान्तों के बीच से सिसकारी निकल गई भी थो गया था इस प्रतिक्रिया से उसका संतुलन बिगड़ गया था ग्लोरी भाग कर दूसरे कमरे में चली गई उसने क्लास में धेर सारी विस्की उड़े ली फिर उसे लेकर वापस लोट आई इसे पीलो डार्लिंग हैरी एई की सांस में पूरी विस्की गटक गया किसी के निशान तो नहीं ले सकते वे कैसे सो सकते हैं कि तुम हैरी ग्रीन हो हाँ तुम ठीक कह रही हो उसने ग्लोरी किया और देखा फिर उसे खीच कर अपनी बगल में बिठाया कुछ देर पहले मैंने तुमसे जो कुछ कहा था वो मेरा अभी प्राय नहीं था तुम समझ सालिंग बहुत देर हो जाने से पहले ही चलो हम ये सब खत्म कर दें हम डाग द्वारा हीरे बेन के पास पहुँचा सकते हैं इसके बाद हमें इंसे छुटकारा मिल जाएगा कल सुबह सबसे पहले हम यहीं काम करेंगे यही एक रास्ता बचा है प्लीज हैरी विस्तर से जा रहा हो और मुझे कोई रोक नहीं सकता ग्लोरी ने निराश भाव से कंधे जटका दिये हीख है जैसी तुमारी मर्जी दिफार इस्टन ट्रेडिंग कॉर्परेशन के दफ्तर 27 श्रीट पस्तित नैशनल एंड कैलिफोर्नियन स्टेट बिल्डिंग की चार मंजिला में फैले हुए थे रिसेप्सन टेक्स पर बैठी सलीके से सजी सवरी स्वस्त तता खुबसुरत लड़की ने मुस्कुराते हुए हैरी के और देखा नहीं मुझे अफसोस है मिश्टर ग्रिफिन लेकिन मिश्टर ताकामो की बगेर समय तैक किये कभी किसी से नहीं मिलते उस ल लड़की के चेहरे से मुस्कुराट गायब होने लगी मिश्टर ताकामोरी ये मैं सुन चुका हूँ हैरी बोला लेकिन वो मुझसे मिलना चाहेगा उसने अपनी जेब से एक सील बंद लिफाफा निकाला और लड़की की और बढ़ा दिया ये उसे देदो तुम ये देखक ये मिश्टर ताकामोरी के लिए है लड़के के चले जाने के बाद वो हैरी के और मुडी प्लीज बैट जाईए हैरी बैट गया और सिगरेट निकाल का सुलगाने लगा उसे काफी गबराट हो रही थी लेकिन वो किसी तरह उस पर काबू पाए हुए था ड़केती के बाद आज पांचवा दिन था वो और ग्लोरी नियोक के चोटे से होटल में ठहरे हुए थे ताकामोरी के साथ इस महत्रपूर्ण मुलाकात के लिए वो ग्लोरी को वहीं छोड़कर लाउस एंजलेस लोट आया था उसने ताकामोरी के साथ सोधा पटाने के लिए एक सुरक्षेत ढूडने में काफी दिमाग खपाया था मगर सफल नहीं हो सका था अन्मन ने भाव से उसे स्विकार किया था कि अगर पंद्रे लाग डॉलर की रकम हासिल करनी है तो उसे ताकामोरी के साथ अपने वास्तविक परिच्चे के साथ मिलना होगा किसी जूटे नाम या पर जाएगी ताकामोरी के साथ खुला सौधा करने के अलावा दूसरा कोई उपाय नहीं था उसे एक चुआख हिलना पड़ेगा क्योंकि ताकामोरी को हीरो की सक्ष जरूरत है हाथे वो पुलिस को खबर नहीं करेगा अगर जुए में हैरी हार गया तो वो मसीबत में पढ सकता है मगर जिश जंग से वो योजना तैयार कर रहा था उससे लगता नहीं था कि मुसीबत भारी हो सकती है जब उसने अपने प्लान के बारे में गलोरी को बताया था तो वो आतन की थोड़ी थी उसने असा ना करने के लिए काफी जोड़ दिया था अब तक हैरी उसके व केसलिए लोगों का रेला उमरता रहा जो उस लड़की के पास पहुंसते लड़की मुस्कराट के साथ उनका स्वागत करती फिर उनने दफ्तर के लड़कों के साथ निरदश्ट विभागों की और भेज देती हैरी वहीं बैठा सिगरेट पीता रहा 35 मिनट में 4 सिगरेट डालने के बाद ही वो लड़का वापिस लोटाया जो लिफाफा लेकर अंदर गया था रिसेप्शन डैस पर जाकर उसने उस लड़की से कुछ कहा तो हैरी ने देखा लड़की की मुएं उपर की और खिचने लगी थी ओके मिश्टर ताकामुरी आपसे मिलने के लिए तैय पैसे से चलता हुआ अक्रोट की लकडी के एक दर्वाजे के सामने पहुंचकर रुप गया ऐसा लगता था जैसे वो लड़का दर्वाजे पर दस्तक देने से पहले अपनी हिम्मत बटोर रहा हो जब उसने दर्वाजा खट खटाया तो अंदर से एक धीमी आवाज आई ल खिड़की से लोस एंजलेस का समूचा पुर्वी इलाका दिखाई दे रहा था डैस के पीछे बैटा पीली रंगत वाला छोटा सा वेक्ती काली सफेच चार खाने की पतलून और काला कोट पहने हुए था उसके बाल भुरे थे और छोटा सा चैरा बिलकुल भाव सुनने थ उसने हैरी की और देखा और हाथ के इशारे से उसे डैस के सामने पड़ी कुर्सी पर बैट जाने को कहा तुम हो मिस्टर ग्रिफिन हैरी ग्रिफिन उस चोटे से आदमी ने चिडियों की जैसी अपनी चोटी चोटी आँखों से हैरी को घुरते हुए पूछा जी हां हैरी गोला आप मिश्टर ताका मूरी हैं उस आदमी ने सिरे लाया फिर हैरी द्वारा भेजी गई चिट उठाई तुमने इसमें लिखा है कि तुम मुझसे हीरो के संबंद में बाते करना चाते हो उसने चिट टेस्ट पर रख दी और पीछे की तरफ जुका हीरे के बारे में तु उन हीरो की चोरी हो गई है मैंने सुचा उन्हे वापिस हासिल करने में आपकी दिल्चस्पी होगी ताका मूरी ध्यानपुर्वक उसे घूरने लगा हां मुझे दिल्चस्पी है वो बोला मुझे यकीन था कि आपकी दिल्चस्पी जरूर होगी सिगरेट की रांग विचेज पड़े थे मैंने सोचा जब मुझे रुखना पड़ी गया है तो क्यों नहीं नास्ता कर लिया जाए मैं एक रेत के टीले पर चड़ा और वहां बैट गया मुझे उसी जगे रेत में आदा दसा स्टील का एक चौकर बॉक्स पड़ा मिला मुझे उसे खोलने में हीरे हैं जो चोरी चले गए थे बकसा जिस ढंग से रेत पर पड़ा हुआ था उनसे लगता था शायर ड़केतों की हिम्मट तूट गई हो और उन्होंने बकसा कार की खिड़की से बाहर फैक दिया हो मैं बकसे को पुलीस के हवाले कर नहीं जा रहा था लेकिन अचानक मेरे केरे बीच एक सौधा हो सकता है ताकामोरी हैरी को घुरने के लिए आगे की और जुका क्या वे हीरे सचमच तुमारे पास हैं उसने पूछा उसकी आवाज बिलकुल सामन्य थी जैसे वो हैरी से समय पूछ रहा हो आँ वे वास्तर में मेरे पास है हैरी बोला ताकामोरी फि सिग्रेट का तुकडा मसल दिया जो इसकी बगल में एक टेबल पर रखी हुई थी फिर पैकेट से दूसरी सिग्रेट निकाली और उसे सुलगाने लगा ये सब करते हुए वो ताका मोरी की चम की लिए आंखों को लगातार घूरे जा रहा था एक व्यापारिक सोधा उसने कह मेरा विचार है अगर किसी के पास कोई ऐसी चीज हो जिसके किसी दूसरे व्यक्ति को बुरी तरह जरूरत हो तो बगएर कुछ लिये दिये उसे सौंप देना पहले वाले व्यक्ति की सबसे बड़ी मुर्कता होगी ताका मोरी ने पेपर नाइफ उठाया और उसे यू घू ये तो व्यापार का उसूल है मिश्टर ग्रिफिन उसने कोमल स्वर में कहा लेकिन मैं समझता हूं कि ये फॉर्मूला इस देश में नहीं चल सकता जब सौदेबाजी किसी चोरी की चीज़ की हो रही हूँ मेरे विचार में ये उस पाने वारे का कर्त्यवे ही नहीं नहीं कि वो इस चीज़ को लोटा दे और बदले में मिलने वाला इनाम हासिल करे है हैरी मुस्कुराया ठीक बात है वो बोला लेकिन इस विसेश शेटप में मेरा दुर्ष्टी कोन कुछ अलग है मैं जानता हूँ उन हीरो का बीमा किया गया है और कवरेज आपके उपर है बीमा इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी जहां तक मेरी जानकारी है आपके पास धनकी कमी नहीं मगर जिस चीज़ का आपके पास अभाव है ओ है आपको सरकार की और से मिलने वाला सम्मान और सुरिकृती मैं आपके बारे में दर्याफ्ट करता रहा हूँ ऐसा लगता है आप में हलका तीखापन का पुड़ था तुम कह रहे हो कि तुम्हें हीरे अचानक मिल गए है और मैं समझ रहा हूँ तुम उन्हें मेरे हाथ बेचने का प्रस्ताव रख रहे हो हैरी ने पीट कुरसी की पुस्त से टिका दी ऐसा ही विचार है और कीमत कितनी चाहते हो ये इतनी आसान बात नहीं है हैरी बोला नगत धन लेने में कहीं खत्रे हैं मैं चाता हूँ कि आप मेरी एक योजना में पुण्जी लगाए इस प्रकार की विवस्ता से मेरे लिए खत्रा कम रह जाता है ताकामोरी पुने पेपर नाइफ का निरेक्शन करने लगा पुण्जी की रक नोग को अंगुठे से सैलाते हुए जांचने लगा नोग काफी धारदाल थी अताकामोरी जटके से तियोरिया सी कोडते हुए ये देखने लगा कि कहीं अंगुठे में चोटना लग गई हो मगर नहीं लगी थी ये भी हो सकता है मिस्टर ग्रिफिन कि पुलिस चीफ ओ हैर भी कर सकता है कि तुम्हें लंबे अर्से तक जेल की हवा खानी पड़े हैरी ने कंधे सी कोड दिये वो मुझे हीरे लोटाने को विवश नहीं कर सकता मैंने उन्हें ऐसी जगे चुपा कर रख दिया है जहां से कोई डूंड कर नहीं निकाल सकता मैं सहमत हूं कि वो मुझे कैद कर सकता है लेकिन मुझे इसमें भी संदे है मेरे खिलाब आप ही बयान दे सकते हैं नहीं परियाप्त रूप से नहीं ताका मोरी बोला ये बाचिक टेप में रिकॉर्ड की जा रही है टेप वो हैरी डन को सौप देने की देर है कि तुम्हें अब्युक्त साबित करने म उसे कोई कटना ही नहीं होगी ग्लोरी ने हैरी को चेतावनी दी थी कि वारतला प्रिकॉर्ड की जा सकती है लेकिन वो उसकी बात पर हस दिया था अब उसे पता चल रहा था कि वो ठीक कह रही थी मगर उसे कोई घबराट नहीं हो रही थी ओके आगे की और जुकते हुए उ आप टेप पुलीस के पास भिजवा सकते हैं लेकिन कम से कम मैं क्या कहता हूँ उसे तो सुन लीजिए जब तक आप रिकॉर्डर आफ नहीं कर देते मैं कुछ नहीं कहूंगा ताका मोरी ने पेपर नाइफ रग दिया और नाप खुजाने लगा पिर डैस का एक बटन दब ठीक है तसली करने के बाद हैरी बोला अब हम धंदे की बात करते हैं आपको हीरे कत्रित करने तथा उन्हें ने रियात करने की अनुमती प्राप्त करने में 18 महीने लगे इसके लिए आपका सम्राट आपका स्वागत तथा सम्मान करने वाला था लड़ाई के दोरान मैं जा इसके हवाले कर सकते हैं मगर उस हालत में आप कभी भी हीरे प्राप नहीं कर सकेंगे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हीरों को हैंडल कर सकते हैं और उन्हें हीरे मुझसे प्राप करने में बड़ी खुशी होगी डखेदी से मेरा कोई संबन नहीं है मेरा अपराद से वितना ही है कि हीरे मुझे मिल गए और मैंने उनके बदले में पैसों की मांग की लिहाजा मुझे ज़्यादा से ज़्यादा तीन साल की सजा हो सकती है या फिर पांच साल पांच साल बाद मेरी उमर 43 की होगी उन पैसों का उपभोग करने के लिए तब भी परियाब जवान रहूंगा जिने मैं हीरे बेच कर प्राप्त कर सकता हूँ पांच साल बाद आप प्रायत 73 साल के हो जाएंगे उस उमर में आपका समराड द्वारा दिये जाने वाले सम्मान जिसे वो दे भी सकता है और नहीं भी का उपभोग करने का आवसर नहीं भी मिल सकता है बशर्त यहां के अधिकारियों ने दोबारा हीरे निड्यात करने की अनुमती दीत हो वैसे मुझे ये कठिन ही लगता है कि वो आनुमती देंगे उसने सिग्रेट बुझा दी और दाकामुरी के पीले भाविन चैरे की और ताकते हुए दूसरी सुलगाई समराट को निराश करके अपनी साग गिराने के बजाए या दोबार आनुमती प्राप्त करने के बजाए मैं सोचता हूँ आप मेरे साथ सौधा करने की बुद्धी मानी दिखाएंगे इस प्रकार आपना केवल हीरे तथा सम्मान हासिल करेंगे बल्कि आपको पंद्रे लाग डॉलर का ठोस फायदा भी होगा ऐसा तुम कैसे कह रहे हो कि इस सौधे में मुझे फायदा होगा बिल्कुल सीधी सी बात है हीरो का बीमा हुआ है समय आने पर बीमा कंपनी आपको पूरी रकम का भुकतान कर देगी आपके हीरे भी मिल जाएंगे ये बात बीमा कंपनी को बताने की ज़रूरती नहीं कि हीरे आपको वापिस मिल गए है एक साल के अंदर आपको 30 लाग डॉलर मिल जाएंगे आप मेरी कंपनी में 15 लाग डॉलर रगाएंगे और बाकी के 15 लाग आपकी जेब में चले जाएंगे बस हो सकता है ताका मुरी बोला तुमारी कंपनी कौन सी मैं एक एर टेक्सी सर्विस सुरू करना चाता हूँ योजना की पुरी रूप रेका इसमें है हैरी ने जेब से एक मोटा सा लिफाफा निकाला और उसे डेक्स के उपर रख दिया मैं इसे आपके पास छोड़ जाता हूँ आपके अधियान के लिए अगर इसमें आपकी दिल्चस्री पैदा होती है तो आप 10% का शेयर भी ले सकते हैं मैं इसकी विवस्ता कर सकता हूँ आपको चिंतित होने की आवशक्ता नहीं मुझे आवशक्ता है तो सिफ पुंजी की जो आपके पास है मैं नहीं चाहता कि आप तुरंट कोई फैसला करें लेकिन अपनी सुविधाओं का ख्याल रखते हुए जादा समय भी मत लीजिएगा वो खड़ा हो गया ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप इस सौधी को स्विकार करते हैं तो आप ब्लैक मिल का सीधा निशाना बन जाए वह इस्तिती मेरी भी हो सकती है ये एक साज़ेदारी का व्यपार है अगर एक साज़ेदार दूसरे को डबल क्रॉस करने की चेश्टा करता है तो दूसरा साज़ेदार भी वही हतियार प्रयोग कर सकता है मैं गायब भी नहीं हो सकता क्योंकि आपने अगर फाइनांस किया तो मुझे वैवसाई की देखबाल करनी होगी और आप हर वक्त मुझे पा सकते हैं हमें एक दूसरे पर निश्चे धर तक भरोसा करना होगा अगर मैं हीरे प्राप्त करने के जुर्म में जेल भीज़वाय जा सकता हूँ तो भीमा कमपनी के साथ धोकादड़ी करने के बदले आप भी जेल जा सकते हैं सोच लीजिए मैं रविवार को इसी वक्त आ जाऊंगा इस प्रकार आपको फैसला करने के लिए 48 गंटे मिल जाएंगे मैं आपसे ये खत्रा भी मोल ले रहा हूँ कि हो सकता है जब मैं यहां से जाऊं तो पुलीस मेरा इंतजार कर रही होगी मैं ये जोखे मुठा रहा हूँ अगर पुलीस यहां मौजूद हुई तो आप भी हमेशा के लिए हीरो को अलविदा कह दीजिएगा ताका मोरी को पेपर नाइफ से खेलता छोड़ हैरी दरवाजे की और लपका और उसे खोल कर कमरे से बहार निकल गया जब वो मुख्य लावी में पहुचा तो वो रिसेप्सन डैस वाली लड़की उसके पास आई माफ कीजिएगा मिश्टर क्रिफिन मिश्टर ताका मोरी ने अभी अभी फोन करके बताया कि आपने अपना पता उन्हें नहीं बताया हैरी एक पल हिचकी चाया क्या ताका मोरी उसके पीछे पुलीस को लगा देना चाता है उसे गिरफ्तार करवाना चाता है अगर यही उसका अभी प्राय है तो वो ऐसा उस वक्त भी कर सकता है जब वो दोबारा यहां लोटाता है मैरिट्स में ठहराओं कमरा नंबर 257 हैरी ने बता दिया शुक्रिया मिश्टर क्रिफिन बोर्ग चिंतित मुद्रा में कमरे में दाखिल हुआ और बेन डेलानी की डेस्क के सामने एक कुर्सी पर बैठ गया उसने टोपी पीछे की और खिसकाई और रुमाल निकाल कर माधा पोंचने लगा देखो बुर्ग बैन बोला कल रात मैंने फोन पर जो कुछ कहा था उसे भूल जाओ उस वक्त मैं गुस्से में था ठीक है मुझे धोका दिया गया है मुझे परवा नहीं की वो कौन है मुझे पचास हजार की चपत लग गई है लेकिन ये मेरे लिए एक तजुर्बा शाबित हुआ है अगर मुझे इस वक्त हीरे मिल भी जाए तब भी उन्हें ठीकाने लगाना बहुत खतरनाक होगा ओहरिडन बड़ी गहराई से इस पर काम कर रहा है मुझे पांच ये छे साल तक उन्हीरों को दबाई रखना होगा हाला कि तब तक भी खतरा बरकरा रहेगा गाड की हक्तिया से मामला बहुत संसरी गेज बन गया है इस पर भी मुसीबत ये कि यात्रियों में से एक सिनेटर था और वो वास्तब में ओहरेडन पर चरदोड़ा है ऐसा लगता था बोर्ग उसकी बातों को दिलचस्पी के साथ नहीं सुन रहा था इसलिए मैं इस नुकसान को छोड़ रहा हूँ और भूल जाना चाता हूँ बैन बोलता रहा मैं तुम्हें वापस यहां चाता हूँ बोर्ग तुम्हें सेटब को और्गनाईज करना है मैं जानता हूँ मैं फोन पर सक्ती से पेश आया था मैं गुस्से में था इसलिए उसे भूल जाओ तुमारे बगेर यहां काम ठीक डंग से नहीं चल रहा है अगर मैं ग्रीन के पीछे पड़ता रहा तो मुझे पचास अजार से भी जादा रकम गवानी पड़ेगी वो अपने आप फस जाएगा उसे उन हीरो को मार्केट में निकालने दो फिर तुम देखोगे वो कितनी जल्दी पकड़ा जाता है बोर्ग कुछ नहीं बोला बैन ने बैचनी से पहलो बदला वो चिंतित था बोर्ग के बिना उसके संगठन का दिवाला फिट सकता था लड़के ढंग से काम नहीं कर रहे थे और आमदनी घटती जा रही थी एकाथ जगडे भी हो चुके थे कुछ चोटे मोटे बदमाशों ने नाइट कलब को लूटने की कोशिश भी की थी ये सब इसलिए हो रहा था क्योंकि निगरानी के लिए बोर्ग यहां मौजोद नहीं था बैन अपने आपको बुढ़ा मैसूस कर रहा था वो और्गनाईजेशन को संभालने की दिक्कत उठाना पसंद नहीं करता था अब तो वो से पैसे और उन्हें खर्च करने का वक्ट चाता था वो मैसूस कर रहा था कि वो वेर्थी बोर्ग के सामने रुखाई से पेश आया था इसलिए अब वो माफी चाह रहा था एक सिग्रेट का पैकेट निकाला एक सिग्रेट को होटों से दबा कर उसने पीतल के लाइटर से उसे सुलकाया फिर बैंक की और देखा नहीं उसने का अब मैं कुछ दिनों के लिए छुट्टी चाहता हूँ मैं आपके लिए पिछले दो सालों से लगातार काम करता रहा हूँ और इस दोरान मुझे अपने लिए खर्च करने को दस मिनट भी नहीं मिले मेरे पास काफी धन जमा हो गया है और मैं काम नहीं करना चाहता फिलाल कुछ दिनों के लिए मैं जा रहा हूँ बैंक का चहरा तंग गया तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते तुम चानते हो कि अब तुम रैकेट से बाहर नहीं हो सकते तुम थोड़ा अधिक पैसा ले सकते हो ठीक है मैं तुमारा हिस्सा कुल मुनाफे का 25% तक बढ़ा देता हूँ क्या ख्याल है बोर्ग ने सिरह लाया मैं आपको बता चुका हूँ मेरे पास जरुवत के मताबिक धन जमा है इस समय मैं कुछ तनाव ग्रस्त हूँ और हैरी ग्रीन को तलास से फिरने में ही मुझे रहात मिलेगी उसका चैरा मुस्वराट के रूप में सिकोड़ने लगा मगर उसे देखकर बैन की रीड में से ठंडी जुर्जुरी दोड़ गई आपके एक बिजनसमेन बनने से पहले मुझे अपनी पसंद का काम मिल जाता था मिश्टर डेलानी आप मुझे किसी सक्स को संभालने के लिए कहा करते थे तो मैं उसे दुरुस्त कर देता था आप जानते हैं किस काम में मुझे रात मिलती है मैं बताता हूँ मैं चाहता हूँ एक अंधेरी वो भीगी रात में कार में बैठा अपने सिकार के मकान से बाहर निकलने का इंतजार कर रहा हूँ अपने अचुक निशाने पर पूरा भरोजा किये और हाथ में गंधा में इंतजार करना मुझे पसंद है गोली के दमाकी की आवाज को सुनना शिकार का गिरते हुए देखना फिर तुरंद वहां से गायब हो जाना यही सब मुझे पसंद है लेकिन आजकल यह सब नहीं हो पाता हमारा बरताव ऐसा होने लगा है जैसे हम कोई पुंची पती है सिर्फ जल्द पैसा कमाने के सुरक्षित तरीके ही सोचते रहते हैं इन बातों से मैं तंगा चुका हूँ ग्रेन ने आपको धुका दिया है और आपको परवा नहीं आपके पास धेर सारी दौलत आ चुकी है दो साल पहले ऐसा होता तो आप मुझे इस काम में नहीं लगाते बलकि खुदी उसे ढूंड निकालते ओके अगर आप ऐसा ही चाते हैं तो ऐसा ही सही लेकिन मैं ऐसा कते ही नहीं चाता वे दिन लट गए बेन बुला तुम्हें ये समझना चाहिए दो साल पहले तुम अपनी इस अकडबाजी से काम्याब हो जाते थे लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता ये तुमारा पागल पन है जो ऐसा सोच हाँ मैं शायद पागल ही हूँ बोर्ग ने का लेकिन इसी में मुझे बेहत मजा आता है मैं हैरी ग्रीन पो ढूड निकालूँगा मुझे परवा नहीं कि इसमें कितना वक्त लगता है लेकिन उसे ढूडोंगा ज़रूर उसकी तलाश मेरे लिए एक तफरीज से कम नहीं उससे मेरा कोई लेना देना नहीं उसने मुझे डबल क्रॉस नहीं किया है लेकिन वो काफी चालाग बतमाश है और उसे रोकना ज़रूरी है आप अपनी चोकरियों अपनी दौलत नर्म बिस्तर तथा अपने विशाल मकान से अपना दिल बहलाते रही है मुझे किसी ऐसे सक्स का सिकार करने दीजिये जो मेरे ज सक्चुस, फूर्तिला और चतुर हो और जिस पर काबू पाने के लिए मुझे उससे भी तेज हरकत से काम लेना पड़े मेरा इरादा इसी तरीके से चुट्टिया मनाने का है और वही मैं करने जा रहा हूँ बेन को मालुम था कि बोर्ग से बहस करना बेमानी है ठीक है मैं तुमें नहीं रोक सकता उसने का लेकिन जब तुम इसे अपने तरीके से पूरी घर लोगे तो वापस मेरे पास आ जाओगे ना जरूर बोर्ग बोला ये तो सिर्फ चुट्टी है कुछ दिनों की जब मैंने उसे तलाश कर लिया उसे मार डाला तो वापस यहां लोट आने में मुझे बड़ी खुशी होगी मगर सबसे पहले मुझे उसे ढूंड निकालना है जब पुलिस उसे तलाश नहीं कर सकती तो तुम कैसे कर लोगे जब आपने मुझे ग्लोरी डैन को चेक करने के लिए कहा था तो बड़ी समझदारी की बात कही थी मिश्टर टेलानी बोर ने कहा मेरा विश्वास है जहां वो होगी हैरी ग्रीन वहीं होगा उनके पास खर्च करने के लिए आपके दिये 50,000 डॉलर है हो सकता है वो हीरो को ठिकाने नहीं लगा सके लेकिन हैरी ग्रीन अग्लोरी डैन जैसी जोड़ी पैसे खर्च ना सुरू कर दे तो आवास पैद पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे कंटेंट में लाता रहता हूं तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुडबाई सेफ रहिए खुश मज़े करिए तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूं नएने आडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक से नौवल से और स्टोरी से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद है तो प्लीज मेरे आडियो बुक्स को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे क्योंकि म अपने नहीं सुने तो उनके लिंक्स आपको उपर आई बटन से मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं संकी कातिल नौवल का पार्ट सिक्स इंतजार करने के अत्रिक अब दूसरा कोई चारा नहीं था और इंतजार करने में हैरी को बड़ी कोफ्त होती थी समय गुजरने के लिए वो फिल्म देखने चला गया था यद्य पे फिल्म काफी अच्छी थी मगर दिमागी बोज के कारण वो उसका लुट्फ नहीं उठा सका था उसने बीस तो बो दिया था लेकिन अब ये देखना था कि कॉपल फूटती है या नहीं जनके दिनों में वो जापानियों के संपर्त में आया था और उसे मालुम था कि वे बेहट चाला को और धूर्थ होते हैं ताकामोरी दुनिया की किसी भी चीज से ज़दा हीरे हासिल करना जाएगा उस जैसे अमीर वेक्ती के लिए अपनी इच्छा की चीज़ा हासिल करना कोई कटिन काम नहीं होता ऐसा नहीं लगता था कि ताकामोरी उसे पुलिस के हवाले कर देगा हैरी को इस बात पर भरोसा हो रहा था असली घत्रा तो उस वक्त हो सकता है जब व होट की जेब में हाट डाले पैदल होट आया था होटल के प्रविश द्वार के सामने खड़ी एक लंबी सी काली केडलक की और हैरी ने ध्यान नहीं दिया और जब वो उसके करीब से गुजरा तो किसी ने धीरे से उसका नाम पुकारा हैरी अजानक ठिटक कर रुप गया औ उसने कार की खिड़की से हैरी की और देखा और इशारे से उसे अपने पास बुलाया हैरी साइट से चलते हुए उसके पास पहुंचा अगर तुम्हारे पास कुछ समय हो तो हम एक और वारतालाप कर सकते हैं मिस्टर ग्रिफिन ताका मोरी बोला क्या तुम कार के अंदर आ आता कार के अशुरे सालिस रीट पर ताका मोरी की बगल में बैटते हुए हैरी ने ये सोचकर तिर्व उत्तेजना महसूस की कि जल्दी ही उसके पास भी अपनी एक ऐसी शांदार कार होगी पंद्रे लाग डॉलर दो हवाईजास खरीदने के बाद भी उसके पास खर्च कर ने के लिए बहुत सारे पैसे बस सकते हैं मैंने सोचा कार में बैट कर बाते करना आधिक सुविदा जनक होगा ताका मोरी ने कहा दफ्तर में वारतला दूसरों द्वारा सुनी जा सकती है मेरा शोफर सिर्फ जापानी जानता है अते उसकी तरफ से तुम निश्चित रहो क या आपने मेरी योजना का धियन किया हैरी ने पूछा एक निगाह डाली थी ताका मोरी बोला क्योंकि हवाई जहाजों मेरी कोई दिल्चस्पी नहीं है अते मैंने इसे नहीं पड़ा मेरी नजरों में हवाई जहाज यातायात का साधन है और प्रकति का प्रतीक भी लेकिन मैं समुद्री जहाज को अधिक महत्व देता हूँ उसने वो लिफाफा निकाला और हैरी की और फैंट दिया मुझे तुमारी योजना में कोई दिल्चस्पी नहीं है हैरी ने तीखी नजरों से उसकी और देखा ये बात बिलकुल अनपेक्षिक थी कोई बात नहीं उसने कहा और लिफाफा जेब के अंदर डाल लिया अगर आपको मेरी कमपनी में 10 प्रतिशत का हिस्सा नहीं चाहिए तो ना सही लेकिन आप इसमें पुंजी तो लगा रहे ना मैं ऐसा नहीं सोसता ताका मुरी बोला मैं सिख उसी कमपनी में पुंजी लगाता हूँ जिन में मेरी कहरी दिल्चस्पी हो और तुमारी ये योजना मेरे लिए कोई माइने नहीं रखती हैरी के शरीर में गुस्से की लहर दोडने लगी इसका मतलब आप हीरे हासल करना नहीं चाहते उसने पूछा बेशक मैं उन्हें हासल करना चाहता हूँ ताकामरी बोला और मुस्कुराने लगा लेकिन क्योंकि वे मेरी संपती है अते मैं उनके बदले कोई रखम नहीं चुकाना चाहता अच्छा हैरी का चहरा तम-तमा उठा और आखे चमकने लगी ओके फिर तो आप हीरो को हमेशा के लिए भूल जाईए मैं कोई दूसरा खईदार धूंड लूँगा कार रुकवा दीजिए मैं उतरना चाहता हूँ थोड़ी देर और बैटकर मेरी बात सुनो तो मुझे बड़ी खुची होगी ताका मुरी ने नमरस्वर में कहा जब तुम मुझे से मिलने आये थे तो तुमने कहा था कि मेरे बारे में तुम काफी बाते जानते थे लेकिन तुम मेरे लिए बिलकुल अजनबी थे और मुझे विवस्ता पूरवक तुमारी हर बात सुननी पड़ी थी तुमने मुझे एक बेमान आदमी समझा था ये तुमारी बहुत बड़ी गलती थी मिश्टर ग्रिफिन कि जिस आदमी को तुम आत्मे तोर पर नहीं जानते उसके बारे में ऐसी राय कायम कर डाली तुमने मुझे सुझाओ दिया कि मैं 15 लाग डॉलर के मामले में बेमा कंपनी की साथ धोका दड़ी करूँ अगर मैंने वैसा कर लिया होता तो तुम सुझाओ को सुरक्षि स्थिती में ले आते क्योंकि उस स्थिती में तुम अपनी योजना में मुझे से पुंजी लगवाने के लिए मुझे ब्लैक मिल्क कर सकते थे मगर मैंने कभी भी सुझाओ को ब्लैक मिल्क किये जानी की स्थिती में नहीं डाला और जिंदेगी के इस अंतिन दौर में ना कभी डालना चाहता हूँ लेकिन तुमने ठीक विचार किया था मिश्टर ग्रिफिन कि मैं हीरे चाहता हूँ बुरी तरह चाहता हूँ वेल मैं आपको थोड़े ही रोक रहा हूँ कीमत है पंद्रे लाग डॉलर हैरी बोला कीमत नहीं तो हीरे भी नहीं मुझे मालूम था कि तुम यही रवया अपनाओगे ताकामोरी कोमल स्वर में बोला लेकिन मुझे बताओ मिश्टर ग्रिफिन तुम क्या चाहते हो कीमत की रकम या अपनी मौत इन दोनों में से तुम किसको चुनना पसंद करोगे देखिए अपनी सीट पर तेजी से मुड़कर ताकामोरी के और घूरते हुए हैरी ने कहा ये सब छोड़ दीजिए आप हीरे चाहते हैं या नहीं नी संद्य मैं चाहता हूँ मेरा सवाल है तुम जिन्दा रहना चाहते हो या नहीं हैरी तन गया क्या मतलब वही चो मैंने कहा मुझे अपनी बात खत्म करने दो फिर तुम अपनी स्थिती को बखो भी जान लोगे मेरी प्रिष्ट भूमी को दर्याव तुमने पहले से ही कर लिया था मैं भी आज सुबे से तुम्हारे बारे में ही तहकीकात करता रहा हूँ मुझे पता चला है कि लगबग चार सब्ता पहले तुम कैलिफोनियन एर ट्रांस्पूर्ट कॉर्परेशन में काम करते थे ये बड़ी दिल्चस्प ख़बर थी मुझे बताया गया कि अगर शराब पीने और एर उस्टस के साथ शेड़ खानी करने के अभियोग में तुम्हें नौकरी से निकाल नहीं दिया गया होता तो तुम उस हवाईजाज को चलाने वाले थे जिसमें हीरे भेजे गए थे तुम्हें हीरो के विशे में पूरी जान करी थी जिस आदमी ने डकेती की योजना बनाई थी वो सायम को हैरी ग्रीन बताता था वो तुमसे बड़ा और अधी गुम्रका था उसके चैरे पर जखम का निशान था और उसके बाल जढ़ने लगे थे कोई भी चतुर आदमी खुद को मेक अप त्वारा इस हुलिये में बदल सकता है जखम का नकली निशान लगाना भी कोई मुश्किल काम नहीं हैरी ग्रीन को ये बात अच्छी तरह मालुम थी कि रेगिस्तान में हवाई जाज को किस जगे सुरक्षित उतारा जा सकता है इससे मुझे लगता है कि उसने उस रूट पर कई बार हवाई सफर किया होगा और ये जानकारी हासल की होगी जैसा कि तुमने किया था मिश्टर ग्रिफिन मेरे विचार में हैरी ग्रीन और हैरी ग्रिफिन दोनों एकी आदमी के नाम है और वो एकी आदमी है हत्या के जुर्म में पुलिस को हैरी ग्रीन की तलाश है ताका मोरी थोड़ी देर रुका फिर आगे कहने लगा इसलिए मैंने तुम से पूछा था कि तुम जिन्दा रहना चाते हो या नहीं जहां तक मैं देख रहा हूँ तुमारे बचने की संभावना कमी है क्या ख्याल है तुमारा उसका कॉमल स्वर सुनकर हैरी की जिस्म में भै की सर्द लहर दोड़ गई उसने अपने कोट के अंदर हाट डाला और उसकी उंग्लिया अपनी गन के दस्ते पर जकड गई पागल हो गया तुम वो करकस्वर में चिलाया मैंने तुम्हें बता दिया है कि हीरे मुझे रेत में पड़े मिले थे डगेती से मेरा कोई वास्ता नहीं हो सकता है मैं गलती में हूँ लेकिन सच्चाई जानना तो बिल्कुल आसान है पुलिस के पास हैरी ग्रीन की उंग्लियों के निशान है ये बात तुम्हें भी मालूम होगी अगर अग बार पढ़ते हो तो क्या हम पुलिस हैट परडर चलें और उन्हें हैरी ग्रीन की उंगलियों के निशान के साथ तुम्हारे निशान का मिलान करके देख लेने दे सुनो तुम पीले साप हैरी गुर राया फिर उसने जटके से गन निकाल कर ताका मोरी की बगल से नली सटा दी तुम मुझे डरा नहीं सकते अगर तुमने मुझे पुलीस के हवाले कर दिया तो मैं कसम खाकर कहता हूँ हीरे तुमें कभी नहीं मिलेंगे ताका मोरी ने गन की और देखा हिंसा की कोई जरुवत नहीं है मिश्टर ग्रिफिन उसने कहा गन को दूर रखो जैसे ला परवा तुम हो लेकिन मैं नहीं समझता कि इस भीड़ भरी सड़क में तुम मुझे सूट करने की हिमत कर सकोगे हैरी हिच की चाया फिर उसने गन वापस हॉलेश्टर में डाल ली उसने महसूस किया कि वो अब फस गया था उसका दाव तो उल्टा पड़ गया था अब तो उसका रहसे भी खुल गया था ग्लोरी ने उसके लिए जो आर तयार की थी अब वो बेकार हो गई थी अब उसके पास एकी पत्ता बचा था हीरे अब भी उसके पास थे ठीक है उसने कहा मैं मानता हूँ कि सौदे बे पलड़ा आपका भारी रहा मैं अपनी कीमत भटा देता हूँ आप मुझे पांच लाग दे दीजिए हीरे आपको मिल जाएंगे ताका मोरी ने सेरे लाकर ऐसे मती जताई मैंने तुमें बता दिया है मिस्टर ग्रिफिन कि मैं अपनी ही चीज़ की कोई कीमत अदा नहीं कर सकता मैं हीरो के बदले तुमें तुम्हारी जिंदेगी दे सकता हूँ अर्थात अगर तुमने हीरे मेरे हावाले कर दिये तो जो कुछ मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ वो पुलीस को नहीं बताऊंगा एरी ताका मोरी की और तागने लगा उसके सारे सपने तूटकर भिखरने लगे थे क्या तुम मुझे पागल समझते हो जो मैं तुम्हारी बातों पर एकीन कर लूँगा उसने खौफनाक आवाज में कहा हीरे हतिया लेने के बाद भी तुम पुलीस को सुचित कर सकते हो मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकता भरोसा ना करने का कोई कारण है ही नहीं ताका मुरी ने शांसवर में कहा ना तो तुम में मेरी कोई दिल्चस्पी है और ना तुमारी पुलीस की मदद करने में ये मेरा दरिश नहीं है और एक नागरिक की हैसियत से यहां मेरा कोई फ़र्ज नहीं बनता मेरी दिल्चस्पी तो सिर्फ हीरे वापिस हासिल करने में है और तुम्हें ये अवश्य करना होगा हीरो को पैक करो और डाक द्वारा मेरे पास भिजवा दो ताकि वो परसो तक मेरे पास अवश्य पहुंच जाए अगर हीरे तक मेरे पास नहीं पहुंचे तो मैं पुलीस को सुजित कर दूँगा तुम्हें गिरफतार करने के लिए उन्हें कोई जादा वक्त नहीं लगेगा बैराल अगर परसो पहली डाक से हीरे मेरे पास पहुंच गए तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुमारे बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊंगा मैं तुमसे बस यहीं सौधा कर सकता हूँ मैं नहीं चाहता कि अभी ने लो पहले अच्छी तरह से सोच लो उसने अपने सोफर को कार रोपने का इशारा किया कार जब रुक गई तो उसने दर्वाजा खोल दिया मैं अब तुम्हें उतर जाने के लिए कह रहा हूँ मिश्टर ग्रिफिन उसने कहा मेरी बातों पर विचार कर लेना मुझे यकीन है कि जो सुझाव मैंने तुमें दिये हैं उन पर अमल करना ही तुमारे लिए एक मातर रास्ता बचा है हैरी कार से बाहर निकला इस वारत अलाव से वहत प्रभ होकर रह गया था गुट नैट मिश्टर ग्रिफिन ताका मोरी ने कहा और कार आगे बढ़ गई बोर्क फायर एसकेप के सामने रुका जो ग्लोरी के अपार्टमेंट के बातरूम वाली खिरकी तक पहुंसता था उसे उसके आदमी ने बताया था कि अपार्टमेंट का दर्वासा भीदरी और से बंद है और अंदर घुसने के लिए सिर्फ वही एक रास्ता है जिसमें से हैरी निकल भागा था बेलिंग के पीछे वाली गली बिल्कुल सुनसान थी और बोर्ग साफधानी पुर्वक फायर एसकेट से उपर चड़ने लगा नीचे वाले अपार्टमेंट से रेडियो की अवास सुनाई दे रही थी वो धीरे से बातरूम के अंदर दाखिल हो गया उसने तीनों गमरे, ड्रोर और कब बोर्ग की तलाशी ली अपार्टमेंट बिल्कुल उसी हालत में था जैसा दस दिन पहले गलोरी ने छोड़ा था जूटे बर्तन अभी भी सिंग में पड़े थे और बिस्तर अस्वेस पड़ा था ये देखकर बोर्ग की दिल्चस्पी बढ़ने लगी कि वार्डरोब में एक मरदाना सूट टंगा हुआ था जिसके साथ एक हैट भी था हैट के बितरी हिस्से में लिखा हुआ था हैज जी चेश्ट के एक दराज में पांस सफेद कमीजे भी रखी हुई मिली बोर्ग ने एक सिगरेट सुलगाई उसने रद्धी की टोकरी में रेलवे का एक टाइम टेबल बरामत किया उसका पन्ना नियॉयोक सेक्षन पर आसानी से खुल गया नियॉयोक जाने वाली दोपैर की एक ट्रेन को पैंसिल से निशान लगाया गया था उसे याद आया कि टेगाट की नजरों से क्लोरी स्टेशन के आसपास वाले इलाके में ही कायब हो गई थी ये मुम्किन था कि शायद उसने टेगाट को पैचान लिया हो और वहीं से सीधे नियॉयोक चली गई हो वो अपाटमेंट में एक भिंटे से ज़्यादा देर रहा मगर काम की कोई और चीज उसके हाथ नहीं लगी अंत में उसे बाहर निकल का दर्वाजा बंद कर दिया और निचली मंजिल पर उतर आया बोर्क को इस काम में बड़ा लुत्फा रहा था ये बड़ा दिल्चस्प, आसान और अच्छा काम था डेलाने के लिए ड्राइब करने या डैस्क के पीछे बैट कर उसके संग्रयोकों की उल जलूल बातों को सुनते रहने से तो कई गुना बहतर था मिचली मंजिल के दर्वाजे के सामने वो रुका और उस पर लगए एक कार्ड को देखने लगा जिस पर लिखा हुआ था मिस जॉन गोल्ड मैन उसने हैट को पीछे खिसका कर धंटी के बटन को दबा दिया उचाकद और सुन्दर मुख्डे वाली एक लडगी ने दर्वाजा कोला जो साधारन कपड़े पहने हुए थी मिस गोल्ड मैन बोर्ग ने पूछा जी हाँ क्या बात है मैं मिच डैन को देख रहा था वो अपने कमरे में नहीं मालुम पड़ती नहीं है मेरे ख्याल में वो कहीं बाहर गई हुई है अच्छा मैं उससे मिलना चाहता हूँ मैं सोचता हूँ हैरी ग्रीन के साथ उसके तालुकात काफी दोस्ता ना है लडगी के चेहरे पर दिल्चस्पी के भाव उबरने लगे ग्रीन आपका मतलग ग्रिफिन से है बोग ने कोट के अंदर से एक मैली पुरानी सी नोटबुक निकाली और उसके पन्ने पलट कर कुछ पढ़ने का बाहना करते हुए बोला हाँ सही है है हैरी ग्रिफिन क्या आप उसे जानती है क्या मतलब लडगी थीखे स्वर में बोली कौन है आप बोर्ग ने नोटबुक से एक कार्ड निकाला और उसे दिखाया अलर्ट इंग फायरी एजेंसी उसने कहा और मेरा नाम बोर्ग है लडगी कुछ चौक सी उठी यानि आप एक जासूस है प्राइविट इंवेस्टिगेटर बोर्ग बोला क्या मैं अंदर आसकता हूँ जरूर आईए लडगी ने एक तरफ भटते हुए कहा और बोर्ग भीतर चलाया बोर्ग फायर प्लेस की और पीट की एक खड़ा रहा उसे बड़ा आनंदा रहा था उसने सोचा हैरी ग्रिफिन लड़की ने हैरी ग्रीन का नाम ही बताया होता तो बैतर था लेकिन कोई बात नहीं शायद कोई सुराग निकलाए क्या मिश्टर ग्रिफिन किसी मुसीवत में है लड़की ने पूछा और बोर्ग ने लक्षे किया कि उसके उस सुकता बढ़ रही थी हो सकता है बोर्ग बोला मिश्टर आपकी दोस्त है मैं ऐसा तो नहीं कह सकती कि वो मेरी दोस्त है हम दोनों पड़ोसिंज जरूर है मैं अकसर अपना फालतु वक उसके साथ गुजारती हूं लेकिन हम दोस्त नहीं है क्या वो भी मुसीवत में है मैं नहीं जानता ये सक्स ग्रिफिन और तोसे संबन बढ़ाने में काफी चतुर है क्या मिस डैन के पास काफी पैसा था मेरी जानकारी के मताबिक तो नहीं उसके पास तो एक अरसे से कोई काम धंदा भी नहीं था एक समय वो डैफोडिल क्लब में काम करती थी लेकिन ये करीब 18 महीने पहले की बात है तब से उसने कुछ नहीं किया है नहीं उसके पास पैसा नहीं था ये उसकी खुश किस्मती है ग्रिफिन और्तों से पैसे जटकने में माहीर है लड़की को एक जटका सा लगा मैं तो ऐसा नहीं सुशती क्या आपको पक्का यकीन है कि आप उसी के बारे में बात कर रहे हैं बोर्ग की आँखे सिकुटने लगी मेरे ख्याल से हाँ देखने में वो कैसा था उचे कतका, खुबसूरत जवान था काले बाल और उम्र होगी कोई 17-18 साल की जब वो अपनी वर्दी में ग्लोरी से मिलने आता था तो बिल्कुल ग्रेगरी पैक जैसा दिखाई देता था कैसी वर्दी बोर्ग ने सामान ने धन से पूछा वो C.A.T.C. में पाइलेट था मैंने सुना था कि उसने वो नौकरी छोड़ दी है ग्लोरी पता रही थी वो कोई दूसरी नौकरी ढूंड रहा है ये तब की बात है जब वो इसी अपार्टमेंट में रहने चलाया था लड़की ने जोर से नाक से हवा खीची वे दोनों आपस में शारी जुदा तो नहीं थे अफकोर्स लेकिन वो तो उनका नीजी मामला था कोई दूसरों की जिंदेगी में दखल अंदाजी क्यों करे नई सही बात है उसने CATC की नौकरी कब छोड़ी थी लगबग तीन या चार सप्ता पहले बोर्ग ने हैरी ग्रीन का फोटोग्राफ निकाला जिसे उसने सेक स्ट्रीट के फोटो में शॉप से खड़िदा था क्या यही वो आदमी है लड़की ने फोटोग्राफ का निरिक्षन किया फिर उसे वापिस लोटा दिया नहीं ये तो उस जैसा बिलकुल नहीं है मिस्टर ग्रिफिन तो बिलकुल जवान था और उसके चेहरे पर कोई निशान भी नहीं था क्या आपको इस आदमी की तलाश है बोर्ग ने सहमती सूचक सिरह लाया उसने फोटोग्राफ को नोटबुक के अंदर डाला और नोटबुक को अपनी जेब में मेरी नौकरी में मुसीबत ये है दर्वाजे की और बढ़ते हुए उसने कहा कि अधिकतर जगे उसे मुझे मूँ लटकाएं वापस लोटना पड़ता है मेरा ख्याल था इस बार में सही आदमी को पाने जा रहा हूँ क्या आप बता सकती है कि मिजडेन मुझे कहा मिल सकती है नहीं लड़की चक्राई हुई सी दिख रही थी शायद जैनिटर बता सके कोई बात नहीं बोर्ग ने कहा फिर वो सीडियां उतर कर जैनिटर के दफ्तर में पहुंचा जैनिटर एक ठिकना सा आदमी था बोर्ग ने उसकी और ध्यान पुरवक देखा तुम ही जैनिटर हो बोर्ग ने पूछा हाँ मैं ग्लोरी डैन की तलाश में हूँ कहा है वो किसलिए उसकी तलाश कर रहे हो जैनिटर तोड़ा पीछे जुपते हुए बोला मैं उससे मिलना चाहता हूँ वो मुसीबत में है कहा है वो जैनिटर ने होटो पर जीफ फेरी उसने मुझे उसका पता किसी को भी ना बताने के लिए कहा था उसने कमजोर आवाज में कहा कैसी मुसीबत मिश्टर मेरे पास उसके नाम अदालत का संबन है क्या मैं तुमें जवाब देने के लिए किसी पुलिसमेन को बुलाओं बोर्ग गुर राया वेल उसने मुझसे आगरे किया था कि मैं उसके डाक मडाक्स होटल नियोक के पते पर भेज़ गिया करूँ बोर्ग उसे घुरने लगा मुझे उम्मीद है कि तुम सच बोल रहे हो उसने कहा अगर ये जूट निकला तो मैं वापस लोटाऊंगा फिर तुम पस्ता होगे वो जैनिडर को भोचक का सा छोड़ पैसे से चल कर मुख्य दर्वाजे की और लपका कार में सवार होकर वहां से रवाना होते समय वो धीरे धीरे सीटी बजा रहा था चार ब्लोके को पार करके उसने कार बाई और मोड दी और कुछ देर बाद डैफिडेल कलब के प्रवेजद्वार के सामने रोक दी दोपैर के इस समय कलब का मैनेजर जो एक दुबला सा मैकसिकन था अपने दफ्तर की कुर्सी पर पसरा आराम कर रहा था उसके दफ्तर का दर्वाजा खुला था और जैसे ही उसे बोर्ग के सांस लेने की भारी आवाज सुनाई दी उसने आखे खोल दी जैसे ही उसने पहचाना की सामने खड़ा आदमी कौन है वो यूं हड़बढा कर उठा जैसे उसने कोई साम देख लिया हो हेलो सिटनी बोर्ग ने कहा हम काफी दिनों बाद मिल रहे हैं हाँ वो मैकसिकान बोला कहो मैं तुमारी क्या खिद्मत कर सकता हूँ मिस्टर बोर्ग मुझे ग्लोरी डैन की तलाश है याद है उसकी क्यों नहीं जरूर लेकिन मैंने महीनों से उसे नहीं देखा है मुझे मालुम है क्या तुमारे पास उसकी कोई तस्वीर है सिट्नी मैकसिकन की आँके फैलने लगी क्या कोई भारी कटबड़ी है नहीं मैं सिफ उससे कुछ बाते करना चाहता हूँ मैकसिकान ने अपने डैक्स का ड्रॉर खीचा और उसमें से हाफ प्लेट क्लासी फोटोग्राफ का एक बंडल निकाला उसने एक तस्वीर छांट कर निकाली और उसे डैस पर रख दिया ये रही बोर्ग ने वो तस्वीर उठाई और कई सेकंड तक उसे घुरता रहा बुरी नहीं है मैंने इससे भी कई गुजरी देखी है वो बिल्कुल ऐसी दिखती है ये तस्वीर दो साल पहले की ली गई है इस वक वो थोड़ी बहुत बदल गई होगी लेकिन इसकी मदद से आप उसे पहचान जाएंगे बोर्ग ने हामी भरी तस्वीर को नोटबुक के अंदर डाल कर जेव में रख लिया और मुड़कर दफ्तर से बाहर निकलने लगा क्या तुम सच कह रहे हो कि वो मुसीबत में है मैक्सिकान ने पूछा वो बहुत भली लड़की थी जब वो यहां काम करती थी वो अचानक चुप हो गया क्योंकि वो हवा में बाते कर रहा था बोर्ग तक तक सीड़ियां उतर कर अपनी कार तक पहुंच चुका था कार स्टार्ट करते हुए बोर्ग ने सोचा वो तरक्की के रास्ते पर चल रहा था क्या ग्रिफिन ही हैरी ग्रीन हो सकता है हर चीज इसी और इशारा कर रही थी वो पाइलट था और इसमें भी कोई शक नहीं है कि हैरी ग्रीन भी पाइलट था ग्रिफिन को हीरो के बारे में पूरी जानकारी थी बोर्ग ने सोचा वो सही रास्ते पर चल रहा है उसने जटके से कार आगे बढ़ा दी 40 मिनिट बात वो CATC के पार्सल मैनेजर हरबर्ट हैनेरी के दफ्तर में उसके सामने बैठा हुआ था कहिए मैं आपके लिए क्या सायता कर सकता हूँ हैन्री ने पूछा कुछ हफते पहले आपके यहां हैरी ग्रिफिन नामक एक आदमी काम करता था बोर्ग ने कहा आपको उसकी याद है हैन्री का चहरा उदास पड़ गया हाँ याद है क्या बात है मैं उससे मिलने की कोशिश कर रहा हूँ मैं आपकी मदद नहीं कर सकता जबसे उसने कंपणी की नौकरी छोड़ दी है मैंने उसे देखा ही नहीं वो शेर छोड़ कर चला गया है बोर्ग बोला सुनाया वो नियू यॉर्क में कहीं है ये इंक्वैरी किसलिए क्या कोई गडबड़ी है नहीं ग्रैक्सन सामक वकेल की फर्म ने मेरी सेवाई ली है उनके पास हैरी के किसी रिस्तेदार ने हैरी के लिए विरासत में एक रकम छोड़ रखी है वे उसे वो रकम सौम देना चाते है हैंड़ी के चहरे से संधे के भाव दूर हो गया और वो आस्वस्त हो गया सुनकर खुशी हुई क्या रकम बहुत बड़ी है बोर्ग ने अपने भारी कंदे चटकाए नई कोई जादा नहीं सिर्फ 2000 डॉलर के लगबग अगर मैंने जल्दी ही उसे नहीं ढून निकाला तो ये रकम भी मेरे खर्चे में खतम हो सकती है और मुझे तो उसका हुलिया भी मालूम नहीं है क्या आपके पास उसकी कोई तस्वीर होगी शायद होगी हैंरी ने कहा और बजर का बटन दबाया जब एक लड़की अंदर चली आई तो उसने उससे हैरी की फाइल ले आने को कहा पाँच मिनट बाद लड़की वापस आई और उसने फाइल हैंरी के हाथ में रख दी मुझे खुशी हो रही है कि इसे थोड़ी ही सही कुछ रकम तो मिल रही है फाइल के पन्ने उलटते हुए हैंरी ने बोला वो बहुत अच्छा पाइलेट था मुझे अफसोस है कि वो यहां से चला गया मैंने सुना था कि उसे नौकरी से निकाल दिया गया था बोल ने अनुमान लगाते होए पूछा थोड़ी गड़बर थी जरूर लेकिन सबसे बढ़कर ये उसकी बदकिस्मती ही थी हैंडरी ने फाइल से पासपोर्ट साइस का एक फोटोग्राफ निकाला और बोर्ग की तरब बढ़ा दिया अगर ये आपके किसी काम आ सकता है तो आप इसे ले सकते हैं बोर्ग ने फोटोग्राफ उठा कर देखा पर सिरह लाते होए खड़ा हो गया इससे मुझे उसे ढूणने में सहूलियत होगी उसने कहा मैं उसे बताऊंगा कि आपने मेरी मदद की थी वो वापस अपनी कार में आ बैठा और वहां से चल दिया जब C.A.T.C की एरपोर्ट से वो काफी दूर निकल आया तो उसने एक जगे कार रोग दी और हैंडरी की दी हुई तस्वीर निकाल कर उसे गौर से देखने लगा वो काफी देर तक उसे देखता रहा फिर जेब से एक पैंसिल निकाली और तस्वीर पर सावधानी पूरवक मूचे जखम का निशान स्केच करने लगा उसने तस्वीर के दुबले पतले चहरे को पैंसिल की साहता से काफी भरा हुआ बना दिया वो कुछ सेकंड तक उसे घूरता रहा फिर तस्वीर को एक हाथ भर दूर रखकर फिर से घूरने लगा तब उसके मूटे चहरे पर धूरत तता क्रूर मुस्कुराट उभरने लगी हाँ अब मैं जान गया हूँ कि तुम कौन हो पुत्तेगी उलाद वो बुद्बुदाया तुम ही हो वो बच्चू जिसकी मुझे तलाश है मेडोक्स होटल नियोक का होटल डिटेक्टिव जिये डॉज रेस की सीट पर जुका हुआ उसका आध्यान कर रहा था पिछले एक हफते से उसके दाव लगाए घूडे लगातार हार रहे थे और अब उसका आर्थिक भविश्य इसी बात पर निर्वर करता था कि आश्याम की रेस में वो ऐसे घूडे पर दाव लगाए जो यकीनन जीतने वाला हो अगर उसने फिर गलती गड़ डाली तो भारी आर्थी कटनाई में पढ़ सकता है ये सोस्ते ही उसे पसीना छूटने लगा उसका छोटा सा दफतर सिगरेट के दुए से भर गया था और एश्ट्रे में सिगरेट के टुकडे भरे पड़े थे जो उसकी नर्वस मनुस्तिती की और संकेत कर रहे थे वो रेस शेट में इतना खोया हुआ था कि उसे बोर्ग के आगमन का आभास तक नहीं मिल सका बोर्ग ने जब जोर से खंकार कर गला साफ करते हुए उसका ध्यान आकरशित किया तो डॉच को पता चला कि कमरे में कोई और भी मौजूद है उसने क्योरिया चड़ाते हुए बोर्ग की और देखा क्या चाहिए उसने पूछा देखते नहीं मैं व्यस्त हूँ हाँ अंधा नहीं हूँ मैं एक कुर्सी खींच कर बैटते हुए बोर्ग ने कहा अगर जीतने वाले खोड़े को चुन रहे हो तो रेड एड्मिरल को कोशिश करके देखो चवाल इस पर एक का दाव है और बाकी घोड़े अब आधे रास्ते पर भी नहीं पहुचे होंगे कि वो रेज जीत चुका होगा डॉज की आखे सिकुड़ गई उसे तो ऐसी टिप की जरुवत थी किसने कहा मैं कह रहाँ सिग्रेट सुलगाते हुए बोर्ग बोला कुछ महीने पहले मैंने उसे सेंटी आगो की रेस में दोड़ते देखा था कमाल का घोड़ा है ये अगर तुम कुछ पैसे हासल करना नहीं चाते तो मत लगाओ मेरा क्या डॉज ने कुरसी थोड़ा पीछे की तरफ सरकाई मैं लगातार दस घोड़ो पर दावार चुका हूँ मैं ये खत्रा नहीं उठा सकता उस घोड़े की दो टांगे तूट गई तो भी वो जीतेगा बोर्ग ने कहा लेकिन अगर तुम अपना पैसा दाव पर लगाने से डरते हो तो शायर इस संबन्द में मैं तुमारी कुछ मदद कर सकूँ डॉज ने रेस सीट एक तरफ रख दी कौन हो तुम और क्या चाते हो बोर्ग के चेरे पर निगाए गड़ाते हुए उसने पूछा बोर्ग ने अपना नकली एजिंसी कार्ट निकाला और उसे डैस के ओपर फैक दिया डॉज ने उसे उठाया और पढ़ने लगा अलर्ट इंग्वारी एजिंसी बोहें सी कुड़ता हुआ उसने कहा नया नाम सुन रहा हूँ हम लोस एंजलेस में काम करते हैं बोर्ग बोला मैं एक ऐसे केस पर काम कर रहा हूँ जिसमें जानकारी हासिल करने के बदले पैसे खर्च करने की कोई कोताई नहीं बरती जाती मैं तुमसे एक छोटी सी जानकारी चाहता हूँ जिसके बदले में मैं तुमें कुछ पैसे दे सकता हूँ डॉज आगीगी और जुका, कैसी जानकरी, मैं कैसे जोड़े की तलाश में हूँ, जो क्रिफिन नाम से यहां रह रहा होगा, डॉज कुछ पल सोसता रहा, फिर उसने सिरहला दिया, नहीं, इस नाम का कोई आदमी यहां नहीं ठेरा, बोर ने गलोरी और हैरी की तस्विर निक मदद मिल सकती थी, मैं जानता हूँ इन्हें, तीन दिन से या ठहरे हुए हैं, दोनों ने अपना नाम मिश्टर और मिसिस हैरिसन लिखवाया था, अभी यहीं है, औरत है, मर्द नहीं, वो दूसरे दिन ही कहीं चला गया था, औरत ने बताया था, कि वो वापस लोट बिजनस के सिलसले में कहीं गया है, औरत इस वक कहीं है, डॉस खड़ा हो गया, मैं पता करता हूँ, उसने रेसेप्शन डैस पर जाकर चाबी की रेक को देखा, फिर वापस लोट आया, नहीं, वो अभी बाहर गई हुई है, उसने कहा और अपनी कुर्सी पर बैठ गया, मै तुमने मुझे कुछ देना है, बॉर ने नोटों की एक मोटी कड़ी निकाली, और उसमें से एक पांच डॉलर का नोट निकालकर डैस पर रख दिया, जो जानकारी तुमने मुझे दी है, उसके लिए इतना ही काफी है, तुमने तो पच्चिस डॉलर कहा था, देखो मिश् पेंटे के लिए उनके कमरे की चावी भी दोगे, तो मैं तुम्हें सो डॉलर दे सकता हूँ, तुम्हें उसकी निगरानी भी करनी होगी, और जब वो लोट आया, तो मुझे सुचित कर देना होगा, डॉज सुखे होटो बस जबान फेरने लगा, बिल्कुल नगद, बेश यहीं इंतजार करो, डॉज उटकर बाहर चला गया, वो पांच मिनट तक बाहर रहा, जब वो वापस लोट आया, तो उसने डेक्स पर दो चाविया रख दी, यह तुम्हारे कमरे की चावी है, नंबर 334, वो उसी के सामने वाले 335 नंबर के कमरे में रहती है, यह चावी उ और एलिवेटर द्वारा तीसरी मंजिल पर पहुँचा, फिर 334 नंबर के कमरे का दर्वाजा खोल कर अंदर गुज गया, उसने अपना कोट और हैट उतारा, फिर सूट केस खोल कर उसमें से इंसुलेटट तारू का एक गुच्छा, चमड़े के केस में रखे हुए कुछ और एक छोटा सा कार्टन निकाला, सभी सामान लेकर वो कमरे से बाहर निकला, गलियार अपार कर उसने पास की से कमरा नंबर 335 का दर्वाजा खोला, उसने तेजी से कमरे के चार और निगा फिर आई, फिर दर्वाजा बन करके और जार और तार विस्तर पर रख दिया, कार इनके नीचे चुपाता हुआ अपने कमरे तक ले आया तारों को अपने विस्तर पर छोड़ कर वो वापस उसी कमरे में लोटाया उसने अपना उजार उठाया और कमरे के चार और देखने लगा कमरे में तो उस रूटकेस जो बन पड़े थे और दर्वाजे पर टंगे नाइट ड्रेस और कुछ दूसरे कपडों के अलावा और कुछ नहीं था उसने कपड़ और ड्रॉर भी खोल कर देखा मगर वे खाली थे उसने मैसुस किया कि गलोरी का उस होटल में ज़्यादा दिन ठैरने का विचार नहीं था उसे ये भी मालुम हुआ कि वो बिल्कुल ठीक वक्त पर वहाँ पहुँच गया था वो कमरे से बाहर निकल नहीं वाला था कि फोन की घंटी बज उठी उसने रिसीवर उठाया वो उपर आ रही है डॉज ने फोन पर कहा बाहर निकला दर्वाजा लॉक कर दिया और अपने कमरे में चलाया दर्वाजे को बंद करके वो प्रतिक्षा करने लगा कुछ मिनट बाद उसे गले आरे पर किसी के कदमों की आहट सुनाई दी उसने दर्वाजे के बीच की जीरी से छांका उसने गलोरी को नहीं पहचाना उसने जिफेकात बारी गलोरी को डेलानी के साथ देखा था उसे और्तों के प्रती कोई दिल्चस्पी नहीं थी उसने उस लंबी सी सुडॉल बदन वाली लड़की को बैक से चाबी निकालते हुए देखा वो कमरे के अंदर चली गई और दर्वासा बंद कर लिया बोर्ग ने सूटकेस से एक छोटा सा एम्प्लिफायर निकाला और उसे उन्तार उसे जोड दिया उसने हेड़फोन कानों से लगाया फिर एम्प्लिफायर की लीड को बिजली के प्लग में लगाया और स्विच ऑन कर दिया ग्लोरी के कमरे में छुपा कर रखा माइक्रोफोन बहुत ही सेंसेटिव था बोर्ग ने ध्यान से सुना तो उसे ग्लोरी के सांस लेने की आवास तक सुनाई दे रही थी उसे एक सिग्रेट सुल गई और कुर्सी पर बैठकर प्रतिक्षा करने लगा ग्लोरी बहुत चिंतित थी जब हैरी ने उसे ताकामोरी से संपक स्थापिट करने की योजना बताई थी तो वो घबरा उटी थी और जब वे एरपोर्ट पर एक दूसरे से अलग हुए थे तो वो मैसूस कर रही थी कि वे अब दुबारा नहीं मिल सकेंगे हैरी ने उससे आज शाम चाल बजे फोन करने का वादा किया था वो चाल बजने से बीस मिनट पहले ही होटल लोट आई थी और अब कुर्सी पर बैठकर उसके फोन का इंतजार कर रही थी वैसे गलोरी को उम्मीद नहीं थी कि हैरी का फोन आएगा वो कलपना कर रही थी कि हैरी जेल में होगा या मर चुका होगा वो बैचनी से एक के बाद एक सिगरेट पीते हुए इंतजार करने लगी वो अपनी घवराट पर कावुपा ने और इन संभावनाओं से अपना ध्यान हटाने का प्रयास कर रही थी कि हैरी पर क्या बीत रही होगी जब चार बजने में कुछ मिनट बागी रहे तो फोन की घंटी घंगना उठी ग्लोरी चौँकर उचल पड़ी और उसने जपटकर रिसीवर उठा लिया ग्लोरी हैरी की आवाज आई ओ येस हैरी मैं तुम्हारे लिए कितनी परिषान हो रही थी हैरी की आवाज सुनकर ग्लोरी को बड़ी रहात मिली सुनो, हैरी ने क्रोधिस्वर में जल्दी से खा काम नहीं बना, मैं फोन पर सारी बाते नहीं बता सकता मैं उकलाहोमा सीटी जाने वाला प्लेन पकड रहा हूँ तुम मुझसे वही मिलो, 6-10 पर एक प्लेन वहाँ से जाता है तुम उसे पकड सकती हो, मैं 10 बज़े से थोड़ी देर बाद वहाँ पहुँच जाऊंगा तुम एरपोर्ट पर ही मेरा इंतिजार करना ठीक है, तुम ठीक ठाक तो हो ना? ओल्राइट डार्लिंग, मैं तुम से उकलाहामा सीटी एरपोर्ट पर मिलूंगा दूसरे कमर में बैठा बोर्ग, ये सब सुन रहा था उसने दूसरी सिक्रेट सुल गई, और कैंशनों तक सोचता रहा फिर उसने हेटफोन और एंप्रिफायर सूट केस में रख दिया अपना कोट और हैट पहना, और एलिवेटर से नीचे उतर कर नीचे रेसप्षन हाल में आया डॉज वही था, ठीक है, डॉज ने पूछा हाँ, बोर्ग बोला, क्या बता सकते हो, होकलोहामा सीटी के लिए प्लेन कित्ते बज़े मिल सकता है अभी बताता हूँ, डॉज ने कहा, और हॉल पोर्टर के पास जाकर, उससे संक्षित बाचीत की, और फिर वापिस लोट आया एक 5 बज़े जाता है, दूसरा 6-10 पर, बोर्ग ने अपनी कलाई गड़ी पर निगाह डाली, वो 5 बज़े वाला प्लेन पकड़ सकता था, वो बाहर की और लपका, ए, तुम जा रहा है हो, डॉज चिल लाया मगर बोर्ग रुका नहीं, बाहर निकल कर, वो एक टैक्सी पर सवार हो गया, और ड्राइवर से बोला, एरपोर्ट चलो, डॉज टैक्सी को जाते होए देखता रहा, फिर कंदे उचका कर, वो अपने दफ्तर में लोट आया, और कुर्सी पर बैठ गया, उसने बोक्स से मि टक दिया, और गालियां बकने लगा, अब वो मुश्किल में पढ़ गया था, उसे किसी भी तरह, और जल्दी से जल्दी कुछ रकम का इंतिजाम करना होगा, वो खड़ा हो गया, और हॉल पोर्टर से कुछ उधार मागने के अभी प्राय से, रिजेप्शन हॉल में आया, तो ग्लोरी डेस्ट पर अपना हिसाब चुकता कर रही थी, उसने ग्लोरी को बैक से नोटों की गड़ी निकालते देखा, तो उसकी आँखे सिकोड गई, वो कुछ देर तक वहीं खड़ा रहा, और जब ग्लोरी रिजेप्शन डेस्ट से हट गई, तो वो उसके सामने जाक कर खड़ा हो गया, माफ कीजिए मिसेस एरिसन, उसने कहा, मैं अपने दफ्तर में आपसे कुछ जरूरी बाते करना चाहता हूँ, ग्लोरी की आँखों में घबराट तैरने लगी, उसे देखकर डॉज को थोड़ी तसलिसी महसूस हुई, क्या बात है, कमकपाती आवाज में मतलब नहीं समझी, मामली बात है, डॉज बोला, उसके होटो पर एक ध्रोत मुस्कान फैल गई, एक आदमी आप और आपके पती के बारे में पूस्ताच कर रहा था, अगर आप विस्तार में जानना चाहें, तो बदले में आपको 200 डॉरर निकालने पड़ेंगे, ग्लोरी क कहा, उसने बताया था कि वो एलर्ट इंक्वारी एजिंसी का आदमी है, ग्लोरी का चहरा इतना सफेत पढ़ गया, कि डॉज को लगा वो बेहोश हो जाएगी, बोर्ग, बेन डरानी का जलात, ग्लोरी ने सुचा, उसका दिमाग सुन होने लगा था, इसका मतलब बेन उनके पीछे पढ़ गया है, डॉज चम की लिए आँखों से उसे लगातार घूरे जा रहा था, अगर आप इससे अधिक जान करी चाती हैं, तो आपको इसे खरीदना होगा, उसने कहा, ग्लोरी ने अपने कामते हाथों से बैक खोला, और पचास-पचास डॉलर के चार नोट नि फिन है, ग्लोरी का चहरा जिस अंदाज में पीला पड़ता जा रहा था, उसे देखकर डॉज सोचने लगा, कि उसने 200 डॉलर से ज़्यादा रकम की मांग की होती तो अच्छा था, उसने आपके कमरे के सामने एक कमरा भी लिया था, वो आगे कहने लगा, एक वेटर ने मु सीटी एरपोर्ट पर मिलने वाले हैं, वो यहां से आदा घंटा पहले चला गया है, डॉज बोलता रहा, उसने मुझे उकलहामा सीटी जाने वाले अगले प्लेन का समय भी बूचा था, अगर ये जानकरी आपके मतलब की है, तो मैं बताता हूँ, वो पांच बजे वाला प इकत नहीं होगी, उसके पास एक घंटे का वक्त होगा, वो आसानी से छुपने की जगे तलाश कर सकता है, फिर उसे हैरी के एरक्राफ्ट से उतरने तक का इंतजार करना होगा, जैसे हैरी रिशेप्सन हौल की तरफ बढ़ेगा, बोर्ग उसे बड़ी सहुलियत के साथ बो जल्दी, उसने वेटर से कहा, डॉज उसे टैक्सी में बैट कर जाते हुए देखता रहा, फिर कंदे उचकाते हुए वापस अपने डेस्क पर लोट आया, वो कुर्सी पर बैट गया, रेस शीट निकाली, और अगले दिन शाम को होने वाले रेस की घोडों पर ध्यान देन लगा, जमीन पर उतरने से पहले, जो है एरक्राफ्ट ने चोड़ा चक्कर लगाना शुरू किया, हैरी को नीचे ओकलहामा सीटी की बत्या दिखाए दी, हैरी अपने आपको अधिक नशे में महसूस कर रहा था, लोस एंजलेस के एरपोर्ट में बैट कर उड़ान की प्रत देने के अलावा, और कोई उपाय उसके पास नहीं बचा था, वो बाजी हार गया था, अपने होटल वापस लोटते ही, उसने सेव डिपोजिट से हीरे निकाल कर, उन्हें डाग द्वारा ताकामोरी के पास भिजवा दिया था, अब निर्भर इस बात पर था, कि वो ताका कामोरी क्या करता है, तक तक सुरक्षित रहने के लिए, उसे उकलाहमा सिटी ही बहतर लगा, बात की स्थिती का पता चलने पर, वो वहाँ से उत्तर, यदक्षन की और कहीं भाग सकता था, फ्लाइट के दोरान वो अपनी स्थिती से अफगत हो चुका था, पंद्रे लाग क से वो एक सेंट भी फालतु खर्च नहीं कर सकता, हाला कि वो किसी पार्टनर को साथ लेकर एर टेक्सी का धंदा चालो कर सकता था, लेकिन अपने वेविसाय का स्वयम अकेला मालिक बनने के सपने को वो जल्दी नहीं भुला सकता था, जब हवाईजाज ने जमीन को चुआ और रनवे के आकरी में जाकर खड़ा हो गया, हैरी तब भी इसी मसले पर विचार कर रहा था, उसने बाहर प्रतिक शारत लोगों के जुनकी और देखा, लेकिन उसे वहाँ ग्लोरी दिखाई नहीं दी, हवाईजाज की सभी सीटे भरी हुई थी, इसलिए बाहर निकलने मे हैरी को थोड़ा समय लगा, तब यूसे ग्लोरी दिखाई दी, ग्लोरी दोरते हुए उसके पास आ गई, हैलो, उसने ग्लोरी से कहा, चलो, किसी ऐसी जगे पर जा बैठे, जा हम बाते कर सकें, हाँ, ग्लोरी ने कहा, और उसकी बहाँ पकड़कर, उसे खीचते हुए उन ल और देखा, उसका सफेत अता भैवित चेरा देखकर, हैरी को एक धकासा लगा, क्या बात है, उसने तपाक से पूछा, बोर्ग, ग्लोरी बोली, और उसे खीचकर लोगों के चुन के साथ साथ चलने लगी, उसे पता चल गया है कि तुम यहाँ हो, वो यहीं कहीं छुपा ब दिखाई नहीं दिया, हो सकता है कई अंधेरे में छुपा बैठाओ, वो तो सिर्फ तुम्हें पैचान सकता है, मुझे नहीं, हैरी के स्वर में गुर्रा हट थी, फिर तुम क्यों मुझसे मिली, उसके पास हमारी तस्वीर भी है, मेरी और तुमारी, लोरी की आवास काप मेरी तस्वीर, यानि हैरी गरीन की, नहीं, मैं बता नहीं सकती कि उसे कहां से मिली, लेकिन उसके पास तुमारी ही तस्वीर है, अब वे रिसेप्शन हौल तक पहुच चुके थे, फिर वे रेस्टरा में घुस गये, यहां खिडकियों में परदे पड़े थे, और कमरा लो पहुचे छुपी थी, मगर हैरी किसी भी आक्समिक परिस्थिती में इसका इस्तिमाल कर सकता था, एक वेटर उनके पास आया, और हैरी ने दो डबल विस्की का ओर्डर दिया, जब तक वेटर उनकी टेबल पर विस्की रखकर नहीं चला गया, दोनों चुपचा बैठे रह वेटर के चले जाने के बाद हैरी बोला, तुमारा मतलब उसके पास मेरी ही तस्वीर है, हैरी ग्रीन की नहीं, हाँ, जब बोर ने होटल डिटेक्टिव को तुमारी तस्वीर दिखाई थी, तो उसने तुमें पहचान लिया था, हैरी के चेहरे पर पसीने की बूंदे चल- तो उसे पता चल गया कि मैं कौन हूँ, आखिर किस तर है, वो ग्लोरी के और मुड कर उसे घूरने लगा, तुमारी सारी चतुराई बेकार साबित हो गई, कौन है ओटल डिटेक्टिव, मुझे सारी कहानी बताओ, ग्लोरी ने संक्षेप में डॉज के बारे में बता दिया मैंने तुम्हें पहले ही चेतावनी दी थी डार्लिंग, उसने कहा, मुझे मालूम था कि बेन इत्ती आसानी से हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा, बोर्ग बेहत खुंकार आदमी है, मैंने उसके बारे में बहुत कुछ सुन रखा है, हैरी आदी विसकी पी गया, और एक मेरे में पहचान ना सके, लेकिन जैसे कबड़े तुमने पहन रखे है, उससे तुम्हें पहचान लेने में उसे कोई गलती नहीं हो सकती, इन कबड़ों में तुम्हें कोई अंधा भी पहचान सकता है, मुझे कबड़े बदलने के लिए वक्त ही नहीं मिला, बड़ी मुश नहीं नहीं जा सकते। हमें अब बोर्ग से छुटकारा पाने के लिए कुछ करना होगा। सुनो हैरी, तुम कुछ देर यहीं ठेरो, वो यहां कोई गड़बड़ी करने की हिम्मत नहीं कर सकता। मैं कार तलाश करती हूँ, फिर होटल का बंदोबस्त कर लूँगी। तुम यहीं ठेरो और मेरी प्रतिक्षा करो। हैरी ने क्रोधित निगाउं से उसकी और देखा, मगर उन आखों में कुछ रात के भाव थे। छीक है, मैं यहीं बैठा रहूंगा, देखो तुम कुछ कर सकती हो या नहीं, लेकिन जल्दी। ग्लोरी बाहर रिसेप्सिन हाल में निकल आई, उसे डर था कि कहीं बोर्ग उसे कुछ कर ना गुजरे, वो बैन को जानती थी, उसके साथ धोका दड़ी करने वाले किसी को भी वो जंदा नहीं छोड़ सकता था, वो बाहर निकलने वाले मुख्य दरवाजे के पास जाकर ख जाते हो कि मेरी साहिता के लिए तुमारे पास कोई पाइलट नहीं? ग्लोरी ने मुड़कर उस दर्फ देखा, बाहर निकलते निकलते रुख गई, वो लड़की एरपोर्ट के एक अधिकारी से बाते कर रही थी, आइम सॉरी मिस क्रेनोर, हम आपकी मदद नहीं कर सकते, व लेकिन देखो, मेरा पाइलट बिमार पड़ गया है, वो एरक्राफ्ट उड़ा नहीं सकता, मुझे किसी भी हालत में, आज रात कोई घर पहुँचना है, उस तो करो, ग्लोरी उनकी बात्ची सुनने लगी, उस अधिकारी ने अपना सिरह लाया, और माफी मांगते हुए मुझे सच मुझ बहुत अफसोस है, मैं मजबूर हूँ, आपकी मदद करने में मुझे दिली खुशी होती, लेकिन सुबह से पहले मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं सुबह दर का इंतजार नहीं कर सकती, क्या तुमारी नजर में कोई ऐसा वेक्ती नहीं, जो इस समय मेरी मदद क कर सके, कोई भी, जी नहीं, आप पैसेंजर सर्विस से क्यों नहीं चली जाती, मिस ग्रोनल, आपका पाइलट जब ठीक हो जाएगा, तो प्लेन ले आएगा, यह अफ्तितनी खिचकिचाए, फिर कंधे उचकाने लगी, तो दोस्तों, यह था संकी कातिल नोवल का पार्ट 6, आपको यह पार्ट कैसा लगा, प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे ज़रूर बताए, और हाँ, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए, और चैनल को सब्सक्रा कीजिए, क्योंकि ऐसे कंटेंट में लाता रहता हूं, तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुडबाई, सेफ रहिए, खुश रहिए, मज़े करिए, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, उम्मीद करता हूं, खुश होंगे, मज़े में होंगे, तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं इस चैनल पर लेकर आता हूं, नेने ओडियो बुक्स, जो होते हैं कॉमिक्स से, नॉबल से, और स्टोरीज से, अगर आपको ऐस सुनाने वाला हूं, संकी कातिल नॉबल का पार्ट सेवन, इसके बागी के छे पार्टस आप अल्रड़ी सुन चुके होंगे, और अगर आपने नहीं सुने, तो उनके लिंक्स आपको उपर आई बटन से मिल जाएंगे, तो चलिए दोस्तों, जादा दरीना करते हुए, तरफ हटकर चलने लगी, संयोग से आपकी बाते मेरे कानों में पढ़ गई थी, ग्लोरी ने कहा, शायद मैं आपकी कुछ मदद कर सकते हूं, युफ्ति ठिटक कर रुप गई, और ग्लोरी को घूर घूर कर देखने लगी, मेरी मदद, मुझे तो ऐसा नहीं लग रा क्या कर सकेंगी, मैं तो एक पाइलेट चाहती हूं, मेरा, मेरा पती पाइलेट है, इस वक्त वो रेस्टरा में बैठा है, शायद युफ्ति की आँखे चमक उठी, अगर ये सच है, तो बहुत खुशी की बात है, वो बोली, लेकिन मैं मियामी जा रही हूं, उन्हें उस परफ जाने में आतराज नहीं होगा, हमें कहीं भी जाने में आतराज नहीं होगा, क्योंकि हम लोग छुट्टियां विता रहे हैं, हम लोस एंजलेस से अभी अभी यहां पहुँचे हैं, और अभी वो फैसला भी हमने नहीं किया है, कि आगे किधर चलेंगे, ग्लोरी ने बड़ मैं कैसे आपका शुक्रिया आदा करूं मिसेज ग्रिफिन, मैं ग्लोरी ग्रिफिन हूँ, बेरे पती का नाम हैरी ग्रिफिन है, वेल आईए उनसे मिले, दोनों रिसेप्शन हॉल को पार कर रेस्तरा में दाखिल हुए, हैरी ने उन्हें अंदर आते देखा, तो वो हैरा बना रहे हैं, और हमारा कोई निश्चित कारेकरम भी नहीं है, और ये भी बताया कि शायद तुम इनकी मदद कर सको, हैरी ने ग्लोरी से निगाये हटा कर उस ब्लॉंड युफ्ति की और देखा, जो मुस्कुराते हुए उसी की और घोर रही थी, दोनों की नजरे मिली, औ हैरी को बिजली का जटका सा लगा, उस युफ्ति में कुछ ऐसी चीज थी, जिससे हैरी व्याकुल हूटा, वो मैसूस कर रहा था कि उस युफ्ति पर भी आज ही प्रतिक्रिया हो रही थी, क्या खूबसूरत लड़की है, हैरी ने सोचा कैसा अनोखा सौंधर्या पाया है, हैरी मुस्कुराया, उसे देखका गलोरी का दिल सुकुडने लगा, हैरी के चेहरे पर ऐसे मुस्कुराट उसने काफी अर्से से नहीं देखी थी, ये मुस्कान ठीक वैसी थी, जैसे साथ महीने पहले नाइट टलब की लॉबी पर हुई उनकी पहली मुलाकात के वक्त हैरी हाँ आई थी, मुझे आज ही वापस लोट जाना है, लेकिन मेरा पाइलेट अचानक बिमार पढ़ गया, और वो प्लेन नहीं चला सकता, निर्देश और क्लियरेंस के कांगजात सब तेयार है, वे लोग हमारी उडान भरने की प्रतिक्षा कर रहे हैं, हैरी को अचानक पहुँच सकते हैं, जोर की मुस्कराट हैरी पर कहड़ा रही थी, आप लोग दक्षिनी दर्वाजे पर मुझसे मिलिये, मैं अपने पाइलेट को बता कर आती हूँ, ठीक है, हम वहीं पर मिलेंगे, जोर फिर मुस्कराई और वहां से चली गई, हैरी अपलग निगाओं से उसे जाते देखत रहा, उसके घने रेशमी बाल, उसके कुले और कंदों को देखकर, वो मंत्र मुकसा हो गया था, क्या ला जवाब छोकरी है, हैरी, वो चौक पड़ा, और उसने ग्लोरी की और देखा, वो उसे बिलकुल भूल चुका था, उसे देखकर पहली बार हैरी को हैरी बोला, लेकिन हम प्लेन तक पहुंचेंगे कैसे, बोर कहीं छुपा ताक में बैठा होगा, उसने तो कहा था कि उसके पास एक कार भी है, सो तो ठीक है, मगर कार पर सवार होते वक्त, उसने पीछे से सूट कर दिया तो, हैरी ने जेब से रुमाल निकाल कर अपना चेह रहोगी, रहोगी न, अपने प्यार की खाते, लोरी तनिक भी नहीं हिचकी चाई, जरूर क्यों नहीं हैरी, ऐसा नहीं लगता कि वो तुम पर गोली चला देगा, लोरी की गंभिर मुद्रा देखकर, हैरी को लगा कि उसके चेहरे पर खुन तेजी से दोडने लगा हो, दर्वाजे पर उन्हें ज्यादा देर नहीं ठहरना पड़ा, जोन आती दिखाई दी, सब तयार है, जोन ने कहा, अब हम चल सकते हैं, दर्वाजे के बिलकुल सामने, एक बड़ी से लिंकन खड़ी थी, जिसके ड्राविंग सीट पर एक शोफर बैठा हुआ था, जोन कार क यहां पहुंसते ही देख लिया था, फिर उसे और ग्लोरी को रिसेप्शन हाल में दाकिल होते दिखा था, उसने हैरी पर गोली चला देने की कोशिश नहीं की थी, अगर वो चाहता, तो उसे आसानी से खत्म कर सकता था, मगर वो निश्चित नहीं था, कि यही वो सक्स है, इसके पीछे वो पड़ा है, उसे यकिन नहीं आ रहा था, कि खूपसरत सा दिखने वाला ये जवान ही भारी भर कम हैरी ग्रीन हो सकता है, उसे उस जवान का बाते करने का धंग, उसकी चाल तता उसका वेवाब कुछ-कुछ हैरी ग्रीन से मिलता जुलता तो लगा, लेकिन देर बाद उसने देखा, एरक्राफ्ट रनवे पर दोड़ रहा था, एरपोर्ट का एक कर्मचारी बोर्ग के सामने से गुजरा, तो उसने उसे रोका, ये ब्लॉंड युफ्ती जो अभी अभी उसे एरक्राफ्ट पर गई है, वो कौन है, उसने पूछा, मेरा ख्याल है मि भी हुआ, तो भी बोर्ग लोरी को आँखों से ओजलोने नहीं देना चाता था, हो सकता है वे कुल तीन हो, ग्रीन ग्लोरी और ग्रिफेन, और ग्रीन बाद में दिखाई दे, वो टिकट ऑफिस में गया, क्लर्क ने उसे बताया कि मियामी के लिए अगला प्लेन 20 मिनिट ब और उसें तक ये पर सेर्टिका दिया, डबल बैड में ग्लोरी उसकी बगल में लेटी, अभी तक सो रही थी, नेद में वो काफी होसला मन दिख रही थी, उसका ठकाहारा भेवी चेरा देखकर हैरी का मन वित्रुशना से भर गया, उसने सिगरेट सुल गई, और घड़ी की और देखा, साथ बच चुके थे, उसने आटोमेटिक कॉफी मेकर का स्विच आउन कर दिया, उसने फिर से कमरे का जायजा लिया, ये होटल का सबसे हैश्वेर ये पून तथा महेंगा कमरा था, इस कमरे का प्रमन जोन ने कर दिया था, वो उन्हें या एक नीले भूरे रं कि वह एक एर टेक्सी का व्यवसाय सुरू करने का विचार रखता है, और पूछा था, क्या इसके लिए मियामी उचित जगे होगी, अफकोर्स जॉन ने कहा था, मियामी में एर टेक्सिंग की बहुत मांग है, लेकिन इसे छोटे पैमाने पर करने से कोई फायदा नहीं, आ किले मैं किसी कमर्शेल एरपोर्ट पर, जगे किराय पर ले सकता हूँ, ओ नहीं, जो रुटसाइस्वर में बोली थी, आपके पास कम से कम एक तरजन एरक्राफ्ट होने चाहिए, पच्चिस हो तो और भी अच्छा है, और आपका अपना एरफिल्ड होना चाहिए, इस किसम अपनी कमपनी खड़ी कर लीजिए, ये कोई मुश्किल काम नहीं है, कुछ पुझी के लिए मेरे बाप से आगरे किया जा सकता है, तब हैरी को पता चला था, कि उसका बाप हावर्ट ग्रेनोर इस पात और तेल का उद्योग पती था, और देश बर के गिने चुने पुझी तो मैं अपने बाप से बाचित कर सकती हूँ, फिर वे ग्लोरी को बिल्कुल भूल कर धंदे के विसे में ही बाचित करते रहे थे, ग्लोरी पीछे बैठी चुपचाप सुन रही थी, लेकिन उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, वो हैरी को अत्यादी कुछ साइद देख कर चिंतित होने लगी थी, उसने उसे कभी इस हालत में नहीं देखा था, जब वे मोटल में आ पहुंचे थे, तो जोन ने हैरी से कहा था, कि वे दूसरे दिन भी मिलकर इस बारे में अधिक विस्तार से विचार विमर्श करेंगे, मुझे एर टेक्सी बिजनस में गहरी दि जाएंगे, शायर, जोन ने जवाब दिया था, खैर, आप पहले उस जमीन को देख लीजिए, मैं आपको कल दोपेर के वक्त, वहाँ ले चलूंगी, कैसा रहेगा, हैरी ने कहा था, कि वो उसका इंतिजार करेगा, उसके बाद जोन ने ग्लोरी की और देखकर हॉले से सिरह ला दिया था, और तेज रफ्तार से, ट्राइविंग करते हुए, वहाँ से चली गई थी, कपड़े बदलकर विस्तर में घुस्ते समय, हैरी ने ग्लोरी की चुपी को नजर अंदास कर दिया था, लेकिन जब ग्लोरी ने अचानक पूछा था, हम लोग शायद ये रोप की बर जाने वाले थे हैरी, तो हैरी ने उसे यू घुरा था, जैसे उसे पहली बार ग्लोरी की मौजूदगी का एसास हो रहा हो, सोजाओ, उसने बत्ती बुझाते हुए कहा था, मैं ठक गया हूँ, कॉफी मेकर की घंटी सुनकर उसे पता चल गया, कि कॉफी तयार है, उसने इसके दिमाग में बहुत सारी बाते थी, और वो सोच रहा था, कि उसे एक घंटे तक एकान मिल सकता तो बहतर होता, वो ग्लोरी की चक-चक नहीं सुनना चाता था, कॉफी तयार है, पीलो, ग्लोरी के दिल को ठंडक सी महसूस होने लगी, ये शुरुवात थी, वो इस रव गलती कर डाली थी, उसे यकीन था, कि हैरी इस समय उसी लड़की के बारे में सोच रहा होगा, और हैरी वास्तम में यही सोच रहा था, वो सोच रहा था, कि अगर जो उनने सचमुच पुंजी का प्रवंध करवा दिया, तो उसे अपनी स्वत्रनतत्ता कायम रखने के लिए साफधान रहना होगा, वो नहीं चाता था, कि उसे बोर्ड अफ डायरेक्टर्स के निर्देश अनुसार काम करना पड़े, जो न ठीक ही कह रही थी, दो एक्राफ्ट से सुरुआत करने से मैनत अधिक करनी पड़ेगी, और मुनाफ़ा भी कम होगा, मानलो उस लड़की ने हम यहां नहीं रुख सकते, क्यों नहीं, बेशक हम यहीं रुख सकते हैं, क्या कर रही हो तुम, हम यहां सुरक्षित नहीं हैं, बोर्ग हमें ढूंड लेगा, हैरी बोर्ग को बिल्कुल भूल चुका था, वो गुस्से से जल भुन गया, वो दुनिया भर में हमारी तलाश करता फिर नहीं सकता हम यहां बिल्कुल सुरक्षित है उसने हमें देखा नहीं और हम उसे पीछा चुड़ा चुके हैं उसे कैसे मालम होगा कि हम यहां हैं शायद हम उसे नहीं देख पाए लेकिन उसने जरूर हमें देख लिया होगा मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ अगर वो हमारा पीछा नहीं कर रहा होता तो वो उकलहामा सीटी नहीं आता, उसे मालम था कि मैं एरपोर्ट पर तुमसे मिल रही हूँ, मुझे यकीन है उसने हमें मिस्स ग्रेनोर के प्लेन में वहां से रवाना होते देख लिया होगा, तो क्या हुआ, इसका कोई मतलब नही वो हमें गबा चुका है, लेकिन हैरी, मिस्स ग्रेनोर एक जानी मानी हस्ती है, कोई भी उसे पता दे सकता है कि वो कौन थी, इस प्रकार वो पता कर लेगा, हमें आजी यहां से चल देना चाहिए, आजी हैरी की आवास दीखी हो गई, पागल होगी हो क्या, तुमने सुना नहीं, जोन क्या कह रही थी, हम दोनों आज सुबे मिल रहे हैं, सोचो, अगर उसने अपने बाप को मुझे फाइनांस करने के लिए राजी कर लिया, तो इसका मेरे लिए क्या मतलब हो सकता है, वो एक करोड़ पती है, जरा सोचो, 25 अवाई जाज, मैं तो हमेशा से ही ऐसे किसी चमतकार की उम्मीद करता रहा हूँ, लेकिन हैरी, समझदारी से काम लो, वो अपने बाप को मना नहीं सकती, वो उसकी बात को गंबिरता से नहीं लेगा, वो अभी नादान बच्ची है, यही तो तुमारी गलती है, वो बच्ची दिखाए देती है, लेकिन उसकी करताल करेगा, अगर उसे पता चल गया, कि तुमारी नौकरी छोटने का कारण क्या था, तो तुम कैसा महसूस करोगे, फिरतत काली उसे हैसास हुआ, कि ऐसी बाते करके उसने गलती कर डाली थी, जिसे सुनकर हैरी का गुस्सा दोग ना हो जाए, अगर तुम को यह अच्छ कर चलता नहीं बनेगा, वो जरूर ऐसा कर सकता है, उसके पास पैसे भी नहीं है, बोर्ग पीछे पड़ा हुआ है, और वो अकेली हो जाएगी, यह सोचकर ही उसके जिसम में जुरजुरी दोडने लगी, मुझे अपसोस है डार्लिंग, लेकिन हमें समझदारी से काम लेना होगा, वो व्याकुल नजरों से हैरी की और देखते हुए बोली, मैं तो तुम्हें मदद करने की कोशिश कर रही हूँ, इसमें कोई शक नहीं कि अगर वो तुम पर पूंजी लगाने में दिल्चस्पी लेगा, तो वो तुम्हारी चांच पड़ताल किये बगेर नहीं रह सकता, हमारे लिए सुरक्षित रहने का यही उपाय बचा है, कि हम उसी योजना पर अमल करें, जो हमने पहले सोची थी, क्या तुम भूल गए कि हमें लंडन चले जाना है, बोर्ग वहां तक हमारा पीछा नहीं कर सकता, भाड में जाये बोर्ग, हैरी ने कहा, और विस्तर स उठ गया, वो यहां तक नहीं पहुंच सकता, सो गिड़ गड़ाना छोड़ दो, हम लंडन नहीं जा रहे हैं, मुझे अपने पैसों से एक अची चीज की सुरुआत करनी है, इस समय में टहलने जा रहा हूँ, मुझे बहुत कुछ सोचना है, और सुनो ग्लोरी, मैं जोन के की आवास सुनाई दे रही थी, वो काफी देर तक बैठी रही, और जब मुझे नमकीन सा स्वात महसूस हुआ, तभी उसे पता चला, कि उसकी आँखों से जर जर आंसु बह रहे थे, दोपेर के कुछ देर बाद, हैरी को वो बड़ी सी बेंट ले, बीच रोड पर आती दि धूप में पड़े रहने के बाद, उसने समय गुजाने के लिए दो या तीन अवल दरजे के बारों का चक्कर लगाया था, फिस साड़े ग्यारा बजे ग्लोरी को फोन किया था, मुझे काम पड़ गया है, उसने कहा, शायद ना आ सुकूं, लंच पर मेरा इंतिजार मत करन फिर वो बस से बीच रोड के सिरे पर पहुँच कर पाम के पेड़ की छाओं में बैठ गया था, जहांसे वो बैंटले को आथे हुए देख सके, मोटल छोटने के बाद से वो लगा था, ग्लोरी की बाद सस्ती, अगर जोन वेवसाई के लिए सचमुच तयार हो गई, तो उ उसे वा अपनी पुष्ट भूमी के संबन्द में उसे जितना संबभ हो कम से कम जानकारी देनी होगी, उसका बाब जरूर उसकी जांच पड़ताल करवाएगा, उसको जी एटीसी की नौकरी से निकाल दिये जाने का कारण उसने पता कर लिया, तो सारे की एक अराये पर पा अलम हुआ कि जोन के सौंदरे के सामने उसकी कोई तुलना नहीं हो सकती, तो उसने स्वैम को मिसेश ग्रिफिन बता कर ये जताने का प्रयास किया होगा, कि हैरी सिर्फ उसका है, कोई उसको हाथ न लगाए, लेकिन इस बास से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे गलोरी की इसलिए भी जरूरी था, कि अगर बोर्गात दोकर उनके पीछे पड़ गया है, तो एक दुसरे से अलग हो करी, वे सुरक्षित रह सकते हैं, वैसे भी गलोरी जिंदेगी बर उसके साथ चिपकी रहने की उम्मीद नहीं कर सकती, वो उम्र में उससे 5-6 साल बड़ी थी, उ जल्दी समझ जाती है, असली कठिनाय तो C.A.T.C की कहानी थी, और फिर बोर्ग, बोर्ग के मामले में वो कुछ नहीं कर सकता था, वो बस यहीं उम्मीद कर सकता था, कि वो मोटा शैतान उसे खोचुका हो, अगर उसने उसे ढूंड भी निकाला, तो उसे रोकने के लिए ह हैरी ने मूँ बिच कया, इस वक्त ऐसा सोच लेना बहुत आसान है, क्योंकि बोर्ग के समय एक हजार मील दूर है, लेकिन असलियत में उसका मकाबला करना कोई बच्चों का खेल नहीं है, वो एक पेशेवर हत्यारा है, हैरी सोच भी नहीं सकता कि वो उस पर काबू पा सकत है, लेकिन कुस तो करना जरूरी था, उसने सोचा, कुस दौरत कमा लेने पर कोई एक अंगरक्षक रख सकता है, कोई सक जान वो फूर्तिला निशाने बाज, जो बोर्ग से निपट सके, हैरी को योई चार जच गया, फिर उसे बेंटले आती हुई दिखाई दी, और वो उ नहीं पा रहा हूं, आप इत्ती सुंदर लग रही हैं, कि खा जाने को जी लल चारा है, वास्तम में जो नैसी खुबसुरत दिख रही थी, वो आधी बाजुवाला नीले वह सफेद रन का फ्रॉक पहने हुए थी, उसके भूरे बाल पीछे की तरफ नीले फीते से बंदे ह हुए थे, वो इतनी पाक और बेदाग लग रही थी, जैसे सीपी के कोल से मूती निकलाया हो, और उसकी आँखे पारे की तरह चमक रही थी, सुनकर बड़ी खुशी हुई, लेकिन मिसेस ग्रिफिन कहा है, हैरी ने कार का दर्वाजा खोला, क्या मैं अंदर बैठ सकता बिलकुल, हैरी उसकी बगल में बैठ गया, और उसने दर्वाजा बंद कर लिया, क्या आपकी पत्नी नहीं आ रही है, हैरी ने सीधे उसकी आँखों की और देखा, ये ऐसी बात थी, जिसके बारे में उसे सच्चाई बता देना तुरंत आवाशक था, ये सुनकर शायद आ पर आमादा हो गई थी, मुझे बड़ा दुख लगा, उसी पल मैंने उसे अपने साथ ले लिया, मैं चाता हूँ कि वो अपने पैरों पर खड़ी हो जाए, अपनी स्थिती सुधार ले, फिर हम दोनों अलग हो जाएंगे, अच्छा, जोन ने गहरी निगाउ से उसकी और देखा, मैं चुटिया मनाने की तैयारी में था, हैरी जल्दी जल्दी बोला, इसलिए उसे अपने साथ ही ले आया, हम दोनों के बीच कोई संबन नहीं है, वो मेरे लिए कुछ मायने नहीं रखती, जोन की भुएं तन गई, उसकी आँखों में उफास पुन भाव चलपने लगे, तो आप उसके रक्षक बड़े भाई की तरह विवार करते रहे थे, हैरी जेब गया, वेल, विश्वास करने में ये कठिन लगता है, लेकिन सच्चा यही है, मैं तो समझती हूँ कि वो आप पर मर मिटी है, आप गलत समझ रही है, हैरी ने सिगरेट का पैकेट निक लगों के लिए, जोन ने कहा, और हसने लगी, हैरी बेचैनी महसूस करने लगा, छोड़ दीजी इस बात को, मैं तो आपको सिर्फ यह बताना चाहता था, कि मैं विवाहित नहीं हूँ, बाकी मेरा अपना मामला है, नहीं? जरूर, आप विवाहित नहीं है, ये बता कर आप आपने बड़ी कुरुपा की मुझ पर, ठीक है, अगर आप सच्चा ही जानना चाहती हैं तो सुनिये, हम दोनों साथ रहे थे, लेकिन अब हम एक दुस्रे से उकता चुके हैं, और अलग होने वाले हैं, शुक्रिया, मैं हमेशा सच्चा ही पसंद करती हूँ, मुस्कराते ह होए जोन ने कहा, हैरी ने सिक्रेट सुल गई, तो एकशन चुपी चाही रही, फिर वो बोला, उस जमीन को देख लेने के बारे में क्या ख्याल है, जिसके बारे में आप बता रही थी, कि वहाँ एरफिल्ड बनाय जा सकता है, हाँ, आईए चले, जोन ने कार स्टार्ट कर के आगे बढ़ा दी, मुझे आपका प्लेन हैंडिल करने का तरीका पसंद आया है, काफी देर की चुपी के बाद जोन बोली, मेरे पाइलेट के मुकाबले, आप कहीं जादा काबिल है, आपकी पतनी, मेरा मतलब आपकी दोस्त, मुझे बता रही थी, कि आप C.A.T.C. में रह चुके हैं, हैरी गुस्टे से जल्भून गया, वो जोन से इस बात को छुपाया रखना चाहता था, कि वो C.A.T.C. में नौकरी कर चुका है, लेकिन कमभगत ग्लोरी ने उसे पहले ही बता दिया था, हाँ, जोन की तरफ देखे भी ना उसने कहा, उसका प्रेजिड़न अगर ग्रेनौर ने पूस्ताच की, तो हैरी बखो भी समझ रहा था, कि गौडफरे उसके बारे में कैसी बाते बताएगा, अगले आदे मिल तक दोनों चुपचाप ड्राइव करते रहे, फिर जोन अचानक हसने लगी, उसने कार रोक दी, हैरी विंडशिल से बाहर देखत इसकदर घबराईए मत, मैं डेडी से यह नहीं बताऊंगी कि आप C.A.T.C. में काम करते थे, ठीक है न, हैरी सकपका गया, और उसे घूरने लगा, क्या मतलब है आपका, जोन उसका हाथ थप थपाने लगी, उसके सपर्स से हैरी संसनाट मैसूस करने लगा, मैंने आज सु अने वाले पार्टनर के विजए में, मुझे जानकरी नहीं आसिल करनी चाहिए, जोन ने मुस्कुराते हुए कहा, हैरी ने सोचा, ये लड़की विवसाई के प्रदी सचमुच गहरी दिल्चस्पी ले रही है, लेकिन हर बटे ने उसके बारे में क्या बताया होगा, हर गंबीर है, तो ये बात मेरे लिए बहुत मैत्वपूर्ण है, ये कोई हसी बे उड़ा देने वाली बात नहीं है, जोन तुरन मायोस हो गई, मुझे अफसोस है, मैं बहुत मजाग पसंद लड़की हूँ, लेकिन बेशक मैं गंबीर हूँ, इसके बारे में मैं आधी रात सोस्ती रही थी, कई महीनों से मैं ये विचार कर रही थी, कि कुछ करूँ, बेकार रहने में बोर हो चुकी हूँ, आपका एर टेक्सी वाला एडिया मुझे पसंद आ गया है, लेकिन आपके डेड़ी, वो भी चाते हैं कि मैं कुछ करूँ, उनका ख्याल है कि हर एक के पास कोई काम दंदा जरूर होना चाहिए, वो मेरी मदद अवश्य करेंगे, हवर्ट ने मेरे बारे में आपको क्या बताया था, जोन हसने लगी, उसने ठीक वैसी बाते बताई, जैसे मैं उम्मीद कर रही थी, उसने कहा कि आपके बराबर काबिल पाइलट मिलना मुश्किल है, आप अपने काम को अच्छी तरह से जानते हैं, और सभी लोग आपको पसंद करते थे, उसका विचार है कि जिस काम में आप दिलचस्पी रखते हैं, उसमें आप जरूर कामयाब हो जाएंगे, हैली ने रहासी महसूस करते हुए लंबी गहरी सांस छोड़ी, बड़ी महरब मगर असफल रही, क्या कर दिया था अपने उस एर होष्टेस के साथ, कोई असाधरन बात नहीं, हैरी चेंपते हुए बोला, अगर गौडफरे हवाई जहाज में मौजूद ना होता, उसने हमें रंगे हाथों ना पकड़ लिया होता, तो कुछ भी नहीं होता, लेकिन ब्लॉंड औरतों से मैं बहुत प्रभावित हो जाता हूँ, जोन उसका अध्यान करने लगा, अगर उनके बाप अमीर ना हो तब भी, हैरी का चेहरा तन गया, ये बात बहुत खटिया है, नहीं, शायर, लेकिन ये बड़ी समझदारी का सवाल है, ये तो उस ब्लॉंड और पर निर्वर करता है, हैरी ने कहा, उसने सुनसान तता लंबी सड़क की और देखा, फिर कुछ सट कर बैठा, अगर तुमारे जैसे उसकी आँखे भी भूरी हो, और तुमारे जैसे प्यारे प्यारे खुब सिरत होट हो, तो दौलत का सवाल पैदा नहीं होता, हैरी जोन की जीब हैरी के दांदों से टकरा रही थी, और हैरी उसकी गर्म शांसों को अपने गले में महसूस कर रहा था, इस आगने चुम्बन से उनका दिलो दिमाग जंजना उठा, फिर जोन ने उसके सीने पर हाथ रखकर उसे परे धकेल दिया, तुम्हें पहली बार देखते ही हमारे साथ रही हूं और मेरी तरफ देखो, हैरी ने उसका हाथ अपने आथ में रख दिया, ऐसा ही होता है, वो बोला, जब भावनाइस अच्छी होती है, तो ऐसा ही हो जाता है, मैं तुम्हारा दिवाना हो गया हूं जोन, हम बड़ी मौच कर सकते हैं, जोन उसकी तरफ द कर ट्राइल सुरू कर सकता हूं, तो मुझे मालूम हो सकता है, कि दंदा चल निकलता है या नहीं, अगर ये सफल रहा, तो फिर हम इसमें बड़ी पुंजी लगा सकते हैं, हाँ, ये ठीक है, जोन ने का, लेकिन पचास अजार से क्या होगा, हैरी मेरे पास भी अपना कुछ नीजी पैसा है, मैं भी पचास अजार डॉलर लगा दूगी, अगर धंदा चल निकलता है, तो हम डैडी से मदद ले सकते हैं, छे महीने के अंदर हमें मालूम हो जाएगा ना, हाँ, हैरी ने उसके कंदे पर अपनी बाहें डाल दी, तुम उसे शादी करोगी जोन, छे मही ने बात क्यों, नहीं, हैरी ललचा रहा था, मगर वो समझ रहा था, कि ऐसा करना अभी खत्रे से खाली नहीं है, हमें तुमारे डैडी का ख्याल रखना है, उन्हें ये साबित करके दिखाना है, कि मैं ये धंदा संभाल सकता हूँ, अगर हमने अभी शादी की, तो वो समझ कह रहे हो हैरी, मैं सोचती हूँ, वो तुम्हें बहुत चाती है, अब ऐसा नहीं है, हम एक दूसर से उकता चुके हैं, कल रात ही हमने सलाग की थी, कि अब हमें अलग हो जाना चाहिए, मैक्सिको में उसका एक भाई रहता है, वो उसके पास जाना चाती है, हैरी ने जूट बोला, मैं उसे कुछ पैसे दे दूँगा, और वो चली जाएगी, जोन ने आगी की और जुपकर, उसके गले में बाहें डाल दी, और उसके होंटों को चुमने लगी, हैरी ने उसे अपनी बाउं में चकट लिया, उसका दिल फिर से जोर उसे धड़कने लगा, कुस देर जोन ने कहा, आओ, चलकर भविशय के उस एरफिल्ड को देखें, उसे देखने के लिए सारा दिन पड़ा है, हैरी अस्तिर भाव में बोला, वो पाम के पेड़ों के जोर मुट देख रही हो, आओ, वहाँ चलकर एक दूसरे को अच्छी तरह जानने समझने की कोशिश करते जोन कार से उतर पड़ी, फिर दोनों चलकर समुधर के किनारे पाम के जोर मुट में पहुँच गए, बाद में जब हैरी उसकी बगल में लेटा, नीले आसमान की और ताक रहा था, तो उसने महसूस किया, कि जिन्देगी में पहली बार उसे किसी से प्यार हो गया था, जब ग्लोरी के ब्रती मैं अपरात भावना महसूस कर रही हूँ, उसे अकेली छोड़कर सारा दिन तुम्हें अलग नहीं रहना चाहिए था, एरी, ग्लोरी के बारे में फिक्र मत करो, मैं उसे बता दूँगा, कि मुझे देर हो गई, जब मैं उसे हमारे बारे में बताऊंगा, तो वो समझ जाएगी, भूल जाओ उसे, कल वो चली जाएगी, उसे तुम उतना नहीं जानती जितना मैं जानता हूँ, मैं उसे कुछ पैसे दे दूँगा, और वो अपने भाई के बास चली जाएगी, उसे अपने दिमाग से निकाल दो, लेकिन जोन को तसल्ली नहीं हम एजेंट के पास जाकर उस जमीन के बारे में बातचीत करेंगे। जब जोन अपनी बड़ी सी बैंटली को वापस मोड़कर चली गई और हैरी की नजरों से होजल हो गई तो हैरी ने सिगरेट निकालकर सुलगाई। दिन काफी आनन पुरुवक गुजरा था। उसे याद नहीं आया कि पहले कभी ऐसा सुकत दिन उसने गुजरा रहो वे उस जमीन को देखने चले गए थे और एकी नजर में उसने पता कर लिया था कि जोन का चुनाव बिलकुल सही था। उस जमीन को बगएर ज़्यादा धनकर्च किये एर फिल्ड में तबदिल किया जा सकता था और फिर वो जमीन सहर से सिर्फ चार मिल की दूरी पर थी। उन्होंने शोडराय पस्तित एक बड़िया रेस्तरा में लंच किया था। खाने के दौरान वे इसी मसले पर बाचित करते रहे थे। जोन के वेवसाइक दिमाग से हैरी काफी प्रबावित हुआ था। उसने व् अप एरक्राफ्ट बनाने वाली एक फैक्टरी का प्रेजिडेंट है। अतेहरी को वहाँ से कुछ रियाईती दर पर पसंदिदा एरक्राफ्ट मिल सकते हैं। वो एक ऐसी कमपनी को भी जानती है जिस पर उसके बाप का गैरा प्रभाव है और वो कमपनी सस्ते में रनवे क का निर्मान करने को तैयार हो सकती है तुम्हारा काम होगा फ्लाइट्स की विवस्ता करना और एरक्राफ्ट अथा स्टाफ की देख भाल करना जोन ने कहा था बाकी मुझ पर छोड़ दो मैं मुसाफिरों का इंतजान करूंगी मैं यहां के सबी होटलों के मैनेजरों को अच् हैरी वापस मोटल की तरफ बढ़ने लगा तो वो अस्बंजस में था जोन के साथ गलोरी के बारे में बाते करते समय उसने आसानी से कह दिया था कि वो गलोरी को संभाल लेगा इस समय वो महसूस कर रहा था कि उसे वास्तर में गलोरी से छुटका रहा पाना है और यह काम उ उसे आसान नहीं दिखाई दे रहा था उसने स्वयम को तसली दी कि गलोरी स्थिती की नजाकत को समझ लेगी उसे जरूर समझना होगा हैरी ने मनीमन फैसला किया कि उसके और जोन के बीच के संभन के बारे में गलोरी को संदेह ना होने पाए वो समझदार लड़की है और स सोचा शायद गलोरी कहीं बाहर चली गई होगी उसे संतोष हुआ कि इस प्रकार उसे सोचने के लिए थोड़ा वक्त मिल गया है उसे खुद मालूम नहीं था कि वो किस प्रकार गलोरी को संभाले वो केविन का दर्वाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ फ्यर दर्वाजा ब किसी नहीं सुनाई दे रही थी जैसे वो किसी अजनवी की आवाज हो अंधेरे में बेटी क्या कर रही हो हैरी ने तीखिस्वर में पूछा उसने स्विच ऑन कर दिया और जोर से लाद मार का दर्वाजा बंद कर दिया अगर गलोरी कोई बखेडा करने की सोच रही है तो व किरे बर्फ की तरह सफेद पढ़ गया था आँखे इतनी धस गई थी कि दिखाई नहीं दे रहा था उसकी चमडी सिकुड कर जुलीदार हो गई थी और वो बुड़ी और जैसे दिख रही थी वो उसे पूछने ही जा रहा था कि क्या बात है मगर उसने अपने आपको रोक इस समय ग्लोरी को जगड़ा करने का मौका देना दुर्भागे जनक साबित हो सकता था मुझे अफसोस है कि मैं जल्दी वापिस नहीं आ सका उसने कहा मुझे काम पढ़ गया था बहुत सारे काम थे उसने एक सिगरेट सुल गई और माचिस की तिली फायर प्लेस पर डाल द चेड़ सकता था बैतर है कुछ खाने का प्रबंद करो हैरी बोला तुम सारा दिन क्या करती रही थी क्या तैरने चली गई थी ग्लोरी ने उसकी तरफ सिर घुमाया और दोनों की नजरे टकराई हैरी के जिसमें फिर से एक संसनी दोड़ गई ग्लोरी ने कभी उसे ऐसे सु मुझे भूक लगी है तुम्हें नहीं है वो कैसी निकली हैरी ग्लोरी ने सांस्वर में पूछा क्या वो तुम्हारी उम्मीत के मताबिक हरी साबित हुई हैरी सत पका गया रोध की तेज लहर उसके तन बदन में दोड़ गई क्या मतलब उसे फ्राप्त करके तुम पूरी दरह संतुष्ट हो गए थे क्या तुम्हे तुम्हें तुर्पती मिली थी हैरी उचलकर खड़ा हो गया चुप रहो वो गुरणा उठा मैं ऐसी बाते नहीं सुनना चाता क्यों नहीं सुनना चाते तुम्हें तो हमेशा अपनी मरदाणगी पर घमेंड था मैं क्यों ніहीं प लड़की है जिससे तुम्हें मेरे बदले नया स्वाद मिल सकता है एक सस्ती वगटिया दर्जे की औरत जिसकी और वक्ती तोर पर तुम आकर्शित हो गयो है या नहीं हैरी ने जोर से उसके गाल पर छननाडेदार थपड मारा जिससे उसका सिर एक तरफ लहरा गया वो अपन सुनो मैं तुम्हें बात थोड़ी नर्मी से बताना चाता था लेकिन अब भाड में गई नर्मी अब हमारा रिस्ता खतम तुम अपना सामान बांदो और यहां से चलती बनो मैं तुमसे हमेशा के लिए अलग हो जाना चाता हूँ मैं तुमें एक हजार डॉलर दे दूंगा और तुम यहां से दफा हो जाओगी समझ गई ग्लोरी ने उसकी और देखा उसकी आँके चमक रही थी मैं नहीं जा रही हूँ हैरी उसने कहा उसकी आवास फस्वसाट से ज़्यादा उंची नहीं थी तुम जाओगी और बिलकुल जाओगी हैरी बोला तुमें इस सच्चा दूसरा रास्ता नहीं है आज की रात यहीं रह लो मैं कोई दूसरा केबिन ले लूँगा लेकिन कल सुबह तुम्हें मियामी छोड़ देना होगा मुझे कोई परवा नहीं कि तुम कहा जाती हो लेकिन जाओगी जरूर तुम्हें कोई दूसरा आदमी मिल जाएगा जब त बेवकोप मत बनो, जब यहां तुम्हारी जरूरत नहीं रह गई है, तो तुम क्यों यहां रहना चाहोगी, ग्लोरी कुछ नहीं बोली, सुनो, क्या तुम यह नहीं समझ सकती, कि मैं तुमसे उकता गया हूँ, आवाज उंची करते हुए हैरी बोला, तुम सायद ऐसा सोच सक सकते हो, मगर सचा ही यह है, कि तुम मुझसे इत्ती जल्दी उकता नहीं सकते, देखो, मैं तुमसे क्रोध में आपा भूल जाना नहीं चाहता, अब कहानी खत्म समझो, मैं आज राद तुम्हें यहां छोड़ जाता हूँ, सुबह होते ही तुम्हें यहां से चल देना मुझे अब अपनी जिन्देगी के बारे में कुछ सोचना होगा, और उसमें तुम्हारे लिए कोई जगे नहीं है, पहले तु थी, नहीं? उसे भोल जाओ, हैरी अदीर्धा से बोला, जो बीती सो बीती, वो सब मुझे याद मत दिलाओ, ग्लोरी, तुमने मेरे साथ से तंगा गया था, ऐसे और भी थे, नहीं, तुम्हारे लिए ये नयात्न जुर्बा तो है नहीं, और तुम अच्छी तरह जानती हो, अब ये बात मान जाओ, और चुप रहो, क्या एक सिगरेट मिल सकती है, तुम्हारे इंतिजार में मेरी सारी सिगरेटे खतम हो गई, ऐ लेकिन दुमे कपड़े वापस रखने पड़ेंगे, तुम आज राद यहां से नहीं जा रहे हो, हैरी चक्रासा क्या, तुम्हारा मतलब तुम जा रही हो, नहीं, मैं भी नहीं जा रही हूँ, हम दोनों यही ठैरेंगे, और हम शाधी करने जा रहे हैं है, हैरी, हैरी को रहे हैं बलकि एर टेक्सी के विवसाय में पार्टनर भी बन रहे हैं अपनी स्वारतिस जिंदगी में पहली बार तुम वो करोगे जो तुमें करने को कहा जाएगा हैरी स्थिर खड़ा रहा जरूर तुम्हारा दिमाग धराब हो गया है जो ऐसी बेतू की बाते कर रही हो तुम्हारे सामने आप कोई रास्ता नहीं है जो मैं कहती हूँ अगर तुम वो नहीं करोगे तो मैं फोन करके पुलीस को बता दूंगी कि वे हैरी ग्रीन को कहा दबोच सकते हैं केविन की खुली खड़की के सामने बार अंधरे में दीवार से कान सा टाय खड़े बोर्ग क कर लंबा सा फरते होना बेकार सावित नहीं हुआ था ये लंबा सा खुपसरो जवानी हैरी ग्रीन है हाला कि वो दिन भर उसके निगरानी करता रहा था लेकिन इस बात से निश्चित नहीं हो सका था कि वो ही हैरी ग्रीन है उसके चेरे पर फ्रूर मुसकान फैलने लगी उ वो ड्राइब करता हुआ फ्रैंक्लिन रुजवेट बोलवेट पर स्टेथ प्रेनोर के निवास्थान पर पहुँच गया था और फाटक के पास कार खड़ी कर दी थी फिर उसे काफी लंबी प्रतिक्षा करनी पड़ी थी पौने बारा से पहले वो भूरी नीली बैंटले दि देखा था और सारा दिन उनका पीछा करता रहा था शाम को जब वे एक दूसरे से अलग हो गये तो वो हैरी का पीछा करता हुआ मोटल तक महुचा था फिर के बिन तक उसने ग्लोरी और हैरी के बीच की बाचेत का एक एक शब सुन लिया था ग्लोरी ने जब हैरी की पड़े वापस वाडरोब में रख दिये और दर्वाजा बंद कर दिया वो बिस्तर पर इस प्रकार धड़ाम से बैट गया जैसे उसकी टांगे जवाब दे गई हो उसका चैरा पसीने से तर हो रहा था उसने जलती निगाउ से ग्लोरी को घूरा ग्लोरी ने उसकी और नही बोली कई मर्दों में अपना प्यार लोटा लोडा कर अपने खुशी हासिल करने की कोशिश करती रही वे मुझे प्यार करते रहे इसके लिए मैंने हर चंद कोशिश की लेकिन फिर भी देल सवे वे मुझसे उप जाते थे और मुझे छोड़ जाते थे ये शायद मेरी ही कल बात थी, किसी ने मेरी कभी कदर नहीं की, वे सभी मुझे एक डरपोप और एहमक औरत समझते थे, जिसके साथ जब जी चाहा संबंद बनाया और जब जी भराया तो छोड़ दिया, जब मैं तुमसे मिली थी, तब भी मुझे यकीन नहीं था, कि हमारा साथ लंबे अर्से तक चल पाएगा, मैं तो उस संड की प्रतिक्षा कर रही थी, जब काफी लोगों की तरह, तुम भी मुझे ठुकरा दोगे, फिर जब तुमने मुझे डखे थी, कि अपनी योजना बताई, और मुझे मदद मांगी, तो मैं सोचने लगी, कि तुम सच्चे इमानदार हो, और व पत्या के मामले में फस गए हो, तब भी मैं तुम्हारा साथ देने से तनिक भी नहीं हीच किचाई, क्योंकि मैं समझती थी, कि तुम मेरे हो, और मैं तुम्हारी, तुम चाहे जो कुछ करो, लेकिन मैं तुम्हारे साथ ही रहना चाहती थी, तो दोस्तों ये था संकी कातिल नोवल का पार्ट सेवन ये पार्ट आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे जरूर बताए और हाँ अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे कंटेंट में लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुडबाई सेफ रहिए, खुश रहिए, मज़े करिए नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ खुश होंगे, मज़े में होंगे तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ नएने आडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक से, नॉवल से और स्टोरी से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद है तो प्लीज मेरे वीडियो उसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों, इसी नोट पर आज की वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूँ सन की कातिल नोवल का पार्ट एट इसके बाकी के साथ पार्टस आप अलरड़ी सुन चुके होंगे और अगर आपने नहीं सुने तो उनके लिंक्स आपको उपर आई बटन से मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तों, जदा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं सन की कातिल नोवल का पार्ट एट फिर वो ब्लॉण लड़की बीच में आ गई उसकी और देखकर तुम जिस डंग से मुस्कराय थे तुमारे हाव भाव देखकर मैं फौरण समझ गई थी कि तुम्हें मेरी रत्तिबर भी फिक्र नहीं है तुम मुझे से वो सब कुछ ले चुके थे जो मैं तुम्हें दे सकती थी और अब तुम मुझे से छुटकारा पाने को तैयार हो गए थे तुम मुझे कुछ बताय बगए सारा दिन यहीं छोड़कर चले गए मैं समझी थी कि शायद तुम हमेशा के लिए चले गए हो मैं थोड़ी सचेत हो गई और जब कोई सचेत हो जाता है तो इसका सोचने का धंग बदल जाता है अजानक मुझे हैसास होने लगा हैरी कि जिन्देगी में पहली बार मैं ऐसी स्थिति में थी कि किसी मर्द पर मैं हुकूमत चला सकती थी मैंने महिसूस किया कि तुम वो पहले मर्द हो जो मुझे इस तरह ठुकरा कर नहीं जा सकता और इस सिलसिले में तुमारे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं है कैसी उत्तेजना जनक बात है तुम्हारे गले में फंदा बड़ा है और तुम चाहे जैसी भी कठिन कोशिश करो तडपो, छट पटाओ मगर इससे मुक्त नहीं हो सकते तुमने मुझे शादी करने का वादा किया था इस बात से मैं प्रसंद थी हाला कि मैं जानती थी कि इसमें शादी वाली जैसी कोई बात नहीं होगी लेकिन इससे मुझे सुरक्षा हासिल हो सकती थी सुरक्षा जो मुझे पहले कभी नहीं मिल सकी थी जिसकी मुझे सब्जरुवत थी तुम्हारे पास बेन को धोका दे कर लिए गए पचास अजार डॉलर है वेल क्यों मैं तुम्हारी पार्टनर बनने जा रही हूँ इसलिए मैं उनमें से 25,000 चाहती हूँ मैं इससे जादा रगम की भी मांग कर सकती थी और तुम इससे इंकार भी नहीं कर सकते लेकिन मैं ऐसी नाइंसाफी नहीं चाहती मैं बराबर आधा हिस्सा चाहती हूँ और लेके रहूंगी फिलास्तिती ये है अगर तुमने मेरे साथ सलीके से बरताव किया होता तो ये सब कुछ बिल्कुल नहीं होता हम दोनों आपस में खुश रह सकते थे जैसा कि तुमने वादा किया था हम लंदन, पैरिस और रोम की सेर पर निकल गए होते अब हम एर टेक्सी के धंदे में बराबर के हिस्सेदार के रूप में काम करेंगे तुम ग्रैना और नाम के उस नड़की को बता दोगे कि तुमने अपनी पत्नी के साथ मिलकर छोटे पैमाने पर लेकिन स्वतंत्र रूप से दंदा सुरू करने का फैसला कर लिया और तुम्हें उसकी मदद की जरूरत नहीं है ना ही उसके प्यार की और उसके बाप के प्रभाव की मैं तुम्हारे चुनून को दुरुस्त कर सकती हूँ हैरी पहले कुछ सेकेंड जब तक ग्लोरी बोलती रही थी हैरी को तिर्वक्रोत की जलन से अपना इदम घुटता सा लगा लेकिन जब ग्लोरी ने अपनी बात फतम की तो उसे लगा कि वो सचमुशी जाल में फसा हुआ था वो भी कैसा मुर्ग था कि इस और उसने ध्यानी नहीं दिया कि ऐसा कुछ भी हो सकता है वो ग्लोरी पर हुक्म चलाने का आदी हो चुका था कि उसके दिमाग में ये सूजी नहीं सका कि ग्लोरी उसे ब्लैक मिल भी कर सकती थी तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती ग्लोरी वो निराज़स्वर में बोला ये नहीं चल सकता मुझे तुमसे घृणा होने लगीगी क्या तुम इसके बावजूद मेरे साथ रहना चाहोगी क्यों नहीं उसे घूरते वे ग्लोरी ने कहा मैं क्यों परवा करूँ तुम्हे पहले भी कौन सी महबबत थी मुझसे अब मैं खुछ समझ सकती हूँ कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं चाहो तुम उसे नफरती करते रहो इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता और तुमें भी नहीं पढ़ना चाहिए मैं तुमसे इसलिए शादी कर रही हूँ क्योंकि इससे मेरी सुरक्षा बढ़ जाएगी तुम अगर किसी दूसरी औरत के चक्कर में पढ़ गए तो मैं तुमें तलाग दे दूँगी और तुमसे हर जाना वसूल करूंगी मेरे पास 25,000 डॉलर भी होंगे मैं कुछ बदलाव चाहती हूँ अपने भले के लिए कुछ ऐसा जिसे मैंने पहले कभी नहीं किया था हाँ मैं समझ रहा हूँ खुद को सहियत करते हूए है हैरी ने का लगता है तुमने पका फैसला कर लिया है क्या तुम इस बारे में इत्ती निस्चित हो बिल्कुल निस्चित हो मान लो मैं तुमें तीन अजार डॉलर देता हूँ क्या तुम मेरा पीछा छोड़ दोगी और यहां से चली जाओगी कताई नहीं मैं अपनी शर्ते नहीं बदल सकती कल सुबह तुमें शादी के लाइसंस के लिए इंतजाम करना होगा इसके लिए हफता भर लगेगा लेकिन मैं इंतजार कर लूँगी इस भीज तुम किसी ऐसे आदमी की तलाश करोगे जो एर टेक्सी के धंदे में तुमसे पार्टनर्शिप खईदने में दिल्चस्पी रखता हो मैं भी कोशिश करूँगी अगर हमें यहां कोई नहीं मिला तो हम दूसरी जगे चले जाएंगे तुम वेस्ट नैशनल बैंक में मेरे नाम से 25,000 डॉलर ट्रांसफर करवा दोगे कल सुबही हमें यह मोटल छोड़ देना होगा और रहने के लिए कोई सस्ती सी जगे तलाश करनी होगी हम एक बंगला किराय पर ले सकते हैं कल उसकी तलाश मैं कर लूँगी गलोरी खड़ी होगी क्या अब हम डिनर कर लें तुमने कहा था कि तुम्हें भूक लग रही है हैरी ने अपनी आगरी गोली इस्तिमाल की अगर तुमने मुझे पुलीस के हवाले कर दिया तो तुम भी तो इसमें फस जाओगी मेरी साहता करने के जुर्म में तुमें भी दस साल की सजा हो सकती है गलोरी उसकी बगल से चलकर दर्वाजे के पास पहुंची क्या तुम सोचते हो कि मैं फिक्र करूंगी मेरी जिन्देगी का अब यही मकसद रह गया है तुमें प्राप्ट करना अगर मैं यह नहीं कर सकी तुम मुझे कोई परवान ही कि क्या होता है दस साल की कैश से मेरा कुछ नहीं आता जाता मेरी जिन्देगी वैसे भी अब तक कोई फुसकवार नहीं थी मुझे दस साल की सजा हो सकती है लेकिन तुमें तो फांसी का फंदा मिलेगा उसने दर्वाजा खोला गले में फंदा पड़ा हुआ है तो ग्लोरी ने कहा मैं तुमें किसी सुरत में बक्स नहीं दूँगा हो सकता है ग्लोरी बोली लेकिन जब तक तुमें इसका अंजाम याद रहेगा तुमें ऐसा कुछ न करने में ही अपनी भलाई समझोगे ठीक है लेकिन मुझसे किसी रहम की उमीद मत करना इसमें थोड़ा वक्त लग सकता है मगर तुम याद रखोगी कि क्या हुआ था इस बारे में किसी गलत फहिमी में मत रहना खिड़की खुली है ग्लोरी ने सर्द आवाज में कहा कोई सुनन न ले फिर वो बाहर निकली और अपने पीछे दर्वाजा बंद कर लिया ज्यों ही ग्लोरी केविन से बाहर निकली बोर्ग अंदेरे में दुबग गया ग्लोरी उसके बिलकुल करीब से गुजरते हुए और इस्तरा गी और चली गई मगर उसे देख नहीं पाई बोर्ग ने टोपी पीछे की और खिसका दी हैरी को खत्म कर देना इस वक्त बहुत आसान था लेकिन उसे कोई जल्दबाजी नहीं थी उसे मियामी पसंद आने लगा था और वो कुछ दिन और वहां ठहरना चाता था उसे दिल्चस्पी हो रही थी कि ग्लोरी के चुंगल से बच निकलने के लिए हैरी कौन सा कदम उठाता है हो सकता है वो कोई उपाय निकाल ले केविन के अंदर हैरी निश्चल बैठा रहा था चेहरे पर पसीने की बूंदे छलक रही थी और दिल जोरों से धड़क रहा था कहीं शनी सी हालत में रहने के बाद उसने एक सिग्रेट सुलगाई और विस्तर पर लेट गया वो छटकी और ताक रहा था मगर दिमाग तीजी से काम कर रहा था जोन को वो क्या बता है उसे अपको समय के लिए जोन को अपने बाप से बात करने से रोकना होगा इस थिती में उसके बाप से बात करना दुर्भागे जनक सावित हो सकता है अगर गलोरी ये सोच रही है कि वो उसके रास्ते की रुकावट बन सकती है तो वो भारी गलती कर रही है अब कोई भी उसके रास्ते का रोड़ा नहीं बन सकता उसे जोन से प्यार हो गया था संभवदर सिग्री शादी का आउसर भी निकलाए जोन को विरासत में अपने बाप की बेशुमार दौलत मिलने वाली थी हैरी की तो जिंदेगी ही बदल सकती थी उसके पास अपना वैवसाय होगा खुबसूरत प्यारी सी पत्नी होगी और इतनी दौलत होगी जितनी वो संभाल सकता है ग्लोरी इसमें बाधा उत्पद नहीं कर सकती उसके दिमाग में अब इसका एकी हल सूज रहा था ग्लोरी का मुँ हमेशा के लिए बंद कर देना होगा वरना उसे जिंदेगी भर उसकी उंगलियों के इशारे पर नास्ते रहना होगा और वो ऐसा कते नहीं चाता था ग्लोरी के कतली के विचार से वो तनिक भी नहीं घबराया गबराट के मुकाबले उसकी भविश्य की आकांगशाय भारी पढ़ रही थी एक और कतल उसके लिए अप कोई माइने नहीं रखता था या तो ग्लोरी की जिन्देगी होगी या फिर उसका अपना भविश्य जब ग्लोरी बोल रही थी तब ही उसने ये बात सोच ली थी उसने फैसला किया कि वो जरूरी का मुँब बंद कर देगा उसने इसी लाइक बत्तमीजी की थी पांच मिनट तक उसी हालत में पढ़े रहने के बाद वो एक आएक बिस्तर से उचल कर खड़ा हो गया उसने सिगरट मसल कर फैंक दी दर्वाजा खोला और बत्ती बुझा कर बहार निकल गया रास्ते के उस तरवच की तरह प्रकासित रहस्तरा में बैठी ग्लोरी को वो देख सकता था वो समुद्र थटकी और एक खिड़की के पास बैठी हुई थी एक बेटर उसे सर्व कर रहा था और उससे बात कर रही थी हैरी ओफिस की और लपका टेलिफून बुक्स से उसने हावर्ड क्रेनोर के निवास्तान का नंबर प्राप्त किया और पेबूत के अंदर भुझ गया दर्वाजा बंद करने के बाद उसने नंबर डायल किया एक मरदाना आवाज सुनाई दी मिस्टर हावर्ड क्रेनोर का निवास्तान क्या आप मिस्ट क्रेनोर को बता देंगे कि ग्रिफिन उनसे बात करना चाता है थोड़ी देर होल कीजिए सर कुछ देर की चुप़ी के बाद जोर की आवाज आई हेलो हैरी हैरी तनकर खड़ा हो गया हेलो जॉन आवाज में संतुलन मनाय रखने की बेकार कोशिश करते हुए हैरी ने कहा तुमारा विचार ठीक निकला मैं याँ थोड़ी गड़बड़ी में पढ़ गया हूँ वो सीधे तरीके से मानने को तयार नहीं है ओ डार्लिंग मुझे अफसोस है क्या मैं कुछ कर सकती हूँ नए इसे मैं संभाल लूँगा लेकिन इसमें जल्दबाजी नहीं कर सकता वो अधिक पैसे चाती है सुनो अभी अपने डाड़ी के साथ तुम बात मत करो हो सकता है मुझे उसकी सोची गई रकम से जाता देनी पड़े और इस प्रकार उसे पीछा छोड़ाने में मेरी पूंजी भी कम हो जाएगी उसे हमारे संबंदों की भनक पड़ गई है जोन बैतर होगा जब तक वो चली नहीं जाती हम आपस में ना मिले मैं उसे अपने विरुद नहीं बनाना चाता तुम समझ रही हो ना मुझे मालूम था हैरी क्या मैं उसे बात नहीं कर सकती मैं जानती थी कि वो जरूर कोई बखेडा खड़ा कर देगी नहीं तुम अलगी रहो तो ठीक है हैरी बोला मैं इसे निपट सकता हूँ सिर्फ कुछ अत्रिक पैसो का सवाल है उसे दे दूँगा तो वो चली जाएगी ठीक है डार्लिंग जब तक तुम नहीं कहोगे मैं डैडी से बात नहीं करूँगी इस विसे में हम कब मिल रहे हैं तो उसके चाते ही मैं तुम्हें फोन करूँगा शायद एकिया दो दिन लगे मुझे अफ्सोस है डार्लिंग साफधानी से काम लेना तुम फिक्र मत करो मैं तुम्हें फोन करूँगा स्विटी हैरी बूस से बाहर निकला रास्ते के दूसरे गिनारे पर एक पाम के नीचे रेट पर जाकर बैट गया और सिग्रेट सुलगाने लगा बीजगस की दूरी पर अपनी कार में बैटे बॉर्ग ने हॉलेश्टर से अपनी गन निकाली और हैरी के सिर का निशाना साधने लगा निशाना इतना चुक साबित हो सकता था कि वो बड़ी मुश्किल से स्वैम को ट्रिगर दबाने से रोक पाया इस बात से बेखबर कि वो मौत से फिर एक धड़कन की दूरी पर है हैरी मन में सोच रहा था कि गलोरी से पीछा चुड़ाने के लिए उसे अब एक फुल प्रूफ योजना तैयार करनी पड़ेगी पर इस्तितियां उसके अनुकुल पढ़ रही थी ये मियामी में नए नए आये थे और उन्हें याँ कोई नहीं जानता था जोन तो यही समझती रही की कि गलोरी सहर छोड़कर चली गई है गलोरी का अपना कोई रिस्तिदार या दोस्त नहीं था जो ये जानना चाहे कि उसका क्या हो गया है ये बात महत्त पूंड थी अगर कोई रिस्तिदार हो तो लाजमी है कि वो पूरी स्तैकी का शुरू करवा देगा गलोरी तो नितान तकेली थी ये फिक्र करने वाला कोई नहीं था कि वो जंदा है या मर गई लेकिन फिर भी पूरी साफधानी पर अतनी जरूरी थी वो खून के इगिलजाम से तो बच निकला है उसे किसी भी हालत में इस दूसरे मामले में कोई गलती नहीं करनी चाहिए वो लाज को कहा ठिकाने लगाए इसी बात से सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो गई वो एक घंटे से जादा वहाँ बैठा सिगरेट के कश लगाता हुआ सोच विचार करता रहा अंत में वो खड़ा हो गया और कपडो से रेज जाड़ कर वापस मॉटल किया और लोटने लगा वो क्विक स्नेक बार में गया और उसने एक सेंड़िच खाते हुए फिर से इसी योजना पर विचार करने लगा इसमें जोकिम तो था मगर ये स्वभाविक बात थी कम से कम ये इतनी उलजन पूर और कोई खास कठिन नहीं थी लेकिन क्या ग्लोरी सतर्क हो जाएगी क्या उसे ये संदेय हो जाएगा कि वो उसे हमेशा के लिए चुप करवा देने का प्रैतने कर सकता है सबसे पहले तो उसे ये करना होगा कि ग्लोरी के दिल से कैसे भी संदेयों को निकाल दूर करना होगा अगर वो ऐसा कर सका तो बाकी का काम बिलकुल आसान हो जाएगा उसने बार्मेन से उस इनाके का बड़े स्केल का नकसा मांगा बार्मेन ने उसे नकसा दे दिया और वो बीस मिनट तक उसका ध्यायन करता रहा फिर उसने ड्रिंक खतम किया नकसा वापस दे दिया पैसे चुकाए और वापस अपने केविन में लोट आया केविन के अंदर बत्ती जल रही थी और उसे परदे पर ग्लोरी की परचाई भी दिखाई दे रही थी जो ही केविन के अंदर दाकिल होकर उसने अपने पीछे तरवाजा बंग कर लिया बोरकार से बाहर निकला और साफधानी पुर्वक चलते हुए खिड़की के पास अपनी पहले वाली जगे पर आकर खड़ा हो गया ग्लोरी नाइट ड्रेस पहन रही थी एक पल के लिए हैरी को उसके गोरे बतन की एक जलक मिल गई फिर सिल्क के वस्तने ने उसे ढख लिया उसने हैरी की और नहीं देखा मगर ड्रेसिंग टेबल के सामने जाकर बालों में ब्रश फेरने लगी हैरी ने अपना कोट उतारा कमीस का बटन खोला और टाई की गांट धी लीगी ग्लोरी ग्लोरी ने कुछ नहीं का उसकी और देखें बिना बालों में ब्रुश फेरती रही मैं माफी चाहता हूँ हैरी बोला मैंने तुम्हारे साथ बहुती बुरा वेवार किया मुझे सच मुछ बहुत अफसोस है इसके लिए ग्लोरी के हाथ रुक गए और उसने हैरी की और देखा उसकी बड़ी बड़ी काली आँखें सीधे उसे घुर रही थी इसका वास्तम में क्या मतलब हुआ उसने पूछा मैं काफी देर से बार बेटा विचार करता रहा था हैरी डिका और एक सीगरेट सुल गई मुझे मालूम नहीं मैंने क्यूं तुम्हारे साथ ऐसी बाते की और ऐसा वयवार किया तुम ठीक कह रही थी गलोरी मैं हर प्रकाससे तुम्हारा रुणी हूँ मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा वयवार किया इसका मुझे गहरा अफसोस है उस छोगरी ने मेरा दिमाग खराब कर दिया था उसके प्रकट होने से पहले मेरी नजरों में तुम्हारे सिवाय और कोई लड़की नहीं थी ये तुम जानती हो अब मैंने गहराई से उसके बारे में विचार किया और महसूस किया कि मैं कितना बेवकुक बन गया था तुमने उसके बारे में ठीक का था कि वो एक शणिक आकरशन की चीज़ के अलावा और कुछ नहीं उसके बाप की दौलत से मेरी आखे चौन्दिया गई थी लेकिन अब मैं महसूस कर रहा हूं कि उसका बाप मुझे कभी अपनी बेटी और दौलत के पास पटटने भी नहीं देगा वो अपने उंगलियों से बाल सहलाने लगा तुमने मुझे जबरदस जटका दिया है ग्लोरी मुझे इसी की ज़रुरत थी मैं जानता हूं किसी बाहरी आदमी की मदद के बिना भी हम दोनों मिलकर ये काम अच्छी तरह कर सकते हैं मैं तुम अब दोबारा कभी नहीं होगा हैरी मनी मन सोच रहा था इसे निगर ले चालाक कुतिया अगर तुम्हें यकीन दिलाने के लिए काफी नहीं है तो मैं और उपाय का प्रयोक करूंगा ठीक है हैरी उसकी और देखे बिना ग्लोरी ने कहा मुझे ये जानकर बड़ी खुशी ह ग्लोरी है कि तुम अब इसे इस धंक से मैसूस कर रहे हो तुमने भी मुझे जटका दिया था शायद हम दोनों को इसकी जरूरत थी हाँ हैरी को फिर से गुस्सा चटने लगा वो बड़ी कटना इसे ये भाशन कर सकता था मगर ग्लोरी पर इसका कोई प्रभाव नहीं पढ रहा था उसे उम्मीद थी कि ग्लोरी इन बातों से पिगल जाएगी लेकिन उसका चेहरा पहले जैसा कठोर और भाविन बना रहा अब हम क्या करने जा रहे हैं तुम मुझसे जिंदेगी भर इसी तरह रूठी रहोगी क्या ये सब अब कभी नहीं होगा मैं वादा करता हू ग्लोरी ने ब्रूच नीचे रख दिया और आइने में अपना चेहरा देखने लगी और मैं भी दुखी और शर्मिंदा हूँ कि मैंने तुम्हें धंकी दी उसने कहा मैं तुम्हें प्यार करती हूँ तुम मेरी नजरों में दुनिया के किसी भी मर से कहीं जादा महत्वर र आते हुए हैरी बोला मुझे खुशी है कि बाग डर तुम अपने हाथ में ले रही हो ग्लोरी तुम हमेशा मुझस से बढ़कर चतुर साबित होती आई हो काफी सोच विचार के बाद मैं भी इसी नतीजे पर पहुँचा हूँ कि अपनी सुरक्षा की दुरुष्टी से हमे इसमें अपने सामान के साथ जा सकते हैं मैं जोसता हूँ नियो औरलिंस की और चले तो ठीक रहेगा तुमारा क्या ख्याल है यहरी का तुरुप का पत्ता था और वो इसकी प्रतिक्रिया देखने के लिए ग्लोरी को गौर से देखने लगा वो सोच रहा था कि ये बात ग्ल जी ट्रांसफर करवा लूँगा और 25,000 डॉलर तुमारे नाम करवा दूँगा ये रकम तुमारे पास ही होनी चाहिए ग्लोरी उसके होटों में एक चोड़ी तता मौक मुसकान पैल गई फिर हम सही माइनों में पार्टनर बन जाएंगे कैसा लगा ग्लोरी ने जट से अप सो जाएं हैरी बोला कल हमें बहुत सारे काम करने होंगे ग्लोरी उसके समीप से होकर बिस्तर की और बड़ी तो उसने उसे पकड़ कर अपनी और खीचा सब कुछ बिल्कुल ठीक तरीके से हो जाएगा बेबी वो बोला तुम इंतिजार करो और देखती रहो हम एक नई सुर जाये इसे मैं इतनी जल्दी नहीं भूल सकती हाँ मैं समझ रहा हूं कि तुम कैसा मैसूस कर रही हो लेकिन सब ठीक हो जाएगा हैरी उसे बिस्तर पर लेटते हुए देखता रहा फिर उसने जल्दी जल्दी अपने कपड़े उता रहे पाईजामा पहना और दूसरे बिस् तरपर स्थिर पड़ा तेजी से सोच रहा था उसकी उम्मीद के मुताबिक काम आसान तो नहीं हुआ लेकिन कम से कम वो मियामी छोड़ने को तैयार हो गई थी जो कि उसकी योजना का खास हिस्सा था सुबह उसे काफी साफधानी से काम लेना होगा अगले दिन रात तक वो उससे हमेशा के लिए छुटकारा पालेगा अपना व्यवसाय सुडू करने के लिए खास कर जौन से मिलने के लिए आजाद हो जाएगा और इस बाद पूरी तरह सुरक्षित तरीके से काफी देर बाद हैरी को नीद आई सुबह पोफटने के समय किसी आवाज से उसकी नीद खुल गई तो उसे सुनकर वो सन रह गया ये गलोरी के सिसकने की आवाज थी दूसरे दिन सुबह 11 बजे तक हैरी एक 1945 ब्यूक सेलून कार खरीच चुका था वो कार ड्राइब करता हुआ शहर के बीच के पार्किंग लॉट पे जा पहुँचा और कार वहाँ पार्क कर दी फिर एक हार्डवेर श्टोर में जाकर उसने छोटे हत्ते का एक बेलचा खरीदा कार के पास लोटकर उसने बेलचा डिक्की में रखा और उसमें ताला लगा दिया बोर्ग उसे पंद्रे गच की दूरी पर था बेलचे का अर्थ वो समझ चुका था ग्लोरी की शर्ते और उन्हें मान लेने के हैरी के अंदाज से वो अनुमान लगा चुका था कि हैरी उसे खत्म कर डालने के चक्कर में है बेलचे को देखकर उसका अनुमान विश्वास में बदल गया उसने हैरी को कार के टूल किट से एक भारी रेंच निकाल कर ट्राइवर के दर्वाजे के साइट पॉकेट में चुपाते देखा फिर हैरी कार ड्राइव करता हुआ वापस मोटल किया और लोटा बोर्क को ये मालुम था कि हैरी की स्थरफ जाने का इरादा रखता है अते उसने मोटल तक उसका पीछा नहीं किया वो अपनी कार में बैट कर साइट रोट से होते हुए मुख्य सड़क पर निकलाया और एक जगे कार खड़ी करके प्रतिक्षा करने लगा ग्लोरी अपना सूटकेस बंद कर रही थी उसने हैरी का सूटकेस भी पैक कर दिया था आओ और देखो कि मैं क्या चीज़ खरीद लाया हूँ और तुम्हें पसंद आई तो मुझे बता रहा हैरी अपनी आवाज को किसी तरह मित्रता पूरवक बनाते हुए बोला और ग्लोरी की प्रतिक्रिया लक्ष करने लगा ग्लोरी ने दर्वाजे पर आकर कार की और देखा तो उसका चैरा खिल उठा था कार के पास आकर दोनों ने उसका निरिक्षन किया फिलाल इसी से हमारा काम चल जाएगा हैरी बोला बाद में जब सफल था हमारे हाथ लग जाएगी हम दूसरी कोई अच्छी सी नई कार खईद लेंगे मेरे ख्याल में ये भी अच्छी ही है ग्लोरी ने कहा उसने कार की टिक्की खोलने की कोशिश की मगर वो नहीं खुली इसका ताला खराब है हैरी ने कहा इसे बेचने वाला इसे ठीक करवा देना चाता था लेकिन मेरे पास समय नहीं था इसे बाद में ठीक करवा सकते हैं सूट के सम पिछली सीट पर रख सकते हैं उसने दोनों सूट के सकार की पिछली सीट पर रख दिये ग्लोरी अपना हैंड बैग और हैट लाने के लिए वापिस कमरे में लोट गई हैری दर्वाजे पर खड़ा उसे हैट पहनते देख रहा था अचानक ग्लोरी ने उसकी और देखा तुम मुझसे अब नाराज तो नहीं हो ना हैरी ग्लोरी ने पूछा नहीं मैं नाराज नहीं हूँ जो हुआ उसे भूल जाओ हैरी जबरन मुस्कुराया तुम समझ गए हो मैं क्यों भूल जाओ उसे हैरी बोला उसे मालूम था कि इस समय आगे बढ़कर उसे ग्लोरी को अपनी बाहों में ले ले लेना चाहिए था लेकिन वो उसके साथ जो कुछ करने जा रहा था उसे याद कर वो वैसा नहीं कर सकता वैल आओ बेवी यहां से चल दें इस जगे से मुझे नफरस्सी होने लगी है ग्लोरी उसके पीछे पीछे कार तक कहुँची हैरी ड्राइविक सीट पर बैठ गया और ग्लोरी उसकी बगल में हैरी ने इंजन स्टार्ट कर दिया यह यात्रा बड़ी सुखा दोगी गेर डालते हुए हैरी ने कहा हम कुछ खुपसर जगों से गुजरने वाले हैं रात हम टंपा में गुजारेंगे मैं हमेशा से वहां जाने की इच्छा करता था वहां सिगार बनते हैं और सापो को डिबा बंद किया जाता है वे बाते करते हुए US 27 राजमार्क से एवरक लेट्स नैशनल पार्क की और बढ़ने लगे जब हैरी बाते करते हुए उस इलाके की जानकारी ग्लोरी को दे रहा था कि बगल से होकर वे आगे बढ़ गए मगर उन्होंने उस तरफ ध्यान नहीं दिया अगले एक खेंटे में वे उस जगे पहुँच गए जहांसे दलदली जमीन की और जाने वाली सड़क अलग होती थी जल्दी वे टामियामी कैनाल के किनारे किनारे आगे बढ़ रहे थे हाईवे मरे हुए सापो से भरा बढ़ा था जो रात को दलदली जमीन की ठंड़क से बचने के लिए गरम सड़क पर निकलाये थे और भोर ट्रेफिक के नीचे कुछले गए थे गिद्दो का जुंड उने लेकर छीना जप्टी कर रहा था जब व्योक उनके बिल्कुल करीब पहुँच जाती तब युए शोर मचाते हुए उड़ जाते थे ग्लोरी जुर जुरी लेती हुई कंदे सी कोड़ने लगी कैसा भहेंकर दृश्य है नहीं? हाँ हैरी ने कहा लेकिन ये सवभाविक बात है सापो को सड़क पर नहीं निकलाना चाहिए था गिद्दो को देखकर वो सोच रहा था कि उसने बेलचा वैरती खरीद लिया था अगर वो ग्लोरी की लाश को कहीं जाड़ियों में डाल देता तो एक घंटे बाद हड़ियों के सिवा कि दूसका कुछ भी नहीं चोड़ेंगे उसे अपनी गर्दन में थंडा पसीना बैता मैसोस होने लगा उसने योजना बनाई थी कि ग्लोरी के जिर में वार करेगा और उसे नेपल्स के टटियर कार में ठंडा कर सकता था फिर थोड़ी देर इंतजार करके ट्रैफिक के ओजल होते ही वो उसे जाड़ियों तक ले जा सकता था उसे जादा दूर ले जानी की जरुवत नहीं थी सिफ रास्ते के उस तरफ नजरों से दूर फिर वो बड़े मजे से गिद्धो का भोजन बन जाएगी उसने ड्राइविंग मीरर में देखा पीछे एक कार आ रही थी लेकिन कार के पीछे काफी दूर तक सड़क बिल्कुल खाली थी उसने सामनी की और देखा एक चोथाई मील आगे एक ट्रक रेंगते हुए आ रहा था उसके अलावा कोई ट्रैफिक नहीं था उसने पिछली कार को आगे बढ़ जाने देने के लिए अपनी रफतार कम कर दी वो कार काफी तेज रफतार में थी हवा का तेज जोंका मारती हुई जटके से आगे बढ़ गई पीछे से आ रही खड़खडाड सुन रही हो हैरी ने कहा लगता है पीछे कुछ धीला पड़ गया है मुझे तो कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा उसने रफतार बिलकुल धीमी कर दी ट्रक अप तेजी से इस और बढ़ रहा था इससे पहले की हैरी कुछ कर पाए वो उसके करीब पहुंच सकता था और हैरी मनी मन उसे कोसने लगा उसने फिर से ड्राइविंग मीरर में देखा पीछे की सड़क बिलकुल खाली थी शायद मुझे कोई गलत फैमी हो गई थी उससे अपनी आवास तिर बनाए रखने में कठिना ही हो रही थी उसके माथे पर पसीने की पून छलक आई थी और दिल जोरों से धड़क रहा था उसने गैस पैंडल पर पैर का दबाव बढ़ा दिया और कार जटके से रफतार पकड़कर आगे बढ़ गई ताकि जल्दी से ट्रक क्रॉस कर सके ट्रक धर धड़ाते होए गुजरा तेजी से आगे आगे पीछे देखकर हैरी को पता चला कि अब सड़क दोनों और से चार मिल तक बिल्कुल सुनसान थी उसने जोर से ब्रेक दबाया और सड़क के किनारे कार रोग दी जरा पीछे जाकर देखो लगता है बंपर एक तरफ से उखड़ गया है क्लोरी ने दर्वाजा खोला मैंने तो कुछ भी नहीं सुनाया रही देख तो लो उसकी आवाज तीक ही होने जा रही थी मगर उसने समय रहते उसे दबा दिया उसने दर्वाजे के साइट पॉकेट में हाट डाला और उसकी उंगलिया रेंच के गिर्द कस गई जो ही क्लोरी कार के पीछे की तरफ गई दर्वाजा खोल कर वो भी उत्तर पड़ा और पीछे की तरफ आया उसने सुचा यही मौका है तेजवार से उसे बेहुश कर देना है फिर उसे उठा कर छाडियों के पीछ ले जाना है वहाँ उसे वो खत्म कर सकता है रेंच वाला हाथ वो पीट पीछे चुपाए हुए था यहां तो कुछ भी डिला नहीं पड़ाया ग्लोरी ने का लगता है तुम्हें वहम हो गया था हैरी वो हैरी के और मुखी यह उसे देख रही थी हैरी उससे नजरे नहीं मिला जका नीचे जुक कर वो बंपर को हिलाने लगा अजीब बात है वो बोला आवाज बहुत दूर से आ रही थी मुझे तो आवाज बिलकुल क्या आप चले हैं हाँ उसे ग्लोरी के मुड़ने का इंतजार था उसने रेंच इत्ती जोर से पकड़ रखा था कि उसकी उंगलिया दुखने लगी थी जो ही वो मुड़ा उसने देखा एक कार तेजी से आ रही थी और वो अपना हाथ प्रहार करने के लिए उठाते उठाते रुख गया वो कार गोली की तरह उनकी तरफ आ रही थी ग्लोरी कार के दर्वाजे तक पहुँच चुकी थी उसने दर्वाजा खोल लिया हैरी काप रहा था मगर उसने रेंच को छिपा लेने की समझदारी दिखाई थी वो स्पोर्ट्स कार उनकी बगल से धूल उड़ाती हुई आंधी की तरह गुजर गई हैरी ने रेंच अपनी ही पॉकेट में खोंस लिया और आगे बढ़कर ग्लोरी की बहाँ पकड़नी और उसे अंदर बैठने से रोक लिया जरा ठेरो एक बड़ासा तेल का ट्रक मोड़ पर आता दिखाई दिया और घर गराते हुए उनकी और बढ़ने लगा हैरी ने सोचा ग्लोरी से इस सड़क पर पीजा चुड़ा सकने की बात सोचकर उसने बड़ी बेफुवी का परिचे दिया था लगता था ये सड़क ट्रैफिक से खाली होने वाली नहीं थी थोड़ी देर रुख जाओ वो बोला मैं थोड़ी दर जंगल में घूमना चाता हूँ कार में बैठे बैठे टांगे अकड़ गई है आओ थोड़ी दर टांगे सीथी करें नई वो उसकी बाँ जटकते होए बोली मैं वहाँ नहीं जाओंगी वो तो सापों से भरा पड़ा होगा वो तेलवाब ट्रक उनके करीब आकर रुप गया ड्रैवर ने खिड़की से सिर बाहर निकाला मैं डैनब्री सर्विस टेशन ढूंड रहा हूँ वो इंजिन के शोर के बीच में चिलाया क्या वो इसी रास्ते पर है ग्लोरी कार के अंदर बैठ गई और उसने दर्वाजा बंद कर लिया हाँ उसे धीरे से काली देते हुए हैरी ने कहा लगबग तीन मी लागे ट्रक ड्रैवर ने हाथ हिलाया और ट्रक आगे बढ़ा दिया काफी देर तक हैरी निस्चल फढ़ा रहा फिर धीरे से चल कर कार की दूसरी और चला आया उसने स्वयम से कहा अब ये काम उसे टटिये रास्ते पर ही करना होगा या कार रोक कर उसने भारी गलती की थी मैं तो सांपों के वारे में भूली गया था वो बढ़ बढ़ाते हुए कार में बैठ गया जंगल जरूर सांपों से भरा बढ़ा होगा लोरी बोली सड़क कहीं ये आल है तुम ठीक कह रही हो हैरी ने कार आगे बढ़ा दी नेपलस महुचने के लिए उन्हें वहां से आगे सौ मिल ड्राइव करनी पड़ी सड़क का नहर की और का हिस्सा जंगली चीडियों से भरा बढ़ा था हैरी जो जो कार आगे बढ़ाता जा रहा था त्यों त्यों आसपास के नजारे बदलते जा रहे थे अब वे घने चंगल के बीच से गुजर रहे थे जब तब उन्हें सेमिनोन लोगों के गाउं दिखाई दे जाते थे जो एक दूसरे से बिलकुल अलग थलग बसे हुए थे बार्मेन के दिये नक्षे के अनुसार हैरी को मालुम था कि आगे किसी जगे से एक सड़क क्लियर सिटी की और अलग हो जाती है नक्षे के अनुसार वो इलाका सुनसान मालुम हुआ था हैरी को गलोरी से पिंट छुडाने के लिए वही जगे मुनासिब सुजी गलोरी आसपास के दुरुष्यों, पक्षियों के जुन और नहर के किनारे बैठे धूप ताप रहे जंगली कभूतरों को देखने में कोई होई थी जब वे रॉयल पाम हेमाक में पहुँचे तो हैरी ने कार की रफ्तार कम कर दी आगे किसी जगे वो दो रहा हो सकता है, जहां कोलियर सिटी के लिए उसे कार मोड देनी थी दस मिनट के ड्राइविंग के बाद उसे वो दो रहा दिखाई दिया मुख्य सड़क की दाई और छोड़कर उसने कार उस सड़क पर डाल दी एक मिलागे बढ़ने के बाद अचानक लोरी ने बूझा ये क्या, हमें मुख्य सड़क से नहीं चलना चाहिए था कोई बात नहीं, हैरी ने तुरन तहा इस और का इलागा काफी दिल्चस्प है देखो, हम कैसी जगे पर आ गये हैं कभी यां जरूर क्लेम कैनिंग प्लांट रहा होगा फिर ये सड़क आ गया कर फिर से मुख्य सड़क से जुड़ जाती है सड़क के दोनों और का दुरिश्य, अब काफी सुहावना लग रहा था समुदर तटका इलागा, बिल्कुल सुन्सान, तता एकांट मैं था हैरी ने कार की रफ्तार फिर धीमी की कितनी अच्छी जगे हैं ना, हैरी रूखे स्वर में बोला आओ, थोड़ी देर यहां रूख कर, समुदर में तैरते हैं मेरा कॉस्ट्यम तो सुटकेस में बिल्कुल नीचे है ग्लोरी ने कहा, कॉस्ट्यम की क्या जरूरत है यहां मेरे सिवा तुमें देखने वाला और कौन है उसने एक पाम के पेड़ के नीचे ले जाकर कार रोग दी आओ, तैरने जले ग्लोरी कार से उतरी और रेद पर अपने कदमों के निशान छोड़ते हुए समुदर की और बढ़ने लगी हैरी धड़कते दिल से काफी देर उसे देखता रहा अचानक उसे ऐसा मैसुस होने लगा जैसे दुनिया में सिर्फ वेही अकेले प्राणी है समुदर तट का लंबा वो तनहा इलाका पीछे की और घना जंगल नीला आस्मान, तेज धूप और चारो और फैला सन्नाडा यही तो वो जगे थी इससे ज़्यादा मुनासिब जगे और कोई होई नहीं सकती थी उसने हाथ पीछे करके रैंच को कसकत पकड़ा फिर उसने कार का दर्वाजा खोला ग्लोरी उसकी और पीट किये समुदर की और देख रही थी हवाओ के तेज जोंके से उसके कपड़े जिस्म से चिपक गए थे समुदर तट मीलो तक फैला हुआ था और दूर दो तर जीवन का कोई चिन्न नहीं दिखाई दे रहा था तेज धूप में समुदर की सतय आईने की तरह चमक रही थी हैरी गार से उतर पड़ा अगर ग्लोरी चीक भी उठी तो उसे सुनने वाला वहाँ कोई नहीं था उसने ही पॉकेट से रैंच निकाल लिया और धीरे धीरे ग्लोरी की तरह बढ़ने लगा ग्लोरी स्थेर खड़ी लहरों को देख रही थी हैरी उसके पास पहुँचा तो उसने रैंच पीट पीचे चिपा लिया दिल हतोड़ी की तरह बज रहा था और मूँ सूखाया था अब उसे रोकने वाला कोई नहीं था उसे खत्म नहीं कर डाला तो उसके सामने दूसरा कोई उपाय नहीं था जब वो ग्लोरी के बिल्कुल करी पहुँचा तो अचारा को मुड़ गई और सीधा उसे घूरने लगी उसकी आँखों के भाव देखकर हैरी यूठी टक गया जैसे किसी इट की दीवार से टकराते टकराते बजगया हो वो फौरन समझ गया कि जो कुछ वो करने जा रहा था ग्लोरी सब जान गई थी उसकी आँखों में सक्त नफरत और निडर्दा के भाव देखकर हैरी को जैसे काट मार गया कहीं जड़ों तक वे एक दूसरे को घूरते रहे फिर ग्लोरी सांस्वर में बोली अब किस बात का इंतजार है तुमें हैरी उस पर प्रहार करना चाहता था मगर वो ऐसा नहीं कर सका अगर वो चिलाई होती अपने बचाव की कोशिश की होती या भागने लगी होती तो वो इस प्रकार का प्रहार कर सकता था मगर उसे स्थेर पर निर्भिक खड़ी देखकर वो जड़वत हो गया आगे बढ़ो वो बोली मैं जानती थी कि तुम यही करने का इरादा रखते हो करो मुझे कोई फिक्र नहीं तुम्हें मुझे धंकानी की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी करकस्पसवसाट सी आवाज में हैरी बोला तुमने खुद अपनी मौद बुलाई है अब वो रेंचवाला हाथ सामने किये खड़ा था क्या इसी से मारोगे ग्लोरी ने सांस्वर में पोच्छा कार की पॉकेट में ही चिपा रखा था तुमने उसकी निडर्ता और शांत वस्थेर आवाज से हैरी सक पका गया था उसने जबरन स्वायम को उस पर वार करने को उकसाया लेकिन निश्चल खड़ा उसे ताकते रहने के सिवा वो और कुछ न कर सका तुम पागल हो गई थी जो ये सोच लिया कि मुझ पर हुकूमत चला सकती हो डरावनी आवाज में वो बोला तुम मेरे रास्ते की रुकावट बन गई हो तुम क्या सोचती हो कि मैं हमेशा तुमारे अंगूठे से दबा रहना चाऊंगा मैं और जोन साधी करने वाले हैं जब वो बुढधा मर जाएगा उसकी सारी दौलत जोन की हो जाएगी इस प्रकार में करोडो का मालिक बन जाऊंगा क्या तुम सोच रही हो कि मैं तुमें इस सुनेरे अवसर पर रुकावटे खड़ी करने दूँगा या तो तुमारी मौत या मेरा भविश्य वो चाहता था कि वो घबरा जाए भागने की कूशिश करे ताकि वो उस पर प्रहार करने की हिम्मत जुटा सके लेकिन उसकी असाधारं स्थेर्था उसकी ठंडी तथा निडर दुर्ष्टी ने उसे बिलकुल नाकारा साबित कर दिया था बोर्ग जो ड्राइव करता हुआ बीच रोड तक पहुँचा था और कार को जाड़ी के अंदर छिपा दिया था इस वर्थ पाम के पेडों की ओड से ये द्रिश्य देख रहा था इस निर्जन था और गहरे सन्नाटे में उसे उन दोनों की सभी बाते साफ साफ सुनाई दे रही थी मैं तुम्हें मार डालने वाला हूँ एक कदम आगे बढ़ते हुए हैरी ने कहा तुम भागती क्यों नहीं खुद को बचाने की कोशिश क्यों नहीं करती मैं तुम्हें मार डालूंगा मैं तुम्हें नहीं रोक रही हूँ बगएर हिले डुले और उससे नजरे हटाए ग्लोरी ने कहा मैं जानती थी कि तुम यही इरादा रखते हो हाला कि इस पर यकीन करने में कटना ही हो रही थी कि तुम इतने नीच निकलोगे क्या तुम यह सोच रहे हो कि मेरे साथ शादी करने और दौलत में हिस्सा बटाने के तुमारे जूटे वायदे पर मैंने यकीन कर लिया था तुम इत्तिस पश्टा के साथ जूट बोल रहे थे जब तुमने मुझे जंगल की और ले जाने की कोशिश की थी तभी मैं समझ गई थी कि तुमारे इस गंदे दिमाग में कैसे इरादे पनप रहे हैं तुमारा खयाल था गिद तुमारे जुर्म को छुपा देंगे है या नहीं चलो अब तुम्हें तुमारे विल्कुल पास अकेली खड़ी हूँ तुमारे को कृत्यों को देखने वाला यहां कोई नहीं है फिर क्यों नहीं मुझे मार डालते हैरी तनिक भी नहीं हिला उसके चैरे से पसीना बैरा था और उसे कम कपी छोट रही थी मैं बताती हूँ तुमें क्यों नहीं मार डालते ग्लोरी नफरत भरे स्वर में बोलती गई क्योंकि तुम कायर हो ये मुझे तब ही पता चल गया था जब तुम्हारी अपनी अनमोल जिंदगी अबेफकूप बन गई थी तुम में तो इत्ता भी दम नहीं था कि जो शुरुआत तुमने की थी उसे खत्मे भी कर लो मैं तुमसे डर नहीं रही हूँ आगे बढ़ो और मार डालो मुझे तुम कमीने, नामर्थ मैं तुमें चुनोती दे रही हूँ मुझे पर वार करो हैरी ने रैंच वाला हाथ फुड़ा उपर उठाया फिर जलाट से भरकर उसने रैंच को हवा में उच्छाल कर फैक दिया रैंच हवा में लहराते हुए उस जगे जागिरा जहां से कुछी गस दूर पर बोर खड़ा था हाँ तुम्हारे सामने मैं हार गया हाफते हुए हैरी बोला इस सुरुआतों खत्म करने का दम नहीं है मेरा ठीक है मैं तुमसे शादी करूँगा तुम जो कहोगी वही करूँगा लेकिन जिन्देगी भर तुमसे नफरत करता रहूँगा अगर सारी दुनिया में तुम ही एक अगेले जिन्दा मरत रह जाते हो तो भी मैं तुमसे शादी नहीं करूँगी ग्लोरी की आवाज एक आएक तीखी हो गई तुमसे महबत करके मैंने बहुत बड़ी भूल की थी तुम्हारे लिए मैंने जो कुछ किया जो खत्रे उठाए तुम्हारे लिए तुम्हें इतना प्यार दिया इन सब के बावजो तुम इतने नीच और ऐसान फरामोश निकले कि तुम मुझे मार डालने को तैयार हो गए अगर तुम्हें थोड़ी सी हिम्मत होती तो तुम मुझे मार ही डालते अगर मैंने तनिक सी घबराट दिखाई होती तो मैं अब तक मर चुकी होती तूर हो जाओ मेरी नजरो से मैं तुम्हारी सूरत भी नहीं देखना चाती मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी और मुझे तुम्हारे पैसों की भी जरूरत नहीं है मुझे पैसे का लालच कभी नहीं था मैं देखना चाहती हूँ कि ये पैसे कितने दिन तुम्हारा साथ देते हैं जाओ अपनी उस ब्लॉण लड़की के पास और शादी कर लो से मुझे अब कोई शिकायत नहीं है इस बात पर चले जाओ तुम्हारी सूरत से भी मुझे नफरत है उसकी आवाज में नफरत के भाव चाम्बुक की फटकार जैसे थे हैरी ने कुछ कहना चाहा लेकिन वो चीग उठी दफा हो जाओ मेरी नजरों से चले जाओ कमीने फिर कभी अपना मनुस्टेरा मेरे सामने मत दिखाना राइब करने में वो स्वैम को असमर्थ पा रहा था वो काप रहा था और सिसकने के अंदाज में हाफ रहा था स्टेरिंग विल पर हाथ रखकर उसने आखे बंद कर ली कानों में गलोरी की नफरत भरी आवाज गोज रही थी हैरी के चले जाने के बाद गलोरी रेट पर बैठ गई और उसने हाथों में अपना चैरा छिपा लिया उसने कास श्टार्ट होने की आवाज सुनी मगर उसने मुड़कर नहीं देखा वो भी काप रही थी लेकिन उसे संतोस हो रहा था कि उसे हैरी जैसे कमीने आदमी से कि भी फिक्र नहीं थी कि हैरी उसका सूटकेज भी साथ ले गया था उससे छुटकारा पाने का संतोस इतना गहरा था कि उसकी आखों में खुशी के आशु छलकने लगे थे अपनी तरब बढ़ रेब बोर को उसने नहीं देखा नहीं उसे उसकी आहाट सुनाई थी उसके दस्ताने चड़े दाए हाथ में वही रेंच था जिसे हैरी ने फैंक दिया था जब बोर की परच्छाई ग्लोरी के उपर पड़ी तब ही उसे मैसुस हुआ कि वो वहाँ अकेली नहीं थी उसने सिर उठा कर देखा तो उसके जिसमें जुरजुरी दोड़ दे और उसे अपना खुन जमता सा अनुभा हुआ उसे उस मोटे वो खौफनाक चहरे और उसके हाथ में थमे रेंच की एक शानिक जलक मिल गई उसने चीखने के लिए मूग खोला लेकिन इससे पहले की गले से आवाज निकल पाती उसकी आँखों के सामने एक देशतनाक चमकी ली रोशनी चमकी और उसके जिन्दगी छिन बिन होकर मौत में बदल गई जब कार की खिड़की के अंदर आ रही तेज धूप की गर्मी चेरे पर मैसूस हुई तभी हैरी की तंद्रा भंग हुई उसे मालूम नहीं था कि वो कितने समय से उस हालत में बैठा रहा था और अब उसे चिंता हो रही थी कि गलोरी क्या कर रही होगी उसने खुछ से कहा वो गलोरी को सुनसान जगे पर यूँ छोड़कर नहीं जा सकता जो हाइवे से कम से कम दो मिल दूर थी लेकिन गलोरी जिस धंग से उस पर बरस पड़ी थी उसे याद कर वो वापस लोटने से भी हिचकिचा रहा था उसने अस्थिर हातों से एक सिग्रट सुलगाई फिर पीछे मुड़कर उसने जब ये देखने की कोशिश की कि कहीं गलोरी का कोई चिन्न ना दिखाए दे तो उसके पिछली सीट पर रखे उसके सूटकेस पर पड़ी उसे देखकर उसने फौरन नर्ने लिया कि वो गलोरी का सामान लेकर नहीं जा सकता और नहीं इस भारी सूटकेस को उसके लिए रास्ते पर छोड़ सकता है उसने कार स्टार्ट की थोड़ी कटनाए के बाद उसे मोड लिया और धीरे धीरे वापस समदर तटकी और ट्राइव करने लगा जब तक कि वो वहां पहुँच नहीं गया दोबेर के बाद की धूप अब काफी कड़ी हो चुकी थी वो कार से उतर गया और पाम के पेडों से परे नर्म रेद पर चलने लगा जियो ही उसने समदर तटकी और देखा वो ठिटक कर रुख गया और उसके माते पर बल बढ़ गये ग्लोरी उसे दिखाई दे रही थी वो एक करवट के बल लेटी हुई थी यानि या तो सो रही थी या आराम कर रही थी हैरी को हैरानी हो रही थी कि पेडों की छाओं में आकर लेटने की बज़ाए वो तपती रही पर क्यू लेटी हुई थी पाम की ओड से बोर्गु से देख रहा था उसका सक्चेरा भावीन था और हाथ में अपनी गन की मूट पकड़े हुए था ग्लोरी हैरी ने वहीं से पुकारा ग्लोरी लेकिन ग्लोरी हिली नहीं ऐसा नहीं लगता था कि उसने हैरी की आवाज सुनी हो बढ़ती हुई पैचैनी की साथ हैरी उसकी और बढ़ने लगा ग्लोरी उसने फिर से आवाज लगाई और अचानक ठटक गया उसके सिर के पास ही रेट पर गाडे लाल रंका धबा देखकर उसकी रीड की हड़ी में ठंडी सुरसुरी रेंगने लगी कहीं शन सकते की हालत में रहने के बाद वो भारी कदमों से चल कर ग्लोरी के बिल्कुल करीब जा पहुँचा फिर उसे उसके सिर पर चोटों के निशान दिखाई दिये उसके चैरे पर फैले दहशर के भाव और अत्खुली दुष्टीन आंकों को देखते ही बिना चुए उसे पता चल गया कि वो मर चुकी थी सिग्रेट उसके हाँ से छुटका रेट पर गिर गई थी जो वो देख रहा था उसके निगाए पेड़ों के लंबे तता घने जुनकी और पड़ी क्या वहाँ पर कोई छिपा बैटा था क्या उसने उन्हें जगड़ते हुए देख लिया था उसने रेट में इदर उदर देखा लेकिन उसे अपने और गलोरी के अलावा किसी और के कदमों के निशान नहीं दिखाए दिये उसे कैसे मालूम होता कि बोर्ग अपने ही कदमों के निशान पर चलता हुआ वापस जाड़ियों की और लोटते समय उन्हें बड़ी साफधानी से मिटाता गया था ये सब इत्मिनान के साथ करने के लिए उसके पास परियाब समय था अते अपनी वबस्तिती का कोई चिड उसने वहाँ नहीं छोड़ा था हैरी ने अपना पसी ने सतर चैरा पहुंचा उसने सोचा अगर कोई इस वक्त इस जगे पर आधम का तो वो वही समझेगा कि गलोरी का कतल उसी ने किया है अगर किसी ने उसे इस हालत में नहीं देखा और बाद में गलोरी की लाश मिल गई तो पुलिस सबसे पहले उस पर सक करेगी वो घबरा उठा शक करने का उन लोगों के पास ठोस कारण होगा ये भी संभव था कि किसी ने उने केबिन में जगडते सुन लिया हो उसे गलोरी की चितावनी याद आई कि वो जोर जोर से चिला रहा था फिर वो ट्रक ड्रैवर भी था जिसने उनसे डैंबरी सर्विस टेशन के बारे में पूछा था और उन्हें सडक के किनारे खड़े देखा था उसे वो बात याद आ सकती है और वो पुलीस को बता सकता है अगर लाज बरामद हो गई तो उसका पुलिंदा बन सकता है उसने एक बार फिर जंगल की और देखा बोर्ग जो उसके इरादे को भाग चुका था चुपचा वहाँ से खिसक कर अपनी कार के पास पहुँचा जिसे उसने जाडियों में छिपा रखा था हैरी ने अनुभव किया कि ये जब तक निश्चित नहीं हो जाता कि उस जंगल में कोई छिपकर बैठा हुआ नहीं था वो इस जगे से नहीं जा सकता वो मुड़ा और वापस लोटने लगा जिधर से वो आया था अभी वो कुछ कदम ही आगे बढ़ा था कि उसे किसी कार का इंजन स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी वो हड़ बढ़ा कर रुख गया उसका दिल जोरों से पस्दियों से टकराने लगा तो वहाँ कोई था कार के एक्सलेटर दवाने का शोर सुनकर वो तेजी से रेट पर दोड़ते हुए सड़क की और भागा लेकिन उसे देर हो चुकी थी जब तक वो सड़क पर पहुँचा वहाँ किसी कार का कोई चिन्न नहीं था उसकी अपनी कार वहाँ खड़ी थी लेकिन उसका मुँ समुद्र की और था जब तक वो अपनी कार को मोड़कर उसके पीछे लगा पाएगा दूसरी कार बहुत दूर निकल चुकी होगी कौन था वो उसने स्वायम से पूछा कोई पागल जिसने गलोरी को अकेला पाकर उस पर हमला कर दिया जो आदमी यहां से भागा है वो निस संदे हात्यारा ही हो सकता है हैरी ने सोचा शायद यह सक्स किसी को इस बारे में कुछ नहीं बताएगा क्योंकि वो भी उतना ही घबराया हुआ होगा और किसी चक्कर में नहीं फसना चाएगा अपनी कार के पास खड़ा होकर हैरी ने घबराट पर काबू पाने की कोशिश की और सोचने लगा कि क्या किया जाए वो कोलियर सिटी तक जाकर पुलिस को फोन कर सकता था कि किसी ने गलोरी का फोन कर दिया है लेकिन उसे यकीन नहीं था कि पुलीस इतनी आसानी से उसकी बातों पर यकीन कर लेगी अगर उन्होंने उसे गिरफतार कर लिया और उसके उंगलियों की निशान लिये तो उसका बेड़ा गर्प था सबसे सुरक्षे तुपायों से अपनी मूली योजना पर अमल करना ही लगा उसने कार के टिक्की खोलकर वो बेलचा निकाला और वापस ग्लोरी की लाश के पास लोड़ाया पहले तो उसने लाश को जंगल में ले जाकर दफ्रान देने का विचार किया जहां उसके बरामद होने का ख़दरा कम था लेकिन वो लाश को उठा कर वहां तक पहुँचने की हिमत नहीं जुटा सका उसने वहीं एक खड़ा खोदना शुरू कर दिया रेत में गड़ा खोदना इतना आसान साबित नहीं हुआ लेकिन अतथा उसने इतना वड़ा खड़ा खोद लिया जिसमें लाश समा सके जब वो लाश को गड़े में दफना चुका तो वो बेतासा हाफ रहा था कपड़े पसीने से भीग गए थे कब्र को उपर से रेत से अची तरह पाट देने के बाद उसने सोचा दो तिन दिन तक अगर उस पर किसी की निगाह नहीं पड़ी तो फिर कोई सोच भी नहीं सकता कि उसके अंदर कुछ दफनाय गया है खत्रा तो तब था जब दूसरे दिन कोई इत्तफाक से उस और आ निकले और शन की धोठ है कि रेट ताजी खोदी गई है उसका ध्यान अपने तता ग्लोरी के पैरों के निशानों की और गया अगले आदे घंटे तक वो उन निशानों को साफधानी पुर्वक मिटाने में व्यस्व रहा अतते जब वो निशान मिटाते हुए कार के पास पहुंचा तो उसने देखा उसके तता ग्लोरी के वहाँ उपस्तित होने का कोई चिन्ना नहीं रह गया था उसने बेलचा घास में रगड़कर साफ किया और डिक्की में रख दिया तब युसे ग्लोरी के सूटकेस का थैया लाया और वो जुंजला उठा सूटकेस को भी दफना देना जरूरी था उसने बेलचा फिर से निकाला और सूटकेस उठा कर जंगल की और ले गया नर्मिट्टी वाली एक जगे तलाश करके उसने सूटकेस दफना दिया फिर एक गिरे हुए पेड़ के तने पर बैठकर सुस्ताने लगा चाहिए कोई सौरा कर उसे देख सकता है हाला कि उसने सोचा असली खत्रा अप टल चुका है जो ही वो खड़ा हो गया उसे उस रेंच का ख्याल आया जिसे उसने फैंक दिया था उसे वो प्राप्त करना होगा अगर वो पुलीस के हाथ लग गया तो हो सकता है कि वे उस पर उंगलियों के निशान बरामत कर ले उसने याद करने की कोशिश की कि रेंच उसने किस तरफ फैक दिया था जब उसे याद आई कि गुस्से में उसने रेंच जंगल की तरफ ही फैका था तो वो जंगल के किनारे रेतिली जमीन पर ढूणने लगा एक जगे उसे रेंच के गिरने से बने साफ निशान दिखाई दिये पर रेंच वहाँ नहीं था उसने जुपकर ध्यान पुर्वक उनिशानों को देखा उसके दिल की धड़कने बढ़ने लगी वहाँ रेंच के निशान के साथ ही रेत पर किसी के उङलियों के सपछ्ट दबाउ दिखाई दे रहे थे अर्थात किसी ने वहाँ से रेंच उठा लिया था उसे मालुम हो गया कि रेंच से गलोरी की रेंच की धिया ये सोस्ते ही उसका जिसम ठंडा पढ़ने लगा कि अगर हत्यारे ने रैंच कहीं फैक दिया हो और बाद में वो पुलीस के हाथ पढ़ गया तो साफ जाहिर है कि वो हैरी को हत्या के जुर में फसा सकता था वो आदे घंटे से जादा तक इदर उदर तलाश करता रहा मगर रैंच नहीं मिला और रैंच में उसने तलाशी छोड़ देने का फैसला किया उसने खुद को तसली देने की कोशिश की कि हत्यारे ने जरूर वो रैंच किसी ऐसी जगे छिपा दिया होगा जहां से वो किसी को नहीं मिल सकता उसने सोचा अब उसे सभी बातों को भुला कर वापस जोन के पास मियामी लोट जाना चाहिए बीच रोड से ड्राइव करता हुआ जब वो दो राये पर पहुंचा तो उसने कार बाई और मोड कर मुख के आईवे पर लगा दी जल्दी वो ट्रैफिक में शामिल हो गया और खुद को सुरक्षित महसूस करता हुआ तेजी से मियामी के और ड्राइव करने लगा सड़क्य किनारे खड़ा अपनी कार में बैटा बोर्क इत्मिनान के साथ इंतजार कर रहा था जियो ही उसने हैरी की भ्यूक को आगे बढ़ता हुआ देखा उसने अपनी कार उसके पीछे डाल दी कुछ मीन ड्राइव करने के बाद हैरी को सामने से वही तेलवाक ट्रक आता दिखाई दिया जिसके ड्राइवर ने उससे डैंडरी सर्विस टेशन के बारे में पूछा था उसके दुबारा दिखाई पढ़ने पर हैरी अपनी तकदीर को कोसने लगा वो ड्राइवर उसे दुबारा पहचानना ले इस रिहास से वो सीट पर और अधिक दुबक पर बैट गया लेकिन ट्राइवर ने उससे पहचानी लिया क्रॉस होते समय उसे जोर से हौन मारी और खिणकी से हाथ बाहर निकालकर हैरी के और हिलाने लगा हैरी ने उसकी और अंदेखा करते हुए स्पीड बढ़ा दी अगर पुलीस को ग्लोरी की लास मिल गई और खबर अकबार में छब गई तो उस ट्रक रैवर को यकीनन याद आ जाएगा कि उसने हैरी और ग्लोरी को उस इलाके में देखा था और करीब तीन घंटे बाद हैरी को अखेले लोटते हुए देखा था हैरी को अपनी पीट पर थंडा पसीना बहता में सुस होने लगा ऐसी बदकिस्मती किसी को फासी के फंदे पर लटकवा सकती थी वो साड़े चार बजे के करीब मियामी पहुँच गया कार को एक ड्रम स्टोर के सामने रुप कर उसने वहां से ग्रेन और निवास में फोन किया उसने बताया गया कि जोन इस वक्त बाहर गई हुई है और छे बजे तक लोट आईगी उसने बाद में फिर फोन करने का फैसला गया और वापस अपनी कार के पास लोट कर सोचने लगा कि अगला कौन सा कदम उठाया जाए सबसे पहले उसने रहने के लिए एक सस्ती सी जगे तलाश करने की ठानी सड़क के उस पार एक टूरिश्ट इंफॉर्मेशन ब्योरो का बोड दिखाई दिया उसने सड़क पार की और उस ब्योरो से एक सस्ते से मोडल का पता ले लिया फिर वो ड्राइव करता हुआ बिसकें बोलवर्ड जा पहुँचा जा समुद्र के किनारे वो मोडल उससे दिखाई देगा उसने कौने वाला एक एकांद केविन की राय पर लिया फिर कार को बाहर छोड़ केविन में दाखिल हो गया उसके दर्वाजा बंग करने के एक मिनट बात बोर्ग प्रकट हुआ उसने हैरी के केविन का नमबर नोट किया फिर दफ्तर में जाकर हैरी के पास वाला केविन की राय पर ले लिया उसने विकार बाहर छोड़ दी वो अंदर चलाया खिड़की के पास एक कुर्सी खीच कर बैट गया वहां से उसे हैरी की केविन का मुख्य दर्वासा दिखाई दे रहा था और कमरे के अंदर चहल कदमी करते हैरी की जलक कभी कवार खिड़की से मिल जाती थी बोर को तनिक ठकावट महसूस हो रही थी गर्मी और दिन भर की दोड़ धूब उसे रास नहीं आई थी लेकिन उसे परवा भी नहीं थी दिन काफी संतोज जनक साबित हुआ था दो साल के बाद उसने ये पहली हत्या की थी हत्या करने में उसे मज़ा आता था उसने हैरी की केविन की और देखा वैल एक को तो उसने खतम कर दिया था दूसरे के लिए कुछ दिन और इंतजार कर सकता है कोई जलबाजे नहीं एक बार वो डेलानी के काम पर लोट गया तो उसे हत्या करने का मौका नहीं मिल सकता हैरी जब नहाद होकर कपड़े बदल चुका तो 6 बच चुके थे उसने फिर प्रेनोर के निवास पर फोन किया इस बार जो नहीं जवाब दिया क्या खबर है है हैरी उसने उस सकस्वर में पूछा मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम इत्ती जल्दी फोन करोगे वो चली गई मैंने उसे किसी तरह मना लिया क्या सच वहाँ चली गई वो मैक्सिको सिटी मैंने तुमें नहीं बताया था वहाँ उसका भाई रहता है मुझे बड़ी खुशी हो रही है क्या उसे ज़्यादा रकम देनी पड़ी नहीं उसने सिर्फ दो हजार लिये मैं तो उसे और ज़्यादा देना चाता था लेकिन उसने इंकार कर दिया इस मामले में उसने बड़ी समझदारी दिखाई वो तो हमें सुपकामनाई भी दे रही थी अच्छा जोन की आवाज में अविश्यादा का टोन सुन कर हैरी चोकन ना हो गया कि उसे साफधानी से बाते करनी होगी हाँ पहले तो अलग होने की बात सुनते ही वो बौकला उठी थी उसकी तातकालिक प्रतिक्रिया काफी करवी थी लेकिन पैसो को देखते ही सब ठीक हो गया शुक्र है मुझे तो बड़ी चिंता हो रही थी क्या वो ट्रेन से गई हाँ सुनो जॉन उसकी फिक्र मत करो हम कब मिल सकते हैं हमें बहुत सारी बाते करनी है तुम कहा हो बिसकेन बॉलवर्ड मोटल में केविन नमबर 376 मैं अभी आ रही हूँ मेरा इंतजार करो हैरी जरूर मैं तुम्हें प्यार करती हूँ हाँ मैं भी हैरी ने रिसीवर रख दिया फिर विसकी की बोतल और ग्लास जिसे वो पहले ही मंगा चुका था उठा कर बाहर निकला और एक कुर्सी पर बैट गया अपनी खिड़की से बोर्ग उसे देख रहा था उसके नाग से धेर साथ सिग्रेट का धुआ निकला तो सुवर के जैसी उसकी छोटी छोटी आके और भी सिकुड गई जब अपनी क्रीम कलर केडलाक से जोन आप पहुची हैरी को थोड़ा बहुत नशा हो चुका था वो चार बड़े पैक पी चुका था नशे में उस कात्म विस्वास द्रोड होता था जोन कार से उतर पड़ी उसने हैरी के और हाथ हिलाया और उसके और बढ़ने लगी आओ हैरी उटते हुए बोला ये कोई बड़ी आमोटल तो नहीं है लेकिन उचित किरायका है मुझे अपने पैसे जो बचाने है दोनों ने कमरे के अंदर कदम रख़ा तो हैरी ने दर्वाजा बंद कर लिया मैं बड़ी रहत मैसुस कर रही हूँ कि किससा खत्म हो गया जोन बोली मैं तो सच मुझे चिंतित थी मुझे यकीन नहीं था कि वो इतनी आसानी से तुम्हारा पीचा छोड़ देगी हैरी ने उसे बाओं में भर लिया मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि हम एक दूसर से उकता चुके थे जो ही मैंने उसे बताया कि तुम और मैं शादी करने वाले हैं तो वो समझ गए कि अडंगा डालने से कोई फायदा नहीं खेर अब उसे अपने दिमाग से निकाल दो जोन ने उसके और देखा मुझे पूरा यखीन था कि वो मसीवत खड़ी कर देगी वो तुमसे प्यार करती थी हैरी क्या तुम निश्चित हो कि वो दुबारा नहीं आतम केगी हैरी को नजरे मिलाने में कटना ही हो रही थी बिल्कुल निश्चित हो अब उसे भूल जाओ हमें धेर सारी बाते करनी है अगर तुम चाहो तो आगे बढ़े हाँ तुमसे आखरी मुलाकात होने के बाद से मैं भी इसी पर सोच रही थी हैरी ने उसे बाओं में भीच कर उसका चुम्मन लिया मैं तुम्हारा दिवाना हो गया हूँ बेबी जोन ने उसे पीछे धकेल दिया हाँ डार्लिंग लेकिन पहले बात चीच चुलू कर ले बहुत कुछ करना भी तो है बाते करने के लिए सारी शाम पड़ी है नहीं मुझे डिनर के वक्त घर पहुचना है ये बुरी बात है वो मुस्कराते हुए बोला लेकिन हम अभी बाते नहीं कर रहे हैं उसने जोन को छोड़ दिया दर्वाजे पर अंदर से ताला लगा दिया और खिड़की के पास जाकर उसे बंद करने के लिए हाथ बढ़ाया जोन ने देखा वो अचानक ठिटक गया था और पत्थर की मूर्ती की तरह निश्चल हो गया था उसका हाथ उठा का उठाई रह गया था क्या बात है जोन ने पूछा हैरी कुछ नहीं बोला जोन उसके पास आई इससे पहले की वो खिड़की से बाहर देख पाती हैरी ने उसे पीछे धकेल दिया खिड़की से हट कर रहो उसकी आवाज धीमी तता रूखी थी हैरी क्या बात है बाहर एक पुलिसमेन खड़ाया उसने परदे की ओड़ से बाहर खड़े एक विशालकाय आदमी की और देखा चुनी संदेय पुलिस का आदमी था इस नसल को वो साधे कपड़ों में भी जल्दी ही पहचान लेता था वो पुलिसमेन काफी मजबूत कत-काठी का था और भूरे रंग का सूट और सलाव छेट पहने हुए था वो पुलिसमेन काफी गोर से हैरी की कार का निरिक्षन कर रहा था उसने उधर से नजरे हटा कर पास खड़ी कैड़िलाग की और देखा फिर वो सोचपुन मुद्रा में जबड़ा सहलाने लगा वो केविन की और बढ़ने लगा फिर पीछे मुड़ कर कैड़लाग की और देखने लगा बात क्या है हैरी जोन की घबराट बरी आवास ने हैरी को चौका दिया वो इधर ही आ रहा है वो फुस्पसाया तो क्या हुआ जोन अधीर स्वर में बोली इससे क्या फर्क पड़ता है हैरी ने सुचा अगर पुलिस ने गलोरी की लाश बरामत कर ली होती तो गिरफतार करने के लिए सिर्फ एक पुलिसमेन नहीं आता लेकिन ये पुलिसमेन चाता क्या है वो मुड़ गया और जोन को बातरूम की और धकेलने लगा अंदर चिप चाओ वो तुमें देखना पाए अगर तुम्हाई दैडी को पता चल गया तो ही बगवान हाँ जोन की आँके फैलने लगी वे मुझे कभी माफ नहीं करेंगे उसने अजीब सी उलजन पूर निगाउं से हैरी को घुरा उसके सफेद वपसीने सतर चैरे को देखकर वो घबरा उठी वो तेजी से बातरूम के अंदर भुज गई और दर्वाजा बंद कर लिया हैरी ने तेजी से गलास में विस्की उड़े ली उसे एकी घुंट पे पी गया और रुमाल से मूँ पोस्ते हुए दर्वाजी की और लपका वो कुछ देर हिच की चाता रहा फिर धड़कते दिल से उसने दर्वाजा खोल दिया वो डेटेक्टिव अवी तक जोन की कार को घुर रहा था उसने मुड़कर हैरी की और देखा तुमारा नाम ग्रिफिन है उसने केबिन की दिवार पर हाथ रखकर उस पर अपने शरीर का बोश्टी काते हुए पूछा हाँ मैं डेटेक्टिव सार्जेंट हैमर स्टॉक हूँ मिसेस ग्रिफिन है अंदर हैरी का दिल बैटने लगा उसने किसी तरह स्वैंपर काबू पा लिया कौन? उसकी आवस फसुसार्ट से ज़्यादा उंची नहीं थी तुमारी बीवी डेटेक्टिव ने उसे गौर से घुरा हैरी को खत्रा दिखाई देने लगा अब वो कते ही जोट नहीं बोल सकता था उसने खुझ से कहा उन्हें आसानी से पता चल जाएगा कि ग्लोरी उसकी पत्नी नहीं थी आपको गलत फैमी हुई लगती है वो बोला मैं शादी सुदा नहीं हूँ हैमर्स्टॉक अपनी नाक मसलने लगा तुम हैरी ग्रिफिन ही हो ना हाँ तुम परसो रात फ्लोरेडा मोटल में ठह रहे थे हाँ क्या बात है तुमारे साथ एक औरत भी थी तुम दोनोंने अपना नाम मिस्टर और मिसेस ग्रिफिन लिखवाय था ठीक हाँ लेकिन पुलिस को इस बात से क्या लेना देना हैरी जबरन मुस्कराते हुए बोला हैमर्श्टॉक ने अपना सेरे एक बार और थोड़ा जुकाया तुमारा मतलब है वो औरत तुमारी बीवी नहीं थी यही मेरा मतलब है ओके अपनी पोजिशन बदलते हुए हैमर्श्टॉक बोला लेकिन क्या वो औरत जो तुमारी पत्नी नहीं थी मगर फ्लोरेड़ा होटल में तुमारे साथ तुमारी पत्नी के रूप में ठहरी थी यहा है नहीं वो यहा नहीं है उसे किसलिए चाते हैं आप हैमर्श्टॉक ने पूछा मैं सच कह रहा हूँ नहीं है हैमर्श्टॉक हैट पीछे खिसका कर रुमाल से माधा पोंचने लगा क्या हम भीदर चल कर बाते नहीं कर सकते उसने पूछा अगर कोई बात करनी है तो यहीं कीजिए हैमर्श्टॉक अचानक मुस्वराने लगा लगता है मैं गलस समय पर आ गया हूँ मैं जादा देर नहीं रुकूंगा मुझे तुमारी वो गल्फ्रेंट पहा मिल सकती है हैरी ने एक लंबी और गहरी सांस छोड़ी इसका मतलब उन्हें गलोरी का साव नहीं मिला था उसे आप किसलिए ढूंड रहे हैं मेरे पास उसके 50 डॉलर है इस बात से उसे बड़ी हैरानी होगी नहीं? 50 डॉलर? हैरी उसे घूरने लगा मैं समझा नहीं देखो फ्लोरीडा मोटल में जो लड़की दफ्तर संभालती है वो मेरी बहन है वो एकदम नीरी बुद्धु लड़की है कहीं दफ़े उससे गलतिया हो जाती है और उन्हें संभालने का काम मेरे उपर आ जाता है तुम दोनों के वहाँ से चले जाने के बाद उसे पता चला कि उसने पचाच डॉलर जादा चार्ज कर लिये थे उसने दो कांकिस धंसे लिख दिया था कि वो साथ जैसा लगा था लेकिन तुमारी गल्फरेंड ने बिना किसी हील उज़त के पैसे चुका दिये थे तुम दोनों के चले जाने के बाद ही उसे ये पता चला था और वो उल्जन में पड़ गई थी कि क्या करे ऐसी स्थिती में वो मुझे बुलवा भीस्ती है हफते में चार या पांच बार उसका बुलावा आता है और क्योंकि सैयोग से मैं उसका भाई हूँ लिहाजा मुझे उसकी समस्याएं हल करनी पड़ती है पचास डॉलर खासी मोटी रकम होती है इसलिए मैंने सोचा कुछ किया जाए मैंने तीन-चार सस्ते मोटलों में तुम लोगों के बारे में बुस्ताच की मैंने सोचा शायद तुम दोनों किसी दूसरे मोटल में चले गए होंगे क्योंकि फ्लोरिडा मोटल का चार्ज बहुत महेंगा है और तुमें यहाँ पाया मेरे पास तुमारी गल्फ्रेंड के 50 डॉलर है ये तो आपकी बड़ी महरवानी है कि आपने ये परेशानी उठाई हैरी बोला वेल शुक्रिया पैसे मुझे दे दीजिए हैमर्स्टॉक ने सिरी लाया मुझे बताया गया है कि पैसे में तुमारी गल्फ्रेंड को ही दूँ मेरी बेहन इसकी रसीद चाती है ताकि रात को चैन से सुल सके रसीद मैं दे दूँगा हैरी ने कहा वो मेरा ही पैसा है मोटल का बिल चुकाने के लिए उसे मैंने ही पैसे दिये दे लियाजा मेरे ही पैसे हुए पचाच डॉलर काफी मोटी रकम होती है हैमर्स्टॉक बोला मैं तुमारी गल्फ्रेंड के मुझसे सुनना चाता हूँ कि पैसे तुमारे है कहा है वो मुझे नहीं मालू स्वर को स्थेर रखते हुए हैरी बोला हम दोनों अलग हो गए थे इस समय वो कहा है मैं नहीं जानता क्या सच मुझ हैमर्स्टॉक की छोटी-छोटी आँखे सिखोटने लगी मेरी बहन तो कहती थी कि तुम दोनों ब्यूक में सवार हो हाईवेस 27 की तरफ गए थे अलग होने से पहले क्या तुमने उसे कहीं छोड़ दिया था हैरी को खत्रा मैं सो सोने लगा जूट बोलना खतरनाक सिद्ध हो सकता है सामन्ने उट सुकता के चलते ये जासुस चेक कर सकता है मैं उसे कोलियर सीटी तक ले गया था उसने संसेट में का वो नियू औरलिंस जाना चाती थी अच्छा हैमर्स्टॉक ठुटी को जाने लगा अजीब जगे छोड़ दिया उसे कोलियर सीटी से नियू औरलिंस जाने के लिए तो कोई रस्ता ही नहीं है इससे मेरा क्या मतलब हैरी बोला वो कोलियर सीटी ही जाना चाती थी इसलिए मैंने उसे वहाँ पहुंचा दिया था हाँ औरतों का कुछ पता नहीं लगता अजीब जानवर होती है ये क्या नाम था उसका ग्लोरी डैन हैमर्श्टॉक ने लकी श्ट्राइक का पैकेट निकाला और उसमें से एक सिगरेट हैरी की और बढ़ाया तो हैरी ने इंकार कर दिया हैमर्श्टॉक ने एक सुलगा ली लगता है फ्लोरीडा मोटल छोड़ने से पहले मिश डैन और तुमारे बीच कोई जगड़ा भी हुआ था मेरी बहन के पास तुमारी बगल के केविन वालों से सिकायत आई थी क्या ये सच है मुझे याद नहीं हैरी ने कहा हो सकता है हम दोनों के भी चक्सर ऐसी जड़पे हो जाया करती थी इसी कारण हमालग हो गए थे मेरी भी अपनी पत्नी के साथ जड़पे होती रहती है लेकिन मैं उसे छुटकारा नहीं पासका हैमर्श्टॉक मुस्कराया बहराल मेरे पास ये 50 डॉलर है मैं ये तुम्हें दे देता हूँ मुझे बहुत सारे काम करने है इसरे कोलियर सिटी तो नहीं जा सकता ये आपकी इच्छा है ये पैसे मेरे ही हैं लेकिन मैं ये साबित नहीं कर सकता तुम मुझे रसीद दे दोगे हैमस्टॉक ने अपनी नोटबुक निकाली फिर एक पत्र खोल कर एक पैंसिल के साथ हैरी के हाथ थमा दिये हैरी ने रसीद लिख कर दस्तकत कर दिया तो हैमस्टॉक ने उसके हाथ में 10 डॉलर के 5 नोट रख दिये कश्ट उठाने के लिए शुक्रिया क्या मैं आपकी बेहन के लिए कुछ दे दूँ 20 डॉलर नहीं वो ऐसे सीकार नहीं करेगी वो काफी उंचे विचार की लड़की है इन्हें अपने पास ही रखो शैस जरूत पढ़ जाए हैमस्टॉक ने गोर से केटलाग की और देखते हुए पूछा वो कार तुमारी है नहीं हैरी कमरे का दर्वाजा खोल कर अंदर दाखिल होते हुए बोला बड़िया चीज है हैमस्टॉक बोला उसने हैरी की और देखा फिर मुस्कुराने लगा और लगता है तुम बड़ी तेजी से काम करते हो उदर पुरानी गई इदर नहीं हाजिर क्यों? शुक्रिया और खुदाहफिस हैरी कुस्क सुर में बोला और उसने दर्वाजा बंतर लिया तो दोस्तों ये था संकी कातिल नौवल का पार्ट एट ये पार्ट आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राए मुझे ज़रूर बताए और हाँ अगर आपको ऐसे वीडियोज पसंद है तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्स्राइब कीजिए क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुडबाई सेव रहिए खुश रहिए मज़े करिए नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद परता हूँ खुश होंगे मज़े में होंगे तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ नएने ओडियो बुक्स जो होते हैं कॉमिक्स से नॉबल से और स्टोरीज से अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद है तो प्रीज मेरे वीडियो उसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों इसी नूट पर आज की वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूँ सनकी कातिल नौवल का पार्ट नाइन इसके बागी के 8 पार्ट आप आप आलरड़ी सुन चुके होंगे और अगर आपने नहीं सुने तो उनके लिंक्स आपको उपर आई वुटन से मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तो जदा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं सनकी कातिल नौवल का पार्ट नाइन हैमर्श्टॉक जब अपनी लिंकन की और बढ़ रहा था जोन बातरूम से निकल आई हैरी और जोन पिलकी के पास खड़े होकर परदे की ओड़ से उसे जाते हुए देखने लगे हैरी इस बात से आगा था कि कमरे का वातावरण अत्यन तनापूर्ण हो रहा था उसे लगा इसका कारण हैमर्श्टॉक का आगमनी नहीं बलकि जोन की उपस्तिती भी थी उसने सहज भाव से जोन को बताने की कोशिश की कि हैमर्श्टॉक किस मकसद से आया था मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि ग्लोरी ने उस लड़की को कैसे ऐसी गलती करने दी उसने कहा आम तोर पर वो बड़ी होश्यारी से काम लेती है मैंने पहले उसे कभी ऐसी गलती करते नहीं देखा था जोन कुछ नहीं बोली ड्रैसिंग टेबल के पास आकर उसने अपना हैंड बैक खोला और उसमें से कंगी निकालकर बाल सवारने लगी उसके पीले जर चहरे को देखकर हैरी समझ गया था कि वो किस बास से परिशान थी और वो जानना चाथा था कि वो क्या बात थी वेल अब तुम हो चला गया तनाव दूर करने के प्रयाश से वो बोला इधर आओ जोन मुझे बताने दो कि मुझे तुम से कितना प्यार है मुझे ज़रूर घर लोट जाना है जोन ने कहा और अपना हैंडबेग और दस्ताने उठा लिये लेकिन इत्ती जल्दी कैसे जाओगी अभी तो आई हो अभी वक्ग भी काफी है हैरी मिस्तर के पास जोन के करीब आया मगर वो पीछे हट गई उसका चेहरा इतना तनाग्रस था कि हैरी ठिटक गया क्या बात है क्या हो गया तुम उस पुलीस वाले से क्यों इतना भैवित हो रहे हो भैवित हैरी ने जबरन मुस्करानी की कूशिश की नहीं तो हाँ जरा सपगा जरूर गया था मुझे तुमारी ही चिंता थी नहीं हैरी तुम भैवित हो रहे थे हैरी ने चेहरे का पसीना पोचा उसके दिमाग में खत्रेगी घंटी बजने लगी थी उसे बहुत ही होश्यारी बरतनी होगी जो उनको किसी गड़बड़ी के आशंका हुए ही तो वेल ओके शायद भैवित हो गया था वो बोला इसमें इतना चिंतित होने की क्या ज़रुवत है मैं नहीं चाहता था कि उसे तुम्हारे या मौजुद होने की बात मालुम हो उसे तुम्हारे डैडी को बता दिया तो क्या ये बात भैवित होने के लिए काफी नहीं है वो दैडी को क्यों बताने लगा भला ये मुम्गिन था बहराल मुझे तुम्हारी फिक्र थी अब वल्तों में सक्पका गया था मैं सच्चा ही जानना चाहती हूं हैरी जो नेतीखी सोर में पूछा तुमने उसे क्या बताया कि तुम ब्लोरी को कूलियर सीटी ले गए थे जबकि तुमने मुझे से कहा था कि उसे तुमने मैक्सिको सीटी जाने वाली ट्रेन में चड़ा दिया था हैरी को लगा जैसे मुस्वराट उसके चैरे पर जम गई थी उसने सोचा उसके बाहरी दर्वाजे को बंद करते हैं शाय जोन बातरूम से निकल आई थी और खिड़की गयोट से उसने सारी बाचीज सुन ली थी सोचा उसने खुझ से कहा अब सब कुछ एक ऐसे जूट पर निर्वर कर सकता था जो विश्वसनिये हो अगर तनिक से भी गलती हुई तो उसे पता चल जाएगा कि कोई कड़बट जरूर है सोच लो बेवकूफ कोलियर सिटी उसने किसी तरह खुझ को संभाला खैर मुझे उसको कुछ तो बता नहीं था मैं नहीं चाता था कि उसे मालूम हो कि वो अपने भाई के पास चली गई है लेकिन क्यूँ क्या बात है जोन तुम क्यों नहीं चाते कि उसे मालूम हो कि वो मैक्सिको सिटी गई है हैरी भिस्तर पर बैठ गया और सिग्रेट सुलगाने लगा ये मेरी गोपनियता नहीं है मगर मुझे उम्मीद है कि तुम अपने तक ही सिमित रखोगी उसने कहा बैठ जाओ और भगवान के वास्ते मुझे इस तरह मत खुरो जैसे मैंने कोई गुना किया हो मैं तुम्हें यकिन दिलवाता हूँ ऐसा नहीं है बैठ जाओ मैं बताता हूँ जो ने कुर्सी पर बैठ गई उसका चेहरा अभी तक तनावग्रस तताहांके सतर्क और घबराई हुई थी तुम्हें याद है मैंने तुम्हें बताया था कि ग्लोरी किसी गहरी मुसीबत में थी हैरी बोला मैंने तुम्हें बताया था कि पुलिस उसके पीछे पड़ी हुई थी मुझे उस पुलिसमेन पर भरोसा नहीं हुआ शायद 50 डॉलर की कहानी सच हो लेकिन मैं उसे ये बता देने का खत्रा नहीं उठा सका कि गलोरी कहां चली गई है जहां तक मेरा ख्याल है उस पुलिसमेन को अपनी बहन से लोरी का हुलिया मिल गया होगा उसे मैंने ये इसलिए कहा कि वो कोलियर सीटी चली गई है क्योंकि यही नाम मेरी जुबान पर आ गया था इस प्रकार मैंने उसे गलत रास्ते पर डाल दिया मैं सूचता हूँ वो टांपा पुलिस को खबर कर देगा ताकि वे उसकी तलाश करें अगर उन्होंने ऐसा किया तो वो मैक्सिको सीटी में उसकी तलाश नहीं करेंगे जोन ने उस पर से निगाय है टाई अच्छा हाँ अब मैं समझ गई जब मैंने तुम्हें उससे ये कहते सुना कि वो कोलिय सीटी चली गई है तो मैं घबरा गई थी क्यों? क्योंकि मुझे अभी तक एकिन नहीं आ रहा था कि उसने तुम्हें इत्ती आसानी से छोड़ दिया होगा जोन ने कहा वो तुमसे महबत करती थी जिस अंदाज से वो तुम्हारी और देखती थी या मुझे से तुम्हारे बारे में बाते करती थी इससे मैं अच्छी तरह से समझ गई थी उसके जैसे चरितर वाली औरत अपने प्रेमी को इत्ती आसानी से नहीं छोड़ सकती मुझे अभी तक इस बात से चिंता होती है लेकिन क्या तुम नहीं समझ सकती हैरी अपनी आवास से उद्धेग निरता दूर करने की कोशिश करता हुआ बोला कि उसको मुझसे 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 ती इसलिए तो वो मेरे रास्ते की रुकावट नहीं बनना जाती थी मैंने उसे साफ साफ बता दिया था कि मैं और तुम शादी करने वाले हैं ये जानते ही उसने सोच्छा से हमारे रास्ते से हट जाना ही मुनासिप समझा ओके ये उसकी महरबानी थी लेकिन अब इस विसे में माथा पच्ची करने से क्या फाइदा वो समझ गई थी कि अब उसमें मेरी कोई दिल्चस्पी नहीं रह गई थी लेकिन तुमने तो कहा था कि वो सीधे तरीके से मानने वाली नहीं थी तुमने वो भी कहा था कि वो जादा पैसे मांग रही थी और उनसे छुटकारा पाने के लिए तुम्हें शायद अपने सारे पैसे उसे दे देने पड़े हाँ मैंने कहा था हैरी को अपनी बैचनी दबाने में कटनाई हो रही थी पहले तो उसने ऐसी हिप्लेटिक रिया वैक्त की थी लेकिन बाद में उसे महसुस हुआ कि वो रुकावट बन रही थी उसने अपना विचार बदल लिया था उसने इस बारे में काफी विचार कर लिया था और जब मैंने उससे कहा कि वो मुझसे सभी पैसे ले सकती है तो वो सिर्फ दोहजार लेने को तयार हो गई थी क्या तो मैं उसके लिए दुख नहीं हो रहा हैरी इस सवाल से हैरी चौप पड़ा क्यूं जरूर हो रहा है लेकिन इस पर अफसोस करके दो वेक्तियों की जिन्दगी बर्बाद करने की क्या तुक है वो खुद को संभाल लेगी मैंने उसे परियाप पैसे दे दिये है और वो अपने भाई के पास जा सकती है जो उसकी देखबाल कर लेगा उसे अब भूल जाओ जोन उसका भाई कौन है हैरी की मुठिया भीचने लगी वो किसी तरह सांसोर में बोला अब मुझे जाना चाहिए हैरी उटकर उसकी और लपका मगर इससे पहले कि वो उसके करीब पहुंच पाता जो उन दर्वाजे तक पहुंच चुकी थी उसके इस उप्विक्षापन वेवार से चाता हूं कि अब धंदेगी कारवाई आगे बढ़ाई जाए समय नश्ट करने से फायदा नहीं मैं देखती हूं क्या किया जा सकता है वो दर्वाजा खोलकर तेजी से कैडलोग किया और बढ़ने लगी हैरी दर्वाजे पर खड़ा उसे देखता रहा जोन ने कार का इंजन स्टार्ट किया और उसकी और देखे बिना वहाँ से चली गई कुछ देर तक हैरी ठगासा दर्वाजे के पास खड़ा रहा उसका चैरा सक पड़ गया था और दिमाग में विचार तीजी से आ जा रहे थे फिर किया बिन में उटकर खड़ा हो गया और आइने के सामने जाकर अपना चैरा देखने लगा अपने सामने आइने में उसने जो अक्स देखा उससे उसे जबरदस धक्कासा लगा और उसे अपने सवाल का जवाब भी मिल गया आइने में उसे अपना चैरा कते ही अपना नहीं लग रहा था सफेद वो दुबला सा चैरा धसी हुई आखे उबरी हुई गाल की हड्डिय और पतले सक्त होट ये एक ऐसे भैबिस सक्स का चैरा लगता था जिसके दिल में चोर हो वो खुद को कोसने लगा कोई आश्चेरे नहीं की जोन डर गई थी उसने सोचा उसे खुद को संभालना होगा वो इस आलत में नहीं रह सकता वो तेजी से बातरून की और भागा कपड़े उतार तेके और शावर के ठंडे पानी में रगड़ रगड़ का स्नान करने लगा वो तब तक नहाता रहा जब तक हाफने न लगा फिर तॉली से बदन पोस्ते हुए उसने बातरून की आएने में अपनी सूरत देखी अब वो थोड़ा ठीक लग रहा था लेकिन भैगे चिन अब भी मौजूद थे किस बात से डर रहे हो बेवकूफ आएने में खुद को घूरता हुआ वो बोला जब तक उन्हें गलोरी की लाश नहीं मिलती कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड सकता मैनों से कोई उसी इलाके की तरफ नहीं गया था अगर गया होता तो तुम्हें कदमों के निशान दिखाई दे जाते कोई जाएगा भी नहीं फिर लाश कैसे मिल सकती है फिर अचानक उसकी टांगे जवाब देने लगी और ओ धडाम से बातरूम के फल्स पर बैट गया लेकिन वहाँ कोई एक तो मौजूद था जिसने जंगल में छिप कर उन्हें जगडते देख लिया था जिसने गलोरी की हत्या की थी और अपने कदमों के निशान मिटाते हुए जंगल में छिप गया था उसने उसे गलोरी की लाश को दफनाते हुए देख लिया होगा वो सत्यारे को मालुम था कि गलोरी की लाश किस जगे दफनाई गई थी इस बात की क्या जमानत थी कि वो किसी पब्लिक बूट से पुलिस को गुमनाम फोन करके नहीं बताएगा कि उसने उसे ग्लोरी को दफनाते हुए देखा था काफी देर तक बैठा रहा है री सोचता रहा और अपने दिल की धड़कन सुनता रहा इस संभावना किया और पहले उसका ध्यान ही नहीं गया था किती देर तक वो कोई उपाय सोचता रहा फिर उसके दिमाग में से बेकी उपाय सुझा जिसे वो अपने बूते पर कर सकता था उसे फिर से उसी जगे जाना होगा और कबर से गलोरी की लाश निकाल कर किसी दूसरी जगे दफना देनी होगी फिर तो हत्यारे ने पुलीस को फोन कर भी दिया पता भी दिया तो वे लाश बरामत नहीं कर सकते और समझेंगे कि किसी ने उनके साथ मजाग किया था वहाँ जाने और गलोरी की लाश खोद निकालने के विचार मातर से उसके सरीर में जुर-जुरी दोड़ गई लेकिन उसे वो काम तो किसी प्रकार करना ही होगा दूसरा कोई रास्ता नहीं था उसका भविश्य इसी बात पर टिका हुआ था कि पुलिस लोरी की लाश बरामत ना कर सके उसने कपड़े पहन लिये उसके हाथ इसकदर काम रहे थे कि वो कमीज के बटन नहीं लगा पा रहा था उसने दिन धलने पर ही उस जगे रवाना होने का फैसला किया एक घंटे बाद तब वहाँ पहुंसते पहुंसते अंधेरा ट्थे चुका होगा इस प्रकार वो नितान तकेला होगा उसे लाश निकालतर कार के डिगी में डालनी होगी फिर उसे वहाँ से दूर किजी सुरक्सित जगे पर दफना देना होगा उसने बादरूम का दर्वाजा खोला और बैडरूम में कदम रखा फिर एक आएक उसे अपनी धमियों में खोन जमता सा महसूस हुआ दिल की धड़कन जैसे रुख गई उसकी और मू किये और होटों में सिग्रेट दबाए एक आराम पुर्सी पर बोर्ग बैठा हुआ था पिछले 24 घंटों के अंदर हैरी बोर्ग के आस्तित्व को भूल चुका था उसे अचानक वहाँ यू बैठा देखकर हैरी को एक ऐसा धक्का लगा जैसे उसके सरीर का तंतुजाल चिंबिन हो गया हो वो विस्वरित नजरों से उसे घूरने लगा उसका मुँध खुला रह गया था और शरीर बूत की तरस्त थिर बोर्ग ने उसकी और देखा उसके चैरे पर नंगा खौफ देखकर उसे बड़ी प्रसंता हुई कहीं शणों तक वे एक दुसरे को घूरते रहे फिर हैरी के होश लोटा है ये आदमी साफ से भी खतरनाक और बेपरवा था उसके साथ कोई कुछ नहीं कर सकता हैरी को अनुबह हो गया था कि बोर्ग को देखते ही वो जिस तरह घबरा गया था और उस पर जो प्रतिक्रिया हुई थी इससे साफ जाहिर होता था कि बोर्ग को मालुम हो गया था कि वो उसे ग्रीन की रूप में पहचान चुका है अब उसके सामने जूट बोलना बेमानी था कि वो हैरी ग्रीन नहीं है हैरी को अपनी गन का ख्याल आया लेकिन वो तो कार के ग्लोब कमपार्टमेंट में रखी हुई थी जो बार खड़ी थी वो अपनी इसलाप अरवाई से निराशो उठा हैलो ग्रीन बोर्ग अपनी करकस वो हाफ्ती सी आवाज में बोला मेरा दावा है तुमने सोचा भी नहीं होगा कि हमारी दुबारा मुलाकात भी हो सकती है नई बिस्तर पर बैट जाओ मुझे तुमसे कई बाते करनी है हैरी बिमार वेक्ती की तरह चलकर बिस्तर पर बैट गया और घुटनों पर हाथ रखकर बोर्की और ताकने लगा क्या तुमने सची समझ लिया था कि मैंने तुमें खो दिया था सिगरेट का धुआ उगलते हुए पोर्क ने पूछा हैरी कुछ नहीं बोला अगर बोलना भी चाहता तो नहीं बोल सकता था उसका मुई इसकदर सूख गया था ओकलोहमा सीटी ऐरपोर्ट से उड़ने के बाद से तुमें एक शन्वी मेरी निगाहों से उज़ल नहीं हुए हो उसे सिगरेट कुर्सी के हत्ते पर मसल दिया काफी मौज मारते रहे हो नहीं मुझे तुमारी गल्फरेंट पसंद आई है क्या चाहते हो तुम हैरी ने किसी तरह कहा मैं तुमें एक चीज बेचना चाहता हूँ दोस्त जिसकी तुमें सक्जरूरत है क्या मतलब मेरे पास एक कार रेंच है जिस पर खून के साथ बाल चिपके हुए है और जिस पर तुमारी उंगलियों के सुन्दर निशान भी है मैंने सोचा शायद तुम उसे खहितना चाहोगे हैरी का ख्याल था कि वो सदमे से निजात पा चुका है मगर बोर्ग की इस बास से उसके पेरो तले जमीन खिसकने लगी तो बोर्ग ग्लोरी का हत्यारा था वो भी कितना मुर्ग था कि उसने पहले ही बोर्ग का ख्याल नहीं किया लेकिन बोर्ग ने उसे भी क्यों नहीं मार डाला वो उसे ग्लोरी को दफनाते समय गोली मार सकता था गोली की आवाज सुनने वाला वहाँ कोई नहीं था, किसी को भी पता ना चलता तो तुमने उसे मार डाला था उसने भर्राई आवाज में पूछा बोर्ग हसने लगा बिल्कुल ठीक, उसने कहा मरना तो उसे थाई, सिर्फ तुम और मैं जानते हैं कि उसकी हत्या मैंने की है अगर पुलिस ने उसका शब बरा मत कर लिया तो वह सोचेंगे, उसे तुमने मार डाला था मैंने रेंच उनके हवाले कर दिया तो रेज बात पर पक्का यकीन हो जाएगा इसे खहिदना चाहते हो दोस्त हैरी का दिमाग फिर से काम करने लगा था अगर वो इस हत्यारे को किसी फ्रकार उल्लू बना कर थोड़ा वक्त हासिल करने में कामियाब हो सके, तो यही एक मात्र उसके बचाव की उम्मीद हो सकती थी हाँ, वो बोला, है इतना चाहता हूँ मुझे यखीन था कि तुम चाहोगे बोला, फिर उसके होटो पर क्लूर मुस्कान फैल गई, इसकी कीमत 50,000 डॉलर है, लेकिन इस मुल्य पर बहुत सस्ती पड़ रही है अब हैरी की समझ में आया, कि क्यो बोल्ग ने उसे नहीं मार दिया था, वो पहले पूरी नहीं है, तो अपनी गल्फरेंड से उधार मांग लो, वो तुम्हारी दिवानी हो चुकी है दोस्त, तुम्हें उधार दे देगी मैं तुम दोनों पर नजर रखता रहाऊं फिर उसके पास दौलत की कमी भी तो नहीं है ऐसा नहीं हो सकता, मैं उसे उसे अपने बचाव की योजना तेयार करने के लिए 24 घंटे का वक्त मिल रहा है मैं देखता हूं क्या किया जा सकता है वो बोला, फिर क्या होगा रेंच तुम्हें मिल जाएगा, बस यहीं होगा मैं कैसे विश्वास कर लूं कि तुम मुझे डबल क्रॉस नहीं करोगे बोर्ग की और ध्यान से देखते हूए हैरी ने पूछा बोर्ग मुस्कुराया तुम्हें करना होगा, जैसे डैलानी ने तुम पर किया था कहने का मतलब यह निश्चित था कि रकम मिलते ही बोर्ग उसे मार डालेगा जब तक रैंच मेरे हाथ नहीं लगता मैं पैसा नहीं दूँगा उसने कहा, ठीक है मैं भी पैसा लिये बगेर रैंच नहीं दूँगा बोर्ग बोला, हम कल रात दस बजे मिलेंगे तुम पैसा ले आना बैरेंच ले आऊंगा यहीं मिलना है, बोर्ग ने सिरे लाया नहीं, हमारी मुलाकात उसी जगे पर होगी जहां तुमने उस लड़की को दफनाया था बोर्ग अपनी छोटी-छोटी आँखों से उसे घूरने लगा फिर हम मेंसे किसी ने भी धोके बाजी करने की खोशिश की तो उसका नतीजा देखने वाला वहाँ कोई नहीं होगा हैरी सीहर उठा मीलो तक सुनसान उस तट पर हैरी अपनी दिमागी जत्राई से ही बच सकता था उसे अब यकीन हो गया कि बोर्ग उसे मार डालने का इरादा रखता है बोर्ग उठ खड़ा हुआ कल रात दस बजे वो बोला अगर तुम दिखाई नहीं दिये तो रैंच पुलीस के पास पहुँच जाएगा और पैसे पुरे पचास हजार होने चाहिए समझ गए हैरी ने सिरेलाया हाँ और भागने की कोशिस हर्गिस मत करना केविन का दर्वाजा खोलते हुए बोर्ग ने कहा मैं तुमें तलाश ना कर सका तो भी तुम पुलीस के हाथो बच नहीं सकोगे याद है उस लड़की ने तुमें क्या कहा था तुमारे गले में फंदा पड़ा हुआ है जिसे तुम नहीं निकाल सकते लेकिन इस बार फंदा उसका नहीं मेरा है वो बाहर निकला और अपने केविन की और चल दिया हैरी खिड़की के पास चला आया उसने बोर्क को अपने केविन में घुस्ते हुए देखा फिर उसने खिड़की बंद कर ली बत्ती चलाई और उसके टेबल के पास चला आया जिस पर विस्की की मोतल रखी हुई थी उससे डेहर सारी विस्की गलास में उड़े ली और पी ली गलास दुबारा भर लिया फिर आराम कुर्सी पत पसर गया ये परिक्षा की घड़ी थी उसने सोचा अगर वो बोर्क को मात दे सका तो बचने की उमीद कर सकता था वो बोर्क का इरादा समझ चुका था पैसा हासन होते ही वो उसे खत्म कर डालेगा वो डेराणी के पास उसके पैसे और इस समाचार के साथ लोटना चाता था कि वो हैरी और गलोरी को ठिकाने लगा चुका है इसका मतलब जब तक वो रकं बोर्क को सौप नहीं देता बोर्क उसे नहीं मारने वाला था अगर उसे बोर्क को पराजित करना था तो ये काम उसे रकम सौंपने से पहले या उसी दोरान करना होगा रकम सौंप देने के बाद उसे यकीन था कि बॉर्ग जैसे दुर्दान थे त्यारे के सामने उसका कुछ वश नहीं चल सकता जिस समय बॉर्ग इस अनिश्चे की स्थिति में होगा कि वो रकम हासिल करने वाला है अत्वा नहीं उसका ध्यान एक पल के लिए बढ़ जाएगा और यहीं उसे पराजित करने का उप्योक मौका साबित हो सकता था कहीं शड़ों तक बैठा हैरी सामने की दिवार को घूरता रहा और बॉर्ग से निबटने की तरकीब सोचता रहा अंदर तैवो एक निणए पर पहुंचा ये एक जुआ था जिसमें जीत की भी उम्मीद थी और हार की भी लेकिन इसमें था बहुत जोखिम और हैरी को इसके अलावा दूसरी कोई तरकीब नहीं सूच सकी थी वो बॉर्ग की फूर्ती के मुकाबले टिक नहीं सकता था जो कुछ करना था उसकी हैरानी के धहत और उसकी असावधानी का फायदा उठा कर ही करना था उसके निड़ने में पहुंसते पहुंसते नौ बच चुके थे उसने बत्ती बुझा दी और चलकर खिड़की के पास पहुंचा खिड़की खोलकर उसने जाका बॉर्ग के केविन में रोशनी नहीं दिखाई दे रही थी लेकिन हैरी को मालुम था कि वो अत्यारा अंधेरे में खिड़की के पास बैठा चौकसी के साथ उसके केविन की निगरानी कर रहा था उसने सोचा कम से कम अब उसे बीच पर जाकर ग्लोरी की लाश खोद निकालने की ज़रुवत नहीं थी वो सुनी स्चित था कि अब हैरी जहां भी जाएगा बोर्ग उसका पीछा नहीं छोड़ेगा अत्यक लोरी की कबर बदलने की चिष्टा बेकार थी वो बाहर निकलाया अपनी कार में बैठा और उसे ड्राइब करते हुए गयराज तक ले गया रहे रेस्तरा की और चलने लगा रेस्तरा का दर्वाजा खोलते समय वो सोच रहा था कि बोर्ग उसे देख रहा होगा लेकिन उसे चिंता नहीं थी एक हक तक वो यहीं चाहता था कि बोर्ग को मालुम रहे कि वो क्या कर रहा है रेस्तरा करीब परिब खाली था कुछ लोगी अभी तक भोजन कर रहे थे किसी ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया वो चल कर खुली खिड़की से दूर अलग हट कर एक कौने की मेज पर जाकर बैठ गया एक वेटर ने उसे मीनू कार थमा दिया हैरी ने रान का गोस्ट फ्रेंच फ्राइट पटेटो और सलात का ओडर दिया जैसे ही वेटर लोटने को हुआ हैरी ने उसे रोक लिया जब तक गोस्ट भुन कर तयार हो मैं चाता हूँ कि तुम मेरे लिए एक महरबानी कर दो उसने पांच डॉलर के दो नोट निकालते हुए कहा उसने नोट वेटर की और बढ़ा दिये ये उस तकलिफ की कीमत है जो मेरी वज़े से तुम्हे हो सकती है यस सर वेटर ने जट से नोट उठा लिये वो खुशामत भरे अंदाज में हैरी की और चुका कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ मुझे लकड़ी के पांच टुकड़े चाहिए तीन बारा भई छे आकार के हो और दो छे भई तीन के ला सकते हो कहीं से वेटर चक्रा ऐसा देख रहा था बता नहीं सकता शायद हमारा बढ़ई इसे तयार कर दे अगर वो घर नहीं चला गया है तो मैं इससे पूशता हूँ हैरी ने पांच का एक नोट और निकाला और उसे दे दिया ये बढ़ई को दे देना मैं उसे मुफ्त में काम लेना नहीं चाहता था मुझे एक दरजन आधा इंच वाली की ले एक हतोड़ी आरी और बर्मा भी चाहिए ठीक है वेटर ने हैरी की और ऐसे देखा जैसे वो कोई पागल हो ये ओजार आप भैदना चाहते हैं नहीं सिर्फ थोड़ी देर के लिए उधार चाहता हूँ मैं ये सब ओजार तुमें कल सुबह लोटा दूँगा मुझे एक फूट लंबी मोटी ताबे की एक तार भी चाहिए देखता हूँ क्या किया जा सकता है वेटर ने कहा और वो कीचन की और चला गया हैरी ने एक सिग्रट सुलगाई और कमरे के दूसरी और बैठी एक सेक्सी दिखने वाली लड़की की और देखा जो एक दुबले पतले, उब्रिवी गाल की हड़ियों और लेटिन आखो वाले आतमी से बाते कर रही थी हैरी उस लड़की के प्रती ध्यान नहीं दे रहा था लेकिन लड़की की और पढ़ रही उसकी स्थेफ दुर्ष्टी से वो लड़की परेशान हो उठी और उसने कुर्सी पर रुख बदल कर पीट हैरी की और फेर लिया बीस मिनट की प्रतीक्षा के बाद वो वेटर हैरी के भूजन के साथ वापस लोड़ आया उसने बताया कि उसने बढ़ई से बात कर ली थी और जब तक हैरी डिनर खतम कर ले वो लगड़ी के टुकड़े तयार कर देगा मैं केविन नमबर 376 में ठहराऊं हैरी बोला क्या तुम लगड़ी और ओजारों के साथ एक बुतल विस्की भी वहाँ ले आओगे सभी सामान नैपकिन में छिपा कर ले आना गर्द होगे इतना बेटर ने उसे हैरान निगाउं से घुरा सेमती में सिर हिलाया और कहा कि वो हैरी के डिनर खतम करने के बाद आ जाएगा हैरी न डिनर लेने में कोई जल्दवाजी नहीं की उसने बहुत सोच विचार करना था कल सुबे सबसे पहले जैसे ही बैंक खुल जाएगा उसे वो सारी रकम निकालनी होगी उसे बोर्ग को इसकी तनिक भी फनक पढ़ने नहीं देनी होगी कि वो उसके साथ धुका करने की सोच रहा है उसे जोन को भी 10,000 डॉलर उधार देने के लिए मना लेना होगा और उसके बैंक से पैसा निकालना होगा ये सोचते ही उसे बहचानी होने लगी कि जोन उसे पैसा देगी या नहीं उसे यकीन था कि बोर्ग उसकी हर कतीविदी पर निगार रखे रहेगा और ये नहायस ज़रूरी था कि उसे शक न हो पाए अगर उसे बोर्ग को मात देनी है तो उसके मन में विश्वास की भावनाई जगा देनी होंगी ताकि वो कुछ हसाफधान हो जाए अगर वो ऐसा कर सका तो उसे परास कर सकने की उम्मीद कर सकता था भोजन खतम करने के बाद हैरी अपने केविन में लोट आया और बैटकर इंतजार करने लगा दस मिनट बाद वो वेटर आ पहुँचा वो हैरी के निदेशों का अक्षरस पालन कर रहा था वो हैरी की ज़रूरत के सभी के सभी सामान एक ट्रेपर रखकर तथा उपर से नैक्किन से ढखकर ले आया था उसके दूसरे हाथ में सकॉच की एक बोदल थी हैरी ने उसका सुक्रिया अदा किया और उसे वापस भेज दिया फिर उसने दर्वाजा अंदर से बंद कर लिया और लकड़ी के टुकड़ो को जोड़ कर एक खुले मुवाला बॉक्स तयार कर लिया उसने हिप पॉकेट से अपनी 45 आटोमेटिक कैलिबर की रिवॉल्वर निकाल कर उसे बकसे के अंदर रख दिया पैंसिल की साहता से उसने उपरी लकड़ी के निचले सिरे पर और बकसे के तले के बीच में दो निशान लगाए उसने गन उठा ली और बरमे तथारी की साहता से निशान वाले स्थानों पर दो सुराग बना लिये उसने गन को फिर से बकसे में रख दिया गन की नली सेरवारे सुराक से बाहर छाक रही थी उसका अंदाजा बिल्कुल फिट बैठा था तले वाले सुराक से उंगली गन के ट्रिगर तक पहुंच सकती थी इस बात से संतुष्टो कर कि उसका अंदाजा फिट बैठा था उसने गन गुतार की साहता से बकसे के तले के साथ बांद दिया फिर उसने बकसे को अपने हतेलियों में थाम लिया उसका अंगुठा और छोटी उंगलिया बकसे के दोनों किनारों को पकड़े हुए थी और तरजनी उंगली तलावाले सुराक में डालकर ट्रिगर दबाना बड़ा आसान काम था उसने महसूस किया कि सुराक से उंगली ट्रिगर तक पहुन सकती थी मगर सुराक थोड़ा छोटा होने के कारण ट्रिगर दबाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी उसने गन खोलकर निकाल ली और सुरा को थोड़ा चोड़ा कर दिया फिर गन यता सान रखकर बांधी और फिर ट्रिकर दवाने की कोशिश की इस बार कोई मुश्किल पेस नहीं आई उसने गन को फिर से बकसे से निकाला फिर बिस्तर पर बैट कर उसमें तेल डाला और तुष्टोकर उसने बकसे को ड्रॉर में डाल कर बंद कर दिया, टेबल साफ किया, और जारो को नैपके में लपेटा और बंडल को ड्रेसिंग टेबल पर रख दिया, उसने कपड़े उतारे, एक और ड्रेंक लिया, फिर बिस्तर में घुसकर बत्ती बुझा दी, अंधेरे मे लेटे लेटे, वो अपनी थाजी योजना पर गौर करने लगा, उसकी जिंदेगी और भविश्य का दारोंदार, इस योजना की सफलता पर था, और इसमें नहीत खत्रे को महसूस कर, वो घबरा उठा, उसकी इच्छा हुई, की काश, उसकी घबराट कम करने, और उससे दि कट की स्थिती में, उसके बारे में सोचने वाला कोई नहीं होगा, जैसा कि गलोरी किया करती थी, आखिरकार उसकी आख लग गई, उसने सपने में देखा, एक लोरी कमरे में ड्रैसिंग टेबल के सामने बैठी बाल सवार रही थी, हैरी आइने में उसका चेहरा देख रहा कि उसने उसकी आवाज सुनी हो, हैरी ने उठकर उसके पास जाने की कोशिश की, तो उसे महसूस हुआ कि वो हिल नहीं सकता था, जैसे कोई अंजानी ताकत उसे बिस्तर पर दबोचे हुए थी, उसकी आख खुली, तो उसने खुद को पाया कि वो कलोरी का नाम लिकर पुक जहां दोपैर के वक्त, जो उनके साथ उसकी मुलाकात होनी तैह हुई थी, वो पहले ही अपने बैंक हो आया था, और ऐसा प्रबंद कर आया था, कि दोपैर के बाद तक 30,000 डॉलर के बेर बॉन्ड उसके लिए तैयार रहते, 10,000 उसने नकत निकल वाये थे, जो इस समय उस आते हुए देखा था, जिस पर हैरी ने दस्तकत कर दिये थे, फिर वो बैंक से चला गया था, तब हैरी को दुबारा उसकी जलक नहीं दिखाए दे थी, लेकिन हैरी को यकीन था, कि वो उससे जादा दूर नहीं होगा, और जब वो होटल के बाहर चैल कदमी कर रहा था, व प्रतिक्षा करने लगा, जैसे जोन ने कार रोक दी, उसने लपक कर दर्वाजा खोला और अंदर बैठ गया, उसने बेचेन भाव से जोन की और देखा, वो पीली पड़ गई थी, और उसकी आँखों के नीचे सफेद दब्बे पड़ गए थे, उसने देखा, वो अभी त उसकी तरफ भी जा सकते हैं, तुम चाहो तो वहां हम लंच भी ले सकते हैं, हाँ, वे चुपचाप दक्षन बस्चन 27 वे आइवेन्यू पर बढ़ते रहे, हैरी कार की दाएं तरफ के ट्राइविंग मिरर पर देख रहा था, जब वे वेस्ट प्लैक स्ट्रीट के उसने जोन की और देखा, चिंदित होते हुए कि वो मन में क्या सोच रही होगी, लगता है रात तुम ठीक से सो नहीं सकी, वो बोला, क्या तुम अभी तक बेकार की चिंता कर रही हो जोन, काश ये बेकार की चिंता ही होती, तो क्या तुम ठीक धंग से सो सकते थे, टैरिस पर चले, हैरी कार से उत्रा, उसने अपने पीछे सीधी ट्राइब पर मुख्य सड़क पर निगाह डाली, बोर का कोई चिन्ह नहीं दिखाई दे रहा था, वो जोन के पीछे पीछे चलकर टैरिस तक आया, जाधूप की रंब बिरंगी छद्रियों के नीचे मेजे बिची हुई थी, वहाँ छे साथ से ज़्यादा आदमी मौजूद नहीं थे, और उन्हें मनपसंद मेज हासिल करने में कटना ही नहीं हुई, वे बैठ गए और जब वेटर आया, तो हैरी ने अपने लिए डबल विस्की का ओडर दिया, क्योंकि जोन ने कुछ भी लेने से इंकार कर दिया था, जब वेटर विस्की रखकर चला गया, तो हैरी ने कहा, तुम्हारे विचार में तुम कब तक अपने डैडी से बात कर लोगी जोन, क्योंकि अब मैं तरहीं की समय नश्ट नहीं करना चाता, जोन अपने हाथों की और ताकने लगी, अब मैं डैडी से हैरी, हैरी को लगा, जैसे किसी ने उसके दिल में घूंसा मार दिया हो, तुम्हारा मतलब मेरे आइडिये पर आगे बढ़ना नहीं चाती, हाँ, यही मेरा मतलब है, मुझे अफसोस है, लेकिन जोन, मैं तो तुम पर ही भरोसा कर रहा था, वो भराई आवाज में बोला, हम जो कुछ करती हूँ, या करना चाहती हूँ, इस पर वे कभी कोई सवाल नहीं करते, अगर मैं वेवसाय में लगाने के लिए, उनसे पुंची तलब करूँ, तो वे कभी इंकार नहीं करेंगे, वे मेरी बात पर भरोसा कर लेंगे, कि ये वेवसाय डूबने वाला नहीं, य उन्हें क्यों नहीं बता सकती, योजना बेशक दमदार है, जो उनने सांस्वर में कहा, और अचानक सीधे हैरी की और देखा, लेकिन अब मुझे यकीन नहीं कि तुम इसे संभालोगे, और ये दमदार बनी रहेगी, हैरी का चैरा सफित पढ़ गया, क्या तुम ये कहना च बिना वो कुछ नहीं कर सकता, उसने खुझ से कहा, उसको एक एरक्राफ्ट खरीद कर ही संतुष्टोना पड़ेगा, जिससे सिर्दर तो बेहिसाब बढ़ जाएगा, लेकिन मुश्किल से पेट भनने लाएक धन कमा सकेगा, लेकिन तुमने अपना इरादा क्यों बदल दि तुमने मुझे गहराई से सोचने का मौका ही नहीं दिया था, मैं तुम्हें एक शांदार वेक्ति समझ बैटी थी, लेकिन अब ऐसा नहीं समझती, कल मुझे तुमारे बारे में दो बातों की जानकरी हुई, तुम पुलिस से डरे हुए हो, और तुम जूटे हो, मैं किसी ये उम्मीद नहीं थी, तुमने ग्लोरी डेन का क्या कर डाला, जोन ने उसकी नजरों से, नजरे मिलाते होए शांसवर में पूछा, हैरी को पसीना छूटने लगा, क्या कर डाला, क्या मतलब है तुमारा, मैंने कुछ नहीं किया है, कुर्सी पर आगे को सरकते होए है हैरी ये रुमाल से चहरा पहुंसता हुआ बोला, मुझे मालूम नहीं, वो किस जगे रहता है, और मुझे परवा भी नहीं है, तुमने उसे ट्रेन पर बिठा दिया था, हाँ, अब सुनो जोन, ट्रेन कितने बज़े छूटी थी, हैरी को तुरन फंदा दिखाई देने लगा, इसकी वो जांच कर सकती थी, वो समय को कोसने लगा, कि क्यों उसने जोन को सफ़्ष सवाल पूछने का आफसर दे दिया, जब उसने पहली बार उसे बताया था, कि गलोरी मैक्सिको सीटी चली गई है, उसे उसी वक्त प्रेन का समय चेक कर लेना चाहिए था, सुबह किसी व जोन ने उसे जाल में फास लिया था, वो अब जो कुछ भी कहेगा, उसे वो जूट सावित कर सकती थी, उसने अब पैंतरा बदल कर, उसे यकीन दिराने के लिए आधा सच बोल देने का फैसला किया, ठीक है, वो मैक्सिको सीटी नहीं गई थी, अब तो ससली हो गई तुमे जोन अपनी ठंडी निगाउ से उसे लगाता गोर रही थी, तो तुम मानते हो कि तुमने जूट बोला था, हाँ, बोला था, हैरी ने कहा, और इसके लिए मुझे दुख है, अगर तुमारे लिए जानना ज़रूरी है, तो मैं बताए देता हूँ कि क्या हुआ था, लोरी ब कम दे देता, तो तुमारे साथ मिलकर वेवसाय सुरू करने के लिए मेरे पास कुछ भी न बसता, मैं चक्कर में पढ़ गया था, मैंने फैसला किया कि मुझे तुमारा ख्याल छोड़ देना चाहिए, और उसके साथ चलना चाहिए, वो नियो और लिस जाना चाती थी, उसक की जिन्देगी भी बरबाद कर रहा होंगा, मैंने उसे ये बात बताई थी, उसने ये भी बताया था, कि अगर वो मुझे ब्लैकमेल करती रही, तो मैं भी उसे ब्लैकमेल करूंगा, मुझे ये बात उसे पहले ही बता देनी चाहिए थी, लेकिन मैं ऐसा करना नहीं चाहता इससे बात बन गई, वो कार से उतर गई, मैंने उसे 2000 डॉलर्स विकार करने को राजी कर लिया, और उससे वादया करवाया, कि वो हमेशा के लिए मेरा पीछा छोड़ देगी, मैंने उसे नियू औरलिंस की बस पर चड़ा दिया, और मैं वापस लोड आया, यही हुआ था, औ मैं तुम्हें अधिक तसली देश रकूंगा, हैरी यह चिपाने की कोशिश करता हुआ बोला, कि वो किस बेपरवाई के साथ जूट बोल रहा है, तो वो अभी नियू औरलिंस में है, शायद मैं कह नहीं सकता, मैंने उसे बस पर चड़ा दिया था, अब उसे क्या हो गया है यह मैं नहीं जानता और ना मुझे परवा है, उसने डिरिंग खतम किया और ग्लास रख दिया, क्या हम उसे अपनी जिंदेगी से अलग नहीं कर सकते जौन, उसके और मेरे बीच अब कोई वास्ता नहीं रहा है, मैं तुमसे महबत करता हूँ, मैं तुमसे शादी करना चात और अपनी योजना को आगे बढ़ाना चाता हूँ, क्या हम ऐसा नहीं कर सकते, नहीं हम नहीं कर सकते, जोन बोली, मैं अभी तक नहीं समझ पा रही हूँ, कि तुम पर भरुसा किया जा सकता है या नहीं, मैं हर्गिस तुम्हारे साथ वेवसाय में साज़ेदारी नहीं कर गई हूँ, मैं अपने डड़ी के पुझी किसी ऐसे काम में लगाने का खत्रा नहीं उठा सकती, जिसे तुम संभाल रहे होगे, जब तक मुझे पूरा यकिन नहीं हो जाता, कि तुम सच बोल रहे हो, मैं तुम्हारे साथ शादी भी नहीं कर सकती, बेशक मैं सच बोल रहा हैरी कुछ से से बोला, मैं तुम्हें वचन देता हूँ, तो फिर तुम क्यों ऐसे दिख रहे हो, तुम्हें डर किस बात का है, तुम्हारे दिमाग में जरूर कोई उल्जन है, कोई बोज है, जोन बोली, कोई भी ये समझ सकता है, ऐसा लगता है, जैसे तुमने कोई भयान नहीं, मैं नहीं जानता, लेकिन मैंने कोई गलत काम नहीं किया है, तुम्हें यकीन करना होगा मुझ पर, मुझे घबराट हो रही है, एक है, मैं एक शर्त पर तुम पर यकीन कर सकती हूँ, जोन ने कहा, लेकिन इस समय तुमारी बातों पर विश्वास नहीं कर सकती, तु तो मुझे तुम पर यकीन हो जाएगा लेकिन इससे पहले नहीं क्या तुम मेरे साथ न्यू आर्लेंस चलने को तैयार हो हैरी हिचकी चाया और हिचकी चार्ट दुर्भाग ये जनक थी जोन उसे ध्यान से देख रही थी हैरी ने निगाय दूसरी और फेद ली कोई तरकी धूनते हुए उसका चहरा बेरंग होता जा रहा था जोन उट खड़ी हुई आल राइट हैरी वो अस्तिस्वर में बोली ये जब यहीं छोड़ दो मैंने ही सोचती कि अब हमें दुबारा मिलना चाहिए कम से कम तब तक तो नहीं जब तक तुम ग्लोरी को वापिस मियामी नहीं ले आते अगर तुम ये काम कर सको तो शायद हम अगली बाचित कर सकें हैरी को मालूम हो गया कि ये उन दोनों के बीच के किस्से का खात्मा था ये बात जोन की सुरह से साफ जाहिर हो रही थी उसने अपनी जिंदेगी की इकलोती मुहबत तबाह कर डाली थी हारे होए सिपाई की तरह वोट खड़ा हुआ और टेरेस से जोन के पीछे-पीछे चल कर कार के पास आया जोन कार की बगल में खड़ी हो गई और उसकी तरफ मुड़ी महरवानी करके वापसी के लिए कोई टेक्सी पगड़ लो वो बोली उसके होट थर-थरा रहे थे और हैरी ने देखा उसकी आँखे भी भराई थी बैतर होगा तुम मेरे साथ चलो ये ठीक है हैरी बोला देखो जो मुझे इसका गहरा अफसोस है मैं थोड़ी मुश्किल में पढ़ गया हूँ लेकिन ये बात नहीं जो तुम सोच रही हो बैतर है कि अभाकिकत जान लो मैं तुमसे इसलिए जूट बोलता रहा क्योंकि मैं तुमें खोना नहीं चाता था लेकिन अब इस बात से कोई फर्क पढ़ता नजर नहीं आ रहा क्योंकि मैं देख रहा हूँ अब मैं तुमें खो चुका हूँ ग्लोरी मर चुकी है ये तुम जान गई थी नहीं जोन बिल्कुल सफेद पढ़ गई हैरी को लगा कि वो भेहोश होने वाली है लेकिन उसने उसे नाचोने की होश्यारी बढ़ती मैं हत्यारों के गिरों के चक्कर में फस गया हूँ वो बोलता गया ये मेरी ही गलती थी और मैं कोई बहाना नहीं कर रहा हूँ ग्लोरी और मैंने मिलकर एक ड़केती डाली थी तुमने उसके बारे में पढ़ा होगा जिस सक्सने हवाई जाह से हीरे उड़ाए थे वो मैं ही था इस प्रकार मैंने 50,000 डॉलर हासिल किये थे उससे पहले तक मेरे पास एक फूटी गोड़ी तक नहीं थी अगर मैं ये काम ना करता तो शायद आगे भी नहीं होती मैंने गिरों के साथ धुके बाजिक दी और उन में से एक मेरे पीचे पड़ा हुआ है उसे ने कूलियर सिटी के निकट समुदरी तट पर लूरी की हत्या कर डाली थी अब वो मुझे मार डालना चाहता है अगर किस्मत ने साथ दिया तो शायद मैं उसे सिकस दे सकूँ लेकिन हो सकता है किस्मत दगा दे जाए हो सकता है कल तक मैं मर चुका हूँ लेकिन मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैंने तुम्हें दिल से चाहा है तुम्हें वो एकलोती औरत हो जो मेरे लिए सब कुछ माइने रखती हो हाला कि हम दोनों में काफी पुरानी जान पैचान नहीं थी लेकिन जो चंद घंटे मैंने तुमारे साथ गुजारे वे मेरी जिंदेए के सबसे खुश गवार लमाद थे प्लीज अब मुझे और कुछ मत बताओ जोन ने भर्राई आवाज में कहा मैं इस मामले में उलजना नहीं चाती मैंने तुमारे साथ सारो कार रखकर भारी बेवकुफी की थी वो कार में सवार हो गए और उसने इंजन स्टार्ट कर दिया हैरी तरिक पीछे हट गया उसका चेहरा पीला बढ़ गया था खुदा हाफिस जोन आइम सॉरी मुझे तुमारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था लेकिन मुझे तुमसे महबबत थी और अब भी है मुझे खुशी होती अगर तुम मुझे सुपकाम नाय देती मुझे इसकी जरुवत थी जोन ने गियर डाला फिर उसकी और निगार डाले बगैर कार आगे बढ़ा थी हैरी वहीं खड़ा कार को जाते हुए देखता रहा उसे ऐसास हो रहा था कि उसकी जिंदगी की सबसे बेश किमती चीज हमेशा हमेशा के लिए जुदा हो गई थी रास्ते के उस पर पेड़ों की छाओं में खड़ी अपनी कार में बैटे बोर्ग ने कानों में अपनी मोटी उंगली घुसेडी और हिलाने लगा उसके मोटे वह खुंकार चैरे पर हैरारी भरी दिल्चस्पी के भाव जलग रहे थे हैरी दो बजे के बाद तक क्लव हाउस में ठहरा रहा जोन के चले जाने के बाद वो फिर टैरेस में लोट आया और बैटकर शुन्य निगाउं से मैदान के उस पर ताकने लगा उसका दिमाग भूम रहा था और विचार कड़वाट से भरे हुए थे लेकिन वो जोन को उसे छोड़कर चले जाने के लिए दोश नहीं दे रहा था जोन ने ठीकी किया था उसने खुझ से कहा सच्चाई जान लेने के बाद उसकी जैसी हैसित रखने वाली लड़की से ये उम्मिद नहीं की जा सकती थी कि वो हैरी जैसी सक्स से कोई तालुक रखे उसने जिस सासिक धंग से उसे सम्मन दोड़ दिया था हैरी उसकी तारिफ किये बिना ना रहा उसे मालुम था कि जोन उससे प्यार करती थी और उसका निने इतना सहज नहीं था जब वो बैट पर सोच रहा था सहसा उसे अनुभव हुआ कि ग्लोरी ने अपनी जिन्देई में क्या कुछ नहीं साहोगा उसे अब मालुम हो रहा था जो अपनी जान से प्यारा हो उसे खो देने का क्या मतलब होता है अब फिक ग्लोरी पर तो यहास्सा एक बार नहीं बलकि कई बार गुजरा था ग्लोरी तो मर चुकी थी हो सकता है आज रात ये भी मर जाए उसे ये महसूस कर बड़ा आश्चरे हुआ कि अब उसे अपने मरने जीने की रत्ती भर परवा नहीं थी उसे मालुम था कि अपनी जिंदगी बचाने के लिए उसे बोर को खतम कर डालना होगा लेकिन वो सोचने लगा कि जिंदगी भर अपनी अंतर रात्मा में बोर की हत्या का बोज लिए फिरने की बज़ाए क्या ये बहतर नहीं होगा कि बोर को ही मनमानी करने दी जाए ताकि सारा किसा ही खतम हो जाए अगर वो बोर को मा डालने में कामयाब हो गया तो आगे क्या करेगा उसके पास लगबख 50,000 डॉलर थे जो कि एक अच्छी खासी रकम थी एर टेक्सी का वेवसाय चलाने का उससाब खतम हो चुका था उसे अब किसी दूसरे विस्से में सोचना होगा शायद उसकी यूरोप की सेर करने की मूली उजना पर अमल करने से कोई हल निकल आए अगर उसने बोर की हत्या कर डाली तो वो यूरोप में ही सुरक्षित रह सकता था जहां वो खुद को गायब कर सकता था एक घंटे तक लगाता सोच विचार करने के बाद उसने पैसला किया कित्ती कमजोरी दिखाते हुए होसला छोड़ देना उचित नहीं उसने खुछ से कहा दुनिया में और भी बहुत सारी ओरते हैं अगर वो बोर्ग से पीछा चुड़ा सका तो खुछे हासिल करने के अभी भी संभाव नहीं थी वो कलब हाउस के अंदर गया और स्टीवर्ट से अपने लिए एक टैक्सी मंगवाई टैक्सी के इंदजार के दोरान एक सेंड़िच और विस्की ली और जब टैक्सी आ पहुंची तो उसने ड्राइवर से अपने बैंक चलने के लिए कहा बोर्ग अपनी कार में बैटा उंग रहा था उसने टैक्सी को पहुंचते देखा उसने गॉल्फ कोर्स से सेर तक उसका पीछा किया उसने हैरी को बैंक बेंक बेंगुस्ते और अपने भरेवे ब्रीक फेस के साथ लोटते देखा हैरी ने टैक्सी ड्रैवर से कुछ कहा फिर वो पैदल चलकर कुछ गज़ आगे स्टित नैशनल कैलिफोनियन बैंक पे दाखिल हो गया टैक्सी उसके पीछे पीछे चलकर बैंक के सामने खड़ी हो गई हैरी को मालुम था कि बोर्ग उसके निगरानी कर रहा है लिहाजा उसे ऐसा जाहिर करना जरूरी था कि वो जोन से मिले 10,000 डॉलर निकल वाने के लिए उसके बैंक पे दाखिल हो रहा है उसने उस बैंक के ट्रेजर के साथ एक नया खाता खोलने के विज़े में बाचित करते हुए कई मिनट गुजारे फिर जब उसे यगीन हो गया कि बोर्ग का संदेय दूर हो गया होगा तो उसने ट्रेजर से कहा कि वो बाद में आएगा और बाहर निकल आया उसने टैक्सी ड्राइवर से उस पार्किंग लॉट की और चलने के लिए कहा जा उसने अपनी कार छोड़ी थी बोर्ग हर समय उसका पीछा करता रहा जब हैरी टैक्सी का किराय चुका रहा था बोर्ग ने अपनी कार उसके समी भी खड़ी कर दी और खिड़की से सिर बाहर निकाला दोनों ने एक दूसरे की और देखा टेक्सी के चले जाने तक दोनों छुप चाप रहे फिर बोर्ग बोला आज के दिन काफी व्यस्त रहे हो दोस्त हाँ, ब्रिफ केस को मचबुती से पकड़े हुए हैरी बोला हाला कि हैरी लोगों की भीड में स्वैम को सुरक्षित मैसूस कर रहा था लेकिन बोर्ग को कोई मौका देने का उसका इरादा नहीं था और वो अपनी गन केविन में छोड़ाने पर पस्ता रहा था तुमने पैसे हासिल कर लिए बोर्ग ने ब्रिफ केस की और देखते हुए पूछा हाँ कर लिए क्या उस लड़की ने भी दे दिये हाँ अभी अभी तुम जिस बैंक से निकले थे क्या वो उसका बैंक था हाँ बोर्ग ने सिरिलाया वो संतुर्ष दिख रहा था वो प्रसन नहीं दिखाई दे रही थी है ना क्या तुम्हें पैसे देते हुए उसे दुख हो रहा था दोस्त खुशी भी नहीं हो रही थी हैरी रूखेस्वर में बोला चलो कोई बात नहीं तुम्हारे साथ आज रात दस बचे मुलाकात होगी कोई चाला की दिखाने की कोशिश मत करना ठीक है यही बात तुम पर भी लागू होती है हैरी बोला और मुड़कर अपनी कार की और चलने लगा बोर्ग ने उन इंदी आंखों से उसे घूरा फिर अपनी कार आगे बढ़ा दी हैरी के पारकिंग लोट से कार निकालते निकालते बोर्ग आंकों से ओजोलो चुका था हैरी अपने मोटल में लोट आया वो सीधे दफ्तर पहुँचा और वहां के सेफ में पैसे रख देने का आगरे किया अपने केविन की और बढ़ते समय उसने देखा कि बोर्ग की कार उसके केविन के सामने खड़ी थी और वो समझ गया कि वो हत्यारा इस वक्त खिड़की के सामने बैठा परदे की ओड से उसे ही देख रहा होगा हैरी ने अपने केविन में कदम रखा दर्वाजा बंद किया और उसे ताला लगा दिया उसने चेश्ट के ड्रॉर का ताला खोला और उसे खीचा जहां उसने गन और बकसा रखा था इस बात से संतुष्ट होकर कि किसी चीज़ को छेडा नहीं किया है उसने ड्रॉर को फिर से बंद कर दिया उसने अपना स्विमिंग स्रोट और तौरिया उठाया फिर केविन से निकल कर वो समुदर धटकी और चल दिया उसने अगले दो घंटे समुदर वो तैराकी करते हुए और रेत पर लेटते हुए गुजारे उस दोरान उसने आगे जो होने जा रहा था उसके बारे में ना सोचने और अपने दिमाग को सबी सिंताओं से मुक्त रखने का प्रयास किया वापस मोटेल में लोटते वक वो बार में घुसा और वहां उसने दो पैग विसकी पीने और शाम का अगबार पढ़ने में आदा घंटा गुजारा साथ बजने के कुछ देर बाद ही वो अपने केविन में लोटाया उसने ध्यान दिया कि इस समय बोर्ग की कार वहां नहीं थी अपने केविन में आकर उसने शेव किया फिर नहा लेने के बाद कपड़े बदले और काले रंग का सूट पहन लिया फिर वो अपने साथ वे ओजार लेकर रेस्तरा में चला आया जिनने उसने कल वहाँ से उधार लिया था उसने ओजारों को नैपकिन में अच्छी तरह लपेट रखा था ताकि अगर सैयोग से बोर्ग वहां मौजूद हो तो वो संकितना हो उठे उसने डिनर लिया फिर मैनेजर की दफ्तर से अपना ब्रीफ केस ले आया तब तक साड़े आठ बच चुके थे और अंधिरा घिरने लगा था उसने खुद को अपने केविन के अंदर बंद कर लिया बत्ती जलाई खिड़किया बंद करके परदा गिरा दिया उसने गन के साथ वो बकसा निकाला और टेबल पर रख दिया उसे कम कपी छूटने लगी थी और वो जिस्म के अंदर कई ठंड़क महसूस कर रहा था अब तक वो अपने दिमाग से ये बात निकाल चुका था कि अगले दो घंटे के अंदर क्या होने वाला है लेकिन बकसे में रखी गन को देखते ही उसे जोरदार का धक्का सा लगा वो समुद्र धट पर अकेले जा रहा था जा बोर्ग उसका इंतजार कर रहा होगा इस मुलाकात के बाद उनमें से एक जिन्दा रह सकेगा और एक मर जाएगा हर चीज बोर्ग के अनुकूल थी वो एक दक्ष हत्यारा था हैरी को मालुम था कि बोर्ग तब तक उसकी हत्या नहीं करेगा जब तक उसे यकिन नहीं हो जाए कि हैरी अपने साथ रकम ले आया है हैरी के पास यही एक मादर शर्णिक मौका था जिसका फाइदा वो उठा सकता था उसने विस्की का एक कड़ा जाम तेयार किया जिसे पी लेने के बाद ही वो अपनी कम कपी पर थोड़ा काबू पा सका उसने शाम का अकबार उठाया जिसे वो अपने साथ ले आया था और उसे बीच में से फाड़ कर दो भाग कर दिये फिर फाड़े हुए हिस्यों को तैय करके दो पैड बनाए और उन्हें बकसे में रख दिया फिर उसने brief case खोला, उनमें से सो डॉलर के नोटों की एक गड़ी निका दी उसमें से एक नोट निकाल कर उसने गण की नली और बकसे के सुराग के दरमयान इस प्रकार रख दिये जिससे गण की नली दिखाई ना दे गड़ी के बागी नोटों को खोल कर उसने बकसे पर उपर से फैला कर रख दिया और एक इलाश्टिक की डोरी से कस दिया वो थुड़ा अलग हट कर बकसे का निरिक्षन करने लगा ऐसा लग रहा था जैसे बकसा सो डॉलरों के नोट से भरा हुआ हो और वो यही चाता था गन का कोई चिन्ह नहीं दिखाई दे रहा था बकसे को उठा कर उसने फिर से तसली कर ली कि वो तले वाले सुराक से उंगली डाल कर ट्रिगर दबा सकता है उसने बकसा टेबल पर रख दिया और ब्रिफकेस बंद कर दिया उसने ब्रिफकेस को अपने साथ ना ले जाने का फैसला किया क्योंकि अगर उसके प्लान में कोई गड़बडी हो गई और वो मारा गया तो वो नहीं चाता था कि ये बोर के हाथ लगे उसने बिस्तर के गद्दे को लट दिया और ब्रिफकेस को उसके नीचे डाल कर फिसीधा कर दिया अब रवाना होने का वक्त हो गया था उसने हैट बहन लिया एक सिगरेट सुलगाई और बकसे को उठा कर केबिन से बाहर निकला फिर दर्वाजे पर ताला लगा दिया उसने बकसा कार में अपनी सीट की बगल में रखा और तेजी से ड्राइव करता हुआ वेशो ड्राइव से निकल कर हाईवे 27 की और बढ़ने लगा मियामी के नाल तक पहुंसते पहुंसते बिल्कुल अन्धेरा हो चुका था चोड़ा हाईवे मियामी की और जाने वाले ट्रैफिक की भीट से भरा पड़ा था शेर के विपरित दिशा की और जाने वाला अकेला हैरी ही था कारों की हेडलाइटों की लगातार चका चौन से वो चिड़ उठा जिस जगे वो गलोरी की बहस सुनने के लिए रुका था और तेलवाग ट्रक के ड्रैवर ने उससे टैंबिस सर्विस टेशन के बारे में पूछा था उस जगे से आगे बढ़ते समय डैश बोर्ड की घड़ी की सुईयां नौ बच कर बीस मिनट होने का संकेत दे रही थी फिर उसे गलोरी की याद आई उसे महसूस हुआ कि गलोरी को वहाँ के लिए छोड़कर उसने कित्ती बड़ी गलती की थी अगर वो इस वक जिन्दा होती तो बोग से निपटने में वो उसका वश्य साथ देती वो उसे इस मुहिम पर अकेले कभी नहीं जाने देती वो उस दोराय पर पहुँच गया जहांसे कोलिय सिटी के लिए रास्ता अलग होता था और उसने कार बाई और मोड दी इस समय दस बजने में पाच मिनट बाकी थे उसका दिल जोरों से धड़क रहा था और हाज जैसे सुन होते जा रहे थे पाच मिनट की ड्राइविंग के बाद उसे समुदरी सीपीओ के धेर के पास कार रोग दी कार की हेडलाइट्स के प्रकास में उसके दोनों तरफ के दुर्श्यस पश्ट दिखाई दे रहे थे उसने हेडलाइट्स बुझा दी और काफी देर तक बैठा विंट्स्ट्रेंस से चांदनी में जिल मिला रहे समुदर तथा ठटकी पूरी लंबाई देखता रहा जब उसकी नजर उस जगे पर पड़ी जहां ग्लोरी की कब्र थी तो उसे भैकी एक जूजूरी महसूस हुई और उसने हड़ बढ़ा कर मुधूसरी और फेर लिया जब वो आठ लेने का प्रयास कर रहा था तो उसे लगा कि कोई हलकी सी आवाज सुनाई दी हो आवाज इत्ती धीमी थी कि वो निश्चित नहीं हो सका कि उसने वाकई वो आवाज सुनी थी वो सिहर उठा उसे धीरे से सिर्गुमा कर अपनी दाई तरफ देखा दसगस की दूरी पर एक पेड के तने से पीट्टी काई बोर्ग खड़ा था हैरी निश्चल खड़ा उसे घूरने लगा पैसे ले आये हो दोस्त हाँ रेंच कहा है है हैरी बोला मैं रेंच भी ले आया हूँ बोर्ग ने कहा और दाएं हाथ को थोड़ा उपर उठाकर छाओं से बाहर दो कदम आगे बढ़ाया चान की रोस्ति उसके हाथ में थमी 38 केलिबर की गन पर पड़ रही थी जिसे वो हैरी की और ताने हुए था इसे देख रहे हो उसने कहा कोई चाला की नहीं ठीक है चलो पैसे दिखाओ हैरी ने सोचा अब वक्त आ गया था उसका मुँ सूख रहा था और दिल इत्ती जोरों से बजने लगा कि उसे सांस लेने में मुश्किल हो रही थी उसका अनुमान सही था पैसे हासिल ना होने की हालक तक बोर्ग उसे नहीं मारने वाला था रकम इसमें है हैरी भर्राई आवाज में बोला उसने बक्से को सामने कर दिया उसका दाईना अंगुठा और छोटी उंगली बक्से के किनारे को पकड़े हुए थी बाय हाथ की उंगलिया दूसरे किनारे को थामे हुए थी उसने दाई हाथ की तरजनी उंगली को सुराक से अंदर डाला और कन के ट्रिगर के गिर्द लपेट दिया बोर्ग ने अचानक अपने बाय हाथ में थमी टॉर्च जलाई टॉर्च की रोशनी में एक पल के लिए हैरी की आगे चोंदे आ गई मगर उसने देख लिया कि बोर्ग आगे बढ़ाया था जैसे ही टॉर्च का प्रकास बकसे पर पड़ा हैरी ने सुना कि बोर्ग की गले की गरगराट अचानक रुख गई थी उसे समझने में देर न लगी कि बोर्ग को ये पता चल गया था कि उसके साथ धोका किया जा रहा है बकसे पर इगाप पड़ते ही उसके दिमाग ने चितावनी दे दी इससे पहले कि उसका दिमाग ट्रिगर दबाने का निर्देश दे हैरी के पास 30 से भी कम का वक्त था हैरी ने बकसे में चिपी गन का ट्रिगर दबा दिया उसकी गन का धमागा खत्म होने के साथ बोर्ग ने भी फायर जोंग दिया दोनों धमागे लगबक साथ साथी हुए गोले ठीक बोर्गी छाथी पर दिल के नीचे लगी थी और वो अपने कदमों पर गिर गया था वो एक सांड की भाती धेर हो गया था और गिरते गिरते उसने अंदादुन फायर कर दिये हैरी को अपनी दाई बहाँ पर तेरवे पीड़ा दायक आगात मैसूस हुआ उसके उंगलियों से बकसा छोट गया और वो लड़ खड़ाते हुए पीछे हटा कोई बाएहां से कसकर दाई बहाँ पकड़े हुए था उसने किसी तरह अपना संतुलन बनाय रखा और धेर की रूप में पड़े बोर्ग की और देखा वो धीरे से और अस्तिर कदमों से चलकर उसके पास आया उसकी फ्लेशलाइट उठाई और उसका प्रकास बोर्ग के बुद्चैरी की और फैका वो बोर्ग को घूर रहा था और उसकी उंगलियों से खुन की मूंदे चूर रही थी फिर इस बात से निश्चित होकर कि बोर्ग सचमच मर चुका है वो परेहट गया वो अभी तक बहां दबाय हुए था उसका कोट खुन से भीगने लगा था उसका दिमाग घूमने लगा था और भी उसी सी छाने लगी थी उसे जो ए फ्रेंक्स की याद आए कि किस प्रकार उसकी माँ में गोली लगी थी और रक्स्त्राव हो रहा था उसने निश्चे किया कि किसी भी हालत में उसे खून बैना रोकना होगा उसने अपना कोट उतार लिया इस प्रयास में उसे इतना तेज़ दर्ध हो रहा था और चक्कर आने लगा था कि उसे धम से रेट पर बैट जाना पड़ा फिर उसने कमीस की माँ को लपेट कर उपर किया गोली उसकी माँ में मासल के हिस्से पर लगी थी और खोन बुरी तरह बह रहा था उसने रुमार निकालकर जख्म के उपर लपेट दिया और रुमार के एक सिरे को दादों से पगड़कर कस दिया और गाट बांद दी फिर बाई बाहा के उपर से र्टिका कर वो कई मिनट तक आराम करता रहा खैर उसने बौर्ग को हरा दिया था उसने सुचा ये बहुत ही खतरनाक काम था मगर उसने कर लिया था क्या बौर्ग अपने साथ रेंच ले आया था उसे इस बात पर यकीन तो नहीं आ रहा था लेकिन इसकी पुष्टी कर लेना ज़रूरी था वो फ्लेश रेट लेकर धीरे से उठ खड़ा हो गया बौर्ग के पास आकर खुटनों के बल बैट गया और उसके भारी बर कम जिसक पर हाथ फिराते हुए तलाशी लेने लगा लेकिन उसे रेंच नहीं मिला फिर वो बकसा और अपनी गन उठा कर जंगल की और चलने लगा उस दूर चलने के बाद वो बौर्ग की कार के पास पहुँच गया लेकिन रेंच वहाँ भी नहीं था क्या बौर्ग ने वो रेंच पुलीस के पास भीज दिया होगा हैरी को इस बात की संभाव ना दिखाई दी कि शायद वो रेंच को अपने केविन में छोड़ाया हो वो अस्तिर कदमों से चलकर रास्ते के सिरे पर पहुँचा और ठिटक कर रुप गया उसने मुढकर उस और देखा जहां ग्लोरी की लाश दफनाए गई थी खुदा आफ इस ग्लोरी वो बोला मुझे तुम्हें याँ छोड़ जाना कते ही पसंद नहीं लेकिन अब मैं कुछ नहीं कर सकता वो घूमा और अपनी कार की और लोटने लगा बिसके नेवेनिय मॉटल की और वापस ड्राइव करना हैरी के लिए एक भयानक दूस्व अपने से कम साबित ना हुआ हाईवे तक पहुंस्ते पहुंस्ते उसकी बहामे इत्ती तेज जलन होने लगी थी जैसे भट्टी में डाल दी गई हो वो बेहुशी की जी हालत में दीरे दीरे ड्राइव कर रहा था उसे बस इतना ही मालुम था कि इससे पहले की बोर्ग की लाश बरामद हो उसे उसके केबिन में पहुंच कर रैंच हासिल कर लेना चाहिए खत्रे का यही ऐसास उसे चलते रहने की प्रिणा दे रहा था अब वो मैसुस कर रहा था जी जोई फ्रेंक्स ने कैसे बरदास्त किया होगा फिर जब उसे याद आई कि उसने उसे कैसे रेगिस्तान में मौत की मुमें छोड़ दिया था पीछे वाली कारू के हेडलाइट होगी रोश्णी जो उसके ड्राइविंग मीरर में प्रति पिम्मित हो रही थी और लगातार हो रहे शोर से उसका दिमाग उलजन में पढ़ रहा था जिससे उसे ड्राइव करने में मुश्किल पेस आ रही थी उसे लगा कि उसका दिमाग फिर चेतना शुन्य होने जा रहा है बड़ी कटनाई से वो अपने आपको संभाल पाया जो बेहोसी उसे पूरी तरह निगल जाने को तयार थी उस पर काबू पाते हुए उसे ठंडा पसीना बहने लगा था दाइमाज जल रही थी और कठोर पड़ गई थी मगर बाय हास से किसी तरह स्टेरिंग विल को समाले वो ड्राइब करता रहा हैरी को पता भी नहीं चल सका कि बेशो ड्राइब पर उसने ट्रैफिक को कैसे पार कर लिया था बीच बीच में दूसरे ड्राइबर उस पर चिलना उटते थे एक बार तो वो एक दूसरी कार से टकरा ही गया था मगर दूसरे ड्राइबर ने बड़ी खुबी के साथ बचा लिया था हैरी आगे बढ़ता रहा वो सीट पर जूलने लगा था तेज दर्थ से उसके जबडे भीचे हुए थे और वो खुद को सचेत रखने का प्रयास करता रहा था अंत पे उसे मॉडल के प्रविजद्वार के उपर जगमगा रही नियोन लाइट की लाल वहरी रोशनी दिखाई दी दीरे से पार्किंग लोट तक पहुँच कर उसने कार रोब दी इंजन बंद किया और पार्किंग ब्रेक डाल दी वो कुछ देर निश्चल बैठा रहा दांदों के बीच से उसकी सांसे सिसकारी सी निकल रही थी और उसका चैरा पसीने से बिलकुल भीग गया था फिर उसने थोड़ी सी ताकत बटोरी और दर्वाजा खोल कर कार से उतर पड़ा वो कार का दर्वाजा थामे कहीं शन तक खड़ा रहा फिर लड़ खड़ाते कदमों से बोर के केविन के और बढ़ने लगा वो किसी प्रकार वहां पहुँच गया और जब उसने दर्वाजी पहुचा और उसने वो पार्सल उठा लिया उसके वजन और कड़ेपन से उसे पता चल गया कि वो कार का रेंची था और उसके सूखी होडो पर एक बेजान मुस्वराट फैल गई वैल उसे कामियावी हासिल हो रही थी उसने टेबल पर जुकते हुए सोचा उस पर अचारें फिर से बेहोशी चाने लगी थी जिससे उसे कमरा गूमता नजर आने लगा था और आखों के आगे अंधिरा चाने लगा था उसने आखें बंद कर ली और टेबल के साहरे तब त तेरे ठहरना खत्रे से खाली नहीं हो सकता है कोई बोर की लाश बरामत कर ले वो लड़ खड़ाते हुए बातरूम के और लबका ट्वालेट बेसिन को ठंडे पानी से भर देने के बाद उसने अपना चेहरा उसमें डाल दिया ठंडे पानी के इस परस से उसे बड़ी रहात मिली उसने तॉलिये से चेहरा पहुँचा फिर एक लास ठंडा पानी पी लिया अब उसे अपने केविन तक पहुँचने लाइक ताकत महसूस हो रही थी वो बाहरी कमरे में निकलाया ब्राउन पेपर पारसल को उठा कर दरवाजे तक पहुँचा और बत्ती बुझा दी व ऐसा लग रहा था जैसे हर कोई मोडल छोड़कर चला गया हो जब वो बोर्ग से मिलने चला गया था उस समय तो ये जगे बत्तियों के प्रकास तथा रेडियो के शोरगुल से काफी गहमा गहमी पूंड था अब यहां अंदेरा और सन्नाडा चाया हुआ था वो धीरे से अ बंदेरे में छिपा बैठा था हैरी के जिस्म में बैए की एक सर्द लहर दोड़ गई वो दीवार से चिपक गया और बाए हाथ में ब्राउन पेपर में लिप्टे रेंच के हैंडिल को कसकर पकड़े हुए उसने स्विच ऑन कर दिया जैसे ही कमरे में प्रकास पहला अपन ने सांस्वर में कहा कोई हरकत मत करो अब तुम भाग नहीं सकते उसने 0.45 गन उठाई और हैरी की और तान दी तबी बातरूम का दर्वाजा खुल गया और एक दूसरा डिटेक्टिव जो साधे कपड़ों में था और उसके हाथ में भी गन थी निकल आया ग्रीन हैरी बोख खडाते हुए हाथ और गुटनों के बल आगी की और गिरने लगा और उस पर बेहोशी चाने लगी उसे महसूस हुआ किसीने उसे थामकर बिस्तर पर लिटा दिया था फिर उसे कुछ होश नहीं रहा उसे मालुम नहों हो सका वो कितनी देर तक बेहोश पड़ा रहा था उस उसने देखा उसकी कमीज की आस्ती नो धेड़ दी गई थी और बहाँ पर अच्छी तरह से पट्टी बांदी गई थी उसे बहुत कमजोरी महसूस हो रही थी लेकिन बहाँ का सहनिय दर्द गयब हो चुका था मैं ठीक हूँ वो बोला तुम या क्या कर रहे हो हैमस्टॉक म मुस्कराट से हैरी सिहर उठा हां तरक्की हासिल कर रहा हूं सिगर्ट सुलगाने के बाद हैमस्टॉक ने बात धोराई तुमारे पास मेरे 50 डॉलर उधार पड़े हैं लेकिन कोई बात नहीं तुम्हें हतकड़ी पहनाने के बदले वो रकम कुछ भी नहीं मेरी बहन इत्त गई थी क्योंकि सामने वाली खिड़की से बाहर एक आदमी को कान सटा कर सुनते उसने देख लिया था उसने तुम्हारी गल्फ्रेंट को कहते सुन लिया था कि अगर वो पकड़ी भी गई तो उसे परवा नहीं थी क्योंकि पुलिस उसे फासी के फंदे पर नहीं लटका स सकती थी मेरी बहन ने वापस लोटकर मुझसे संपक स्थापित करने की कोशिश की थी लेकिन उस समय मैं किसी काम के सिलसले में बाहर गया हुआ था जब तक वो मुझे खबर देने में सफल हुई तुम लोग वहां से जा चुके थे मैंने सोचा तुम लोगों की चांच पड तैयार कर रखा था जिस पर तुमने पचाच डॉलर की रसीद लिख दी थी इस प्रकार मैंने तुम्हारी उंग्लियों के खुबसूरत निशान हासिल कर लिये थे उनकी जाच करने पर जानते हो मुझे क्या बात मालूम ही हैरी ग्रिफिन ही रहसे में हैरी ग्रीन है जिसने किसे गम उसे पता तो नहीं चल सकता कि उसकी इतनी सावधानी से तैयार की गई योजना अब बेकार साबित हो चुकी है तो यही वो हत्यार है हेमस्टॉक ने आगे खा उसने अपने उंगली और अंगुटे के बीच वैकून से सना कार रेंच का सिरा पकड़ रखा था तु लोटो हमें काफी काम करना है उसने केविन का दर्वाजा खोल दिया किसी कार की हेडलाइट की रोश्णी सीधे उस पर पड़ी उसने पीछे मुड़कर हैरी के और देखा बेशक तुम नहीं माडा डाला है उसने का वो कोलिया सिटी पहुँची ही नहीं मेरे आदमी अब सम सब कुछ थी मैं कैसे उसे मार सकता हूँ मैं उससे महबबत करता था हैमस्टॉक ने कंदे उचका दिये मेरी बेहन के अनुसर तुम उससे वैसे ही महबबत करते थे जैसे चुहा जहर के साथ करता है मैंने उसे नहीं मारा है हैरी ने फिर दोर आया ठीक है ये तुम जूरी क के सामने कहना है मश्टॉक बोला लेकिन इस भरोसे में मत रहना कि वे इस पर यकीन कर लेंगे आओ अब चलें दीरे दीरे लट आता रहता हूँ दोस्तो इस उपन्यास में भी मैंने बहुत मैंनत की है जल से जल यह उपन्यास आप तक पूरा पहुंचाने के लिए मैंने इसमें बहुत समय लगाया है तो अगर आपको मेरी मैंनत पसंद आ रही है तो प्लीज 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 वीडियोस को लाइ झाल झाल